स्वागत है आपका Self Study के इस चैनल में। आज की इस Video में हम बेसिक ऑफ इंग्लिश यानी इंग्लिश की बिल्कुल शुरुआत से हम स्टार्ट करने वाले हैं, English Grammar की बिल्कुल शुरुआत से और एडवांस लेवल तक जाएंगे। और जिसको भी नहीं आती, वो हिंदी मीडियम से हो या इंग्लिश, इंग्लिश मीडियम से हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम बिल्कुल बेसिक से करने वाले हैं। तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है कि हमें इंग्लिश नहीं आती तो नहीं आएगी, सारी चीज़ें आ जाएंगी। आप आराम से Video को देखिए। तो फर्स्ट पहली पार्ट है ये इंग्लिश बेसिक का। यहाँ पे देखिए English Grammar कहते किसको हैं। अब देखो इसके पहले क्या आता है कि ए बी सी डी, ये अल्फ़ाबेट, ये तो मैं नहीं करवाने वाला हूँ, कहीं सोचो कि ए बी सी डी ये भी करवा दो सर, ये चीज़ें नहीं करवाने वाला हूँ। इसके बाद क्या आते हैं, वर्ड्स बनते हैं, वर्ड्स के बाद फ्रेज, क्लोज, सेंटेंस बनते हैं, उनके बारे में बात करूंगा। लेकिन अभी फिलहाल मैं English Grammar के ऊपर आया हूँ कि ये सेंटेंस भी आएंगे धीरे धीरे, आगे आने वाली Video में सेंटेंस, क्लोज, फ्रेज सब चीज़ें आ जाएंगी। शुरुआत मैं कर रहा हूं कि English Grammar की जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है। अगर आप English Grammar की डेफिनेशन देखें, देखो इसको कहते हैं सेट ऑफ रूल्स। यानी अगर आपको ये English Grammar की किसी भी बुक में आप डेफिनेशन का पता करो तो वहां आपको ये लिखेगा कि English Grammar होता है एक सेट ऑफ रूल्स होता है। अब सेट ऑफ रूल्स किस चीज के? सेट ऑफ रूल्स होते हैं कि आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की नॉलेज होनी चाहिए। पार्ट्स ऑफ स्पीच, अभी आऊंगा पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने टाइप के होते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच की आपके पास नॉलेज होगी, वो नॉलेज को ही सेट ऑफ रूल्स कहा गया और वही English Grammar होती है। अब आओ जरा, क्या होती है knowledge of parts of speech? Parts of speech sir, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच होते क्या हैं? अपने पास आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। ये आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। कुछ लोग नौ कंसीडर करते हैं, कुछ ग्रामेरियन, कुछ दस कंसीडर करते हैं, कुछ नौ क्यों करते हैं, कुछ दस क्यों करते हैं, अभी हमारे पास वो मुद्दा नहीं है, हम उसके ऊपर अभी नहीं जाएंगे। आने वाले टाइम में वो सारी चीजें डिस्कस कर दूंगा। अभी हम आठ मान के चल रहे हैं, तो हम कौन सी कैटेगरी में आते हैं? आठ वाली कैटेगरी में। और ज्यादातर ग्रामर आठ वाली ही कैटेगरी को प्रेफर करते हैं, तो हम भी इसी कैटेगरी के अंदर हैं, जहां मेजोरिटी है वहीं हम जाएंगे। ओके, तो आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। फिर से एक बार देख लो, English Grammar क्या है? सेट ऑफ रूल्स होते हैं। सेट ऑफ रूल्स बोले तो नॉलेज होनी चाहिए आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की। पार्ट्स ऑफ स्पीच कितने टाइप के पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं? आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं। अब एक एक करके मैं थोड़ा थोड़ा ना ब्रीफ बताऊंगा, ब्रीफ मतलब कि ऊपरी तौर पे नहीं, बल्कि एक छोटा सा इंट्रो दूंगा कि Noun क्या होता है। देखो Noun किसी भी चीज का नाम एक नेमिंग वर्ड होता है, एक नेमिंग वर्ड होता है। जैसे बेंच का नाम, कोई बेंच हो गया, किसी व्यक्ति का नाम हो गया, कोई स्थान का नाम हो गया, किसी जगह है, मतलब इन सब चीजों के जो नाम होते हैं उन्हीं को हम Noun कहते हैं। Just simple.
कोई गहराई वाली डेफिनेशन में नहीं जा रहे हैं। Noun क्या होता है? किसी चीज का नाम हो गया बस। Pronoun क्या? Pronoun ये इसका ही भाई है, Noun का ही भाई Pronoun है, बस ये इसकी रिपीटेशन को रोकता है। मतलब अगर एक बार तुमने किसी का नाम यूज कर लिया, राम यूज कर लिया, तो बार बार राम ना लिखकर उसकी जगह तुम ही यूज करोगे तो यही Pronoun है। Noun की रिपीटेशन को रोकने के लिए Pronoun आता है। अगली चीज Verb। Verb क्या होता है? Verb एक एक्शन वर्ड है। एक्शन वर्ड बोले तो जिसमें कोई काम होता है, जो कोई काम दिखाता है, काम होना, कोई काम होता है। जैसे कोई भाग रहा है, कोई दौड़ रहा है, भागना दौड़ना तो जैसे एक ही हो गया, कोई सो रहा है, कोई कुछ खाना खा रहा है, कोई खेल रहा है, पढ़ रहा है, बोल रहा है, सुन रहा है, तो ये सारी चीजें क्या है? एक्शन ही तो है, इसी को हम कहते हैं Verb। Adjective, Adjective एक ऐसा शब्द है जो इन दो भाइयों की, इन दो भाइयों की विशेषता बताता है, विशेषता बताता है, या फिर इंग्लिश में कहें क्वालिफाई करता है, क्वालिफाई करते हैं। कोई अच्छा है, कोई बुरा, कोई छोटा, कोई बड़ा, कोई महंगा, कोई सस्ता, ये सारी चीजों के बारे में ये चीज बताती है, एडजेक्टिव बताता है। एडवर्ब, एडवर्ब जो है वो इनके बारे में बताता है, Verb और एडजेक्टिव, और खुद के बारे में बता देता है, ये एडवर्ब होती है। Preposition, Preposition का एक जस्ट सिंपल सी छोटी इंफॉर्मेशन लो कि इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आता है, इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आता है, इसे ही हम Preposition कहते हैं। कौन कौन से होते हैं आपने सुने भी हो ज्यादातर फेमस, टू, फ्रॉम, फॉर, यही तुम्हारे क्या होते हैं, Preposition होते हैं। और भी बहुत सारे होते हैं, अभी फिलहाल छोटी सी एक चीज बताइए, टू, फॉर, फ्रॉम, बिसाइड हो गया, बिटवीन, अमंग, बहुत सारे होते हैं। अभी मैं उसके बारे में नहीं जा रहा हूँ, अभी बच्चे को नहीं पता होता कि Preposition क्या होते हैं। सॉरी ये क्या हो गया, ओके एक मिनट, हाँ Preposition क्या होते हैं उसके बारे में मैं और ज़्यादा तब बात करेंगे धीरे धीरे जब लेक्चर स्टार्ट हो जाएंगे, अभी फिलहाल के लिए इतना बहुत है। Conjunction क्या होता है? अगर आप इस वर्ड को अगर तोड़ें तो ये होता है आपका जंक्शन, और सी ओ एन इसका मतलब होता है ऐड करना। तो जैसे रेलवे जंक्शन होता है तो उसके जो जंक्शन होते हैं, जंक्शन को जोड़ना होता है, तो जंक्शन को जोड़ने का काम कौन करता है? कंजंक्शन करता है। जैसे ये तो बहुत फेमस चीज है एंड और, ये तो मुझे लगता है कि हर बच्चे ने सुनी रखा होता है कि एंड और, ये जो चीजें होती हैं ये कंजंक्शन होती हैं, दो चीजों के जोड़ने के काम आती हैं, कंजंक्शन कहते हैं। फिर आता है अपने पास इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन का मतलब होता है, क्या हाँ ये रहा, इंटरजेक्शन का मतलब होता है मूड बताना, कोई खुश है, कोई उदास है, तो ये मूड बताने के काम आती हैं, ये होते हैं इंटरजेक्शन। ओके, थोड़ा बहुत इंट्रो मैंने आप लोगों के बारे में, इन चीजों के बारे में मैंने आप लोगों को यहीं दे दिया। बहुत डिटेल से करेंगे, ब्रीफ में भी करेंगे, डिटेल में भी जाएंगे, हर चीज करने वाले हैं। एक छोटा सा इंट्रो था ताकि आगे आने वाले कुछ चीजें हैं वो आप लोगों को समझ में आ जाए। तो ये थी parts of speech. Parts of speech आठ होते हैं, थोड़ा बहुत मैंने आप लोगों को इंट्रो दे दिया। अब जरा इस पार्ट्स ऑफ स्पीच को समझते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच इसका नाम ही क्यों पड़ा, आओ जरा।
पार्ट्स ऑफ स्पीच समझो, जैसे कि सेंटेंस है, ये एक सेंटेंस है, Amit bought a book, Amit ने एक किताब खरीदी थी। अभी मत जाना कि टेंस कौन सा है, टेंस टोन्स के, इसकी सब चीजें हटा दो, जो चीजें बोल रहा हूँ उसी पर फोकस करना। अमित बोट अ बुक, इस चीज के ऊपर आते हैं। सेंटेंस लिखा। अब ये जो हर एक वर्ड को, हर एक वर्ड को मैंने अलग अलग तोड़ दिया। ये जो अमित है इसको English Grammar में क्या कहेंगे? Noun कहेंगे। बोट, इंग्लिश को English Grammar में क्या कहेंगे? Verb कहेंगे। ए क्या होता है? आर्टिकल होता है। बुक, बुक English Grammar में क्या कहेंगे? Noun कहेंगे। किसी चीज का नाम तो है, किसी व्यक्ति का नाम है, कोई एक्शन हो रहा है यहाँ पे। और ये ए आर्टिकल, इसके बारे में डिस्कस करेंगे अभी फिर से। देखो अभी फिलहाल बेसिक है तो भागने की कोशिश मत करना कि आर्टिकल सर ये कैसे क्या हो रहा है, ये आपने अभी तक बताया नहीं, तो अभी भागने की कोशिश मत करना। तीन आर्टिकल होते हैं, यही मैं आपको एक बार बता देता हूँ ब्रीफ, थोड़ा सा। ए एंड तीन आर्टिकल होते हैं, इसके बारे में बाद में बात करेंगे, इसको छोड़ते हैं एक बार। तो ये आर्टिकल हो गया, इतनी चीज क्लियर होगी। ये अलग अलग ही तोड़ना, इसको पार्ट्स ऑफ स्पीच ही कहते हैं। एक सेंटेंस को एक ये स्पीच होती है, इस स्पीच को तोड़ देना पार्ट्स में, इसी को तो पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं। ये Noun हो गया, ये Verb हो गया, और ये आर्टिकल हो गया, Noun हो गया। तो एक जो सेंटेंस होता है वो बहुत सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच से मिलकर बना हुआ होता है, उसमें एडजेक्टिव आते हैं, उसमें एडवर्ब आते हैं। क्लियर? अब देखो आगे जाने से पहले कुछ चीजें यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। हम जब, मैं जब पढ़ाऊंगा तो मेरा पढ़ाने का तरीका क्या होगा, जैसे अभी आपने सेंटेंस देखा, ऐसे बहुत सारे सेंटेंस आएंगे, उन सेंटेंस में हर एक सेंटेंस को ब्रेक करना, जैसे ब्रेक करना मतलब तोड़ना, उस तोड़ तोड़कर आपको बताना कि ये जो वर्ड है वो क्या है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच, ऐसे हर एक का पार्ट्स ऑफ स्पीच मैं आपके सामने डिस्कस करता चलूंगा। अब ये सब क्यों करूंगा मैं, हर एक सेंटेंस को तोड़ूंगा क्यों, ब्रेक क्यों करूंगा? उसका रीजन ये है कि अगर आपको यही नहीं पता होगा कि यहां पर जो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच लगा है उसकी पोजीशन यहां पर है या नहीं है, तब तक आप कैसे एरर फाइंड आउट करोगे। अरे भाई अगर आप डॉक्टर के पास जाते हो तो डॉक्टर तो पहले आपको आपसे बीमारी तो पूछेगा कि आपको बीमारी क्या है, ऐसे थोड़ा ना जाते ही आपको गोली दे देगा कि लो भैया ये गोली खा लो बीमारी ठीक हो जाएगी। जब तक आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की नॉलेज नहीं होगी तब तक आपको कैसे पता चलेगा कि भैया एरर क्या होगा, और उस पार्ट्स ऑफ स्पीच की नॉलेज कैसे आएगी? हर एक सेंटेंस को ब्रेक करके देखेंगे और पता करेंगे कि भैया यहाँ पर जो ये Noun लिखा हुआ है क्या इसकी पोजीशन यही थी, यहाँ जो Verb लिखी हुई थी इसकी पोजीशन क्या यही थी, या यहाँ पर ये जो Noun लिखा हुआ था इसकी पोजीशन यही थी। तो इन सब चीजों के बारे में हम धीरे धीरे ऐसे पता करते चलेंगे जब इनको ब्रेक करेंगे। क्लियर? आओ जरा एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। हम हमने पता कर लिया कि अमित क्या है Noun, बोट क्या है Verb, ए क्या है आर्टिकल, बुक क्या है Noun. अगले स्टेप आते हैं। अब अब ये जो Noun मैंने यहां पे लिखा इसको English Grammar में, यानी अमित को हमने English Grammar में Noun कहा। अब दो चीजें होती हैं, एक होता है नाम, एक होता है काम। समझना जरा, अमित, इसका English Grammar में नाम क्या हो गया? Noun हो गया। अब कुछ ना कुछ तो काम करेगा ना। देखो जितने भी आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, हर एक का कुछ ना कुछ काम दिया होता है। अगर काम नहीं होता तो वो पार्ट्स ऑफ स्पीच में इंक्लूड ही क्यों होते, समझ रहा। इनका कोई ना कोई ना नाम है और इनके साथ इनको कोई ना कोई काम दे रखा है। Noun इसका नाम हो गया, काम भी तो दे रखा है ना। अभी काम डिस्कस करेंगे, अभी फिलहाल ये काम बता रहा हूं। ये काम करेगा यहाँ पे सब्जेक्ट बनने का या फिर ऑब्जेक्ट बनने का भी काम कर सकता है। वैसे पांच काम करता है, अभी उसके बारे में यहां पर मैं डिस्कस बिल्कुल भी नहीं करने वाला हूं। Noun काम क्या करेगा? सब्जेक्ट बनने का और ऑब्जेक्ट बनने का। जैसे कि आप दे सकते हो कि ये रहा सब्जेक्ट बना हुआ है और यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बना हुआ है, एक सब्जेक्ट बना हुआ है, एक ऑब्जेक्ट बना हुआ है। सर हमें कैसे पता चलेगा कब सब्जेक्ट होगा कब ऑब्जेक्ट होगा? Don't worry, मैं वो सारी चीजें क्लियर कर दूंगा, अभी यही चीजें क्लियर हो जाएंगी। आओ जरा ये पता कर लिया, Noun हो गया, ये कर क्या रहा है, ये काम क्या कर रहा है? सब्जेक्ट बनने का। अब सब्जेक्ट कहते किसको है, अब जरा इसको समझ लो। सब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन को करता है। सब्जेक्ट कौन होता है जो एक्शन को करता है? डूअर का मतलब, डूअर का मतलब हो गया एक्शन करने वाला। और ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं? जो एक्शन का रिसीवर होता है। समझना, फिर से बता रहा हूं, सब्जेक्ट कौन होता है? जो एक्शन का डूअर होता है। सर हमें कैसे पता चलेगा एक्शन क्या होता है? अरे जो वर्ब होती है, अभी उसके बारे में बताऊंगा वर्ब क्या होती है। देखो वर्ब जो होती है जिसमें कोई एक्शन हो रहा हो, यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है? खरीदने का एक्शन हो रहा है, यहाँ पे खरीदने का एक्शन हो रहा है। कर कौन रहा है? ये अमित कर रहा है। तो ये जो अमित कर रहा है ये डूअर हुआ, डूअर हो, इसको हमने सब्जेक्ट कह दिया। अगला सेंट या अगले इसमें बुक पे आते हैं। ये बुक क्या है? Noun है। ये इसके एक्शन इसके ऊपर हो रहा है, खरीदने का काम हुआ किसके ऊपर? इस बुक के ऊपर। तो ये रिसीवर हुआ, ये रिसीवर हुआ, इसलिए हमने इसको क्या कह दिया? ऑब्जेक्ट कह दिया। समझ रहे हो? Noun क्या काम करता है? सब्जेक्ट बनने का। और सब्जेक्ट कब होता है? जब ये डूअर होता है, यानी कोई काम करता है। और ऑब्जेक्ट कब होता है? जब ये रिसीवर होता है। इतनी चीज क्लियर। अब आते हैं इस, इस वर्ब के ऊपर। वर्ब क्या होती है? एक एक्शन वर्ड होती है, एक एक्शन वर्ड होती है। इसके बारे में थोड़ा सा आपको क्लियर कर देता हूं वर्ब के बारे में अभी आपके बारे में, क्योंकि वर्ब से ही सेंटेंस ब्रेक करना हम सीखेंगे शुरुआत से। तो वर्ब के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। वर्ब क्या होती है? एक एक्शन वर्ड होता है। अब जरा वर्ब की कुछ फॉर्म्स हमने पढ़ी हुई होंगी, मुझे लगता है कि हर बच्चे ने ये तो पढ़ा हुआ होता है, V one, V two, V three, V four, V five, ये पांच पांच वर्ब हमने हमारे सामने ऐसे रटवा दी जाती हैं कि ऐसे ऐसी वर्ब चलती हैं। इसको ज़्यादातर हम वी वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G इस नाम से भी बोलते हैं, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G हम इसको भी कहते हैं। दरअसल ये एक्चुअल में है क्या, इनका जो असलियत नाम है, असली में जो नाम है वो ये है। इनको कहते हैं प्रेजेंट बाय और बाइस। जो आप ये देख रहे हो ना, ये वाला बाय और ये वाला बाय, बाइस, इसके साथ एस लगा रखा है, इसको मैंने यहां पर एक साथ मिला दिया, बाय और बाइस, ये होती है प्रेजेंट। फिर बोट जो यहां पर आप we to लिख रहे थे, इसको कहते हैं पास्ट। अगली जो ये we three थी, इसको कहते हैं हम पास्ट पार्टिसिपल।
और यहां पर ये जो बाइंग थी ये इसको कहते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। अभी इनकी स्पेलिंग सेम होगी तो इसके ऊपर कंफ्यूज मत हो जाना कि सर ये आपने इसको पास्ट कह दिया, ये तो स्पेलिंग सेम है, ये we three है, वर्ब की थर्ड फॉर्म है, इसलिए यहाँ पे इसको पास्ट पार्टिसिपल बोला गया। कंफ्यूज मत होना, एक पास्ट है एक पार्ट, पार्ट, पास्ट पार्टिसिपल है। कुछ फॉर्म ऐसी होती है जिनकी V two V three same चलती है। क्लियर? अगर मैं यहां पे लिखूं गो, वेंट, गोन और गोइंग, यहां पर चीजें क्लियर हो जाएंगी। देखो ये प्रेजेंट है, इसके साथ गोज आएगा, ये प्रेजेंट है, ये पास्ट है, ये पास्ट पार्टिसिपल है और ये प्रेजेंट पार्टिसिपल है। अब यहां पर देखो ये, ये इनकी तो सेम थी लेकिन यहां पर इनकी सेम नहीं है, ये अलग अलग है। तो कुछ एक वर्ब ऐसी होती है जिनकी पास्ट पार्टिसिपल और प्रेजेंट पार्टिसिपल, पास्ट पार्टिसिपल और पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल क्या होती है, सेम होती है। कुछ एक ऐसी वर्ब होती है जिनकी ये फॉर्म जो होती है वो सेम नहीं चलती। क्लियर? अब आओ जरा इनके ऊपर, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं बाय और बाइज। सर आपने यहां पर बाय और यहां पर बाइज लिखा, फिर आपने एक कर दिया, सर इसमें पंगा क्या है, कैसे कौन सी यूज करते हैं, इसी के ऊपर आते हैं। देखो एक होती है सिंगुलर, एक होती है प्लूरल। इस चीज को समझो जरा। सिंगुलर का मतलब होता है एक वचन, एक वचन जो अकेला हो, ऐसे समझो। प्लूरल का मतलब होता है बहुवचन, जो दुकेला हो या एक से ज्यादा हो, दुकेला तो क्या कहें, दो, एक से ज्यादा हो। फिर से एक वचन हो और ये बहुवचन हो। क्लियर? मैंने इन दोनों चीजों को लिया है, वर्ब और Noun को, इससे आप दोनों को अच्छे से समझ पाओगे। देखो अगर मैं कहूं Noun की बात करेंगे अभी, अगर Noun में एक वचन मैं कहूं, अगर ये कार है, अगर मैं कहूं इसको अगर मुझे प्लूरल करना हो तो हम कैसे करेंगे? सिंपल, हर बच्चे को पता है, कार्स कर दो, सिंपल सी चीज हर एक को पता होता है। अगर Noun उसके साथ अगर एस लगा दें तो वो क्या बन जाते हैं, वो प्लूरल बन जाते हैं। इतनी चीज क्लियर हुई। लेकिन वर्ब में ये चीज उल्टी चलती है, वर्ब में ये चीज उल्टी चलती है। वर्ब अगर मैं कहूं गो, तो ये अगर इसके साथ कोई एस या ई एस नहीं लगा है, गोज था क्या वहां पे, हाँ, एस या ई एस नहीं लगा है, इसके साथ अगर मैं एस या ई एस लगा दूं तो ये सिंगुलर बन जाती है। ये अगर इसके साथ एस या एस नहीं लगा है तो वो प्लूरल होती है, और इसके साथ अगर एस या ई एस लगा दूं तो वो सिंगुलर बन जाती है। जैसे ही, या फिर छोड़ो कोई नाम से करते हैं, राम, राम गो या फिर राम गोस। अब इसके ऊपर देख लेते हैं, राम क्या है, इकलौता है, सिंगुलर है, सिंगुलर है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो सिंगुलर के साथ सिंगुलर वर्ब आएगी। तो गो क्या है, प्लूरल अभी बोला मैंने, तो इसके साथ ये नहीं, राम गोज आएगा। इतनी चीज होगी क्लियर। तो ये होता है वर्ब का पंगा। दोनों क्या होते हैं, Noun और वर्ब अपोजिट होती हैं, इसको प्लूरल और सिंगुलर करने में। इसके साथ एस या ई एस लगाने पे ये क्या बनता है, प्लूरल बनता है, और इसके साथ एस या ई एस लगाने पर ये क्या बनता है, सिंगुलर बनता है।
इतनी चीज क्लियर हुई। अब सुनो, जो भी वर्ब होती है ना, जो भी वर्ब होती है, यहां पर आओ, अगर मैं इनमें से आपसे ये पूछूं buy, buys, bought, bought, buying, go, goes, went, gone, going, अगर मैं इनमें से पूछूं इस वाली, इस वाली वर्ब में वर्ब की बेस फॉर्म कहाँ, वर्ब की बेस फॉर्म क्या है जिससे सारी की सारी ये वर्ब बनी है, तो वर्ब की बेस फॉर्म होती है ये बाय, ये आपकी वर्ब की बेस फॉर्म है। और जो वर्ब की बेस फॉर्म होती है, जो वर्ब की बेस फॉर्म होती है वो प्लूरल ही होती है। मतलब ऐसा समझो ये जो वर्ब पैदा होती है ना वो प्लूरल पैदा होती है, इसको हमें सिंगुलर बनाना पड़ता है। अभी यहां पर बता रहा हूं, ठीक है, कहीं आ, ऐसा Noun के साथ भी होता है कि जब भी ये पैदा होता है सिंगुलर होता है और इसको हमें प्लूरल करना पड़ता है। अभी फिलहाल बेसिक स्तर के ऊपर है, कुछ चीजें आने वाले टाइम में चेंज हो जाएंगी, वो मैं आपको समझा दूंगा, सिखा दूंगा, बता दूंगा, तो अभी टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। इतनी चीज क्लियर होगी। अभी मैंने आप लोगों को ये Noun Pronoun का भी बता दिया कि Noun होता है, ये वर्ब होता है, ये आर्टिकल होता है, Noun होता है, इसको ब्रेक करना मैंने आपको थोड़ा बहुत यहाँ पर बता दिया। अब सर आपने ये बताया क्यों, सर ये इसका यूज कैसे करेंगे? सबसे बड़ी दिक्कत यही होती है कि बच्चा ये चाहता है कि उसने जितना भी सीखा उसका कहीं ना कहीं हम इंप्लीमेंटेशन कर लें। इंप्लीमेंटेशन कैसे कर लें? देखो इतनी इस Video में जितनी बातें बताई हैं ना वो अभी एक बेसिक है, वो आधार है आने वाली जितनी भी Video होंगी। और अभी जितना मैंने बताया उसको यहाँ पर इंप्लीमेंट करके मैं आप लोगों को बता देता हूँ कैसे। शायद आपको थोड़ा बहुत ये सेंटेंस समझ आए, शायद किसी को थोड़ा बहुत भी ना आए, किसी को आ भी जाए। इस सेंटेंस को आप जब ये क्लासेस जो हैं वो पाँच छः क्लासेस हो जाएं तब आप इसको समझना, आपको डेफिनेटली ये सेंटेंस समझ आ जाएगा। ये पाँच छः छोड़ो, दो क्लासेस इसके बाद और हो जाए, यानी टोटल तीन क्लास हो जाए, तब आप इस सेंटेंस को ब्रेक करना डेफिनेटली आपको आ जाएगा। अब जरा समझो, अगर मैं इस सेंटेंस में वर्ब की बात करूं, इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, तो वर्ब वो है जिससे एक्शन हो रहा हो, जो एक्शन करने का पता चल जाए। तो यहां पर देखो कंप्लीटेड और ये हैव, ये दो वर्ब है। यहाँ पे दो वर्ब क्या है, वैसे है तो एक ही एक ही वर्ब है, लेकिन अगर इसको अलग अलग करूं तो ये होती है आपकी हेल्पिंग वर्ब और ये होती है आपकी मेन वर्ब। फिर से बता रहा हूं, देखो जो बच्चा ये कंफ्यूज हो जाए कि सर ये आपने अभी हेल्पिंग वर्ब नहीं बताया या मेन वर्ब नहीं बताया, सर हमें नहीं बताइए, टेंशन ना लो, सारी चीजें क्लियर कर दूंगा। इन सब चीजों को अभी फिलहाल के लिए इतना समझ लो, ये हेल्पिंग वर्ब मेन वर्ब है जो मैं कह रहा हूं अभी मान लो तुम। ये तो फिलहाल एक एग्जाम्पल है, मैंने ये समझाने के लिए, कई बच्चे ऐसे होते हैं वो जिद कर लेते हैं कि सर हमें कहाँ फायदा होगा इस चीज का, वो थोड़ा बहुत बता रहा हूं मैं। ये हेल्पिंग वर्ब होती है, मेन वर्ब होती है। अब ये जो है ऑफ, ऑफ होता है Preposition, और Preposition अभी मैंने बताया Preposition क्या काम करता है, Preposition इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आता है। और Preposition का एक पंगा और है, ये Preposition है ना, इसकी एक रिक्वायरमेंट है। रिक्वायरमेंट ये है कि भाई मैं अगर तुम मुझे जब भी यूज कर लो, मुझे यूज कर लो तुम, लेकिन जब भी यूज कर लो तो मेरे बाद ना एक ऑब्जेक्ट रख देना, मेरे बाद एक ऑब्जेक्ट रख देना।
क्योंकि मैं बिना ऑब्जेक्ट के आऊंगा नहीं, मेरा तो पेयर चलता है, Preposition प्लस में उसका ऑब्जेक्ट तो पेयर चलता है, ये तो कहता है ये, तो इसका ऑब्जेक्ट अगर हमें रखना है तो ऑब्जेक्ट Noun या Pronoun हमें रखना पड़ेगा, क्योंकि Noun और Pronoun तो दोनों भाई भाई है ना, तो दोनों में कोई भी आ सकता है। तो ये कहता है कि जब भी मुझे आओ तो मेरे पास एक Noun या Pronoun जरूर रख देना। तो ये रहा ऑफ और इसके बाद ये रहा बॉयज, जो इस Preposition का ऑब्जेक्ट है। और Preposition और Preposition के ऑब्जेक्ट का कोई भी वास्ता नहीं होता, कोई भी वास्ता नहीं होता Verb से, क्योंकि क्योंकि ये तो इंफॉर्मेशन ही ऐड करने का काम आ रही है ना, इनका क्या लेना देना Verb से, इन्होंने तो इंफॉर्मेशन ऐड कर देनी है। अब ये दा क्या होता है, ये आर्टिकल होता है। इतनी चीज क्लियर होगी। अब आओ जरा, ये टास्क है, यहां पर ये टास्क, ये ऑब्जेक्ट है। कंप्लीट क्या किया, इस कंप्लीट होने का काम होगा किसके ऊपर, इस टास्क के ऊपर। अगर आप Verb से, अगर आप Verb से व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लो ना, व्हाट जो होता है वो चीजों के लिए होता है और हुम जो होता है वो इंसानों के लिए लगाया जाता है। अगर आप Verb से व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लो, अगर आपको उसका रिप्लाई मिल जाता है तो आपको आपका ऑब्जेक्ट मिल गया। For example completed what, completed task. What लिखने से अगर उसका रिप्लाई मिल रहा है तो उसको आपको ऑब्जेक्ट मिल गया, तो ये ऑब्जेक्ट हो गया। और देयर जो है, ये वर्ड थोड़ा सा भारी है अभी समझने के लिए, अभी आप जो फर्स्ट लेवल के ऊपर है, बेसिक लेवल के ऊपर है, थोड़ा सा भारी है, इसको कहते हैं पोसेसिव Adjective. पोसेसिव Adjective. वैसे मुझे इस सेंटेंस में एक ही एरर करना चाहिए था, मैं लेकिन मैंने कर दिया, दो दो एरर कर दिया, कोई बात नहीं। अब आओ, ये जो सेंटेंस होते हैं ना, सेंटेंस बनने की रिक्वायरमेंट क्या होती है, सेंटेंस बनने की रिक्वायरमेंट होती है एक सब्जेक्ट हो और एक Verb हो। सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट यही है, एक सब्जेक्ट और Verb हो, सब्जेक्ट और Verb हो, ये रिक्वायरमेंट है। ये रहा Verb और इसके लिए ये Verb है पूरी की पूरी, इसके लिए सब्जेक्ट के लिए मेरे पास क्या शब्द बचा, देखो ये तो Preposition बन गया, ये आर्टिकल बन गया, ये Preposition का ऑब्जेक्ट बन गया, ये तो दोनों Verb है, ये पोसेसिव Adjective है। पोसेसिव Adjective का मतलब होता है अधिकार, अधिकार जताना, किन का टास्क, उनका टास्क। तो इसने तो अधिकार जता दिया, इसके ऊपर ये टास्क और ये ऑब्जेक्ट बन गया। इसको तो अपना ऑब्जेक्ट नहीं, सब्जेक्ट नहीं मिला ना, तो इसको अपना सब्जेक्ट मिलेगा कहां, ये रहा, ये एक वर्ड बचा हुआ था, यही इसका सब्जेक्ट बनने का काम करेगा, यही इसका सब्जेक्ट बनने का काम करेगा। अब अगर इसने सब्जेक्ट बनने का काम कर दिया तो अगर ईच के बारे में मैं आप लोगों को थोड़ी बहुत जानकारी बताऊं तो ईच जो होता है, ईच एक ऐसा वर्ड है, ये Pronoun है, डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का Pronoun है। टेंशन ना लो, मैं ये भारी भारी वर्ड यूज कर रहा हूं, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। ये Pronoun है, डिस्ट्रीब्यूटिव Pronoun है। ये क्या काम करता है, ये एक एक करके बात करता है, एक एक करके बात करता है। अगर एक एक करके बात करता है तो सिंगुलर करता है, प्लूरल करता है, पहले तो ये सोचो सिंगुलर करके ही बात करेगा, क्योंकि एक एक करके बात करें तो सिंगुलर करके बात करेगा, और सिंगुलर के साथ वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर आती है। वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। तो वर्ब सिंगुलर आएगी तो जरा आओ सिंगुलर के ऊपर आते हैं। हैव क्या होता है, हैव होता है प्लूरल, हैव होता है प्लूरल, तो ये हैव कटेगा और यहां पर क्या आएगा, हैज आएगा। तो ये चीजें थी समझाने की। और एक और एरर है यहाँ पर देयर कट के हीज आएगा। टेंशन ना लो, ये आने वाले टाइम में सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। आज सेंटेंस समझ नहीं आ रहा, कुछ टाइम बाद ये सेंटेंस आप खुद करते मिलोगे। आया समझ में? तो ये था एक छोटा सा इन्फो, इंफॉर्मेटिव टाइप की एक Video बेसिक थी आप लोगों को मैं कैसे पढ़ाने वाला हूँ। आपको मैंने बता दिया कि वर्ब क्या होती है, वर्ब के बारे में थोड़ा बहुत आपको बता दिया, फिर ये वर्ब की टाइप थे यहाँ पर, आ, ये subject, object, doer, action word, ये सारी चीज़ें मैंने बता दी। आज मैं आपके सामने जो Noun है, फर्स्ट पार्ट्स ऑफ स्पीच कह लो या फिर कुछ भी कह लो, मैं स्टार्टिंग यहीं से कर रहा हूँ कि आपको बेसिक Noun क्या होता है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ कि Noun के कितने टाइप होते हैं, क्या काम करता है English Grammar में। अभी फिलहाल ब्रीफ होगा, मतलब ऐसे समझो इंट्रो से थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा लेकिन डिटेल नहीं होगी। और इस Video में मैं आप लोगों को जो ये Noun करवाऊंगा उसमें कोई भी एरर नहीं होगा, ये एरर फ्री Video है। एरर की बाद में बात करेंगे जब हम इसके ऊपर डिटेल में जाएंगे। एरर अभी इसलिए नहीं क्योंकि पहले तो आप एक काम करिए, इसमें आप Noun पहचानना सीख जाइए कि Noun कौन से टाइप का है, यहाँ पर काम क्या कर रहा है, एक बार वही पहचानना सीख जाइए। पहला तो यहाँ पर होगा आइडेंटिफिकेशन कि आप आर इसको Noun को पहचानेंगे कैसे। तो स्टार्ट करते हैं। बेसिक लेक्चर वन कह सकते हो या फिर बेसिक लेक्चर टू कह सकते हो, वैसे इसको टू ही कह लो क्योंकि इससे पहले मैं एक करवा चुका हूँ, मैं मिस्टेक से मैंने यहाँ पर वन लिख दिया। ओके, Noun की एक डेफिनेशन की मैं बात करूँ तो मैंने आप लोगों को पहले भी जो ये पिछले वाली Video है उसमें मैंने आपको करवाया भी था कि ये एक नेमिंग वर्ड है। It is a naming word. Naming word मतलब किसी भी चीज का नाम हो उसे हम Noun कहते हैं। किसी भी चीज को अगर आप Noun नाम दे दो तो उसे एक नेमिंग, उसे एक आप Noun कह सकते हैं। वैसे एक Noun की जो डेफिनेशन होती है, it is a name of a person, place, thing, इसको हम Noun कहते हैं। इतनी लंबी डेफिनेशन करने की कोई जरूरत नहीं है। आप कोई वहां पर जाके सब्जेक्टिव टाइप का पेपर नहीं हो रहा है कि आप जाएंगे और वहां पर इतनी बड़ी डेफिनेशन लिखेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने हिसाब से अच्छे सी डेफिनेशन याद करिए ताकि आपको ये चीजें रिलेट करने में आसानी हो जाए। ये एक नेमिंग वर्ड है। नेमिंग वर्ड बोले तो किसी भी चीज का नाम हो सकता है। अब ये तो होगी Noun की एक डेफिनेशन, एक नेमिंग वर्ड। अब Noun English में कितने टाइप का होता है, हर एक टाइप होती है। देखिए जितने भी हम पार्ट्स ऑफ स्पीच पढ़ेंगे हम उसके टाइप पढ़ेंगे, पहले आइडेंटिफिकेशन करेंगे, पहले उनके टाइप करना बहुत जरूरी है। तो Noun के कितने टाइप होते हैं, तो यहां पर मैंने Noun के टाइप्स लिख रखे हैं। एक होता है प्रॉपर, आप इसको प्रॉपर Noun कह लो या फिर प्रॉपर नेम कह लो, बात एक ही है। Same as goes to common, common noun कह लो या फिर कॉमन नेम कह लो, बात एक ही है, इसमें कोई भी डिफरेंशिएट नहीं कर सकता कि भाई यहाँ ये चीज अलग है, ये चीज है, सेम टू सेम चीजें। Same goes to collective, collective noun कह लो या फिर कलेक्टिव नेम कह लो, बात एक ही है। मटेरियल, मटेरियल Noun कह लो या फिर मटेरियल नेम कह लो, एंड एब्स्ट्रैक्ट Noun कह लो या फिर एब्स्ट्रैक्ट नेम कह लो, इतनी चीज क्लियर। तो ये पांच टाइप के Noun होते हैं हमारे सामने, English Grammar में पांच ही टाइप के Noun होते हैं। अब जरा एक एक करके इनको समझते हैं। प्रॉपर यानी इसको अगर मैं इंग्लिश में बताऊं तो इसका मतलब होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। Noun का वैसे हिंदी में मीनिंग क्या होता है, इसका हिंदी में मीनिंग होता है संज्ञा। वैसे मैं हिंदी से करा इसलिए देता हूं ताकि सामने वाले को इससे रिलेट करने में आसानी हो जाती है। बच्चा सोचता है कि यार ये चीजें मैंने पढ़ी हुई हैं इसलिए इसको संज्ञा का नाम, संज्ञा इसलिए उसे याद हो जाती है। तो प्रॉपर का मतलब होता है किसी व्यक्तिवाचक का नाम होता है। ये जो होता है कॉमन, इसको हम कहते हैं जातिवाचक। जातिवाचक यानी एक पर एक ऐसी चीज जिसके उस टाइप की सभी चीजों को हम उसी नाम से पुकार सकते हैं, जातिवाचक। कलेक्टिव समूहवाचक, समूहवाचक। और मटेरियल होता है द्रववाचक, द्रववाचक, द्रववाचक। मुझे माफ करना ये अगर मैं इसमें इंग्लिश में भी बिल्कुल हालत खराब है। एब्स्ट्रैक्ट होता है भाववाचक, भाववाचक संज्ञा। अब नाम से जैसे क्लियर हो रहा है किसी व्यक्ति पर्सनल, किसी पर्सन का एक प्रॉपर नेम हो गया, किसी जगह का एक प्रॉपर नेम हो गया। जातिवाचक किसी एक समूह को हम उसी नाम से पुकार सकते हैं, जैसे अध्यापक, तो अध्यापक को हर एक हर एक व्यक्ति जो पढ़ा रहा है उसको हम अध्यापक कह सकते हैं। समूह जैसे कोई, इसमें बहुत सारे Noun होते हैं और बहुत सारे Noun मिलकर एक समूह बनाते हैं, यानी कलेक्टिव Noun बनाते हैं। जैसे प्लेयर्स मिलकर टीम बना देते हैं। अभी कर रहा हूँ सारी चीजों के बारे में भी उनके एग्जाम्पल के थ्रू मैं चीजों करवा रहा हूँ। और मटेरियल Noun क्या होता है, कोई एक ऐसी चीज जिससे कोई चीज बनी हुई होती है, बेसिक मटेरियल होता है। अब भाववाचक जिसको हम देख नहीं सकते, जिसको हम सुन नहीं सकते, जिसको हम सिर्फ महसूस कर सकते हैं, उसे हम क्या कर सकते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, भाववाचक संज्ञा। इतनी चीज क्लियर होगी। अब एक एक करके इनके एग्जाम्पल से हम इनको समझते हैं कि ये होते क्या हैं। आइए, प्रॉपर Noun किसको कहते हैं? प्रॉपर Noun होता है जैसे अमित हो गया, मुंबई, बाइबल, ताजमहल एटसेट्रा। जैसे किसी व्यक्ति का नाम अमित। अब एक क्लास में, एक क्लास में मानो यहां पर छह बच्चे बैठे हैं, छह बच्चे बैठे हैं। अब इस व्यक्ति का नाम कुछ और है, मैं इसको कहूं हाँ भी पूजा, मैं इसको पूजा कहकर पुकारूं तो ये व्यक्ति, मैंने कहा ये व्यक्ति आदमी है, मेल है, तो क्या ये मुझे रिप्लाई देगा? नहीं देगा, क्योंकि इसका खुद का कोई नाम है, इसका खुद का कोई नाम है। अगर वो मैं इसको बोलूंगा ना तब वो मुझे बताएगा, आंसर करेगा। तो ऐसे प्रॉपर नेम होता है किसी पर्सन का खुद का एक नाम, पर्सनल। मुंबई किसी जगह का एक नाम मुंबई। बाइबल किसी पवित्र पुस्तक होगी तो आ, कोई बुक होती है, उस बुक का भी एक पर्टिकुलर नेम होता है। आप मैथ की एक बुक लेने जाते हैं, लेकिन मैथ की उस बुक में आप एक पर्टिकुलर राइटर का नाम बोलते हो, उस राइटर में आपने, उस राइटर ने उस बुक का कोई नाम रख रखा होता है, तो एक पर्टिकुलर बुक हो जाती है वहां पे। ऐसी बाइबल। ताजमहल एक एक पर्टिकुलर इमारत का नाम होता है, ये होता है ताजमहल। अब कॉमन नेम, कॉमन Noun या कॉमन नेम कह लो, ये जो कॉमन होता है ना, ये प्रॉपर से ड्राइव हो गया आता है। देखो मैंने जैसे लिखा है ना, जैसे प्रॉपर से कॉमन, कॉमन से कलेक्टिव बनता है। देखते चलना। अमित, अब देखो अमित हो गया, रमेश हो गया, राम हो गया, ये सारे अगर एक क्लास में बैठे हैं, ये जो एक क्लास में बैठे हैं, अमित हो गया, राम हो गया, रमेश हो गया, अनुज हो गया, अमित, जो भी आप कह लो, तो इन सबको मैं क्या कह सकता हूँ, स्टूडेंट तो कह सकता हूँ। तो हर एक बच्चे को मैं यहाँ पे स्टूडेंट कह सकता हूँ। तो हर एक चीज को जो एक नाम से पुकारा जा सके उसको हम क्या कहते हैं, हम उसको कहते हैं कॉमन नेम। ये इसका यानी हो गया यहाँ पे स्टूडेंट। अब जैसे मुंबई हो गया, दिल्ली हो गया, चेन्नई हो गया, कोलकाता हो गया, तो इन सबको मैं एक ऐसा नाम क्या है जो इनको एक नाम से पुकार सकता हूं, वो है सिटी। बाइबल हो गया, बाइबल हो गया, श्रीमद् भगवत गीता हो गया, कुरान हो गया, तो ये जितनी भी पवित्र होली ग्रंथ हैं इनको हम बुक्स तो कहते हैं ना, तो इनको बुक कहते हैं। ताजमहल हो गया, ताजमहल हो गया, कुतुब मीनार हो गया, तो अगर मुझे इनको एक एक अलग से नाम से पुकारना जो इन सब के लिए एक नाम यूज होता है तो वो क्या होता है, मॉन्यूमेंट। मॉन्यूमेंट का मतलब होता है इमारत, इमारत। क्लियर। अब यहां पर आगे ना एटसेट्रा लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि ये सिर्फ एक दो तीन चार ही नहीं है प्रॉपर नेम है, बहुत सारे हैं प्रॉपर नेम है। ये मैंने इसलिए लिखा क्योंकि आगे ये लिमिट खत्म नहीं होती ना भाई, तो इसलिए एटसेट्रा लिखा है। तो कॉमन नेम का भी ऐसे ही एटसेट्रा है। क्लियर। कलेक्टिव में आ जाओ भाई। अब कलेक्टिव क्या है, वो कॉमन से ही बना होता है। जरा देखो जरा, स्टूडेंट, अगर तीन चार स्टूडेंट या दो स्टूडेंट मिलके अपनी एक टीम बनाना चाहे तो बनाते हैं ना, तो ये होती है टीम। जूरी, जूरी होता है या फिर वो बेंच कह सकते हैं हम इसको, जिसमें जजेस, जो बहुत सारे जज बैठकर एक बेंच का गठन करते हैं, एक जूरी बनाते हैं, तो उसको ये जूरी होता है, इसमें जज होते हैं। बीवी, एक होता है ट्रुप, ये जो होते हैं इनको हम क्या कहते हैं, बीवाई का मतलब होता है collection of, collection of officers, collection of officers, या फिर कलेक्शन, या फिर हम कहेंगे समूह ऑफ ब्यूटीफुल गर्ल्स, मतलब सुंदर लड़कियों के समूह को हम बीवाई, बीवी कहते हैं। ट्रुप, ये सेना का हो गया हमारा, तो यहां पर हो गया ये कलेक्टिव Noun. फिर हम बात करते हैं मटेरियल Noun में। मटेरियल Noun जैसे जिससे कोई चीज बनी हुई होती है, जैसे आयरन, आयरन यानी लोहा, लोहे से क्या चीजें बनी होती हैं ये तो सबको पता है। गोल्ड, यहां से गोल्ड से ज्वेलरी बनती है। सैंड, मिट्टी, मिल्क, वाटर एटसेट्रा, ये सारी चीजें होती हैं बेसिक, इसको बेसिक चीज होती हैं, किसी चीज को निर्माण करती हैं, तो इनको मटेरियल Noun कहते हैं। एब्स्ट्रैक्ट Noun, एब्स्ट्रैक्ट Noun बोले तो होनेस्टी, ईमानदारी, ब्रेवरी, बहादुरी, लव, प्यार, हेट, नफरत एटसेट्रा, इन चीज को हम देख नहीं सकते, छू नहीं सकते, तो इसको हम क्या कह सकते, क्या कहते हैं, abstract noun. I hope so आप लोगों को ये चीजें अब तक क्लियर हो गई होंगी जो मैंने अब तक कराया है। और इस Video को मैं दो पार्ट में रखने वाला हूँ Noun को, इसका ब्रीफ भी मैं दो पार्ट में रखूंगा क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इतनी लेंथी Video बन जाए कि बच्चा सो जाए, तो ऐसा रिस्क मैं नहीं उठाऊंगा, तो इसको दो पार्ट में रखेंगे। इतनी चीज क्लियर होने के बाद मैं इसको सारे को रफ कर रहा हूं मैं, ओके। अब इतनी चीज क्लियर होने के बाद अब एक काम क्या करना है, मैं आपको एक नाम दे रहा हूं, नाम क्या है चलो छोड़िए वो वो बाद में करते हैं, पहले एक, उससे पहले एक छोटा सा काम करते हैं। आप Video पॉज करिए, Video पॉज करने के बाद मैं आपको एक काम बता रहा हूं, वो आपको काम करना है। काम ये करना है कि इन पांचों टाइप में से, इन पांचों टाइप में से जो भी काउंटेबल है, काउंटेबल जो भी काउंटेबल है उसके आगे लिख दीजिए। जैसे ये काउंटेबल है तो इसके आगे सी लिख दीजिए। अगर जो भी अनकाउंटेबल है, अनकाउंटेबल का मतलब होता है जिसको हम गिन नहीं सकते, काउंटेबल का मतलब जिसको हम गिन सकते हैं, और जो भी अनकाउंटेबल है उसके आगे you see लिख दीजिए। एक बार जरा जल्दी से ये काम करिए, क्लियर। चलो आगे बढ़ जाते हैं। मैंने क्या कहा, आप लोगों को क्या करना था, जो भी आपको टाइप का Noun ऐसा दिखे जिसको आप गिन सकते हो उसके आगे काउंटेबल, और जिसको नहीं गिन सकते उसके आगे क्या लिखना है, अनकाउंटेबल। इतनी चीज थी। अब इससे मैं क्यों, ये मैं क्यों करा रहा हूं, अभी थोड़ी देर में इस चीज को मैं क्लियर कर दूंगा, और इस Video में क्लियर ना कर पाऊं तो अगली Video में क्लियर कर दूंगा, लेकिन ये चीज क्लियर हो जाएगी, फायदेमंद चीज है। जरा देखना, मैंने कहा कि जो भी टाइप का Noun है आपको उसके आगे ये लिखना है कि वो काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है, जस्ट सिंपल यही देखना था। तो मुझे लगता है कि जितना मैंने पढ़ाने का एक्सपीरियंस है, मुझे पता है कि बच्चे ने इस प्रॉपर के आगे क्या लिखा है, उसने इसे काउंटेबल लिखा है। उसे इसने काउंटेबल इसलिए लिखा है क्योंकि अमित एक है, मुंबई एक है, सर इसको तो हम गिन पा रहे हैं ना, ये एक है। तो जरा समझना, अगर वो काउंटेबल है, अगर वो काउंटेबल है तो हम उसे प्लूरल कर सकते हैं, क्योंकि अरे अगर वो काउंटेबल है तो हम उसे प्लूरल कर सकते हैं, क्योंकि जिसको गिना जा सकता है तो उसके तो और भी तो होंगे। आओ जरा, अमित है यहाँ पे, तो क्या मैं इसको अमित कर सकता हूं? अमित कर सकता हूं। देखो यहाँ पे एपोस्ट्रोफी वाले अमित की बात नहीं कर रहा हूं, एक एपोस्ट्रोफी वाला अमित लग रहा है, ये वाले की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सिंपल इसके टी के साथ एस कनेक्ट कर रहा हूं। तो क्या ये कर सकता हूं? कभी आपने देखा हुआ अमित ऐसे किया हुआ? ऐसा कभी नहीं होता, ऐसा कभी नहीं होता। तो ये अगर ये नहीं होता तो आप इसको काउंटेबल कैसे कर सकते हो? ये दुनिया में एक है, अपने आप में एक है, तो हम इसको काउंटेबल नहीं कहेंगे, हम इसको अनकाउंटेबल ही कहेंगे। समझना जरा, काउंटेबल वो होता है जिसको हम गिन पा रहे हो, सिंपल सी बात है। काउंटेबल वो होता है जिसको हम गिन पा रहे हो, वो सिंपल सी चीज आपको उसको काउंटेबल लिखनी है। दुनिया में एक है, ऐसे करके इसको काउंटेबल वाले कैटेगरी में मत लेके जाना। यहाँ पे हटा देता हूँ ये सारी चीजें, ठीक है, ओके। नेक्स्ट कॉमन Noun, इसको देखो जरा, स्टूडेंट क्या गिन सकते हैं? बेशक गिन सकते हैं। बुक बेशक गिन सकते हैं। यानी ये जितने भी मॉन्यूमेंट, सिटीज, स्टूडेंट्स, इनके साथ अगर हम इनको एस लगा के देख पा रहे हैं और ये चीजें होती हैं, इनको गिन सकते हैं, इनका प्लूरल बन पा रहा है, तो इनको हम क्या कहेंगे? काउंटेबल। आओ भाई कलेक्टिव Noun पे, कलेक्टिव Noun पे क्या टीम, क्या हम इसको गिन सकते हैं? बेशक गिन सकते हैं। टीम्स, अरे आईपीएल में कितनी कितनी टीम्स खेल रही हैं, जूरीज, बैंड्स, बीवाई, ये ट्रूप्स, ये सारी चीजें हम गिन सकते हैं, तो ये भी हमारा क्या होता है? काउंटेबल Noun होता है। आओ जरा, क्या Iron, gold, sand, milk, water, क्या आपको लगता है कि आप इनको गिन सकते हो? एक बार काम करिए, अगर आपको नहीं पता तो एक काम करिए, वाटर लीजिए, वाटर लीजिए और अपने हाथ में और उसको गिन के देखिए कितने मॉलिक्यूल आप उसके गिन पा रहे हो। ऐसे मिल्क का भी देख लीजिए, ऐसे मिट्टी का भी देख लीजिए, ऐसे गोल्ड का भी देख लीजिए, ये चीजें नहीं गिन सकते। इनका एक दूसरी चीज होती है, उसको हम कहते हैं वॉल्यूम। वॉल्यूम इनका माप कर सकते हैं, हम इसको माप सकते हैं, इसको तोल सकते हैं, लेकिन इसको हम गिन नहीं सकते। देखो एक होता है वॉल्यूम, एक होता है नंबर, एक होता है वॉल्यूम, एक होता है नंबर। इनकी वॉल्यूम तो पॉसिबल है, जैसे दो किलो लोहा, सैंड दो किलो मिट्टी, मिल्क दो लीटर, वाटर तीन लीटर, तो इनकी वॉल्यूम पॉसिबल है, बट इनका नंबर पॉसिबल नहीं होता। तो इसलिए हम इनको गिन नहीं पाते, इनको तोल पाते हैं, इनको माप पाते हैं। तो इसलिए मैंने कहा नंबर वाली चीजें आनी चाहिए, नंबर वाली चीज नहीं है तो ये किस में जाएगा, UC, uncountable. Same abstract noun पे आते हैं। अभी मैंने क्या कहा, थोड़ी देर पहले कहा था कि ये एक ऐसी Noun है जिसको हम देख नहीं सकते, जिसको हम सुन नहीं सकते, तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी बच्चे को इसके आगे अनकाउंटेबल लिखने में दिक्कत आई होगी। कभी देखा है कि इसके अंदर भैया तेरे अंदर चार होनेस्टी है, उसके अंदर पांच होनेस्टी, कभी ऐसा करता हुआ देखा है? कभी नहीं होता यार, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्लियर हुआ यहाँ पे? अब ये क्यों करा रहा हूं, चीजें समझाऊंगा मैं अभी, अभी बताऊंगा मैं ये चीजें क्यों कराई हैं। देखो ये काउंटेबल अनकाउंटेबल कराने के पीछे रीजन ये है। अब मैं आपके सामने एक क्वेश्चन दे रहा हूं, मैंने कहा ये सॉन्ग, अब मुझे बताइए ये कौन से टाइप का Noun है, सॉन्ग कौन से टाइप का Noun है। चलिए आपको टाइम मैंने दे दिया, आपने बताने की कोशिश करी होगी, और जिन्होंने बताने की कोशिश की बहुत अच्छी बात है, आप उससे सीखेंगे। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो उससे कोई फायदा नहीं होने वाला। तो देखिए आपको करना क्या था, मुझे ये बस ये बताना था कि सॉन्ग जो है वो कौन से टाइप का Noun है। एक मिनट एक मिनट, कलर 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 कहां से चेंज होगा, ये कलर कलर कौन से टाइप का Noun है ये सॉन्ग। सॉन्ग को आपने देखना था क्या इसको काउंटेबल, जैसे मैं नजरिया दे रहा हूं ना वैसे आपको करना है। आपको सबसे पहले ये देखना है क्या सॉन्ग को हम गिन सकते हैं नहीं गिन सकते। अगर इसको गिन पा रहे हैं, अगर इसको गिन पा रहे हैं तो उसके हिसाब से हम इनको चीजों में बांटेंगे। अब देखो अगर मैं ये, मैंने क्यों बताया गिन पा रहे नहीं गिन पा रहे। सॉन्ग क्या है, गाना। क्या गाने को हम देख सकते हैं? देख सकते हैं, नहीं देख सकते तो नहीं देख सकते, तो बच्चा कोशिश करेगा इसको एब्स्ट्रैक्ट में डालने की, लेकिन एक्चुअल में है नहीं एब्स्ट्रैक्ट में ये। तो यही रीजन है कि ये काउंटेबल अनकाउंटेबल कराया गया है। आप जरा एक बात बताओ, क्या सॉन्ग को हम गिन सकते हैं? बेशक गिन सकते हैं। आप अपने फोन में देखिए, आपके फोन में कितने गाने, 129, 100 सॉन्ग्स आप करते हो, 100 सॉन्ग्स करते हो, सॉन्ग, वन सॉन्ग, टू सॉन्ग्स, ऐसे होता है। तो ये होता है तो यानी काउंटेबल है। काउंटेबल है तो हमारे पास कितने काउंटेबल वाली चीजें, एक तो ये कॉमन और एक ये कलेक्टिव। अब इन दो चीजों में ही जो जाएगा, क्योंकि प्रॉपर से इसका नाम कट चुका, अरे प्रॉपर से इसका नाम कट चुका, मटेरियल से इसका नाम कट चुका, एब्स्ट्रैक्ट से इसका नाम कट चुका। तो किसमें गए? सिर्फ कॉमन और कलेक्टिव में। अब आपको सिर्फ और सिर्फ इन दोनों में ही तो डालने की कोशिश करनी है इसको कि इनमें कहां से आएगा, कहां पर आएगा ये। अब बच्चा क्या करता है, सॉन्ग को तो इसके अंदर डाल देगा, सर हर सॉन्ग को तो सॉन्ग कहेंगे, तो आप इसको काम करिए, आप एक इसको कॉमन में डाल दीजिए। और मैं कहूँ सॉन्ग्स तो बच्चा करेगा सॉन्ग्स है सर बहुत सारे सॉन्ग, तो एक काम करिए आप इसको कलेक्टिव में डाल दीजिए। देखो कलेक्शन ऑफ सॉन्ग को हम एल्बम कहते हो, एल्बम कहते हैं, तो एल्बम जाएगी कलेक्टिव में, लेकिन सॉन्ग हो गया, सॉन्ग्स हो गए, तो वो सारे के सारे कॉमन में जाएंगे, ऐसा मत कर देना। तो ये चीज मैंने इसलिए कराई है क्योंकि बच्चे को मुझे पता है ना कि वो उसके दिमाग में चलता गया है, वो यही कोशिश करेगा कि इसको कलेक्टिव में क्यों नहीं डाल सकते, क्योंकि कलेक्टिव में इसलिए नहीं डालेंगे, जब इसको कलेक्शन में लेके जाएंगे तो इसका एक अलग से नाम आता है, उसको कहते हैं एल्बम। इतनी चीज क्लियर। अगर मैं आप लोगों को एक और करूं कि भाई स्टार, इसके बारे में बताओ कि भाई ये कौन से टाइप का Noun है, क्या हम गिन पा रहे हैं नहीं गिन पा रहे? अरे इसको गिन सकते हैं हम, स्टार को हम गिन सकते हैं। वो अलग बात है कि हम इसका एक नंबर नहीं बता पाते, नंबर इन द सेंस कि मैं कहूं आपको, आप बता दीजिए मुझे एक से लेके दस तक कितनी सम संख्याएं हैं, कितनी सम संख्याएं हैं या कितनी ओड संख्याएं हैं, ओड नंबर्स हैं। तो आपने सम कहा तो टू, फोर, सिक्स, एट और टेन, एक दो तीन चार पांच, आपने फटदनी से गिन के बता दिया सर इसके अंदर पांच जो है वो सम संख्या है, इवन नंबर, इवन नंबर से आपने कहा ये इवन नंबर पांच है, आपने बता दिया। अब मैं कहूं टोटल इवन नंबर या टोटल सम संख्याएं कितनी होती हैं, तो आप नहीं बता पाओगे, वो काउंटलेस है, आप उसकी इन्फिनिटी है वो, आप उसका नंबर नहीं बता पाओगे। लेकिन एक पर्टिकुलर चीज अगर मैंने कही, आपने फर्दनी से उसमें गिन के बता दिया कि हाँ इसमें से इतनी इवन नंबर, इसमें इतने ओड नंबर है, इसमें इतने सम संख्याएं हैं, इसमें इतनी विषम संख्याएं हैं। ऐसे ही इस स्टार के साथ है सप्तऋषि तारामंडल, सप्तऋषि तारामंडल, ऋषि तारामंडल कैसे लिखा जाता है, माफ करना ये अगर नहीं लिखा जा रहा तो सप्तऋषि तारामंडल जो होता है इसका नाम कैसे पड़ा, ये जो सात तारे होते हैं, सात तारे जो होते हैं वो इसी से बनता है कि इन्होंने एक समूह क्या किया, एक समूह के अंदर आने वाले तारों को गिनकर उसका एक नाम रख दिया सप्तऋषि तारामंडल। तो इससे पता चल रहा है कि स्टार और स्टार्स होते हैं, अगर होते हैं तो ये किसमें जाएगा, काउंटेब, इसमें कॉमन में और कलेक्टिव में, दो चीजों में जाएगा ये। तो किसमें डालने की कोशिश करेंगे, इसको हम डालेंगे स्टार को इस कॉमन के अंदर। क्लियर, आगे चलते हैं। अब ये तो हमने देख लिया कि भाई कितने टाइप के Noun होते हैं, proper, common, collective, material, abstract. हमने उसके टाइप्स भी देख लिए, टाइप्स देखने के बाद उसके कुछ एग्जाम्पल भी देख लिए, और एग्जाम्पल देखने के बाद हमने उसके कुछ एक टर्म्स भी देख लिए, हम पहचानेंगे कैसे, काउंटेबल और अनकाउंटेबल करके ही हम उसके पहचानेंगे।
क्लियर? एक काम मैं आपको दे रहा हूं यहां पर, आपको मुझे बताना है कि म्यूजिक कौन से टाइप का Noun है। सेम गोज टू आप कौन सी ट्रिक अपनाएंगे काउंटेबल और अनकाउंटेबल के, उसको अगली Video में डिस्कस कर लूंगा, मुझे याद रहेगा तो। चलिए अब एक्शन की बात करते हैं। टाइप हो गए, अब Noun के कुछ ना कुछ तो एक्शन होंगे। एक्शन बोले तो इसको English Grammar में कोई ना कोई काम करने के लिए तो रखा गया है। कोई इंसान जो होता है उसको किसी फैक्ट्री में, किसी गवर्नमेंट सिस्टम में लगाया जाता है तो कुछ ना कुछ तो काम दिया जाता है, खाली बैठने के लिए तो दिया नहीं, काम नहीं दिया जाता, मतलब उसको नो जॉब नहीं दी जाती। Noun है तो Noun के लिए कुछ ना कुछ तो काम दिया गया होगा, काम डिफाइन होगा, वही काम हम देख रहे हैं। इसको पांच काम डिफाइन है। देखो पांच टाइप के होते हैं तो <laughs> काम भी इसके पांच है। एक सब्जेक्ट बनने का हंड्रेड परसेंट बच्चे ने सुन रखा है, ऑब्जेक्ट बनने का ये भी सुन रखा है। तीसरे ये तीन काम जो है बच्चे नहीं सुन रखे होते। कौन से? प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का। ये तीन काम बच्चे ने नहीं सुन रखे होते। इनको एक एक करके हम डिस्कस करेंगे, हर एक का काम, हर एक काम को हम देखने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देखने वाले हैं सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं। यहां पर मैंने दो सेंटेंस आपके सामने रखे हैं, मोहन बॉट अ बुक, और ये ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूं आप लोगों के सामने पिछली क्लास में या पिछली Video के अंदर मैं आप लोगों के साथ इसके बारे में डिस्कस कर चुका हूं। मैंने आपको वहां ब्रेक भी करवाया था। तो शुरुआत कहां से करनी है ब्रेक करने की? ब्रेक करने की शुरुआत करनी है Verb से। Verb कैसे पहचानेंगे? देखो Verb पहचानने का एक ऐसा वर्ड जो कार्य यानी एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं और जिसकी तीन फॉर्म होती हैं उसको हम Verb कहते हैं। वैसे तीन फॉर्म के मैंने तो फॉर्म आपको पांच करवाई थी पिछली Video में, लेकिन उसको भी मैंने आपको अच्छे से समझाया था कि उनके नाम क्या चलते हैं। तो Verb की फॉर्म देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा गो, वेंट, गोन, ये जो होती है वो Verb की फॉर्म होती है। इसको V1 कहते हैं, इसको V2 कहते हैं, इसको V3 कहते हैं। कुछ बच्चे कहेंगे सर एक गोइंग भी होता है। मैंने कहा गोइंग को हम एक ऐसे ऐसे कहते हैं, V4 भी कहते हैं कई, और कई कहते हैं Verb की बेस फॉर्म प्लस में ING के नाम से इसको जाना जाता है। फिर एक गोज भी होती है, और मैंने आपको पिछली Video में कराया था कि ये जो गोज होता है भाई साहब इसको हम यहीं रखते हैं इसके साथ। याद आ रहा हो तो याद नहीं आ रहा तो यहाँ पे मेरे को रिकॉल करा रहा हूं। तो ये जो गो होता है वो जो होता है वो प्लूरल होता है, और ये गोज होता है ये क्या होता है, ये सिंगुलर होता है। ये Noun का अपोजिट चलता है। अगर इसके साथ S E I S connect कर दिया जाता है तो वो सिंगुलर, अरे S E I S E I connect कर दिया जाता है वो सिंगुलर बनाता है, और S E I select connect कर दिया जाए Noun के साथ तो वो प्लूरल बनाता है। तो Noun और Verb का मैंने आप लोगों को ये ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, यहाँ पर डिस्कस करने का कोई फायदा नहीं है। अगर आप लोगों ने वो वाली Video नहीं देखी है तो एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने English Grammar की, तो वहां जाके आप उस Video का एक्सेस कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट।
चलिए वापस चलते हैं। तो यहां पर देखिए बाय बोट बोट, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है। अभी मत जाना कि ये वर्ब की सेकंड है थर्ड है, कैसे पहचानेंगे टेंस कौन सा है, उसके ऊपर बिल्कुल भी लोड लेने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं तो इतना समझो कि ये वर्ब है, वर्ब होगी। अब मैंने बताया था कि सब्जेक्ट किसको कहते हैं। सब्जेक्ट वो होता है जो डूअर होता है, जो एक्शन को करने वाला होता है। ये एक्शन हो रहा है खरीदना, यहाँ एक्शन हुआ खरीदना, एक्शन खरीदना, इसको खरीदा किसने, मोहन ने। तो जो एक्शन को करेगा उसको हम सब्जेक्ट कहेंगे, और जो जिसके ऊपर एक्शन होगा ये डूअर है। डूअर का मैंने आपको बताया था ये डूअर है, और जिसके ऊपर एक्शन होगा उसको हम क्या कहेंगे, ऑब्जेक्ट होगा। या फिर मैं कहूं जो एक्शन को रिसीव करता है, जो एक्शन को रिसीव करता है उसको हम क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो खरीदने का काम किया किसने, इस मोहन ने। हुआ किसके ऊपर, इस बुक के ऊपर, तो ये हो गया बुक आपका ऑब्जेक्ट हो गया। तो Noun है ये, Noun हुआ। टाइप क्या हुआ, प्रॉपर हुआ, प्रॉपर। काम क्या कर रहा है यहाँ पे सब्जेक्ट बनने का। सब्जेक्ट कहते कहते हैं जो डूअर होता है, जो एक्शन को करने वाला होता है। सेम ये क्या है, बुक क्या है, बुक English Grammar में हम इसको Noun कहेंगे। Noun टाइप क्या है, ये कॉमन है, ये कॉमन है। काम क्या कर रहा है, ये काम कर रहा है भाई ऑब्जेक्ट बनने का। ऑब्जेक्ट कौन होता है, जो एक्शन का रिसीवर होता है। सेम। और मैंने बताया था ऑब्जेक्ट को आप पहचाने कैसे, एक काम करना है, वर्ब से, वर्ब से आप एक रिप्लाई लेंगे व्हाट या फिर हुम का, व्हाट या हुम का रिप्लाई लेंगे। व्हाट जो होता है वो थिंग्स के लिए होगा, चीजों के लिए, और हुम किसके लिए लगता है, ह्यूमन के लिए। अभी जरा देख लो, मोहन बोट what, what का रिप्लाई मिल रहा है तो बुक, बुक क्या होगा आपका, एक ऑब्जेक्ट हो गया, और ए आर्टिकल होता है, ए आर्टिकल होता है। अगले पे आ जाओ जरा, अंजलि स्कोल्डेड ध्रुव, वर्ब क्या है इसके अंदर, काम क्या हो रहा है, स्कोल्ड यानी डांटने का, स्कोल्ड का मतलब होता है डांटना, तो ये हो गया वर्ब। कर कौन रहा है, अंजलि, तो ये क्या बनेगा आपका सब्जेक्ट, ये डूअर। इंग्लिश अंजलि को, अंजलि का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है यहाँ पे, Noun. Noun में भी किस टाइप का है ना, कौन से टाइप का, प्रॉपर। स्कोल्ड किया किसको, अंजलि स्कोल्डेड what करूं या हुम करूं, हुम करूंगा obviously. Anjali scolded whom, Dhruv, Dhruv, तो ये क्या बनेगा आपका ऑब्जेक्ट। क्या हुआ, ये रिसीवर हुआ, ये रिसीवर हुआ। तो ये अगर इसका आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच which है ध्रुव का, तो ये Noun है, और Noun में भी कौन से टाइप का, प्रॉपर। इतनी चीज क्लियर हुई। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं क्योंकि Video ज्यादा लेंथी हो जाएगी। I hope so आप लोगों को ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अगली Video में इसी को कंटिन्यू करेंगे। ये जो बाकी जो तीन टाइप बच गए ना, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट किसको कहते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट किसको कहते हैं, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट किसको कहते हैं, सारी चीजें हम आने वाली Video के अंदर अभी करेंगे। ये Noun के ब्रीफ में ही हम करने वाले हैं। कि आपको बताया था बेसिक लेक्चर टू ही है, अब Noun क्या होता है, it is a naming word. फिर मैंने आपको इसके टाइप बताए थे, कितने टाइप के होते हैं, proper, common, collective, material, abstract. एक एक करके मैंने डिस्कस किया था कि प्रॉपर क्या होता है, कॉमन क्या होता है। फिर मैंने आप लोगों के एग्जाम्पल के थ्रू इन चीज़ों को बताया था कि प्रॉपर में common, collective, material, abstract, example के थ्रू आप लोगों को बताया था। फिर काउंटेबल और अनकाउंटेबल का एक कॉन्सेप्ट भी मैंने आप लोगों को वहां सिखाया था। फिर उसके बाद हम आए थे action of noun. Action of noun में मैंने आप लोगों को सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बारे में बताया था। तीन चीजें हमारे सामने रह गई थी, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के थ्रू मैं आ, मैंने आप लोगों को ये एग्जाम्पल के थ्रू समझाया था कि सब्जेक्ट किसे कहेंगे, ऑब्जेक्ट किसको कहेंगे। और फिर यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक वर्ब के बारे में बताया था कि वर्ब क्या होता है। वर्ब से रिलेटेड मैं आप लोगों को मतलब जो एक फर्स्ट वीडियो आई थी ग्रामर की, उसके अंदर भी मैंने आप लोगों को वर्ब का एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट बताया था कि सिंगुलर प्लूरल वर्ब क्या होती हैं, उनके कितने टाइप की होती है, वहां पर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था। और इसके बाद मैंने आप लोगों को कहा था thanks. तो ये था पिछला एपिसोड। आज के इस एपिसोड की शुरुआत करते हैं हम इन तीन बाकी बचे किरदारों से। तो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बारे में बात करेंगे। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को अभी नहीं डिस्कस करेंगे, मतलब कि अगली वीडियो में भी नहीं, कुछ वीडियोस बीत जाने के बाद जब आपका कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट पक्का हो जाएगा, तब आप लोगों को ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बारे में बताऊंगा, क्योंकि थोड़ा सा हैवी चीज हो जाती है ये, इसलिए अभी इसको डिस्कस करना ठीक नहीं होगा। तो बात करेंगे हम प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट की। इसका अगर आप नाम देखें तो ऑब्जेक्ट तो ये वही है, object same to same object है, बस इसके पीछे जो ये चीज लिखी हुई है प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, ये प्रेपोजिशनल मतलब प्रेपोजिशन, जो प्रेपोजिशन होती है, और प्रेपोजिशन क्या होती है, for example to, for, from, बहुत सारी हैं, अमंग बहुत सारी हैं, जितनी मर्जी यहाँ लिखूंगा स्पेस ही कम पड़ जाएगा। तो बहुत सारी प्रेपोजिशन होती है। और प्रेपोजिशन, ये जो प्रेपोजिशन होती है, प्रेपोजिशन के बाद जो होता है एक ऑब्जेक्ट आता ही आता है, और वो ऑब्जेक्ट कौन होता है, या तो Noun होगा या Pronoun होगा। सिंपल भाषा में बताऊं तो प्रेपोजिशन जब भी किसी भी सेंटेंस में लिखी जाएगी तो उसके बाद एक Noun या Pronoun आपको हंड्रेड परसेंट वहां पर मिलेगा। क्लियर हुआ? कुछ कंसेप्ट चीजें हैं, कुछ एग्जाम्पशन चीजें हैं, वो मैं अभी डिस्कस नहीं कर रहा हूं, लेकिन इतना समझ लो कि जब भी प्रेपोजिशन आएगा उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा, और ऑब्जेक्ट बनेगा कौन, Noun बनेगा। अगर Noun बन सकता है तो Pronoun भी बन सकता है, क्योंकि Noun और Pronoun दोनों भाई भाई हैं। Noun की रिपीटेशन रोकने के लिए Pronoun ही आता है, जस्ट सिंपल, इतना ही। अब प्रेपोजिशन की एक छोटी सी डेफिनेशन मैं आप लोगों को बताऊं। देखो प्रेपोजिशन की डेफिनेशन जब हम प्रेपोजिशन पे जाएंगे वहां पर भी डिस्कस कर लेंगे, लेकिन एक छोटी सी आ, कोई इतनी बड़ी डेफिनेशन नहीं है, हम एक लोकल भाषा में ताकि आप लोग इस चीज को समझ जाएं उस चीज में इसको डिस्कस करते हैं। प्रेपोजिशन का मतलब क्या होता है, देखो इसके एक नाम से ही क्लियर होता है, प्रीपोजिशन, यानी पहले पोजीशन आएगी इसकी, और ये आएगा तो ये क्या करता है, ऐड करता है इंफॉर्मेशन को, इंफॉर्मेशन को ऐड करता है सेंटेंस में, जस्ट सिंपल, इतना ही काम है। आपको इसको एग्जांपल के थ्रू समझाएंगे। तो हम क्या करने वाले हैं अभी, हम करने वाले हैं प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इसको। जैसे कि मैंने कहा था कि हम किसी भी सेंटेंस को समझेंगे या किसी भी सेंटेंस को करेंगे तो वहां पर हम उसको ब्रेक करेंगे, और ब्रेक करने की शुरुआत हमें किससे करनी है, हमें करनी है वर्ब से। क्लियर?
मैं ऑलरेडी बता चुका हूं कि हम वर्ब कैसे पहचानेंगे। वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जिसमें एक्शन हुआ होता है, जिसमें काम हुआ होता है, उसको हम वर्ब कहते हैं। जैसे यहाँ पर Mohan bought a book from Delhi, इसमें अगर मैं बताऊं कि आपसे पूछूं कि इसमें वर्ब क्या है, तो मुझे लगता है कि हर बच्चा जिसने दो Video लगा ली वो आसानी से बता सकता है कि बोट जो है ये वर्ब है, ये वर्ब है। अब मैं इसके ऊपर ये नहीं जाऊंगा कि कौन से टाइप की है, मतलब कि फर्स्ट वर्ब है, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब है, या कोई कौन सी भी, वो उसके ऊपर हम डिस्कस नहीं करेंगे। जस्ट सिंपल ये वर्ब है, हमने पहचान लिया। अब सब्जेक्ट कैसे पहचानते हैं? जो एक्शन का डूअर होता है, जो एक्शन का डूअर होता है, ये वर्ब क्या है? खरीदना, खरीदना। ये खरीदने का काम किया किसने? मोहन ने, तो ये सब्जेक्ट हो गया। अब सब्जेक्ट होने के बाद अगर मैं कहूँ मोहन को English Grammar में कहते क्या है, इसको कहते हैं Noun, इसको कहते हैं Noun. और Noun में भी कौन से टाइप का है? ये प्रॉपर Noun हो गया। इतनी चीज क्लियर। देखिए बोट वर्ब होगी, इसको करने वाला कौन होता है? सब्जेक्ट होता है। इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, ये डूअर है। एक्शन को करने वाला क्या होता है? सब्जेक्ट होता है, डूअर कहलाता है ये। फिर ये English Grammar में इस मोहन को हम कहेंगे क्या? Noun कहेंगे। Noun में भी कौन से टाइप का? प्रॉपर। अब कहा था अगर एक वर्ब से आप व्हाट, एक वर्ब से आप व्हाट या हुम का रिप्लाई ले लें तो आपको क्या मिल जाएगा? आपको मिल जाएगा एक ऑब्जेक्ट, आपको ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। व्हाट किसके लिए लगता है? व्हाट लगता है चीजों के लिए, व्हाट लगता है चीजों के लिए, जानवरों के लिए। और हुम किसके लिए लगता है? सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन बीइंग के लिए। I have already discuss the all these things. So यहाँ पर फिर से आते हैं बोट वर्ब से अगर मैं आपसे रिप्लाई लूं Mohan bought what, Mohan bought a book, अगर इसका रिप्लाई मिल रहा है तो ये बुक जो है यहाँ पर क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। क्लियर। एक्शन के रिसीवर को, एक्शन के रिसीवर को हम क्या कहते हैं? ऑब्जेक्ट कहते हैं। ध्यान रखना है, व्हाट या हुम का रिप्लाई और एक्शन का रिसीवर, दो चीजें होनी चाहिए। ऑब्जेक्ट बनने की दो चीजें क्या है? ऑब्जेक्ट बनने की दो चीजें, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए, साथ ही साथ व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए। मैं ये बात क्यों बोल रहा हूँ कि व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए, दो चीजें। अभी थोड़ी देर में इसी Video में इस चीज को मैं क्लियरिफाई कर दूंगा, तभी बोला है। दो चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। दो चीजें क्या ध्यान रखनी है कि एक तो व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए, व्हाट या हुम का रिप्लाई होना चाहिए, और सेकंड चीज क्या है? एक्शन का रिसीवर होना चाहिए। ये दो चीजें होंगी तभी वो ऑब्जेक्ट बनेगा, वरना नहीं बनेगा। अभी चीज को क्लियर करूंगा। ओके, इतनी चीज तो हमने पिछले वाले Video में या पिछले वाले एपिसोड में हमने सीख ली थी। अब इसके बाद मैंने क्या लगाया, कुछ इंफॉर्मेशन ऐड कर दी। ये जो फ्रॉम है ये प्रेपोजिशन है, ये फ्रॉम है प्रेपोजिशन है। अब शायद कोई बच्चा ये कह सकता है कि सर हमें तो नहीं पता है कि प्रेपोजिशन क्या होती है, हम तो कैसे पहचानेंगे प्रेपोजिशन। आज आपने ये वर्ड देख लिया, आज आपने ये फ्रॉम वर्ड देख लिया, तब क्या आए आने वाले सेंटेंस में जब भी आप ये फ्रॉम वर्ड देखोगे तो आपको पता नहीं चल जाएगा कि प्रेपोजिशन है। जैसे पढ़े धीरे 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 हम आगे बढ़ेंगे तब आप पढ़ते चलोगे कि ये वाली प्रेपोजिशन है, तो वो आप लोगों के दिमाग में सेट होती चलेंगी, ये वाली प्रेपोजिशन होती है। तो यही चीज़ है, आज आपने इसको सीख लिया, आने वाले जब भी सेंटेंस में आपको ये दिखेगा आपको फर्दर नहीं पता चलेगा प्रेपोजिशन है। तो ये प्रेपोजिशन है। और अभी मैंने थोड़ी देर पहले क्या कहा था, जब भी प्रेपोजिशन आएगी और प्रेपोजिशन के बाद उसके बाद क्या आएंगे, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आएंगे। और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा कौन, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट बनेंगे Noun या Pronoun.
अभी Pronoun का डिस्कशन मैंने अभी तक नहीं किया है, तो अभी क्या किया, Pronoun का नहीं किया तो अभी तक Noun का किया, तो ये दिल्ली क्या है, ये एक Noun है। Noun है, Noun में भी कौन से टाइप का है, ये प्रॉपर Noun है, क्योंकि किसी पर्टिकुलर सिटी का नेम हो गया तो प्रॉपर हो गया। काम क्या कर रहा है, ये जस्ट इसके बाद आ रहा है, Preposition के जस्ट इसके बाद आ रहा है, तो ये क्या बनेगा, Preposition का ऑब्जेक्ट। अब मैंने कहा था कि जस्ट क्या देता है, एक इंफॉर्मेशन ऐड करता है। जरा देखना, अगर मैं यहाँ पे इस बुक के बाद अगर फुल स्टॉप लगा दूं और कहूं Mohan bought a book, sentence खत्म करता हूं तो मोहन ने किताब खरीदी थी, बिल्कुल सही है। अब एडिशनल इंफॉर्मेशन देने के लिए मैंने Preposition लगाई और उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट लिख दिया, Preposition और उसका ऑब्जेक्ट लिख दिया, तो एक इंफॉर्मेशन ही तो ऐड होगी। मोहन ने बुक कहाँ से खरीदी, भाई अब दिल्ली से खरीदी। तो जस्ट Preposition क्या काम करता है, एक इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आता है। इतना पहला सेंटेंस क्लियर हुआ। सेम अगले सेंटेंस में चलते हैं। Kunal sang a song for Anjali, यहाँ पे फुल स्टॉप लगाना मैं भूल गया हूँ, यहाँ पे फिर से लगा देते हैं। Kunal sang a song for Anjali. यहाँ पर अगर सेंटेंस को ब्रेक करने की बात करें तो सबसे पहले सेंटेंस को ब्रेक करेंगे किससे, वर्ब से। वर्ब क्या है यहाँ पे, सैंग, सिंग, सैंग, संग, ये वर्ब की थर्ड सेकंड फॉर्म है। फिर से मैं उस वाले कॉन्सेप्ट पे नहीं जाते हैं। ये होगी वर्ब आपके सामने, ये वर्ब होगी। ये काम किसने किया, कौन है इसका डूअर, ये रहा कुणाल, तो ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, ये डूअर है। और कुणाल को English Grammar में कहेंगे क्या, English Grammar में Noun कहेंगे, और Noun में इसका टाइप कौन सा है, टाइप है इसका प्रॉपर। ये आर्टिकल होते हैं इसलिए मैं चीजें लिख नहीं रहा हूं। सॉन्ग क्या है, अब आप इस गाने का काम हुआ किसके ऊपर, इस सॉन्ग के ऊपर। ये तो एक तो रिसीवर है और दूसरा आप व्हाट या हुम का रिप्लाई लिखकर देख लो। व्हाट या हुम का रिप्लाई देखे देखोगे तो आपको सॉन्ग उसका आंसर मिलेगा। For example Kunal sang what song, song आया तो यहाँ पर ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। अब मैं आपसे पूछूं इस सॉन्ग वर्ड का, इस सॉन्ग वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच, या फिर कहूं इसको English Grammar में कहेंगे क्या, इसको English Grammar में क्या कहेंगे, इसको कहेंगे Noun. और Noun में भी कौन से टाइप का है ये, कॉमन, क्योंकि हर सॉन्ग को तो सॉन्ग ही कहोगे। और ये फोर क्या है, ये Preposition है। फोर क्या होगी, ये Preposition होगी। अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों को लिखवा दिए जो कॉमन Preposition होती है, फिर से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि जो कॉमन Preposition होगी, फॉर कि आप लोगों को क्या हो रहा है, क्या होगा कि भाई इससे आप लोगों को याद करने में थोड़ी बहुत चीजें आसानी रहेंगी। जैसे एक तो होगी टू, बहुत कॉमन यूज होती है, एक होगी फोर, फ्रॉम, बिटवीन, अमंग, मेरे ख्याल से इतनी बहुत है, अब भी होती है, आउटसाइड भी होती है, इतनी बहुत है एक बार, अभी फिलहाल के लिए इतनी बहुत है, जैसे जैसे आगे आएगी आपको लोगों को पता चलता चलेगा। क्लियर। तो यहाँ पर ये फोर क्या है, Preposition, और Preposition के बाद उसके क्या आते हैं, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट। तो अंजलि क्या बनेगा, इस फोर Preposition का ऑब्जेक्ट बनेगा। पीओ लिखा मतलब Preposition का ऑब्जेक्ट। इस अंजलि के English Grammar में आपसे नाम पूछूं तो ये है Noun, Noun में भी कौन सा है, ये प्रॉपर। क्लियर हुआ। तो अभी हमने क्या देख लिया इस वाले सेंटेंस में, हमने ये देख लिया कि भैया ये जो प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट होते हैं, ये क्या काम करते हैं, कैसे आते हैं, इसके प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली। अब हम चलते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बाद, कहाँ गया सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के बाद, अब ऊपर चलते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। देखो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, इस कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, किसी के बारे में बता देना। यहीं पर मैं आप लोगों को थोड़ा सा डिस्कस करता हूँ, अभी आएंगे उस चीज़ के ऊपर। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट क्या होता है, सब्जेक्ट लगा हुआ है और सब्जेक्ट के बारे में बताना सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है। इतनी चीज़ क्लियर। आओ जरा इसका एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। एग्जाम्पल पे जाने से पहले मैं आप लोगों के सामने एक छोटी सी चीज़ डिस्कस करना चाहूँगा। अच्छा ये Pronoun है, एक छोटी सी चीज़ डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पे। आ, मैं इसका एक बार कलर चेंज कर लूँ। हम्म, एक छोटी सी चीज़ डिस्कस क्या कर लें, एक बी की फॉर्म मुझे आपको बतानी है। ये बी की फॉर्म, ये बी की फॉर्म, ये क्या है, एक वर्ब है। बी नाम की एक ये वर्ब होती है और इससे बहुत सारी वर्ब जो होती है वो ड्राइव होती हैं। इससे टोटल पूरी English Grammar में इकलौती ऐसी वर्ब है जिसकी आठ फॉर्म होती हैं। जरा देखना, इसकी जो इज एम आर बी ये होती है फर्स्ट फॉर्म, वोज वर ये होती है सेकंड फॉर्म, बीन ये होती है थर्ड फॉर्म, ये बीइंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी इसको हम कहते हैं। देखना जरा फिर से गिनना, इज एम आर बी चार पाँच छः सात और आठ, टोटल आठ फॉर्म होती हैं। बी की इकलौती ऐसी फॉर्म है पूरी English Grammar में जिसकी कितनी फॉर्म होती है, आठ फॉर्म होती है। इतनी चीज क्लियर। अब इस सेंटेंस पे आते हैं, Amit is a singing a song, is singing a song. अब मैं आपसे पूछूं कि इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, तो वर्ब यहां पर काफी सारे बच्चे शायद जिनको अच्छे से पता होगा तो वो फर्दर ये कहेंगे कि सर ये है वर्ब, तो ये क्या है, वो ये कहेंगे कि सर ये है हेल्पिंग वर्ब, तो मैं ये कहूंगा तो फिर ये वर्ब ये कौन सी वाली वर्ब हुई, तो ये हुई मेन वर्ब। तो इन दोनों को तो वर्ब ही कहा जाएगा, इन दोनों को वर्ब भी कहा जाएगा, ये अलग अलग डिफाइन करना होगा, हेल्पिंग वर्ब और ये मेन वर्ब। क्लियर। अभी इसके ऊपर आएंगे, ये चीज़ क्यों बनी है, इस हेल्पिंग वर्ब क्यों लगती है, वो सारी की सारी चीज़ें हम बाय मतलब लॉजिक, वो चीज़ें क्यों हुई हैं लॉजिकली हम उस चीज़ को डिस्कस करेंगे। अब ये कंटिन्यूस है, Amit is singing a song, Amit is singing what, what का रिप्लाई मिल रहा है, एक्शन इसके ऊपर हो रहा है, ये रिसीवर बन रहा है, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। और इस सिंगिंग को करने वाला कौन है, अमित, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। ये Noun है, प्रॉपर है, ये Noun है, कॉमन है। इतनी चीज क्लियर हो गई। अब यहां पर आ जाओ, यहां पर यह इज जो थी वो हेल्पिंग वर्ब थी, यहां पर आते हैं। अगर तुम इसे हेल्पिंग वर्ब कह देते हो, देखो ये बात गांठ बांध कर रख लो कि बिना मेन वर्ब के, बिना मेन वर्ब के और बिना सब्जेक्ट के सेंटेंस नहीं बन सकता, सेंटेंस नहीं बन सकता। सब्जेक्ट हिडन हो सकता है लेकिन सब्जेक्ट होगा जरूर। फिर से बता रहा हूं, बिना मेन वर्ब और बिना सब्जेक्ट के सेंटेंस नहीं बनता। अगर मेन वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट आएगा ही आएगा, हंड्रेड परसेंट आएगा, और सब्जेक्ट जो होता है वो हिडन भी हो सकता है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। अभी बहुत सोच समझ के बोलना पड़ रहा है कि कुछ चीज़ें ऐसी ना निकल जाएं जो शायद आपकी आपने नहीं सुन रखी हो या फिर अभी भी कॉम्प्लिकेटेड हो जाए वो चीज़ें। तो जितना बता रहा हूँ उस पर फोकस करें कि जब भी मेन वर्ब आएगी उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। अब देखना, अमित इज अ टीचर, अगर आप लोग इसको हेल्पिंग वर्ब कह दोगे तो मेन वर्ब कहाँ रहेगी, तो मेन वर्ब नहीं है। और ऐसा नहीं है कि सेंटेंस गलत है, सेंटेंस बिल्कुल सही है। एक बार मैं इसको रफ कर देता हूँ फिर से, सेंटेंस एकदम बिल्कुल सही है आप लोगों का। अमित इज अ टीचर, अगर आप इसकी हिंदी करते हो तो सेंटेंस यही बनता है ना, अमित एक टीचर है, अमित एक टीचर है, तो सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो यहां पर ये जो इज है ना, ये यहां पर हेल्पिंग वर्ब नहीं है, यहां पर है ये मेन वर्ब। अब जरा देखना ये मेन वर्ब क्यों है। देखो मेन वर्ब मैंने कहा जिसकी तीन फॉर्म होती है, जिसकी तीन फॉर्म होती है और जो एक्शन को बताते हैं। देखो वर्ब की बहुत सारी चीजें होती हैं जो एक्शन को बताते हैं, जो स्टेट को बताते हैं। एक Stative वर्ब जो मतलब किसी की स्टेट बताने वाले, किसी की दशा बताने वाले, उसको भी वर्ब कहते हैं। अभी वो जो Stative वाली चीजें हैं वो समझो कि बस मैंने नाम बोल दिया, सारी चीजें क्लियर करूंगा जितनी मैं बोल रहा हूं वो सारी चीजें। ऐसा नहीं है कि यहाँ बोल दिया फिर कभी कुछ चीज को कवर नहीं करूंगा, बहुत सारी चीजें हैं जो आप लोगों को बतानी है। ऐसा समझो ये जो वर्ब है इज जो है ये बी की फॉर्म ही है, बी की फॉर्म, इसकी तीन फॉर्म चलती है, ये रही फर्स्ट, ये रही सेकंड, ये रही थर्ड, तीन फॉर्म चलती है, इसलिए यहीं से आई है। ये मेन वर्ब का ये जो बी की फॉर्म होती है, ये जो बी की फॉर्म होती है ये हेल्पिंग वर्ब का भी काम कर देती है और ये मेन वर्ब का भी काम कर देती है। हेल्पिंग वर्ब का कब काम करती है, जब इसके बाद कोई वर्ब आ रही हो, जैसे ये रही सिंगिंग, ये वर्ब आ रही थी तब इसने हेल्पिंग वर्ब का काम कर दिया। मेन वर्ब का कब काम कर सकती है, जब इसके बाद जब जब इसके बाद कोई भी अलग से वर्ब नहीं आ रही हो तब ये मेन वर्ब खुद बन जाती है, ये रही यहाँ पे। तो बी की फॉर्म क्या होती है, बी की फॉर्म एक ऐसी वर्ब होती है जो हेल्पिंग वर्ब का भी काम कर देती है और मेन वर्ब का भी काम कर देती है। हेल्पिंग वर्ब कब कहेंगे, जब इसके बाद अलग से कोई वर्ब आ रही हो तब इसको हेल्पिंग वर्ब कहेंगे। मेन वर्ब कब, जब इसके बाद कोई अलग से वर्ब नहीं आ रही हो, खुद वहां पे इकलौती वर्ब हो, वहां इसको मेन वर्ब कह देंगे। क्लियर हुआ। अब यहां पर आ जाओ जरा, अमित इज ए टीचर, कहाँ गया, हाँ, अमित इज अ टीचर, यहाँ पर इज जो होगी मेन वर्ब होगी, अमित क्या है यहाँ पे सब्जेक्ट है, अमित यहाँ पे सब्जेक्ट है। अब यहाँ पे फिर से आ जाओ, अब मैंने क्या कहा, ये एक वर्ब है, अब यहाँ पर सब्जेक्ट की परिभाषा अब यहाँ पर चेंज हो जाएगी। सब्जेक्ट की परिभाषा अब चेंज कैसे हो गई, क्योंकि यहाँ पर एक्शन नहीं हो रहा। एक्शन कैसे नहीं हो रहा, जरा आप बोलकर देखो, Amit is a teacher, Amit एक टीचर है, क्या इसमें कोई एक्शन हुआ? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पे तो एक स्टेट यानी एक स्थिति बताई गई, स्थिति बताई गई तो उसमें कोई एक्शन तो हुआ नहीं, तो एक्शन नहीं हुआ तो उसका डूअर कहाँ से आ जाएगा, डूअर नहीं होगा। तो यहाँ पर सब्जेक्ट किसको कहेंगे, यहाँ पे सब्जेक्ट कहेंगे जो मेन आइडिया है, जो सेंट्रल आइडिया है, जो मेन आइडिया है, सेंट्रल आइडिया है, उसको हम सब्जेक्ट कहेंगे। देखो सब्जेक्ट की परिभाषा धीरे धीरे चेंज होगी। आज अभी तक थोड़ा पिछली वीडियो में आपने इतना सीखा था कि सब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन का डूअर होता है, अभी थोड़ी देर पहले भी वही चीज सीखी। अभी हम एक स्टेप आगे बढ़ चुके हैं। अरे सब्जेक्ट वो भी होता है जिसके बारे में मेन आइडिया या सेंट्रल आइडिया जिसके बारे में बात हो रही हो, वो भी सब्जेक्ट होता है। यहाँ पे बात हो रही है अमित के बारे में, यहाँ पे बात हो रही है अमित के बारे में, तो ये मेन आइडिया है, सेंट्रल आइडिया, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। और वैसे ही इसको English में क्या कहेंगे, Noun कहेंगे, Noun में भी क्या है, प्रॉपर है। इतनी चीज क्लियर हुई। अब यहाँ पर आ गया हूँ, ये ए आर्टिकल होता है। अब ये टीचर, अब बताओ टीचर क्या ऑब्जेक्ट बनेगा? देखो ऑब्जेक्ट बनने के लिए मैंने आप लोगों को दो कंडीशन बताई थी। ऑब्जेक्ट बनने के लिए दो कंडीशन होनी चाहिए, एक तो व्हाट या हुम का रिप्लाई, what या हुम का रिप्लाई, दूसरा एक्शन का रिसीवर होना चाहिए, एक्शन का रिसीवर होना चाहिए। अब शायद आप लोगों को ये तो मिल जाएगा Amit is what, Amit is a teacher, sir what का तो रिप्लाई मिल रहा है, लेकिन क्या वो एक्शन का रिसीवर है वहां पे? अरे एक्शन का रिसीवर तो तब होता जब यहाँ पर एक्शन होता, तो ये तो कोई एक्शन वाली वर्ब है ही नहीं, ये तो Stative वर्ब है, स्टेट बताने वाली वर्ब है। जब एक्शन यहाँ नहीं हो रहा तो उसके लिए उसका ऑब्जेक्ट कैसे मिल जाएगा? तो उसका ऑब्जेक्ट नहीं है ये, तो टीचर यहाँ पर क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट तो किसी कंडीशन पर नहीं बनेगा। मैं आप लोगों के सामने फिर से वही पांच काम रखता हूँ इसके सामने। देखो ये Noun है, Noun है, कॉमन है, Noun है, कॉमन है, हर टीचर को टीचर ही कहोगे। और Noun क्या काम करता है, पांच काम करता है। Noun क्या काम करता है भैया, पांच काम करता है। उन पांच काम को मैं अभी आपके सामने यहाँ पे डिस्कस कर लेता हूँ, एक एक करके चीजें क्लियर होंगी, देखना जरा। और पहला काम है सब्जेक्ट बनने का, पहला काम है सब्जेक्ट बनने का। क्या ये टीचर सब्जेक्ट बन सकता है? अरे टीचर सब्जेक्ट बन जाएगा तो ये अमित क्या बनेगा? ये वाला सब्जेक्ट बन गया तो ये वाला टीचर, टीचर जो है ये सब्जेक्ट बन नहीं सकता, इसका टीचर बनने से काम खत्म हो गया। क्या ये ऑब्जेक्ट बन सकता है? जरा देखो जरा, क्या ये ऑब्जेक्ट बन सकता है? अरे ऑब्जेक्ट तो तब होता जब ये एक्शन का रिसीवर होता। एक्शन का रिसीवर कब होता? जब यहाँ पर एक्शन होता। एक्शन हो नहीं रहा तो ये एक्शन का रिसीवर नहीं होगा, इसलिए ये ऑब्जेक्ट भी नहीं होगा, ऑब्जेक्ट के नाम से भी कट गया। प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट, क्या ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो सकता है? क्या इससे पहले कोई प्रेपोजिशन है? कोई भी प्रेपोजिशन नहीं है, इसलिए प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, वो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट भी नहीं बन सकता। फिर आता है ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा ये ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो मैं आप लोगों को बाद में समझाऊंगा क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, तो इसलिए ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने की बात ही नहीं हो रही। अरे ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो तब होता ना जब यहाँ पे ऑब्जेक्ट होता, ऑब्जेक्ट नहीं तो ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी नहीं। ये बात चीज क्लियर। लास्ट काम बचता है हमारे सामने subject, subject complement, subject complement, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। कैसे, जरा यहाँ पे लिख देता हूँ एस सी, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। कैसे है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, जरा देखो, ये अमित और ये टीचर कौन है भैया, दोनों एक ही तो हैं। ये टीचर जो है वो इसी अमित के बारे में तो बता रहा है, अमित इज ए टीचर. कौन भैया टीचर कौन है? अमित। अमित कौन है? ये टीचर, दोनों ही एक है। जब इसके बारे में बता दिया, उसको कॉम्प्लीमेंट ही तो कर दिया, उसको पूरा ही तो कर दिया, इसलिए जो टीचर है यहाँ पे ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। जब भी, अब आओ जरा, जब भी बी की फॉर्म, ध्यान रखना, जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम कर देती है तो इसको एक और नाम से पुकारा जाता है, इसको कहते हैं हम लिंकिंग वर्ब। लिंक करती है, लिंक करती है किसको भैया? ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को उसके सब्जेक्ट के साथ लिंक करती है, इसलिए उसको लिंकिंग वर्ब कहा जाता है, इसलिए ये यहाँ पे लिंकिंग वर्ब बन जाती है। और जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम करेगी, लिंकिंग वर्ब बनेगी, और इसके बाद हमेशा सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आएंगे, इस चीज को ध्यान रख लेना। इतनी चीज क्लियर होगी। अभी तक हमने दो ही सेंटेंस किए हैं, और अब बात करें हमने क्या कर लिया, फिर से देख लेते हैं। Subject object already we have discussed in previous video.
अब यहाँ पर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हो चुके हैं, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो चुका है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो चुका है, और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को मैं कुछ टाइम बाद, कुछ वीडियोस के बाद मैं इसको डिस्कस करूंगा, अभी नहीं कर रहा हूं मैं। इतनी चीज़ क्लियर होगी। फिर इसके बाद ये हमने एग्जाम्पल देखे थे। अब बात करें एग्जाम्पल के बाद Pronoun की एक छोटी सी चीज़ रह जाती है, Pronoun को हम डिस्कस और कर लेते हैं। देखो Pronoun किसको कहते हैं, Pronoun एक ऐसा वर्ड होता है, it stand for noun, ये एक Noun की जगह पे आता है, ये एक Noun की जगह पे आता है, एक मिनट, Noun की जगह पे आने यानी Noun की रिपीटेशन को रोकने वाले को हम Pronoun कहते हैं। इतनी चीज़ क्लियर हुई, ये Pronoun होता है, क्या काम करता है, वही काम करता है जो Noun करता है, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना और object complement, same to same वही काम है। जरा देखो जरा, Ajay bought a bag for Shalini, यहाँ पर अजय ने एक बैग खरीदा शालिनी के लिए, तो यहाँ पर अजय, इसको अगर ब्रेक करूँ तो ये क्या हो गया, पहले तो वर्ब से करते हैं, ये वर्ब हो गया, ये वर्ब हो गया, इसको करने वाला कौन है, अजय, यहाँ पे हो गया ये सब्जेक्ट, और इसको हम English Grammar में क्या कहेंगे, Noun, Noun में भी कौन सा है, proper. Clear. Bought what bag receiver है, व्हाट का भी रिप्लाई है, तो यहाँ पे ये बनेगा ऑब्जेक्ट, रिसीवर है और Noun है, कॉमन है, हर बैग को बैग ही कहोगे। फोर क्या प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद उसके क्या आते हैं, prepositional object, same to same वैसे ही था। अब इसके बारे में अगर आप जानते हो कि भैया अजय कौन था, ही, ही बोट, ये सेम टू सेम रखा, बैग के लिए हमने इट लगा दिया और शालिनी के लिए हर लगा दिया, ताकि आप, आप इनको जानते थे इसलिए रिपीटिशन ना रोकें, रिपीटिशन रोकने के लिए आपने उसके लिए Pronoun का यूज कर दिया। सेम काम वही करेगा, ये सब्जेक्ट बनेगा, ये ऑब्जेक्ट बनेगा, ये, ये भी ऑब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्टिव केस है। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे जब हम Pronoun के लेक्चर पे जाएंगे। और अभी फिलहाल इतना ही बता रहा हूँ Pronoun के बारे में, क्योंकि मैं पहला ही लेक्चर Pronoun से स्टार्ट करूंगा, तो मुझे लगता है कि यहाँ पर और ज़्यादा ना बताएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Pronoun की जब हम पहले से लेक्चर की शुरुआत करेंगे तो वहाँ पर बेसिक से लेकर एडवांस तक सारी चीज़ें वहीं कर लेंगे। I hope so आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी।
बेसिक लेक्चर टू करने वाले हैं Adjective के बारे में। इससे पहले मैंने Noun का एक बेसिक लेक्चर लिया, उसकी तीन Video, छोटी छोटी तीन वीडियोस मैंने है वो अलग से बनाई हुई है, एक प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है English Grammar करके, तो आप जाके उनको देख लीजिए। ओके, तो मैंने जैसा बताया था वहाँ पर कि हम इंग्लिश को कैसे करने वाले हैं, कि जितने भी अपने पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं, उनका एक बार हम बेसिक चेक करेंगे। बेसिक चेक करने के पीछे रीज़न ये है कि जब भी मैं कोई सेंटेंस लिखूं, जब हम डिटेल में करेंगे, तो एटलीस्ट आप ये पहचान पाएं कि उस सेंटेंस में जो भी कोई पर्टिकुलर वर्ड आया हुआ है उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, मायने कि वो Noun है या फिर वो Pronoun है या फिर वो Conjunction है या फिर वो Preposition है, कुछ भी है, वो आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच में कुछ भी है, आप वो पर्टिकुलर शब्द पहचान पाए। देखो जब तक आप पहचानोगे नहीं तब तक आप एरर नहीं निकालोगे। तो वो जो सारी चीजें वो मैंने पहले लेक्चर में आप लोगों के साथ डिस्कस की हुई है, आप जाकर वो देखें।
ओके, तो आज की हम अपनी Video में स्टार्ट करने वाले हैं Adjective क्या होते हैं। ओके, Adjective जो है, Adjective क्वालिफाई करता है एक Noun और एक Pronoun को। क्वालिफाई का मतलब क्या होता है? विशेषता बताता है, विशेषता बताता है। विशेषता कैसे? विशेषता देखिए, कोई भी Noun या Pronoun, देखो ये Adjective इन दोनों को ही क्वालिफाई करेगा, Noun और Pronoun को। विशेषता कैसे बताएगा? कोई चीज अच्छी है, कोई चीज बुरी है, कोई चीज सस्ती है, कोई चीज महंगी है, कोई चीज नई है, कोई चीज पुरानी है, कैसी भी चीज है, कितनी भी चीज है, एक है, दो है, उसके बारे में संख्या बताना, इशारा करना उसकी तरफ, दिस that, ये सारी चीजें जो होती हैं वो Adjective होती हैं जो एक Noun को क्वालिफाई कर दे। देखिए क्वालिफाई का मतलब ये नहीं है कि वो सिर्फ और सिर्फ विशेषता गुण ही बताएगा, यहां पर कुछ भी बता सकता है। क्वालिफाई करने का मतलब है उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे दे यहां पर, क्लियर, उसे हम Adjective कहेंगे। इतनी चीज क्लियर होगी। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझेंगे। यहां पर आपके सामने एग्जाम्पल है, Mohan bought a big house. Okay, जैसा मैंने आपको कहा था कि हम जितने भी सेंटेंस आएंगे क्या करेंगे, कैसे करेंगे उनको, हम उनको ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने का मतलब है जितने भी इसमें वर्ड आए हुए हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, ये पांच जो वर्ड हैं, हम इनके बारे में इनका पार्ट्स ऑफ स्पीच यानी इनको एक्सरे करेंगे, इनके पार्ट्स ऑफ स्पीच इनके नीचे लिखेंगे। और इनकी शुरुआत मैंने कैसे करनी, किसी भी सेंटेंस को अगर ब्रेक करना है तो उसकी शुरुआत हम कर रहे थे Verb से। Verb से Verb कैसे पहचानेंगे किसी सेंटेंस में Verb क्या है? देखिए, जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, एक्शन बोले तो जो कार्य को रिप्रेजेंट कर दे, कार्य बोले तो जो काम हो रहा है, क्या काम हो रहा है, यहाँ पे खरीदने का काम हो रहा है, जो काम हो रहा है उसको रिप्रेजेंट कर दे, उसी को हम Verb कहेंगे। साथ ही साथ जिसकी तीन फॉर्म होती हैं, Verb की तीन फॉर्म होती हैं, उसे हम क्या कहेंगे, Verb कहेंगे। ओके, यहां पर देखें बाय, बोट, बोट, इसकी तीन फॉर्म है तो ये Verb होगी। क्लियर, यहां पे ये Verb होगी, ये Verb। अब मैंने क्या कहा था, Verb से, Verb से अगर आपको किसका रिप्लाई मिल जाए, व्हाट या फिर हुम, इन दोनों का रिप्लाई मिल जाए, मतलब कि व्हाट या फिर हुम, और लगा देता हूं, व्हाट या हुम का रिप्लाई मिल जाए तो वो आपका साम, वो क्या होगा, ऑब्जेक्ट होगा। साथ ही साथ ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए, एक्शन का रिसीवर भी होना चाहिए। एक्शन का क्या होना चाहिए, रिसीवर भी होना चाहिए। ओके, एक बार जरा मोहन बोट व्हाट, बाकी का सेंटेंस भूल जाइए, यहां पर आप लिखिए मोहन बोट, यहां पर इसके बाद जो है क्वेश्चन मार्क लगा दीजिए। अगर आपको उसका रिप्लाई मिल रहा है तो बेस जरूर आपके सामने ऑब्जेक्ट मिलेगा। Mohan bought what house, reply मिल रहा है तो ये हाउस क्या बनेगा, यहां पर ऑब्जेक्ट बनेगा। एक बार मैं रफ कर देता हूं, यहां पर थोड़ा ज्यादा मैंने किचपिच किचपिच कर दिया है। क्लियर, यहाँ पे एक मिनट ये भी कर देते हैं। हाँ, तो मोहन बोट what a house, एक घर खरीदा। तो जब घर खरीदा है तो यहाँ पर मतलब कि यहाँ पर आपको रिप्लाई मिल रहा है, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। क्लियर। अब ऑब्जेक्ट बनेगा, कुछ ना कुछ तो इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच होगा, ये तो काम होता है। देखिए मैं फिर से देखिए सारी चीजें मैं एक ही लेक्चर में अगर दोबारा से वो चीजें करवाने लगा जो पहले वाले लेक्चर में करवाई थी या पहली वाली Video में करवाई थी, तो Video बहुत ज्यादा लेंथी हो जाएगी। तो इस बेटर रहेगा कि आप जाकर पहले Video देख लीजिए जो Noun के मैंने कराई थी। मैंने वहां बताया था कि भाई एक होता है काम, एक होता है नाम, ठीक है। कोई भी शब्द जो होता है वो दो काम करता है। जैसे ये हाउस, यहाँ पर इसका काम नाम क्या है, Noun है, ये Noun बना है, ठीक है। काम क्या कर रहा है, काम ये ऑब्जेक्ट बनने का कर रहा है। ये सारी चीजें मैंने डिस्कस की हुई है वहां पर। क्लियर। तो ये हाउस क्या है, Noun है, पार्ट्स ऑफ स्पीच है ना इसका नाम, Noun. क्लियर। ओके, मोहन क्या है, देखिए ये एक्शन का रिसीवर हो गया। मैं ये कहूंगा कि ये जो हाउस है वो ऑब्जेक्ट बनाए किसका, वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाए, वर्ब का ऑब्जेक्ट बनाए। क्लियर हुआ। ए आर्टिकल होते हैं अपने पास, तीन ही आर्टिकल होते हैं, इसलिए मैं लिखूंगा नहीं, ए एन दा, ये तीन ही आर्टिकल होते हैं। क्लियर, तीन आर्टिकल होते हैं। यहां पर आपके सामने यहां पर ए लगा हुआ ये आर्टिकल है। ओके, मोहन क्या है, देखिए एक्शन को करने वाला, एक्शन को करने वाला, ये मैंने कहा था, एक्शन को करने वाला कौन होता है, एक्शन को करने वाला कौन होता है, सब्जेक्ट होता है। एक्शन को करने वाला कौन होता है, सब्जेक्ट होता है। यहां पर इस खरीदने को काम कर कौन रहा है, ये मोहन कर रहा है, तो ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। क्लियर हुआ, ये सब्जेक्ट बनेगा, ये सब्जेक्ट बन गया। वही फिर से इसका काम तो हो गया सब्जेक्ट बनने का, नाम क्या है, नाम मोहन नहीं है, इसका English Grammar में नाम क्या है, इसका English Grammar में नाम है Noun. Noun में भी कौन सा, प्रॉपर। क्लियर। यहाँ पे सारे वर्ड्स हमने देख लिए, ये Noun देख लिया, सब्जेक्ट बना हुआ है, ये वर्ब देख लिया, ये आर्टिकल देख लिया, ये हाउस देख लिया। क्लियर हुआ। अब ये जो वर्ड बचा है ना बिग, अब जरा सोच कर देखो, ये वर्ड जो बिग है वो काम क्या कर रहा है यहाँ पे, काम करने का इन द सेंस, ये बिग जो है वो किसके बारे में आया हुआ है, इस घर के बारे में। कैसा घर है, बड़ा घर है, बिग हाउस। जो बिग हाउस है इसको क्वालिफाई कर रहा है तो इसको हम क्या कहेंगे, एडजेक्टिव कहेंगे। क्लियर हुआ। एक ऐसा वर्ड जो किसी Noun या Pronoun को क्वालिफाई कर दे, क्वालिफाई इन द सेंस कि उसके बारे में कुछ आपको इंफॉर्मेशन दे दे, कुछ बता दे, आपकी लोकल लैंग्वेज में बात करूं कि आपको उस वर्ड के बारे में बता दे, तो उसको हम क्या कहेंगे, एडजेक्टिव कहेंगे। क्लियर हुआ यहाँ पर, ये था एडजेक्टिव। एक बार मैं इसको सारे को रफ कर देता हूं जो यहां पर लिखा है, और एकदम बढ़िया सा एक जादू करके हम कुछ अच्छा सा करते हैं यहाँ पे, ठीक है। ओके, क्लियर हुआ ये सारी चीजें कि एडजेक्टिव क्या होता है, थोड़ा बहुत तो आपको क्लियर हो गया होगा। सारी चीजें सीखेंगे। देखिए मैंने अभी आपको क्या बोला कि, कि विशेषता बता दे, अच्छी बुरी, उसके बारे में आपको काउंटिंग बता दे, वो सारा हम करने वाले हैं कि एडजेक्टिव कितने टाइप का होता है, वो सारी चीजें अब बेसिक लेक्चर में थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत हम करेंगे। क्लियर। तो आपके सामने यहाँ पर एक मिनट, ये थोड़ा सा और यहाँ से रफ करना पड़ेगा मुझे। ओके, ये I hope so आपने ये लिख लिया होगा सारा का सारा, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर एकदम बढ़िया बढ़िया लिखा है ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो, मेरी राइटिंग जो है वो ज़्यादा अच्छी नहीं है तो इसलिए मैंने पहले लिख दिया था। आपके सामने यहाँ पे लिखा है, ये सब्जेक्ट बना हुआ है, Noun है, ठीक है, ये VERB है, ये Adjective है, ये जो है ये VERB ऑब्जेक्ट ऑफ VERB है, क्लियर। ये क्या बना है, ये ऑब्जेक्ट बना है और इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या Noun है, कॉमन है। इतनी चीज क्लियर हुई यहाँ पे। अब आगे चलते हैं कि इतना बताने के बाद Adjective क्या काम करता है, क्वालिफाई करता है। अब हम जो है वो Adjective के क्या देखेंगे, टाइप देखेंगे। ये रहे आपके सामने, ये सारे टाइप नहीं है, ये बेसिक के ही टाइप हैं। जब हम डिटेल से Adjective करेंगे तो वहां पर हम इनके सारे जितने भी टाइप आते हैं वहां हम उसके बारे में बात कर लेंगे जब डिटेल से लेक्चर करेंगे Adjective का। ओके, तो यहां पर आप जरा एक बार नाम पढ़ेंगे। Okay, qualitative adjective, qualitative adjective जो नाम आप पढ़ोगे उसका अगर हिंदी आपने ट्रांसलेट किया तो अपने आप बता देगा ये क्वालिटेटिव होता क्या है, क्वालिटी बताने वाला, गुणवत्ता बताने वाला। गुण, गुणवत्ता कैसी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। ओके, क्वांटिटेटिव संख्या बताने वाला, पोसेसिव का मतलब अधिकार, पोसेसिव का मतलब अधिकार, डेमोन्स्ट्रेटिव संकेत, संकेत करना, न्यूमरल फिर से संख्या बताने वाला, और प्रॉपर जो प्रॉपर Noun से बना हुआ है एक प्रॉपर Adjective भी यहां पर होता है। एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं, जैसे क्वालिटेटिव Adjective, क्वालिटेटिव Adjective का मतलब nice, big, new, circular, red, wood. Quality बता रहे हैं, कैसी कैसी क्वालिटी बता रहे हैं। जैसे क्वालिटी बताने का मतलब है आपने नाइस बोला तो ओपिनियन बताया, बिग बोला तो साइज बताया, न्यू बोला तो यानी उसकी एज बताई, सर्कुलर यानी कोई उसकी कैसी शेप है, रेड यानी उसका कैसा कलर है, वुड, वुडन यानी कैसा मटीरियल यूज किया गया। तो ये सारी जो है वो क्वालिटेटिव Adjective में आती हैं। कैसा हो गया यहाँ पे, ओपिनियन बताने वाले, साइज बताने वाले, एज बताने वाले, शेप बताने वाले, कलर, मटेरियल बताने वाले, ये क्या होते हैं, ये क्वालिटेटिव Adjective होते हैं। क्लियर हुआ यहाँ पे? ओके, अब बात करते हैं क्वांटिटेटिव Adjective। क्वांटिटेटिव Adjective में क्या होता है, some, many, little, few, much etcetera. एक ना मैंने आप लोगों को एक टर्म कराई थी, काउंटेबल और अनकाउंटेबल। ये जो सम होता है ना, काउंटेबल अनकाउंटेबल Noun होते हैं। जैसे मैं यहां लिखूं वाटर, वाटर ये एक Noun है, ये Noun है। अब मैं आपसे पूछूं ये जो वाटर है क्या वो काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है? क्या आप वाटर को गिन सकते हो? क्या आप वाटर को गिन सकते हो? नहीं गिन सकते। उसको माप सकते हैं, उसको आप माप सकते हैं एक लीटर दो लीटर, लेकिन आप इसको गिन नहीं सकते। जो गिन नहीं सकते उनको हम क्या कहते हैं, अनकाउंटेबल कहते हैं। तो यहां पर जो मैंने ये सम लिखा है ना, काउंटेबल स्लैश लगा के अनकाउंटेबल, इसका मतलब यह है कि सम जो है वो दोनों ही कंडीशन में काम कर जाएगा। आप एक तरीके से मैं यहां लिखूं बुक्स, बुक्स को आप क्या कर सकते हो, गिन सकते हो भैया, one book, two books, three books, ऐसे कर सकते हो। तो काउंटेबल के इसके मतलब कि जो सम है आप ऐसे कर सकते हैं, सम बुक्स और सम वाटर, दोनों ही चीजों में आ सकता है, यानी काउंटेबल के लिए भी लग सकता है और अनकाउंटेबल के लिए लग सकता है। सेम मैनी, मैनी जो है वो काउंटेबल के लिए लगेगा, मैनी बुक्स ये होगा, मैनी वाटर ये गलत होगा, लिटिल, लिटिल जो है वो अनकाउंटेबल के लिए लगेगा, लिटिल वाटर ये सही है, लिटिल बुक ये गलत है। फ्यू, फ्यू काउंटेबल के लिए लगेगा, फ्यू बुक्स और फ्यू सही है, फ्यू वाटर गलत है। मच, मच अनकाउंटेबल के लिए लगेगा। ये सारी चीजें मैंने लिखी हैं ताकि आप लोग आसानी से इन चीजों को समझ सकें। क्लियर हुआ यहाँ पे? ओके, पोसेसिव एडजेक्टिव के ऊपर आते हैं। पोसेसिव एडजेक्टिव क्या होते हैं? अधिकार बताने वाले। अब आप काफी सारे ये सोचेंगे कि ये my, our, your, his, her ये कैसे किसी चीज को क्वालिफाई कर देते हैं। आप एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। एग्जाम्पल में जैसे मैंने यहां लिखा my car, ये जो कार है किसकी कार है? माई यानी मेरी। यहां पर इस माई ने इस कार के बारे में बताया नहीं बताया? भैया मेरी कार है। यहां पर अगर मैं यूअर लिखता तो तुम्हारी कार है। तो ये जो वर्ड है यहां पर आने वाले, ये अधिकार ही तो बता रहे हैं इसके ऊपर। अगर अधिकार बता रहे हैं एक तरीके से इसके बारे में इंफॉर्मेशन ही दे रहे हैं। और कोई वर्ड जो किसी Noun के बारे में इंफॉर्मेशन दे दे उसे हम क्या कहेंगे? एडजेक्टिव कहेंगे। करेंगे इनको डिटेल से, बहुत बढ़िया तरीके से करने वाले हम इन चीजों को। क्लियर हुआ? तो माई हो गया, आवर हो गया, your, his, her, its, their etcetera, इन सारी चीजों को हम करने वाले हैं। जब हम Pronoun का बेस, बेसिक नहीं उसका डिटेल पे जाएंगे, वहां पर हम करेंगे। क्लियर हुआ? ओके, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव आ जाओ। Demonstrative adjective this, that, these, those, जरा इनको देखो। दिस जो होता है वो नजदीक वाले के लिए लगता है और सिंगुलर के लिए लगता है, मतलब एक होना चाहिए। जैसे this car ये करूंगा, this cars नहीं कर सकता क्योंकि प्लूरल हो गया। तो दिस जो है वो नजदीक हो और सिंगुलर हो, इतनी चीज क्लियर हुई। दैट जो होता है वो सिंगुलर हो लेकिन दूर हो, आपके नजदीक कोई चीज रखी है तो आप दिस कहेंगे, आपके दूर कोई चीज रखी है तो आप दैट कहेंगे। ऐसे ही दीज जो होता है वो कार्स के लिए लगेगा, जो नजदीक कार्स हैं, जैसे these cars. Those जो है वो इसका उल्टा समझो, दूर के लिए लगेगा those cars, लेकिन दोनों ही जो है वो प्लूरल के लिए लगेंगे, प्लूरल के लिए लगेंगे। क्लियर? लेकिन ये नजदीक के लिए, ये नजदीक के लिए, ये दूर के लिए। सेम इन दोनों में, ये दोनों जो है वो सिंगुलर के लिए लगेंगे। किसके लिए लगेंगे? सिंगुलर के लिए। ये नजदीक के लिए और ये दूर के लिए। क्लियर हुआ यहां पर? ओके, ये होता है डेमोन्स्ट्रेटिव यानी संकेत करना। अगला जो है न्यूमरल एडजेक्टिव। न्यूमरल एडजेक्टिव का मतलब ये देखिए, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव यानी संख्या बताने वाला, संख्या यानी मात्रा बताने वाला, ये उसी का ही पार्ट है, अलग करके बस एक तरीके से लिखा हुआ है। इसमें क्या होता है, वन टू थ्री कोई नंबर बता दे, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं मैथमेटिकली वन टू थ्री, ऐसा नहीं है कि आप वर्ड्स में ही इसको लिखेंगे, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। क्लियर हुआ? फर्स्ट, इसको मैंने दोनों ही में लिखा है फर्स्ट, और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सेकंड थर्ड, ये जो होते हैं। अब एक और टाइप होता है, ये होता है जो वन टू थ्री, इसको कार्डिनल कहते हैं, और ये जो फर्स्ट सेकंड थर्ड इनको ऑर्डिनल कहा जाता है। एक तरीके से जैसे मैंने कहा ना, क्वांटिटेटिव ही का ही सब पार्ट है न्यूमरल, और न्यूमरल के सब पार्ट है कार्डिनल और ऑर्डिनल। ऑर्डिनल कौन से होते हैं? ये फर्स्ट सेकंड थर्ड वाले। कार्डिनल कौन से होते हैं? वन टू थ्री वाले। इतनी चीज क्लियर हुई। ओके, अब आते हैं जो एक टाइप बचता है हमारे सामने, proper, proper adjective. Proper adjective क्या होते हैं? जैसे इटली,
जर्मनी, जर्मनी, जर्मनी से ही बना German, German, German tank, German technology. Italy से बना Italian tank, Italian technology. Gandhi से बना गांधीयन फिलोसफी। तो ये जो चीजें हैं वो प्रॉपर Noun से बनकर आई हुई होती हैं, इनको ही हम प्रॉपर एडजेक्टिव कहते हैं। ठीक है, ये कैसे क्वालिफाई कर रहे हैं, जैसे बोला ना मैंने जर्मन टेक्नोलॉजी, जर्मन टैंक, ऐसे चीजें, जर्मन सोल्जर। तो ये सारी चीजें जो है वो किसी चीज के पहले लग कर उसको क्वालिफाई कर रही हैं, तो इसको हम क्या कहेंगे, एडजेक्टिव कहेंगे। बट एक चीज ना ध्यान देने वाली चीज है, जर्मन एक लैंग्वेज का भी नाम होता है, जर्मन एक लैंग्वेज का नाम होता है और इटालियन एक लैंग्वेज का भी नाम होता है। तो अगर ये किसी लैंग्वेज के तौर पे यूज की जाए, जैसे कहें कि मैं एक लैंग्वेज सीख रहा हूं, मैं कहूं कि मैं जर्मन सीख रहा हूं, तो वहां पर ये Noun बन जाएंगी, वहां पर क्या बन जाएंगी, ये Noun बन जाएंगी। लेकिन अगर किसी वर्ड को ये क्वालिफाई कर रही होंगी तो वहां पर एडजेक्टिव बन जाएंगी। अब एक थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है बच्चों को। देखिए यहां पर कुछ वर्ड ऐसे हैं जैसे ये दिस, ये Noun, ये Pronoun भी होता है, Pronoun के अंदर भी यूज होता है। करवाऊंगा सारे, डिफरेंशिएट भी कराऊंगा कि कब ये Noun होगा, कब ये आप इसको एडजेक्टिव कहेंगे, कब इसको Pronoun कहेंगे, सेम टू सेम कब इसको आप एडजेक्टिव कहेंगे, कब इसको Noun कहेंगे, वो सारी चीजें कराएंगे। देखिए जितना मैंने बोला है कि जरूरी नहीं कि ये सारे वर्ड मैं कहूं कि एडजेक्टिव हैं तो एडजेक्टिव के तौर पे काम करेंगे। बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं जो एक वर्ड जो है वो काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देते हैं। वो सारी चीजें हम सीखेंगे। अभी जितना बता रहा हूं उतना ही गेन करना है आप लोग, मतलब उतना ही कैच करना है, उतना ही याद रखना है। धीरे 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 आपके सामने मतलब कि रास्ते खुलते चलेंगे, आपको चलते चलना है। अभी जल्दबाजी नहीं करनी आगे बढ़ने में। क्लियर हुआ? ओके। जितना कुछ हमने सीखा अब तक आपके सामने मैंने qualitative, quantitative, possessive, demonstrative, proper, ये न्यूमरल, ये जितने भी एडजेक्टिव मैंने आप लोगों को कराए। अब आप एक काम करेंगे, आपके सामने मैं एक एक्सरसाइज लेके आ रहा हूं, आपको Video पॉज करनी है। Video पॉज करने के बाद आपको उन जितने भी सेंटेंस हैं, जितने ये लिखे हैं आपके सामने, सिर्फ चार ही सेंटेंस हैं, आपको क्या करना है, इन चारों सेंटेंस को ब्रेक करना है। आपको यहां पर फाइंड आउट करना है कि एडजेक्टिव कहां है। देखिए यहां कोई एरर नहीं है। एरर इसलिए नहीं है क्योंकि पहले ये जो बेसिक है, आपने एटलीस्ट एरर तो तब निकालेंगे ना जब आप बीमारी का पता कर पाएंगे। अरे बीमारी भी तब पता करेंगे आपको पता होगा कुछ उसके बारे में। तो ये वही चीज है, एरर तो तभी पता करेंगे ना जब आपको पता होगा कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। यहाँ पे आप एडजेक्टिव जानते हो, आप Noun जानते हो, कि आप एटलीस्ट उनको पहचान तो पाए। ठीक करना तो बाद की बात है, पहला पहचानना सीखें। तो आपके सामने यहाँ पे चार वर्ड है, आपको करना क्या है, Video पॉज करनी है और Video पॉज करने के बाद आपको ये सारे सेंटेंस ब्रेक करने हैं अपनी बुक के अंदर या अपनी कॉपी के अंदर। क्लियर? ओके, पॉज करिए Video को। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। पहला काम क्या करेंगे हम, पहला सेंटेंस ब्रेक करेंगे। कौन करेगा? I hope so आप लोगों ने कर लिया होगा, और मैं स्टार्ट कर रहा हूं अपना पहला सेंटेंस ब्रेक करना।
क्या कहा था मैंने, जब सेंटेंस को हम ब्रेक करेंगे तो शुरुआत कहां से करेंगे? शुरुआत हम करेंगे वर्ब से। इस पूरे सेंटेंस में वर्ब क्या है? इस पूरे सेंटेंस में वर्ब है ये scored. Clear? Score, scored, scored, तीन फॉर्म है इसकी। ये तीन फॉर्म है तो ये क्या बनेगा आपके सामने? वर्ब। ये कौन सी फॉर्म है? वर्ब की second form, third form, first form, उसके बारे में टेंशन नहीं लेना, वो बाद की बात है, हम बाद में उन चीजों को करेंगे। अभी फिलहाल वर्ब पहचानो। ये वर्ब हो गया आपके सामने, ये वर्ब हो गया आपके सामने। क्लियर? स्कोर्ड what, अगर आपको इसके बाद स्कोर्ड what रखने से आपको रिप्लाई मिल रहा है तो आपको ऑब्जेक्ट मिलेगा। स्कोर्ड what, scored runs, तो ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। किसका, किसका ऑब्जेक्ट है भैया? ये ऑब्जेक्ट है स्कोर्ड का। क्लियर? Noun है। देखिए ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट बनने का काम सिर्फ और सिर्फ Noun और Pronoun के पास है, इतना ध्यान रखना। क्लियर? ओके, यहां पर देखिए ये स्कोर करने का काम किया किसने? ये स्कोर करने का काम किया इस टीम ने, इस टीम ने इस स्कोर को किया किसने? इस टीम ने। तो ये क्या बनेगा यहां पर? सब्जेक्ट बनेगा, डूअर है ना यहां पे ये। क्लियर? ओके, ये इन क्या होते हैं, एक बार थोड़ा सा आप लोगों को एक आइडिया दे देता हूं कि इन, एट, ऑन, ये थोड़े बेसिक से हैं। फॉर, टू, फ्रॉम, ये जो होते हैं ये क्या कहते हैं, Preposition होते हैं। एटलीस्ट इतना पहचानना आना चाहिए आपको। तो ये Preposition होते हैं और Preposition के बाद क्या आते हैं उसके, उसके आते हैं ऑब्जेक्ट। और मैंने क्या कहा, ऑब्जेक्ट कौन बनेगा हमेशा? ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ Noun या Pronoun ही बन सकते हैं। यहां पर लिख देता हूं, ऑब्जेक्ट बनने की पावर किसके पास है? सिर्फ Noun या Pronoun के पास है। पूरी English Grammar में यही जो है Noun या Pronoun, क्या कहते हैं Pronoun, ये थोड़ी सी गलत लिख दी, Pronoun है ना। क्लियर? ऑब्जेक्ट जो है वो Noun या Pronoun ही बनेंगे और सब्जेक्ट भी Noun या Pronoun ही बनेंगे। पूरी English Grammar में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनने की पावर इन दोनों के पास ही है। I hope so इतनी चीज क्लियर होगी होगी। ओके, जो Preposition होता है, Preposition क्या काम करता है? एक इंफॉर्मेशन ऐड कर देता है सेंटेंस में। ये बात मैं पहले बता चुका हूं, फिर भी आप लोगों की रिवीजन यहां पर हो जाएगी। Preposition क्या करता है? इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम करता है। ये Preposition आई हुई, यहां पर Preposition लिख देता हूं। ओके, ये दा क्या होता है? आर्टिकल होते हैं। और मैंने क्या कहा, जब भी Preposition आ जाएगी, जब भी Preposition आ जाएगी सेंटेंस में, उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। ये बात मैंने पहले बताई हुई है। और जब ये Preposition आ गई तो इसका इसका अपना ऑब्जेक्ट चाहिएगा, इसका ऑब्जेक्ट चाहिएगा तो ये मैच जो है इसका ऑब्जेक्ट बनेगा। कैसे भैया? दा तो आर्टिकल होते ये बन नहीं सकता। लास्ट ये आप इसको ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते। अरे यार ये क्या हो रहा है? लास्ट इसको आप ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते। अब क्यों नहीं बना सकते? अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बना दिया तो आप इस मैच को क्या बनाओगे? समझ रहे हो? अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बना दिया तो आप इस मैच को क्या बनाओगे? इतनी चीज क्लियर हुई। तो ये मैच जो है यहां पर ऑब्जेक्ट बन गया। किसका ऑब्जेक्ट बन गया? Preposition का ऑब्जेक्ट बन गया भाई, Preposition का ऑब्जेक्ट बन गया। मैच है क्या? ये Noun है, कॉमन है। हर मैच को तो मैच ही कहोगे ना, Noun ये मैंने आप लोगों को कराया है, कॉमन, प्रॉपर, ये सारी चीजें मैंने कराई हैं, एब्स्ट्रैक्ट, कलेक्टिव, ये सारी चीजें मैंने करवा रखी हैं आपको।
क्लियर। तो यहां पर तो इतना हो गया ब्रेक, इतना आर्टिकल है ये मैं लिख नहीं रहा हूं। क्लियर। अब ये इंडियन, ये इंडियन कर क्या रहा है, कौन सी टीम ने स्कोर किया है, इंडियन टीम ने, ऑस्ट्रेलियन टीम ने। ये जो टीम इंडियन है ये इस टीम को क्वालिफाई कर रही है, इसके बारे में बता रही है। तो ये क्या है, ये है एडजेक्टिव। कैसा एडजेक्टिव, प्रॉपर एडजेक्टिव है ये, प्रॉपर एडजेक्टिव, क्योंकि इंडिया से बना हुआ वर्ड, इंडिया से प्रॉपर वर्ड से बना हुआ प्रॉपर एडजेक्टिव हो गया इंडियन, यहां पर बन गया ये प्रॉपर एडजेक्टिव। ओके, ये थर्टी थ्री हंड्रेड एट्टी टू क्या कर रहे हैं, कितने रन्स उन्होंने किए भैया, 382 रन्स। ये जो है ये बनेगा आपका numeral, numeral adjective, numeral adjective. Clear हुआ यहाँ पे? I hope so आप लोगों ने इतनी चीजें ब्रेक की होंगी। ओके, मैं अब ये सारा रफ कर रहा हूं, अगर ये चीजें नहीं लिखी हैं तो लिख लेना, क्योंकि ये बिल्कुल साफ साफ लिखाएगा, क्योंकि थोड़ी बहुत पावर आ जाती है ना, हम ऑनलाइन जो पढ़ाते हैं तो थोड़ी बहुत पावर आ जाती है, तो उस पावर का मैं यूज करने वाला हूँ। देखो कर लिया हूँ यूज, यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ बिल्कुल एकदम साफ साफ लिखा है, बहुत मेहनत लगती है इस चीज में भी। ओके, सेकंड फर्स्ट वर्ड के फर्स्ट सेंटेंस के बाद सेकंड सेंटेंस की तरफ चलते हैं। सेकंड जो सेंटेंस है, he solved all those all, अच्छा पहला जो सेंटेंस था Indian team scored 382 runs in the last match, इसकी हिंदी क्या होगी, भा, भारतीय टीम ने स्कोर किए थे 382 रन अपने आखिरी मैच में। क्लियर हुआ? ओके, सेकंड जो सेंटेंस है, he solved all those all those difficult questions in 20 minutes. फिर से देखिए ये प्रेपोजिशन थी, तो ये भी क्या है यहाँ पे प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। तो ये 20 क्या है यहाँ पे, इसको क्वालिफाई तो कर रहा है, इसके बारे में बता ही तो रहे, कितने भैया 20 मिनट्स। तो क्या बनेगा ये न्यूमरल, न्यूमरल एडजेक्टिव बनेगा, न्यूमरल एडजेक्टिव बनेगा। क्लियर यहाँ पे? ओके, यहाँ पर इस सेंटेंस में वैसे मुझे शुरुआत तो वर्ब से करनी थी। सोल्ड क्या है यहाँ पे, वर्ब है। सोल्ड क्या है यहाँ पे, वर्ब है। क्या solved what, solved questions, questions, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। किसका ऑब्जेक्ट बनेगा, इस सोल्ड वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। किसने सोल्व किया, ही, ये Pronoun है। क्लियर हुआ, ये Pronoun है, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच Pronoun है। किसने सोल्व किया, ही ने किया, तो ये सब्जेक्ट बनेगा। क्लियर यहाँ पे, ही सोल्ड व्हाट क्वेश्चंस, कौन से क्वेश्चन भैया, दोज क्वेश्चन कितने थे, ऑल, कैसे थे, डिफिकल्ट थे। तो ये तीनों के तीनों यहां पर क्या आए हुए हैं, ये तीनों के तीनों एडजेक्टिव आए हुए हैं, ये तीनों के तीनों एडजेक्टिव आए हुए हैं। क्लियर हुआ? ओके, अब ये क्या है, ऑल क्या है, क्वांटिटेटिव, दोज क्या है, डेमोन्स्ट्रेटिव, डिफिकल्ट क्या है, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। एक बार मैं इस सारे को रफ कर रहा हूं ताकि, क्योंकि यार राइटिंग ऐसी हो जाती है कि चीजें समझ में नहीं आती। तो यहां पर लिखा हुआ है आपके सामने क्वांटिटेटिव,
डेमोन्स्ट्रेटिव, क्वालिटेटिव, ये सारा कुछ मैंने लिख दिया यहाँ पे। क्लियर? तो आप देख सकते हैं कि जो सारे के सारे ये एडजेक्टिव हैं वो एक ही Noun को क्वालिफाई करने के लिए आए हुए हैं। इस सेंटेंस में हमने सीखा क्या? इस सेंटेंस में हमने सीखा ये कि एक Noun को क्वालिफाई करने के लिए आप एक एडजेक्टिव लगाओ, दो एडजेक्टिव लगाओ, तीन एडजेक्टिव लगाओ, जितने मर्जी एडजेक्टिव लगाने हो लगा सकते हो। ऐसा नहीं है कि एक Noun को सिर्फ एक ही बार में क्वालिफाई किया जा सकता है, उसके लिए एक ही एडजेक्टिव आएगा, ऐसा नहीं है। जितने भी सेंटेंस आएंगे हम कुछ ना कुछ उसमें नया एडिशन मतलब सीखते चलेंगे। क्लियर यहाँ पे? तो फर्स्ट सेंटेंस, सेकंड सेंटेंस के बाद हम थर्ड सेंटेंस पे चलते हैं। क्लियर? ओके, थर्ड सेंटेंस में है Ajay bought a big and costly house. फिर से वही ट्रिक क्या रहेगी हमारी, वर्ब से। वर्ब क्या है यहाँ पे? बोट है, तो ये वर्ब रही। ओके, वो बोट what house, तो हाउस क्या बनेगा यहाँ पे आपका? ऑब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, Noun है, कॉमन है। क्लियर? ओके, ए क्या होता है? आर्टिकल होता है। यहाँ पर मैंने कहीं पे आर्टिकल ये लिखा नहीं है, मेंशन किया नहीं है, इतनी चीज समझ आनी, आर्टिकल होते हैं, ए अंदर तीन आर्टिकल होते हैं। ओके, ए आर्टिकल है। कैसा घर खरीदा किसने? सब्जेक्ट है यहाँ पे, ठीक है, Noun है, कैसा है? प्रॉपर है। क्लियर? ये Noun, प्रॉपर, कॉमन, ये सारी चीजें मैंने करवा रखी है। ओके, यहाँ पर आओ, Ajay bought a big and costly house. यहाँ पर ये बिग और ये कॉस्टली कर क्या रहे हैं, किसके बारे में बता रहे हैं? इस हाउस के बारे में। कैसा घर था? महंगा घर था, बड़ा घर था। तो ये बिग और कॉस्टली ये दोनों के दोनों क्या है यहाँ पे? एडजेक्टिव ही तो है, एडजेक्टिव ही तो है। अब ये एंड क्या है? ये एंड जो है ये है कंजंक्शन, ये है कंजंक्शन, ये है कंजंक्शन। क्लियर हुआ? अब यहां पर सीखने को हमें क्या नया मिला? सीखने को हमें नया ये मिला कि ऊपर वाले सेंटेंस में, इस सेकंड सेंटेंस में सर आपने तीन वर्ड लगाए थे, तीन एडजेक्टिव लगाए थे, ऑल, those, difficulty, ये तीन एडजेक्टिव लगाए थे। तो आपने कहीं पर भी कोई भी कंजंक्शन यूज नहीं की थी। एक बार एंड कंजंक्शन के बारे में बता देता हूं। देखो, कंजंक्शन एक ऐसा वर्ड, एक ऐसा पार्ट्स ऑफ स्पीच है जिसका काम क्या होता है, दो Noun को जोड़ना, दो Noun को जोड़ना, दो Noun को जोड़ना, या दो Pronoun को जोड़ना, दो Pronoun को जोड़ना, या दो एडजेक्टिव को जोड़ना, दो एडजेक्टिव को जोड़ना, या दो वर्ब को जोड़ना, दो वर्ब को जोड़ना, या दो एडवर्ब को जोड़ना, ठीक है, या दो सेंटेंस को जोड़ना। क्लियर? देखना, ध्यान देना कि दोनों एक साइड हो, लेकिन ये जो है Noun और Pronoun दोनों भाई भाई होते हैं, तो यहाँ Noun और Pronoun भी चल जाते हैं, लेकिन इनके अलावा नहीं है। यहाँ एडजेक्टिव और एडवर्ब नहीं लगा सकते, एडजेक्टिव एडजेक्टिव आएगा, वर्ब वर्ब आएगा, एडवर्ब एडवर्ब आएगा, इतना ध्यान रखना। क्लियर? ओके, Noun करता Conjunction क्या करती है? कंजंक्शन जो है वो दो शब्दों को जोड़ने का काम करते हैं। वो दो शब्द कुछ भी हो सकते हैं, आपके सामने लिखे हुए हैं, वो दो सेंटेंस भी जोड़ सकते हैं। क्लियर यहाँ पे? ओके, काम क्या था इस सेंटेंस में, नया क्या सीखना अपने को? देखो, ऊपर वाले सेंटेंस में तीन तीन मैंने एडजेक्टिव लगाए और एक भी मैंने कहीं पर भी कंजंक्शन का यूज नहीं किया, लेकिन यहां पर मैंने दो कंजंक्शन, दो एडजेक्टिव लगाए और मैंने क्या किया, एक कंजंक्शन का यूज कर लिया। ऐसा क्यों? देखिए, ऊपर वाले अगर आप यहां पर देखेंगे तो यहां पर अलग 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 यहां पर एडजेक्टिव लगे हुए हैं, क्वांटिटेटिव, क्वालिटेटिव, डेमोन्स्ट्रेटिव, लेकिन यहां पर क्या है, सेम ही टाइप की एडजेक्टिव है, क्वालिटेटिव और क्वालिटेटिव। तो इसलिए एक सामान्यतः एक जनरल रूल है ये, ऐसा कोई पत्थर की लकीर नहीं है कि आप इसको मानकर ही चलेंगे, जब भी आ जाएंगे आप लगाएंगे। एक सामान्यतः जनरली मानी जाती है कि जब भी सेम टाइप की एडजेक्टिव यूज हो जाए तो क्या करेंगे हम, एंड Conjunction का यूज कर देंगे। क्लियर हुआ? ये सारा मैं एक बार रफ कर रहा हूं, आप, आपने लिख लिया क्योंकि यार थोड़ा सा ना किचपिच किचपिच हो रही है, खिचड़ी पक रही है। ओके हाँ भाई, ये हो गया, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया। अब जो लास्ट जो बचता है इसको हम देख लेते हैं। Sachin scored his second century in the in that tournament. Score, scored, scored, ये क्या है आपके सामने? वर्ब है। Scored what century, scored what century, ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। किसका ऑब्जेक्ट बनेगा? इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बनेगा। इन क्या है? प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट, तो ये क्या बनेगा? टूर्नामेंट। प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट पीओ लिखा है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। That क्या है? कौन सी? ये इशारा तो कर रहा है that tournament, ये जो है that tournament, that ने इस टूर्नामेंट के ऊपर इशारा कर दिया, तो एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है? डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। क्लियर हुआ? अभी लिखूंगा, अभी आ जाएगा, ऐसा जादू मैं फिर से कर दूंगा, ठीक है। ओके सचिन, ये स्कोर वर्क, स्कोर करने का काम किया किसने? इस सचिन ने किया, तो ये क्या बनेगा आपके सामने? सब्जेक्ट बनेगा। क्लियर? Noun है, प्रॉपर है, क्लियर? Noun है, प्रॉपर है। और कौन सी सेंचुरी भैया? सेकंड सेंचुरी। किसकी? हिज, उसकी सेंचुरी। ये दोनों के दोनों क्या है यहाँ पे? एडजेक्टिव हैं। दोनों के दोनों क्या हैं? एडजेक्टिव हैं। इतनी चीजें क्लियर हुई, थोड़ा सा साफ करते हैं इसको, मतलब जादू करने की बारी आ गई। ओके, यहां पर देखो Noun हो गया यहाँ पे, ये वर्ब हो गया, his possessive adjective हो गया, सेकंड न्यूमरल एडजेक्टिव हो गया, यहाँ पर ये सेंचुरी क्या ऑब्जेक्ट हो गया, किसका? वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया। वैसे मुझे यहाँ पर Noun लिख लेना चाहिए था, दो दो बार ऑब्जेक्ट लगा दिया मैंने। क्लियर? यहाँ इन क्या है? प्रेपोजिशन है, दैट क्या है? डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, टूर्नामेंट क्या बनेगा? इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा, और ये प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनेगा। पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या इसका? Noun है। ओके, आज के इस लेक्चर में हम क्या देखने वाले हैं, या फिर आज की इस Video में हमारे लिए क्या होगा यहाँ पर जानने के लिए, वो ये कि जैसे मैंने आप लोगों को करवाया था कि एडजेक्टिव क्या होता है, एडजेक्टिव क्वालिफाई करता है, क्वालिफाई करता है किस चीज को क्वालिफाई करता है? एक Noun को या एक Noun को या फिर एक Pronoun को क्वालिफाई करता है। क्वालिफाई इन द सेंस कि भाई ये Noun या Pronoun के बारे में कुछ बताएगा। तो मैंने आप लोगों को वहां पर बताया था कि एडजेक्टिव की कुछ टाइप्स होती हैं। एडजेक्टिव की बोले तो हमने वहां पे qualitative, qualitative, quantitative, quantitative, numeral, proper, proper और डेमोन्स्ट्रेटिव, ये सारी चीज़ें हमने वहाँ की थी। तो ये पोसेसिव, ये सारी की सारी जो टाइप थी हमने वहाँ की थी। और Noun के ऊपर भी हमने कुछ वर्क किया था कि Noun कितने टाइप का होता है, कैसे कैसे वो वर्किंग करता है। तो सारी चीज़ें हमने उस लेक्चर में देखी हुई हैं जो पिछले दो लेक्चर मैंने करवा दिए हैं। तो आज हम क्या करने वाले हैं, देखिए कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं, आगे बढ़ने से पहले तो आप लोगों को थोड़ी सी समझ यहाँ पे क्रिएट करनी है कि कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो काफ़ी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि दैट है, दैट ये जो है काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है। फॉर एग्जांपल ये कंजंक्शन बन जाता है, ये Pronoun बन जाता है, ये Adjective बन जाता है। तो कैसे हम इस चीज को पहचानेंगे कि दैट कब कंजंक्शन है, कब Pronoun है, कब Adjective है? तो वो चीजें हम यहाँ थोड़ा बहुत इसके बारे में जानने वाले हैं। एक बार ये चीजें देखें कि क्या वास्तव में एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम करता है, तो वो चीजें हम यहाँ देखने वाले हैं। तो एक बार ये सारा मैं रफ करता हूँ, तो ज्यादा टाइम लगा दिया मैंने ये थोड़ा बहुत आप लोगों को बताने के लिए, बट ये जरूरी था। ओके, फर्स्ट एग्जाम्पल पे हम चलते हैं। जो फर्स्ट एग्जाम्पल मैंने आप लोगों को सामने लिखा है, this is my car, this is my car. अब इसको हम करने वाले हैं, तो दिस इज माई कार यानी ये मेरी कार है। अब इसको ब्रेक करें तो इज क्या है, यहाँ पर इज है आपके सामने वर्ब, is है वर्ब, और ये माई क्या है और ये कार क्या है। कार जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, Noun है, कॉमन है, Noun में भी कॉमन है, और ये माई जो है वो इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो पोसेसिव, पोसेसिव Adjective है। क्लियर हुआ? पोसेसिव Adjective का मतलब है अधिकार जताने वाले चीज को हम पोसेसिव Adjective कहते हैं यहाँ पे। अब मैंने आप लोगों को एक बात बताई हुई है कि भी जब भी आप सेंटेंस बनाएंगे या सेंटेंस का जो भी स्ट्रक्चर होता है तो उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है वर्ब। वर्ब आनी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि क्या हुआ कैसे हुआ ये चीजें तो वर्ब ही बताएंगे, बिना वर्ब के सेंटेंस नहीं बनेगा। अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट जो है वो हंड्रेड परसेंट आप लोगों को मिलेगा। देखिए अगर ऑब्जेक्ट दिया है नहीं दिया है कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब ये चीजें हो सकती हैं, ऑब्जेक्ट आ भी सकता है नहीं भी आ सकता, उससे हमें कोई लेना देना नहीं। लेकिन ये दो चीजें कंपलसरी हैं किसी भी सेंटेंस को बनाने के लिए, सब्जेक्ट और वर्ब। अब यहां पर आप देखें कि ये जो इज जो है वो मेन वर्ब है यहाँ पे, और दिस जो है इकलौता यहाँ पे एक ऐसा वर्ड बचा है जो ये इसके सब्जेक्ट बनने का ही काम करेगा। क्लियर यहाँ पे? तो दिस यहाँ पे सब्जेक्ट बन गया और इसको हम कहेंगे Pronoun. क्लियर? ये बन गया आपके सामने Pronoun. दिस जो है वो Noun तो हो नहीं सकता। देखिए सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनेगा कौन, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट बनेगा कौन? ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दो ही चीजें बन सकती है, या तो Noun बन सकता है या तो Pronoun बन सकता है। क्योंकि Noun, ये जो Pronoun है वो एक तरीके से Noun का ही तो भाई है, उसी के तो संभालने के लिए आता है कि भैया तू ज्यादा रिपीट मत हो, मैं आ जाता हूँ तेरी जगह पे, तो ये Pronoun आ जाता है। तो सेम यहाँ पर जब आप देखेंगे कि जो दिस है वो एक Pronoun है और सब्जेक्ट बन रहा है यहाँ पे। क्लियर? और Noun क्या काम करता है मैं आप लोगों को बता देता हूं, फिर एक बार आपके सामने रिवीजन हो जाएगी। Noun जो है वो पांच काम करता है, सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ये पांच काम करता है English Grammar में ये Noun. अगर ये Noun ये काम करता है तो इसका भाई भी तो यही काम करेगा ना, Pronoun भी यही काम करेगा। क्लियर हुआ यहाँ पे? पहला सेंटेंस क्लियर हुआ। यहाँ पे दिस देखेंगे तो यहाँ पे दिस क्या बना हुआ है, यहाँ पे सब्जेक्ट बना हुआ है, ये Pronoun है। अगले सेंटेंस के ऊपर चलते हैं। अगले सेंटेंस में है I want this car, I want this car. ये जो वॉन्ट है ये होगी आपके सामने मेन वर्ब, वॉन्ट होगी मेन वर्ब, और ये वॉन्ट what, want what भैया मुझे चाहिए कार, तो कार बनेगा यहाँ पे ऑब्जेक्ट। कार बन गया यहाँ पे ऑब्जेक्ट। भैया ये जो दिस है वो इस कार के ऊपर डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, इशारा कर रहा है कौन सी कार चाहिए। आप एक मार्केट में जाते हो तो बताते हो नहीं यार मुझे ये वाली कार पसंद है, आप इशारा करके कहते हो। तो ये जो दिस है इसी के ऊपर इशारा तो करके कह रहा है this car, इसने इस चीज को विशेष कर दिया या फिर कहीं इसके बारे में कुछ बता दिया, क्वालिफाई कर दिया। तो ये बन गया आपके सामने एडजेक्टिव। और एडजेक्टिव भी कौन सा एडजेक्टिव बनेगा, ये डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव। डेमोन्स्ट्रेटिव का मतलब होता है इशारा करना या संकेत करना। क्लियर। अब यहां पर हमने सारे वर्ड्स देख लिए, ये वर्ब बना हुआ है, ये एडजेक्टिव बना हुआ है, ये कार जो है वो Noun है, कॉमन है, हर कार को तो कार ही कहेंगे, ऑब्जेक्ट बना हुआ है। लेकिन क्या इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट मिला? नहीं मिला। तो इसका सब्जेक्ट कौन बनेगा? ये आई बनेगा। तो ये सब्जेक्ट बना Pronoun है। इन दोनों सेंटेंस में मैंने आप लोगों को क्या समझाना है, तो यहाँ ये समझाना, यहाँ आप देखेंगे तो दिस जो है यहाँ पर ये Pronoun बना हुआ है और यहाँ पर दिस जो है वो एडजेक्टिव बना हुआ है। तो यानी एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है। आप इकलौता ऐसे देख के नहीं पूछ सक, कह सकते कि जैसे मैंने कहा भैया बताओ दिस क्या है, मैं पार्ट्स ऑफ स्पीच बताओ दिस का, तो ये आप नहीं बता सकते दिस क्या है। इसकी वर्किंग देखेंगे आप सेंटेंस में कि वर्किंग क्या कर रहे हैं, तो उसके इस उसके बेस पे हम डिसाइड करेंगे कि इसको हम क्या कहेंगे, इसको Noun, इसको Pronoun कहेंगे या फिर इसको एडजेक्टिव कहेंगे। क्लियर हुआ दोनों सेंटेंस। बाकी के जो सेंटेंस है वो इसी चीज के ऊपर आधारित है कि आप लोगों को एक वर्ड जो है यहाँ पर अलग अलग पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम करता हुआ मिल जाएगा, वही सेम वर्ड। पहला थर्ड सेंटेंस चलते हैं। थर्ड सेंटेंस है these are Rohan's friend, these are Rohan's friend. Are जो हो गया यहाँ पे मेन वर्ब हो गया, एमवी लिखा है, एमवी का मतलब मेन वर्ब हो गया। ये फ्रेंड्स जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया। Subject complement in the sense जो सब्जेक्ट के बारे में बता दे, इंफॉर्मेशन दे दे सब्जेक्ट के बारे में। क्लियर, ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया। और ये रोहन्स फ्रेंड, ये इसके ऊपर अधिकार जता रहे हैं, इसके बारे में बता रहे हैं किसके फ्रेंड है, रोहन्स फ्रेंड है। देखिए आप अगर इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछें तो पार्ट्स ऑफ स्पीच तो इसका Noun है, प्रॉपर है। रोहन तो किसी पर्टिकुलर पर्सन का नेम हो गया तो प्रॉपर है, Noun है। क्लियर यहाँ पे। अब इसका अगर वर्किंग पूछे कोई ना कोई तो काम करवाना चाहिए। तो मैंने जैसे बताया कि सब्जेक्ट जो है वो Noun जो है वो पांच काम करते हैं, सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रेपोजिशनल सब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का। तो यहाँ पर इसका कुछ ना कुछ तो काम डिसाइड करना पड़ेगा ना। देखिए अगर मैं यहाँ पर चीज़ों को और ज़्यादा गहराई में लेके जाऊँ और ज़्यादा डिटेल में लेके जाऊँ तो ये लेक्चर बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी वो चीज़ें करवा चुका हूँ अपने प्रीवियस वीडियोस के अंदर। तो आप जाकर वो देखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि यहाँ पर वही चीज़ें हो जाती है ना, फिर से रिपीट रिपीट होने के लिए Video और ज़्यादा लेंथी हो जाएंगी, तो इससे जो मैं मुझे कंटेंट प्रोवाइड करना है वो करवा नहीं पाऊंगा मैं। तो यहाँ पर ये जो रोहन है, रोहन इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो इसको कहेंगे एक Adjective एक तरीके से। कह मत देना, मतलब एक तरीके से ऐसे लिख मत देना कि Adjective है, मैंने तो बस आप लोगों को समझाने के लिए ये चीज़ें लिखी हैं। तो ये Adjective हुआ, Adjective के तरीके से इसने वर्किंग कर दिया है। ये Noun प्रॉपर है, पोसेसिव Noun कह सकते हैं। किसी ना, किसी चीज़ के ऊपर अधिकार जताने के लिए हम एपोस्ट्रोफी का लगा यूज कर लेते हैं, तो पोसेशन के लिए हम यूज करते हैं इसको। क्लियर। अब यहाँ पर आते हैं दीज. अब इस सेंटेंस, इस मेन वर्ब को तो अपना सब्जेक्ट मिला नहीं, तो ये दीज जो है वो सब्जेक्ट बनेगा। अगर ये सब्जेक्ट बनेगा तो Noun या Pronoun कहना कहना पड़ेगा इसको। Noun तो है नहीं, तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे Pronoun. आ, वो चीज़ें अलग हो जाती हैं कि Noun में भी कौन से टाइप के हैं, हम बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूटिव Noun, अपना क्या कहते हैं अलग अलग टाइप के जो होते हैं, पर्सनल या फिर कहें रिफ्लेक्सिव, एम्फेटिक, ये सारे जो Noun है वो सारे हम इनके बारे में हम बात करेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है वो बेसिक सी चीज़ें बता रहा हूँ, उनके टाइप में नहीं जा रहा हूँ मैं। ये Noun का तो इसलिए टाइप करा रहा हूँ कि I have already discuss in my previous video, so ये चीज़ें जो है वो इसलिए बता रहा हूँ मैं। ओके, इस वाले सेंटेंस में आते हैं, Mohan has sent these gift. Mohan जो है वो ये सारे गिफ्ट भेज चुका है। तो हैज और सेंट, यहाँ पर जो है वो मेन वर्ब जो है वो सेंट है, हैज जो है वो हेल्पिंग वर्ब है। इसके बारे में डिस्कस करेंगे हेल्पिंग वर्ब ही क्यों कहते हैं, क्या आनी जरूरी है, कोई और चीज़ लगा दें तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। लेकिन वही चीज़ है ना, अभी तो पहला पड़ाव है, ऊपर तक अभी तक कैसे पहुँचा दूँ मैं, ये सारी चीज़ें तो है वो स्किप नहीं कर सकते ना, ये चीज़ें सीखते हुए जानी होंगी हमें। तो सेंट what, Saint जो है वो गिफ्ट किया है, यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट बनेगा। ऑब्जेक्ट होता कौन है, एक्शन का रिसीवर होता है, तो ये एक्शन का रिसीवर है यहाँ पे। आ, कौन से गिफ्ट, वही दीज गिफ्ट, जो दीज है ये जो है गिफ्ट के ऊपर इशारा कर रहा है, तो ये हो गया यहाँ पर Adjective. और Adjective में कौन सा, डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective. क्लियर हुआ, डेमोन्स्ट्रेटिव Adjective हो गया। अब ये भेजने का काम किया किसने, इस सेंट वर्ब को करने वाला कौन होता है, डूअर, और डूअर कहलाता है आपका सब्जेक्ट, तो मोहन बनेगा यहाँ पे सब्जेक्ट। क्लियर हुआ। तो यहाँ पर आप इन दोनों सेंटेंस में फिर से एक बार क्या सीखा कि दीज जो है यहाँ आपने देखा तो Pronoun बना हुआ है, Pronoun बना हुआ है, लेकिन यहीं अगले सेंटेंस में दीज जो है यहाँ पर Adjective बना हुआ है, यहाँ पर Adjective बना हुआ है। क्लियर हुआ। अगले सेंटेंस की तरफ चलते हैं। अगले सेंटेंस में है all of them joined our company, all of them joined our company की सभी ने सभी हमारी कंपनी ज्वाइन कर ली थी। क्लियर। ओके, यहां पर आप देखें तो ऑफ होती है प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन के बाद आते हैं उसके ऑब्जेक्ट। देखिए ये तो आप गांठ बांध लीजिए कि प्रेपोजिशन के बाद उसके ऑब्जेक्ट आते ही आते हैं। हाँ, काफ़ी सारे बच्चे हो सकते हैं जो ये कहेंगे कि अरे नहीं, कुछ ऐसे सेंटेंस भी होते हैं जिसमें सेंटेंस जो है वो प्रेपोजिशन पे भी ख़त्म हो जाता है, वो कैसे होता है। देखिए उतनी गहराई पे जाने के लिए पहले कुछ बेसिक तो डेवलप करना पड़ेगा ना। तो अभी के लिए इतना सीखिए कि जब भी प्रेपोजिशन आएगी और प्रेपोजिशन के बाद क्या आएंगे, उसके ऑब्जेक्ट आएंगे। क्लियर। तो प्रेपोजिशन आई, प्रेपोजिशन के बाद उसका ऑब्जेक्ट लगा दिया मैंने। क्लियर। अब यहाँ पर इस पूरे सेंटेंस में अगर मैं वर्ब की बात करूं तो वर्ब है यहाँ पे ज्वाइंट, ज्वाइंट होगी यहाँ पे मेन वर्ब, और ज्वाइंट वर्ड क्या ज्वाइन किया है, कंपनी ज्वाइन की है, तो ये बनेगा आपका ऑब्जेक्ट। अगर इसका आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछें तो ये बनेगा Noun. Noun में भी हर कंपनी तो कंपनी ही होती है, यहाँ पर ये कहलाएगा common noun. Clear, okay. Our क्या कर रहा है, आवर इसके ऊपर अधिकार ही तो जता रहा है, कौन सी कंपनी भैया, हमारी कंपनी, आवर कंपनी, तो ये कहलाएगा Adjective. क्लियर, Adjective में भी पोसेसिव Adjective कहेंगे इसको, अधिकार जताने वाला हो गया। अब इस वर्ब को तो अपना सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट के लिए तो एक ही वर्ड बचा यहाँ पे ऑल, तो ऑल बनेगा यहाँ पे सब्जेक्ट, और जैसे ये सब्जेक्ट बन जाएगा इसको कहेंगे हम Pronoun, क्योंकि Noun तो नहीं कह सकते ना, ये Noun तो थोड़ा ना, ये दिस कोई Noun नहीं है, आई कोई Noun नहीं है, दीज कोई Noun नहीं है, तो ये ऑल भी तो कोई Noun नहीं है ना, तो इसको हम कहेंगे Pronoun. क्लियर, अगले सेंटेंस में चलते हैं। अगले सेंटेंस में अगर मैं वर्ब की बात करूं तो कंप्लीटेड, कंप्लीटेड जो है यहाँ पर है ये मेन वर्ब। क्लियर, कंप्लीटेड होगी मेन वर्ब। अब कंप्लीटेड ये जो होगी है, ये होगी helping verb. Completed what, completed task, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट, ये बनेगा ऑब्जेक्ट। There जो है इसके ऊपर अधिकार जताने वाला, अधिकार जताने वाला ये क्या बनेगा, ये possessive adjective, possessive adjective. Clear, अब किसने कंप्लीट किया, अब जरा ध्यान देने वाली बात है, इन बॉयज ने या इन ऑल ने। अब देखिए जरा, अगर आपने जैसे ऊपर वाले सेंटेंस में मैंने यहाँ पे ऑल को सब्जेक्ट बना दिया, Pronoun लिख दिया, अभी बच्चे का दिमाग यही चलेगा ना, सर ऊपर वाले में बन गया तो यहाँ पर आप बना दीजिए ना इसको सब्जेक्ट। तो अगर मैंने इसको सब्जेक्ट बना दिया, इस ऑल को अगर मैंने सब्जेक्ट बना दिया और ये Pronoun बन गया, तो दिक्कत देखना क्या आएगी। देखिए ये बॉयज जो है ऊपर वाले सेंटेंस में, या यहाँ पर अगर मैं बॉयज लिखता ना, वो ऑल ऑफ देम की जगह यहाँ पर अगर मैं बॉयज लिख देता, तो ये बॉयज जो इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट तो बन जाता ना। लेकिन यहाँ पर अगर बॉयज आप देखें तो ये क्या काम करेगा ना, उनके पांच काम होते हैं, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, प्रेपोजिशनल ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनना। अगर आप इसका पांचों में से एक काम डिफाइन कर पाए तो बेटर है, फिर तो ये बिल्कुल सही है, आप इसको सब्जेक्ट बनाइए। अदरवाइज अगर आप ये चीजें नहीं कर पा रहे हैं तो आपने सेंटेंस को गलत तोड़ा है। देखिए बॉयज को अगर मैं पांच काम दूं तो सब्जेक्ट बनने का तो ऑलरेडी सब्जेक्ट आ चुका है, तो क्या सर एक ही सेंटेंस में दो सब्जेक्ट नहीं आ सकते? अरे बेशक आ सकते हैं, एक लगाओ, दो लगाओ, तीन लगाओ, जितने मर्जी लगाने वो तुम्हारी इच्छा है, लेकिन उसका भी एक क्राइटेरिया है, ऐसे थोड़ा ना अपनी मर्जी से हम चीजें डाल देंगे। देखिए जब सब्जेक्ट और वर्ब ये एक पेयर होता है, अगर आप सब्जेक्ट दो लगा रहे हैं तो बीच में कुछ ना कुछ तो ऐड करना पड़ेगा ना। देखिए दो चीजों को जोड़ने के लिए कोई चीज तो आती है, उसे कहते हैं हम Conjunction. तो कहाँ है भैया यहाँ पे Conjunction? अगर आप इसको सब्जेक्ट बना रहे हो, इसको सब्जेक्ट बना रहे हो, तो यहाँ Conjunction कहाँ है? वही चीज नहीं है। तो दूसरी चीज ऑब्जेक्ट, अरे ऑब्जेक्ट तो ऑलरेडी आ चुका है यहाँ पर, यहाँ पर तो एक्शन हुआ ही नहीं, एक्शन का रिसीवर चाहिए था हमें, तो ये नहीं। प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, अरे प्रेपोजिशन है नहीं यहाँ पर, आर्टिकल लगा हुआ है यहाँ पे, तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, देखिए सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तब आता है जब बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम कर दे, बी की फॉर्म मेन वर्ब का काम कर दे। और मैं फिर से कह रहा हूं, मैं आठ ये फॉर्म होती है बी की, वो मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं अपने प्रीवियस Video में, तो वहां कर जाके देखिए आप। तो बी की फॉर्म अगर मेन वर्ब का काम कर देती है तो वहां पर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है। तो यहाँ पर कहीं पर भी बी की फॉर्म नहीं है, is am are was were been being, ये वाली चीजें नहीं है यहाँ पर, तो वो नहीं है, तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट नहीं है। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, भैया ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट ऑब्जेक्ट के पास ही लिखा जाता है, एक बार ऐसा समझो, तो वो भी चीज नहीं है यहाँ पे। क्लियर? तो पांचों में से कोई काम किया नहीं, तो ये तो चीज तुमने गलत तोड़ी ना। तो ऐसा करो ना, इसको बॉयज को बनाओ सब्जेक्ट, क्योंकि Noun तो है ना, ये Noun है, बॉयज कॉमन है, तो ये बन गया ना सब्जेक्ट आपके सामने। और इस ऑल को बनाओ इस बॉयज के ऊपर, मतलब क्वांटिटी बताने वाला, क्वांटिटेटिव एडजेक्टिव, ये हो गया एडजेक्टिव, तो ये ऐसे टूटेगा, तो इसको सब्जेक्ट मत बनाना। क्लियर? तो ऊपर वाले सेंटेंस में ऑल जो था वो Pronoun बना हुआ था, उसको सब्जेक्ट बना हुआ था, इसलिए Pronoun कहना पड़ा। लेकिन नीचे वाले सेंटेंस में आप देखेंगे तो ऑल जो है वो इस बॉयज की क्वांटिटी बता रहा है, तो ऑल यहाँ पर हमने क्या बनाया, एडजेक्टिव बनाया। क्लियर? अगले अगले सेंटेंस में चलते हैं। ईच बॉयज, काफी बढ़िया सेंटेंस है, इन तीनों सेंटेंस को एक बार और डिस्कस करना है, काफी अच्छा सीखने को मिलेगा। Each boys has scored good marks, हर बच्चे ने स्कोर किया है। क्लियर? अब आते हैं यहां पर, Each boy has scored good marks, इसमें अगर मैं वर्ब की बात करूं तो ये हो गया आपके सामने स्कोर्ड होगी आपके सामने मेन वर्ब, और हैज होगी आपके सामने हेल्पिंग वर्ब। स्कोर्ड यहां पर होगी मेन वर्ब और हैज होगी हेल्पिंग वर्ब। अब स्कोर्ड किया क्या, मार्क्स, अरे रिसीवर है ये एक्शन का, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट, Noun है, कॉमन है, क्लियर हुआ। और गुड इसको क्वालिफाई कर रहा है, इसको क्वालिफाई कर रहा है, अरे अच्छे मार्क्स लिए बुरे मार्क्स लिए, तो वो चीज जो है वो क्वालिफाई तो कर रही है, तो ये बनेगा एडजेक्टिव, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। अब ये लेने वाले कौन है, बॉय, बॉय प्रत्येक, ये जो है प्रत्येक डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का एडजेक्टिव है, एक एक करके बात करता है भैया, एक एक करके बात करता है, तो एक एक करके बात करता है, तो इसलिए वर्ब जो है वो इसके साथ सिंगुलर लगती है, तो ये चीजें ध्यान रखनी है। तो ईच जो है यहाँ पर क्या बना आपके सामने, सब डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है, ये एक एक करके बात करता है, और बॉय क्या बनेगा, इस कोड को करने वाला सब्जेक्ट बनेगा। ये क्या बनेगा, इस बॉय को डिस्ट्रीब्यूट करने वाला डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव बनेगा। मैंने ये डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का एडजेक्टिव नहीं कराया है क्योंकि मैंने बेसिक ही चीजें क्लियर कराई हैं। जब हम डिटेल पे जाएंगे तो डिस्ट्रीब्यूटिव टाइप का एडजेक्टिव वहां सीखेंगे। ओके, नीचे वाले सेंटेंस में देखते हैं, ऑफ जो होती है प्रेपोजिशन होती है। I have already discuss in this sentence कि ऑफ यहाँ पे प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन के बाद आते हैं उसके ऑब्जेक्ट, तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा ये बॉयज। The article होते हैं, मैंने कहीं पर भी लिखा नहीं है क्योंकि तीन ही आर्टिकल होते हैं। I think बच्चों को ये तीन चीजें तो, ये आर्टिकल के बारे में तो पता ही होता है कि तीन आर्टिकल होते हैं। वर्किंग के बारे में तो मैं मुझे आप लोगों को बताना है, एटलीस्ट इतना तो पता ही है। ओके, आर्टिकल हो गया।
स्कोर्ड क्या होगी यहाँ पे, मेन वर्ब होगी। हैज क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया। Scored what, same to same. Marks जो ये हो गया आपके सामने ऑब्जेक्ट। गुड इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। अब बताओ क्या इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट मिला? नहीं मिला। आप कहेंगे कि सर बॉयज को बना देते हैं, बॉयज तो भाई प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन के बैठा है, तो ये हम नहीं कर सकते। तो क्या करें, ये जो बचा हुआ है ना ईच, इसको करते हैं ना, ये बनाते हैं सब्जेक्ट। तो ईच को जैसे ही सब्जेक्ट बनाएंगे तो ईच को मुझे क्या कहना पड़ेगा यहाँ पे, Pronoun कहना पड़ेगा। लेकिन ईच यहाँ पर क्या था, यहाँ था एडजेक्टिव, लेकिन यहाँ क्या बना, Pronoun. क्लियर हुआ? देखिए सेंटेंस में हमें देखना पड़ेगा वो वर्किंग क्या कर रहा है, समझ में आया? ये चीजें थी हमारे सामने, तो ये सारे हो गए। अब यहाँ पर ना एक ये वाला सेंटेंस, एक ये वाला सेंटेंस, इन सेंटेंस को जरा समझने की कोशिश करते हैं, कुछ और भी चीजें हैं इसके अंदर जानने के लिए। अगर मैं ये कहूँ एक बच, अ, कुछ बच्चे हैं क्लास में, तो मैं तो ये भी तो कह सकता हूँ कि यार उन्होंने अपना काम खत्म कर लिया, उन्होंने अपना काम खत्म कर लिया, या फिर मैं ये कहूँ प्रत्येक बच्चे ने अपना काम खत्म कर लिया। दोनों का सेंस तो सेम है ना, लेकिन फर्क यहाँ पर क्या आ जाता है। मैं अगर कहता हूँ ये वाला sentence all of, uh, all the boys, all the boys have completed, uh, their task, तो मैं ये कहूँगा कि हर सभी बच्चों ने अपना काम खत्म कर लिया। यहाँ पर अगर मैं कहता हूँ प्रत्येक बच्चे ने अपना काम खत्म कर लिया, सेम टू सेम ये भी सेम मीनिंग बनेगा। लेकिन फर्क क्या होता है कि सर हम ये मीनिंग तो सेम बन रहा है, लेकिन हम बोलेंगे कब, where we use these sentences. देखिए यूज हमें कहाँ करना है, अगर आपको, अ, एम्फोसाइज करना है किसी चीज को, फॉर एग्जाम्पल मैंने अपनी क्लास में बच्चों को लिया, ठीक है, 50 बच्चे लिए मैंने, 50 बच्चे लिए, उनका एडमिशन लिया मैंने, मैंने उनको काम दिया, असाइनमेंट दिया, बट कोई भी नहीं करके आया। मैं तंग हो गया, मैंने कम से कम उनको 10 बार असाइनमेंट दे दिए, लेकिन कोई नहीं करके आ रहा। अब मैं तंग आ गया, मैंने कहा यार इनसे पैसे तो ले लिए हैं, बट इनसे काम तो करवाना पड़ेगा ना, तो काम करवाना पड़ेगा। तो मैंने उनको कुछ ऐसी चीज़ें बताई जिससे वो मोटिवेट हुए। मोटिवेट होने के बाद अब देखिए, मोटिवेट होने के बाद अब उन्होंने क्या किया, अगले दिन मैं गया, उनको काम दिया। अब मैं अपने कलीग को बताऊंगा कि हर एक बच्चा काम करके आया यार, हर एक बच्चा काम करके आया है, इतना प्रभाव पड़ा है मोटिवेट करने का उनको। तो यहाँ जब आप बोलेंगे ना सेंटेंस, यहाँ पे फर्क पड़ जाता है, ये एम्फसाइज कर देता है चीजों को, मतलब उसके ऊपर प्रेशर डाल देता है कि भैया प्रत्येक बच्चा करके आया। आप बोल तो ये भी सकते थे हर कोई करके आ गया, लेकिन यहाँ पर आप ये बोल रहे हो प्रत्येक बच्चा, सभी करने में और प्रत्येक बच्चे बोलने में सिर्फ और सिर्फ एम्फसाइज, प्रेशर डालने का फर्क है और कुछ नहीं है। क्लियर हुआ? ओके, अब चलते हैं अगली च-, अ, स्लाइड के ऊपर। हमने देख लिया एडजेक्टिव और Pronoun के बीच में डिफरेंशिएट देख लिया कि कैसे हम, अ, एडजेक्टिव क्या, एडजेक्टिव वर्सेस Pronoun का हमने देख लिया। अब थोड़ी बहुत टर्म्स और हैं वो उनको जरा हम सीख लेते हैं। Adjective as a subject complement, देखिए एडजेक्टिव जो है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के तौर पे भी, अ, वर्क कर जाता है। क्लियर। अब यहाँ पर अगर आप देखें, अ, Shefali married a rich man, Shefali ने शादी की, यहां पर ये होगी वर्ब। मैरिड किससे किया, शादी किससे की, एक मैन से, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट। और शेफाली जो है वो इस एक्शन को करने वाली होगी, ये होगी सब्जेक्ट। Noun है, प्रॉपर है, Noun है, कॉमन है, क्लियर। और ये मैन कैसा है, रिच है, तो इसको क्वालिफाई करने के लिए यहाँ पे रिच आया हुआ है, तो ये बन गया एडजेक्टिव, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। देखिए जो भी एडजेक्टिव होता है ना, इस चीज को समझना, जो भी एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव का काम यही होता है कि मैं जब भी आऊं सेंटेंस में या मुझे जब भी तुम यूज करो, मेरी एक कंडीशन है, उस कंडीशन को तुम फुलफिल कर दो कि मुझे जिस, मुझे जो है वो Noun और Pronoun को क्वालिफाई करना है और मुझे Noun या Pronoun मिलने चाहिए। सिंपल सी चीज है, वरना मेरा यूज ही क्या है। देखिए आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, हर एक की अपनी अपनी वर्किंग तो है ना कि भैया कोई उनके काम के उनको काम ही तो दिया गया है कि हर एक जो चीज है वो अपना अपना एक प्रॉपर काम करेगी। अगर इनको काम ही असाइन नहीं होता वो तो उनका बनाने की जरूरत ही क्या होती। तो एडजेक्टिव देना बनाया गया है तो ऑब्वियसली इसको कुछ ना कुछ तो काम डिफाइन किया गया। काम डिफाइन क्या किया गया भैया जब भी तुम यूज हो सेंटेंस में तो तुम्हारे बाद Noun या Pronoun आने जरूरी है, तो सेम टू सेम ये वही चीज होगी। जब भी मुझे यूज करो तो मेरे बाद क्या आने चाहिए, Noun या Pronoun आने चाहिए। तो क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं शेफाली मैरिड ए रिच? क्या यहां पर फुल स्टॉप लगा सकता हूं मैं? बिल्कुल भी नहीं। शेफाली मैरिड ए रिच, अरे नहीं कर सकता। शेफाली मैरिड रिच ये भी नहीं कर सकता मैं, ए भी हटा देते हैं। शेफाली मैरिड रिच ये गलत हो जाते हैं। अरे रिच तो क्वालिफाई करने के लिए आया हुआ है, रिच से कैसे शादी कर सकती है? रिच क्या चीज होती है, अमीरी से सोचना शादी करेगी, कोई इंसान होगा उसी से शादी होगी। तो ये जो चीज है एडजेक्टिव है, तो ये तो यही कहेगा ना मुझे यूज किया है तो मेरे बाद एक, एक वर्ड लेके आओ यार जो Noun या Pronoun हो, क्लियर। तो ये Noun लेके आया मैं। अब अगले पे आओ जरा, अजय इज रिच, ये होगी मेन वर्ब, अजय हो गया यहाँ पे सब्जेक्ट। अब जरा देखो, Ajay is rich, Ajay is smart, Ajay is tall, Ajay is handsome, Ajay is intelligent, कुछ भी करो। लेकिन अब मैं अगर यहाँ पे फुल स्टॉप लगाता हूं अजय इज रिच, क्या ये सेंटेंस गलत है? अरे सेंटेंस बिल्कुल सही है सर, सेंटेंस बिल्कुल सही है। तो रिच क्या है यहाँ पे? रिच तो है एडजेक्टिव, अरे रिच एडजेक्टिव है। तो सर ये रिच अगर एडजेक्टिव है तो इसको तो इसका Noun या Pronoun तो नहीं मिला ना। ऊपर वाले में तो आप कह रहे थे शेफाली मैरिड रिच, ये सेंटेंस गलत है, लेकिन आप बोल रहे हो अजय इज रिच, ये सेंटेंस सही है। हाउ, कैसे ये चीज हो सकती है? अरे सिंपल सी चीज है, इस रिच को अपना चाहिए Noun जिसको ये क्वालिफाई करे। और यहां पर अगर आप सेंटेंस पढ़ते हैं तो इस सेंटेंस को पढ़कर आप देखेंगे, इसको ट्रांसलेट करते हैं तो इसका मतलब ये हो गया ना, ये रिच कौन है? ये रिच जो है वो अजय ही तो है। अरे इस Noun को, इस इस एडजेक्टिव को अपना Noun तो मिल गया ना जिसको ये क्वालिफाई कर रहा है। समझ में आई ना? तो ये दो टर्म्स होती हैं, एक एट्रीब्यूटिव होती है, एक प्रेडिकेटिव एडजेक्टिव होती है। एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव वो चीज होती है जो किसी Noun या Pronoun को क्वालिफाई करती है तो उससे पहले आती है। For example in this sentence rich पहले आया हुआ है इसको क्वालिफाई करने के लिए, ठीक है। और प्रेडिकेटिव Adjective उस Adjective को कहते हैं जो किसी Noun या Pronoun को क्वालिफाई करती है तो उसके बाद में आती है। यहाँ Noun होगा तो यहाँ पर Adjective आएगी और बीच में क्या होगी, एक मेन वर्ब होगी, वो लिंकिंग वर्ब होगी। मेन वो लिंकिंग वर्ब, मेन वर्ब तो कोई भी हो सकती है, लिंकिंग वर्ब होनी जरूरी है क्योंकि ये इस जो आती है वो जब भी मेन वर्ब का काम करते हैं तो उसको हम कहते हैं लिंकिंग वर्ब। ये होगी आपके सामने लिंकिंग वर्ब। तो लिंकिंग वर्ब की कंडीशन में हम जो है Adjective को बाद में लिख सकते हैं क्योंकि वो एक तरीके से वो जो है वो सब्जेक्ट के बारे में बता रहे हैं। तो यहां पर इसकी वर्किंग जो होती है वो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहलाती है। तो यहां पे लिखा है ना सब्जेक्ट के बारे में बता दे, वही सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है। क्लियर। तो ये सब्जेक्ट के बारे में बता रही है। रिच कौन है, अजय है, अजय कौन है, रिच है। तो दोनों ही चीजें वो दूसरों को एक दूसरे को लिंक कर रही है ये वाली वर्ब, तो इसलिए इसका नाम भी लिंकिंग वर्ब इसीलिए पड़ता है, लिंक कर देती है ये चीजों को, सब्जेक्ट को उसके सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट के साथ। क्लियर है, ये चीजें थी।
हम अपनी बेसिक लेक्चर थर्ड जो है कि एडवर्ब, उसकी क्लास स्टार्ट कर रहे हैं। पार्ट वन है क्योंकि इसको मैं दो पार्ट्स में रखने वाला हूँ। एक पार्ट में अगर मैं रखूँगा या एक Video के अंदर रखूँगा तो Video बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाती है, तो इसलिए सोचा कि इसको अलग-अलग पार्ट्स में ही रखते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बच्चे को आसानी से चीज़ें समझ भी आ जाएंगी। और थोड़े-थोड़े टाइम में ऐसा होता है कि ज़्यादा लंबा टाइम काफ़ी लोग नहीं देख पाते, काफ़ी बच्चे नहीं देख पाते, तो मैंने सोचा कि एक-एक पार्ट करके ही इनकी कंप्लीट करवा देते हैं। ओके, तो जो हम एडवर्ब करने वाले हैं, इससे पहले जो दो बेसिक लेक्चर मैंने करवा दिए हैं, एक तो मैंने Noun कंप्लीट करवा दिया है बेसिक, मैंने आपको Adjective कंप्लीट करवा दिया, और वहाँ पर मैंने आप लोगों को इनकी प्रैक्टिस भी करवाई थी कि आप एक सेंटेंस में Adjective कैसे पहचानेंगे, Noun कैसे पहचानेंगे। अगर ये वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो इसके लिए मैंने अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप जाकर वहाँ देख सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं है, व्यूज़ बढ़ाइए जाके। ओके, मेन पॉइंट पे आते हैं हम, जो आज का लेक्चर है एडवर्ब। एडवर्ब क्या काम करता है? Adverb it qualifies a noun, sorry adjective के ऊपर आ रहा हूं। It qualifies a verb, adjective और ए एडवर्ब। देखिए, एक ये जो है एडवर्ब वो वर्ब को क्वालिफाई, क्वालिफाई का मतलब है कुछ बताएगा वर्ब के बारे में, वो कुछ बताएगा Adjective के बारे में, या फिर वो कुछ बताएगा अपने बारे में। तो ये इन तीनों को जो है वो क्वालिफाई करता है, या फिर कहें सिंपल भाषा में वो इन तीनों के बारे में कुछ ना कुछ बताता है। देखिए Adjective क्या कर रहा था, Adjective Noun या फिर कहें Pronoun के बारे में बता रहा था, उनके बारे में कोई विशेषता बता रहा था, चाहे वो नेगेटिव चाहे पॉजिटिव, वो Adjective का काम था। क्लियर। अब एडवर्ब का क्या काम है? एडवर्ब का काम है कि वो वर्ब के बारे में बताए, यानी क्रिया जो एक्शन हो रही है उसके बारे में बताए कि कैसी हो रही है, स्मूथली हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा खतरनाक वे में हो रही है, जो, जो जैसी भी हो रही है। अभी एग्जाम्पल के थ्रू हम उनको समझने वाले हैं। तो वर्ब के बारे में बताए या Adjective के बारे में बता दे या फिर खुद अपने बारे में बता दे, तो ये जो होते हैं वो होते हैं एडवर्ब। क्लियर हुआ? मतलब इनके बारे में बता दे वो उनको कहते हैं हम एडवर्ब। एग्जाम्पल के थ्रू इन चीजों को समझते हैं।
यहाँ पर मैंने एक सेंटेंस लिखा है, मुझे वैसे ये बीच में लिखना चाहिए था, a horse runs fast, a horse runs fast. अगर मैं इस सेंटेंस को, इस सेंटेंस को अगर ब्रेक करने की बात करूं, ब्रेक इन द सेंस कि अगर एक एक वर्ड अलग करूं, मैं बताऊं, पूछूं कि आपके से कि ये ए क्या है, ए है आर्टिकल। देखिए तीन ही आर्टिकल होते हैं, मैं फिर से बता देता हूं, तीन ही आर्टिकल होते हैं, a an the, a an the, तीन आर्टिकल होते हैं। तो ए क्या हो गया यहाँ पे, आर्टिकल हो गया, क्लियर। और अब दो चीजें बची, बची, हॉर्स और रन्स। अब हॉर्स एंड रन्स बचे, तो मैंने एक बात आप लोगों को बताई हुई है कि बिना सब्जेक्ट और ये वर्ब, बिना वर्ब के कोई सेंटेंस नहीं बनता। तो वर्ब तो बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। जो आगे की जो वीडियोस आने वाली हैं, मैं आप लोगों को जब वो वर्ब करवाऊंगा, जब वर्ब करवाऊंगा तो वहां पर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सेंटेंस कितने टाइप के हैं। वहां पर ये वाला जो कॉन्सेप्ट है सेंटेंस वाला कि एक वर्ब का होना जरूरी है, उसका सब्जेक्ट होना जरूरी है, तो वहां पर आप इसको बहुत अच्छे से समझेंगे, क्लियर। तो अब इतना समझो कि बिना वर्ब के सेंटेंस बनता नहीं, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा, क्लियर। अब एक चीज देखिए यहाँ पर, इस सेंटेंस में ए जो हो गया वो आर्टिकल हो गया, क्लियर, हॉर्स और रन्स बचा। अब बात करें कि इसमें वर्ब क्या होगी। वर्ब फिर से बता देता हूं, वर्ब एक ऐसा वर्ड होता है जो एक्शन को बताता है, जो एक्शन को बताता है और जिसमें तीन फॉर्म होती हैं, जिसकी तीन फॉर्म होती हैं। अभी फिलहाल के लिए मैंने इतना ही बताया हुआ है क्योंकि इतनी ही डेफिनेशन काफी है वर्ब पहचानने के लिए जब तक हम बेसिक पर हैं। ओके, अब इसमें देखें तो हॉर्स अगर आप गए तो आपने Noun का अगर लेक्चर लगाया हुआ है तो हॉर्स तो एक जानवर का नाम हो गया, एक एनिमल का नेम हो गया, तो ये तो Noun हो गया। किसी चीज का नाम होना वो क्या कहलाता है, एक Noun कहलाता है, तो ये तो Noun हो गया। अब जो ये वर्ड बचा वही तो वर्ब बनेगा, तो ये रन हो गया, रन जो हो गया वो वर्ब हो गया, क्लियर। ए हॉर्स रन्स, ये जो हो गया रन्स यहाँ पर वर्ब हो गया। अब इस रन्स को करने वाला कौन है, ये हॉर्स, तो हॉर्स बन गया आपके सामने सब्जेक्ट, क्लियर हुआ। तो ये बन गया सब्जेक्ट। यहां पर आज यहां पर हो जाती है अपनी चीजें क्लियर। अब क्या करें, अब देखिए एक ये चीज हटा देता हूं। अब अगर मैं इस फुल स्टॉप को हटाकर, फुल स्टॉप को हटाकर मैं यहां लिख देता हूं fast, fast, clear, a horse runs fast. अब जरा सोचकर देखिए, क्या ये फास्ट वर्ड क्वालिफाई हॉर्स को कर रहा है या रन्स को कर रहा है? फिर से सुनिए मैं क्या पूछ रहा हूं। ये जो फास्ट जो वर्ड आया है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है? क्वालिफाई इन द सेंस किसके बारे में बता रहा है? वो क्या हॉर्स के बारे में बता रहा है या रन्स के बारे में बता रहा है? जरा सोचिए, वीडियो पॉज करिए और सोचिए। ओके, आपने सोच लिया होगा उम्मीद करता हूं। देखिए ये जो फास्ट वर्ड जो है वो हॉर्स के बारे में अगर बताता तो हॉर्स से पहले आता, जैसे ए
fast horse, a fast horse runs. Clear? तो ये फास्ट जो है यहां पर इस हॉर्स के बारे में बता रहा है, इसलिए इससे पहले आया हुआ है। क्लियर? अब अगर इससे पहले आया हुआ है, इस हॉर्स के बारे में बता रहा है, एक Noun के बारे में बता रहा है, तो इस वर्ड को क्या कहेंगे? इस वर्ड को कहेंगे हम Adjective. क्लियर? ये हो गया आपके Adjective. अब ये वाला वर्ड इस बार हॉर्स के बारे में नहीं बता रहा है, तो ये किसके बारे में बता रहा है? ये रन्स के बारे में बता रहा है। रन क्या है? Verb है। और जो वर्ड Verb के बारे में बता दे उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं Adverb. क्लियर? अब काफी सारे बच्चों के दिमाग में एक क्वेश्चन ये आ जाता है कि सर क्या Adjective की पोजीशन हमेशा Noun के पहले ही होगी क्या? क्या वो Noun के बाद में नहीं आ सकता? क्या यहां पर अगर हॉर्स यहाँ ये फास्ट अगर Noun के बाद में रखा हुआ तो ये हॉर्स को क्यों नहीं क्वालिफाई कर सकता है? तो Adjective, क्योंकि हमने पिछले लेक्चर में क्या देखा था कि एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है, एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है। <coughs> सॉरी, तो यहां पर फास्ट जो है वो Adverb बना हुआ है और यहां पर फास्ट जो है वो Adjective बना हुआ है। तो क्वेश्चन ये उठता है कि सर क्या फास्ट हॉर्स को अगर क्वालिफाई करे तो बाद में नहीं आ सकता क्या? क्या एक Adjective किसी Noun को क्वालिफाई करे तो क्या बाद में नहीं आ सकती क्या? बेशक आ सकती है। पिछले वाले लेक्चर मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किया था कि Ram, Ram is smart, <coughs> sorry, Ram is smart. अब जरा देखिए ये जो स्मार्ट is जो होगी वो मेन वर्ब होगी, राम क्या हो गया यहाँ पे? सब्जेक्ट हो गया। मैंने कहा एक वर्ब, एक सेंटेंस में वर्ब का आना जरूरी है, तो ये वर्ब उसके लिए सब्जेक्ट आना, ये रहा। क्लियर? अब स्मार्ट क्या है? स्मार्ट जो है वो इसके बारे में बता रहा है, राम के बारे में, तो ये हो गया Adjective. Adjective आ गया यहाँ पे। यहां पर तो क्वालिफाई करने के लिए Adjective तो बाद में आ गया Noun के। तो सर यहां पर क्या दिक्कत थी? यहां पर दिक्कत ये थी, देखिए अगर कोई वर्ड या कहें एक Adjective किसी Noun को क्वालिफाई कर रहा है, क्वालिफाई कर रहा है और उसके बाद में लगाया जा रहा है, तो कंडीशन ये है कि वहां पर लिंकिंग वर्ब, लिंकिंग वर्ब का आना जरूरी है, लिंकिंग वर्ब का आना जरूरी है। तो कहां यहां पर लिंकिंग वर्ब है? रन्स, ये तो कोई लिंकिंग वर्ब नहीं है। लिंकिंग वर्ब क्या होती है? लिंकिंग वर्ब बी की फॉर्म, बी की फॉर्म, ये चीजें मैं करवा चुका हूं, क्योंकि अगर मैं सारी चीजें फिर से वो वाली करवाऊंगा तो लेंथी Video हो जाएगी, तो ये कॉन्सेप्ट नहीं हो पाएगा। तो पीछे वाली Video जरूर देखें, आपको अच्छे से पता चलेगा बी की वर्ब क्या होती है। वहां पर मैंने करवाई हुई है, आठ वर्ब होती हैं, जब भी वो मेन वर्ब का काम करे तो उनको लिंकिंग वर्ब कहते हैं, और उनके बाद कभी भी सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं आता, उसके बाद क्या आते हैं? Subject complement. Subject complement क्यों आते हैं? क्योंकि ये सब्जेक्ट के बारे में बता रहा है। क्लियर यहाँ पे? ओके, तो ये जो फास्ट है वो इस रन्स को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए ये बन गया Adverb. क्लियर? और यही सेम टू सेम वर्ड जो है वो Adjective भी बन सकता है अगर आप इसको हॉर्स के पहले लिख दो तो। क्लियर हुआ यहाँ पे, समझ में? अब एक एग्जांपल और देखते हैं। A fast horse
runs fast. अब जरा इसको देखो जरा, एक तेज घोड़ा दौड़ता है तेज, एक तेज घोड़ा दौड़ता है तेज। अब इसको अगर आप ग्रामेटिकली अगर देखें तो बिल्कुल सही है, कोई भी दिक्कत नहीं है, लेकिन बोलते वक्त बड़ा थोड़ा सा अजीब सा लग जाता है, एक तेज घोड़ा दौड़ता है बड़ा तेज, <laughs> तो ए, मतलब है ही तो वो तेज, तो वो चीजें बार बार तेज क्यों लगा रहे हैं। बट ग्रामेटिकली मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज समझाना चाह रहा हूँ कि ये जो फास्ट है और यहाँ पर ये जो फास्ट है, इसमें फर्क क्या है। देखिए फर्क ये है कि ये जो फास्ट है इस Noun को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर ये एडजेक्टिव बना हुआ है, लेकिन ये जो फास्ट है वो इस रन्स को यानी एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहाँ पर ये एडवर्ब बना हुआ है। क्लियर? तो एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम करते कर सकते हैं, जैसा कि मैंने पिछली Video में एडजेक्टिव वर्सेस Pronoun वाले में समझाया था। और टेंशन ना ले, जब इसका सेकंड पार्ट आएगा तो मैंने मैं भी उसके अंदर भी एडवर्ब, एडजेक्टिव, एक ही वर्ब जो एक ही वर्ड जो है वो एडजेक्टिव बन रहा है, वो वहां पे वर्ब बन रहा है, वो वहां पर एडवर्ब बन रहा है, वो चीजें भी मैं आप लोगों को कराने वाला हूँ, जिसका इस, इसमें जो एडवर्ब का सेकंड पार्ट आएगा तो वहां पर भी और चीजें हमें क्लियर हो जाएंगी, कॉन्सेप्ट को और अच्छे से चीजों को समझेंगे। क्लियर हुआ? तो यहाँ पर एक छोटे एग्जाम्पल से हमने चीजें समझी, और अब आपके सामने कुछ तीन एग्जाम्पल के थ्रू मैं आप लोगों को ये एडवर्ब थोड़ा और क्लियर करता हूँ, फिर हम इसके बाद इसके टाइप पे चलेंगे, और फिर आपको एक छोटा सा वर्क मैं आप लोगों को घर के लिए दूंगा, होमवर्क जो आप घर पे आराम से कर पाएं, ताकि आप लोगों को ये कॉन्सेप्ट कितना समझ में आए, आप अपने आप को इवेल्युएट कर पाएं, समझ पाएं, रिजल्ट जान पाएं कि आपने कितना सीखा और कितना नहीं। क्लियर? तो यहाँ पर आप देखें कि तीन वो तीन सेंटेंस लिखे हुए हैं, the president rewarded the extraordinarily brave soldiers. Clear? इसका मतलब क्या है कि प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति ने रिवॉर्ड किया, सम्मानित किया किनको, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली ब्रेव यानी बहुत ज्यादा अत्यधिक बहादुर सोल्जर्स यानी सैनिक को, सैनिकों को। क्लियर? अब इस सेंटेंस को अगर हम ब्रेक करें तो ब्रेक करने की शुरुआत हमें किससे करनी है? ब्रेक करने की हमें शुरुआत करनी है वर्ब से। जो भी सेंटेंस हमें ब्रेक करना है उसकी शुरुआत हम करेंगे वर्ब से, इस चीज का ध्यान रखना है। तो रिवॉर्डेड यहां पर क्या होगी? मेन वर्ब या कहें वर्ब, क्योंकि यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब नहीं है ना, इसलिए इसको वर्ब ही कह दो, ज्यादा बेटर रहेगा। तो the president rewarded the extraordinarily brave soldiers, तो रिवॉर्डेड हो गया आपके सामने वर्ब। अब सब्जेक्ट कौन होता है, एक बार फिर से मैं बता देता हूं। सब्जेक्ट होता है डूअर, सब्जेक्ट होता है डूअर। डूअर का मतलब होता है जो एक्शन को करता है, और एक्शन कौन बताता है? एक्शन बताती है वर्ब, एक्शन बताती है वर्ब। एक्शन क्या हुआ है इस सेंटेंस में? एक्शन हुआ है सम्मानित करने का, और सम्मानित करने का काम कौन कर रहा है? प्रेसिडेंट कर रहा है। तो प्रेसिडेंट क्या बनेंगे यहां पर? यहां पर बनेंगे सब्जेक्ट।
अगर मैं प्रेसिडेंट, ये जो वर्ड है इसका अगर मैं पार्ट्स ऑफ स्पीच पूछूं तो ये हो गया Noun, और Noun में भी क्या होगा, ये कॉमन। कॉमन क्यों होगा? क्योंकि प्रेसिडेंट एक पोस्ट का नाम है, वो किसी पार्टी, किसी देश या किसी समूह में भी तो हो सकता है ना। तो प्रेसिडेंट एक पोस्ट का नाम है, तो यहां पर हो गया ये कॉमन। क्लियर? तो चीजें यहां पर क्लियर होगी, दो वर्ड्स हमारे सामने अच्छे से पता चल गए। अब आगे चलते हैं। द प्रेसिडेंट रिवॉर्डेड हुम। देखिए वर्ब से एक टेम्पररी तौर पे मैंने आप लोगों को कहा था, वर्ब से व्हाट या हुम का रिप्लाई, what से व्हाट या हुम का रिप्लाई आप लोगों को क्या देगा, आप लोगों को ऑब्जेक्ट देगा। और एक और चीज होती है, ऑब्जेक्ट कौन होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, रिसीवर। रिसीवर क्या होगा भैया, रिसीवर मतलब कि एक्शन का रिसीवर। एक्शन जो हो रहा है, देखिए इसको करने वाला कोई होगा और ये एक्शन किसी के ऊपर होगा, और वो होगा किसके ऊपर, वो ऑब्जेक्ट के ऊपर होगा। तो इसीलिए लिखा जाता है जो ऑब्जेक्ट होता है वो रिसीवर होता है। और एक टेम्पररी तौर पर आप लोगों को जानना ही है ऑब्जेक्ट कौन होता है, तो व्हाट या होम रख के देख लीजिए, आप लोगों को पता चल जाएगा कि ऑब्जेक्ट क्या है, क्या उस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट आया हुआ है कि नहीं आया हुआ है। तो व्हाट या होम से पता चल जाएगा। ये टेम्पररी तौर पर है, पक्का इसको मत मान लेना, थोड़ा सा ज्यादा पुख्ता ये कर देगा आपके सामने। चीजें करेंगे, चीजों को भी हम अच्छे से करने वाले हैं। ओके, फर्स्ट सेंटेंस के ऊपर फिर से आते हैं। तो आपके सामने लिखा हुआ है the president rewarded the extraordinarily brave soldier. आप यहां पर देखें, अब अगर आप रिवॉर्डेड से हुम का रिप्लाई पूछें, the president rewarded whom, soldiers, तो आपके सामने आंसर मिल रहा है किसको रिवॉर्डेड किया, सोल्जर्स को। और रिवॉर्डेड यानी सम्मानित करने का काम हुआ किसके ऊपर, सोल्जर्स के ऊपर, यानी ये एक्शन का रिसीवर है। एक्शन का रिसीवर है तो ये क्या बनेंगे, ऑब्जेक्ट बनेंगे। ऑब्जेक्ट, अब ये सोल्जर्स जो हैं वो English Grammar में यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है इनका, इनका है Noun, Noun में भी क्या है, कॉमन। क्लियर, इतनी चीजें क्लियर होगी। ये जो दा लगे हुए हैं ना, ये रहा दा और ये रहा दा, ये है आर्टिकल, इसलिए मैं लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि तीन ही आर्टिकल होते हैं, तो इनको बार बार मैं मेंशन नहीं करने वाला हूँ। ओके, दो वर्ड्स यहाँ पर बचे हुए हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली और एक यहाँ पर बचा हुआ है ब्रेव। अब आप सोचिए ये ब्रेव जो है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है, सोल्जर्स को कर रहा है, इस दा को कर रहा है, इस रिवॉर्डेड को कर रहा है, इस प्रेसिडेंट को कर रहा है, किसको कर रहा है, किसको कर रहा है? अब जरा सोचेंगे तो आपको पता चलेगा बहादुर कौन है, बहादुर सैनिक है। तो ये जो है वो एक Noun को क्वालिफाई कर रहा है, ये ब्रेव जो है एक Noun को क्वालिफाई कर रहा है, और जो वर्ड Noun को क्वालिफाई कर दे उसको क्या कहते हैं, Adjective कहते हैं। Adjective कहते हैं। Adjective में भी अगर मैं आप लोगों को इसका टाइप बताऊं तो क्वालिटेटिव, क्वालिटी बताने वाला, क्लियर हुआ, ये क्वालिटेटिव Adjective हो गया। अब आप आते हैं इसके ऊपर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली ब्रेव, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरली अत्यधिक, बहुत ज्यादा, वेरी क्लियर। तो ये किसको क्वालिफाई कर रहा है, क्या ये सोल्जर्स को क्वालिफाई कर रहा है क्या, अत्यधिक सोल्जर्स थे क्या, या अत्यधिक बहादुर थे? अरे अत्यधिक बहादुर थे, तो यानी ये वर्ड जो है वो तो ब्रेव को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या बनेगा आपके सामने, ये बनेगा
Adverb. Clear. The president rewarded the extraordinary brave soldiers, यानी प्रेसिडेंट यानी राष्ट्रपति ने सम्मानित किया अत्यधिक बहादुर सैनिकों को। चीजें क्लियर हुई, हर एक वर्ड का पार्ट्स ऑफ स्पीच हमें पता चला, तो एडवर्ब का पता चल गया कि एडवर्ब कैसे काम करता है। एडवर्ब यहाँ पे एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है, पिछले वाले सेंटेंस में वो वर्ब को क्वालिफाई कर रहा था। क्लियर। आओ जरा अब यहाँ पर आते हैं। Mohan bought an extremely costly house near a beach. Mohan bought an extremely house costly near a beach. अगर इस सेंटेंस की हिंदी बताऊं तो मोहन ने एक बहुत ज्यादा महंगा घर खरीदा बीच यानी किनारे के नजदीक, यानी समुद्र किनारे के नजदीक। क्लियर। इसको ब्रेक करेंगे, ब्रेक करने की हमें हमारी जो शुरुआत होगी वो शुरुआत होगी <clears throat> sorry verb से। तो बोट क्या हो गया यहाँ पे, वर्ब हो गया। काम क्या है, खरीदना। और ये कर कौन रहा है, ये मोहन कर रहा है। तो मोहन क्या होगा यहाँ पे, सब्जेक्ट होगा। क्लियर। मोहन को English Grammar में पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है इसका, Noun है। Noun में भी क्या है, प्रॉपर है। क्लियर। अब वर्ब से व्हाट का रिप्लाई लेते हैं। Mohan bought what, Mohan bought a house. एक हाउस खरीदा उसने, एक घर खरीदा उसने। तो यहां पर क्या है, ये ऑब्जेक्ट बनेगा, क्योंकि रिसीवर मिल गया ना हमें, ऑब्जेक्ट का व्हाट का रिप्लाई मिल गया हमें, तो ये ऑब्जेक्ट है। Noun है, कॉमन है, क्योंकि हर घर को तो घर ही कहेंगे। अब कैसा घर था, अरे भैया कॉस्टली था या चीप था, स्मॉल था, बिग था, कैसा था? तो ये जो वर्ड है वो इसके बारे में बता रहा नहीं बता रहा, तो ये हो गया एडजेक्टिव। अब कितना ज्यादा महंगा था ये चीज भी तो है हमारे सामने, एक्सट्रीमली, वेरी। तो ये जो चीज है वो इस कॉस्टली के बारे में बता रही है। तो जो वर्ड एक एडजेक्टिव के बारे में बता दे उसको कहेंगे हम adverb. Clear. Mohan bought an extremely costly house, यहां तक हो चुका है हमारे सामने। अब ये चीज बच गई है, ये क्या है, देखिए नियर जो है ना, ये दो है हमारे सामने, यानी नियर जो है वो प्रेपोजिशन भी है और वो एडवर्ब भी है। ये दो काम कर सकती है, यानी दो पार्ट्स ऑफ स्पीच हो सकते हैं इसके, ये एक तो या प्रेपोजिशन के या एक वो एडवर्ब के। प्रेपोजिशन कब होगा, आपके सामने लिखी हुई इसकी डेफिनेशन, अगर इसके बाद ऑब्जेक्ट हो तो ये क्या होगा, प्रेपोजिशन होगा। अगर इसके बाद ऑब्जेक्ट ना हो तो ये क्या होगा, एडवर्ब होगा। जैसे कम नियर, नजदीक आओ, तो नियर कहां हो, नियर का मतलब नियर किसको क्वालिफाई कर रहा है, इस कम को, नजदीक आने को बोल रहा है। क्लियर हुआ? तो ये जो नियर है यहाँ पे एडवर्ब है, ओके। और यहां पर कुछ मैंने कॉमन एडवर्ब भी लिखी हुई है, ओ एडवर्ब सॉरी प्रेपोजिशन भी लिखी हुई है, in, at, with, for, from, into, by, near, between, along, against etcetera और भी हैं। अभी फिलहाल मुझे इतनी कॉमन की जरूरत है तो हम इतने ही से ही काम चला लेंगे। जैसे जैसे आगे सेंटेंस में चल बढ़ेंगे तो वहां पर आप लोगों के सामने नई नई प्रेपोजिशन भी आती चलेंगे, आप लोग उनको पहचानते भी चलेंगे। ओके, अब इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है कि प्रेपोजिशन कौन कौन सी होती हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को नियर के बारे में पता चल गया कि उसके बाद अगर ऑब्जेक्ट आए तो वो प्रेपोजिशन होगी। अब आते हैं यहाँ पर, तो ये नियर क्या है, यहाँ पे नियर है, यहाँ पे प्रेपोजिशन। अब बीच क्या है, ए आर्टिकल लगा हुआ है, ऑब्वियसली Noun है, कॉमन है, तो ये बन गया आपके सामने इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्योंकि प्रेपोजिशन आएगी तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट तो आएगा ना। पिछली Video में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये जो चीज़ है वो पत्थर की लकीर, आप लोगों को मानना ही मानना है कि भैया प्रेपोजिशन आए तो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट आपको लगाना ही पड़ेगा। और ऑब्जेक्ट कौन होते हैं, Noun या Pronoun. मैं बहुत बार इस चीज़ को रिपीट कर चुका हूँ, बट करना भी पड़ रहा है। काफ़ी सारे लोग जो हैं वो या बच्चे जो हैं वो इस चीज़ को सुनेंगे, शायद इरिटेट होंगे, सर बहुत बार हो गया, लेकिन करना भी पड़ता है, it's my duty. Okay, third sentence पे आते हैं। थर्ड जो सेंटेंस है, Sachin played really well in the last match. अब इसको इस सेंटेंस में वर्ब की पहचान करें तो वर्ब होता है यहाँ पर जो एक्शन को रिप्रेजेंट करें। प्ले, प्लेड, प्लेड तीन फॉर्म है, तो ये हो गया आपके सामने वर्ब। खेलने का काम हो रहा है, कर कौन रहा है, सचिन कर रहा है, तो सचिन क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है। पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, Noun है। Noun में भी कौन सा टाइप है, प्रॉपर है। क्लियर हुआ। अब क्या इस वर्ब से, इस वर्ब को आपको ऑब्जेक्ट मिल रहा है, व्हाट या हुम का देख लीजिए। सचिन प्लेड what match, क्या आपको प्लेड मैच आपको रिप्लाई मिल रहा है? सर मैच मिल तो रहा है, उसने मैच खेला, लेकिन जरा यहाँ पर आप चीज देखेंगे ये लगा हुआ है इन प्रेपोजिशन, और प्रेपोजिशन तो कहेगा मुझे तो ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ये लीजिए, ये आ गया प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो प्रेपोजिशन और प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट का तो कोई लेना देना नहीं होता ना वर्ब से, ये बात तो मैं आप लोगों को बता चुका हूं। और ये जो चीज है वो साइड में हट जाती है। अब यहां पर ये रख लेते हैं, Sachin played, sir Sachin played well, sir ये हो सकता है। अरे ये जो चीज है वो तो इसको हाउ का रिप्लाई दे रही है, सचिन कैसा खेला, अरे सचिन तो अच्छा खेला, बुरा खेला, तो ये जो चीज है वो तो इस हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, मैं तो कह रहा हूं व्हाट या हुम का रिप्लाई। क्लियर। तो ये वर्ड जो है वो आपके सामने ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा। अब जैसे मैंने थोड़ा सा हिंट आप लोगों को बता दिया, हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, ये कैसा खेला, इस वर्ब के बारे में तो बता रहा है ना। ये वेल जो है वो इस सचिन के बारे में तो बता नहीं रहा, सचिन खेलने के बारे में बता रहा है कि सचिन कैसे खेला। तो सचिन खेला कैसे, तो बहुत अच्छा खेला। तो ये वेल जो है वो पहले प्लेड के बारे में बता दिया, तो ये एक वर्ब के बारे में बता दे, उसको क्या कहेंगे हम, एडवर्ब कहेंगे। क्लियर, साफ लिख लेता हूं, एडवर्ब कहेंगे। अब कितना अच्छा, रियली अच्छा, बहुत ज्यादा अच्छा, तो ये रियली जो है इस वेल के बारे में बता रहा है, तो ये क्या होगा, एडवर्ब। जो खुद एक एडवर्ब के बारे में बता दे तो वो भी तो एडवर्ब होती है। क्लियर। तो आपने यहाँ पर देखा कि ये एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा था तो एडवर्ब बन गई। यहाँ पर खुद फिर से एक बार एडवर्ब, एडजेक्टिव के बारे में, एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा था तो एडवर्ब बन गई। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा था तो एडवर्ब बन गई, खुद एडवर्ब को क्वालिफाई कर रहा था एडवर्ब बन गई।
तो सारी चीजें हमने एक बार एक एक करके चीजों को देख लिया। ये तो एक शुरुआत है, बेसिक है। अब जो है हम चलेंगे इनके टाइप्स के ऊपर कि एडवर्ब की टाइप कितनी होती है। फॉर एग्जांपल कि जैसे मैंने आप लोगों को एडजेक्टिव कराया था, एडजेक्टिव में जो शुरुआत करवाई थी एडजेक्टिव में, तो आप लोगों को थोड़ी बहुत डेफिनेशन वहाँ समझाई थी, एक एग्जांपल के थ्रू वहाँ पे आप लोगों को बताया था। फिर टाइप के ऊपर गए थे, फिर हमने उनके प्रैक्टिस के लिए वहाँ पर एग्जाम्पल देखे थे। ये देखिए, ये आपके लिए होमवर्क, आपको घर पे ये काम करना है। जब अगली वीडियो आएगी तो हम इन्हीं सेंटेंस को करने वाले हैं। और इनके अलावा एक और कॉन्सेप्ट है कि एक वर्ड काफ़ी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है, वो ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, उसको एक बार और डिस्कस करना है क्योंकि जितनी बार वो चीज़ें सामने आएंगी कॉन्सेप्ट जो है वो क्रिस्टल क्लियर होगा हमारे सामने। ओके, तो चलिए इनके टाइप्स देख लेते हैं। एडवर्ब के जो टाइप हैं ये इतने ही नहीं है, और भी हैं। जब हम इसके बेसिक लेक्चर, अभी तो फिलहाल बेसिक लेक्चर पे, जब हम इसके डिटेल पे चलेंगे तो वहाँ उसके बारे में बात करेंगे। तो जरा देखिए, पहला जो टाइप है वो है टाइम। टाइम यस्टरडे हो गया, सून, लेट, अर्ली, रिसेंटली एटसेट्रा, कि टुमारो भी हो गया। अब ये जो चीज है टाइम, आप अगर वर्ब से व्हेन का रिप्लाई लेंगे ना तो आप लोगों को टाइम का पता चलेगा कि भैया कब गया, कल गया, जल्दी आया, लेट हो गया, पहले हो गया, अभी हाल फिलहाल में गया हूं, कल जाऊंगा। तो ये जो एडवर्ब है वो आपको टाइम बताएगा। देखिए एडवर्ब अगर ये टाइप जो है ना बहुत हेल्प करने वाले हैं आपके जब आप टेंस सीखेंगे, टेंस सीखेंगे ना, टेंस में ये रोल प्ले करने वाले हैं। मैं आप जब लोगों को टेंस कराऊंगा ना तो इन्हीं चीज को फिर से दोहराने वाला हूं वहां पे, क्योंकि टेंस में काम आएंगे। आपके सामने जो टेंस आएगा उसमें कोई ना कोई एक हिंट छुपा होता है, वो हिंट का काम यही है, ये वो हिंट है यहाँ पे। अभी वो उस चीज़ के ऊपर मैं नहीं जाने वाला हूँ क्योंकि कॉन्सेप्ट थोड़ा ना पेचीदा हो जाएगा, फिर वो टेंस के बारे में बात, बात कर ली। तो यहाँ पर आपने देखा कि yesterday, soon, late, early, recently, तो ये जो चीज़ है वो हो गई आपके सामने टाइम बताने वाली एडवर्ब। प्लेस के बारे में बताती है। प्लेस जब आप वर्ब से वेयर का रिप्लाई लेंगे, here, there, up, down, upstairs, somewhere, the action perform here, कहाँ हुआ भैया, यहाँ हुआ, तो ये जो है वो स्थान को बता रही है। सर स्थान को बताने वाले तो Noun होते हैं, मैंने कहा Noun तो एक पर्टिकुलर नेम होता है ना, हियर कोई नाम तोड़ना है। क्लियर हुआ? देयर, अप, डाउन, ये जो चीजें होगी, अपस्टेयर, मैं अपनी चश्मा कहीं भूल गया हूँ, समवेयर, तो ये जो चीज होगी कहीं भूल जाना, कहीं यानी समवेयर। ओके, मैनर आओ, मैनर का मतलब होता है कोई काम कैसे हो रहा है, हाउ का रिप्लाई मिलेगा। जैसे अभी हमने वेल किया ना, सचिन प्लेड हाउ, कैसे खेला, वेल, तो वो चीज होगी मैनर। तो ब्रेवली हो गया, कैसे कोई काम कर रहा है, ब्रेवली, नाइसली, रूडली, बहुत बेढंग से यानी स्वीटली बहुत प्यार से, ईजिली बहुत आसानी से, एटसेट्रा। तो ये मैनर यानी ढंग को बताते हैं कि कैसे काम कर रहे हैं। तो ये हाउ का रिप्लाई वर्ब से, ये जो चीजें हैं ना, व्हेन हो गया, वेयर हो गया, हाउ हो गया, जब आप वर्ब से इन चीज इनका रिप्लाई पूछेंगे, The action perform when, तो वो आप लोगों को बताएंगे। ये जो व्हेन का रिप्लाई मिल होगा yesterday, the action perform yesterday, performed आएगा, द एक्शन परफॉर्म्ड यस्टरडे, तो यस्टरडे आ गया, उसने बता दिया वहां पे। क्लियर। अब बात करते हैं फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब होता है कोई काम कितनी बार हो रहा है, एक बार हो रहा है, दो बार हो रहा है, या हो ही नहीं रहा। How often, how often जो है वो आप वर्ब से जब how often का रिप्लाई लेंगे तो आपको फ्रीक्वेंसी पता चलेगी। जैसे daily, always, seldom, never. Daily यानी हमेशा, रोज, हमेशा, सेल्डम यानी अक्सर ना के बराबर, नेवर यानी कभी नहीं। और यहाँ पर मैंने एक जगह आप लोगों के लिए छोड़ रखी है, ये जो है वो स्पेलिंग टेस्ट के लिए। यहाँ पर आनी है एक स्पेलिंग ओकेजनली। आप लोगों को करना क्या है, वीडियो पॉज करनी है और ओकेजनली की स्पेलिंग लिखनी है, क्योंकि एग्जामिनर जो है वो ओकेजनली की स्पेलिंग पूछ चुका है काफी बार। ओके, वीडियो पॉज करिए। ओके, चलिए यहाँ पर मैं लिखवा देता हूँ। अगर आप लोगों ने लिखी होगी तो बेटर है, वरना देखो यार अगर ऐसे चीजें करेंगे, हम नहीं लिखेंगे तो कोई फायदा नहीं है ना उस चीज को करने का। क्लियर, ओकेजनली, क्लियर, ओकेजनली, ये होती है ओकेजनली की स्पेलिंग, ध्यान रख लीजिए इसका। ओके, फ्रीक्वेंसी हो गया। अब बात करते हैं डिग्री। डिग्री का मतलब होता है इंटेंसिफाई करना, कोई चीज की कोई कम हो रहा था ये बता देना, या फिर अब कहें कि बहुत ज्यादा हो रहा है, इंटेंसिफाई, मात्रा, वॉल्यूम बढ़ा देना एक तरीके से उसकी करने की, जैसे होता है ना एम्पलीफाई कर देना उस चीज को। ओके, हाउ मच, तो आप वर्ब से रिप्लाई लेंगे हाउ मच, तो आप लोगों को डिग्री का पता चलेगा, जैसे very, enough, too much, far, etcetera. Clear, ये हो गया आपके सामने एडवर्ब ऑफ टाइप की जितनी भी आप लोगों को बेसिक में जरूरत है मैंने आप लोगों को वहां पे करवा दी है। और इसके अलावा जो भी बच जाती हैं वो हम कब करेंगे, जब हम इसके डिटेल पे चलेंगे। जब हम इसके डिटेल पे चलेंगे तो उस चीज को हम करने वाले हैं, जितनी भी टाइप बच जाती हैं। क्लियर। अभी क्या है कि जब जैसे सेंटेंस आएगा तो वहां पर आप लोगों को पहचान पाओगे ना कि ये एडवर्ब है, एडवर्ब का कौन सा टाइप है, तो थोड़ी बहुत चीजें वहां क्लियर हो जाती हैं। तो प्रैक्टिस के लिए आप लोगों के सामने मैंने पांच एग्जाम्पल यहाँ पे रखे हुए हैं। क्लियर। आपको करना क्या है, ये वीडियो जब मैं बंद कर दूंगा तो आप लोगों को ये सेंटेंस करने हैं, ताकि आप लोगों को कोई काम मिला हुआ है आप इवेल्युएट कर पाए, वीडियो को फिर से देखें अगर चीजें समझ नहीं आई हैं तो बेटर रहेगा। और ये बहुत हेल्प करने वाला है आपको एडवर्ब समझने में। देखिए अगर आप ये काम करते हैं तो डेफिनेटली आपको एडवर्ब समझ आएगी, अगर नहीं करते हैं तो फिर तो कोई फायदा नहीं है कोई चीज भी आप लोगों को, कोई भी कॉन्सेप्ट। देखिए ये जो चीज़ है वो पेड में जाती है, जो मैं पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को, ये सच में मैं पेड कोर्स में मैं करवाता हूँ, ऐसे नहीं है कि फ्री में ही चीज़ें, बट मुझे लगता है कि बेसिक तो चीज़ों को पता होना चाहिए बच्चों को, तो इसलिए बेसिक यहाँ पर मैं करवाने की कोशिश कर रहा हूँ और पूरी कोशिश करूँगा कि पूरा का पूरा English Grammar का कोर्स यहाँ पर मैं करवा दूँ। तो वो करने के लिए तो आप लोगों को साथ देना पड़ेगा ना।
साथ कैसे देंगे, आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा और Video को लाइक करना पड़ेगा। और आज की हम अपनी पार्ट टू की जो Video है एडवर्ब की पार्ट टू, वो Video स्टार्ट कर रहे हैं। और इससे पहले जो पार्ट वन करवाया है उसके अंदर मैंने आप लोगों को एडवर्ब के बारे में थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन आप लोगों को दी है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को बताया है कि एडवर्ब के कितने टाइप होते हैं, और लास्ट में मैंने आप लोगों को कुछ घर के लिए होमवर्क जैसे छोटे बच्चों को देते हैं वैसे ही मैंने आप लोगों के लिए होमवर्क दिया था। वहां पर मैंने आप लोगों को कहा था कि आप लोग जाइए इन सेंटेंसेस को ब्रेक करिए, ब्रेक करके आप देखिए कि वहां पर एडवर्ब क्या है, एडजेक्टिव क्या है, क्योंकि अब तक के जितने भी बेसिक लेक्चर मैंने करवा दिए, देखिए थर्ड है तो दो बेसिक लेक्चर जा चुके हैं और आज थर्ड भी खत्म हो जाएगा। तो अब तक जो बेसिक लेक्चर आ चुके हैं उसके अंदर Noun और थोड़ा बहुत Pronoun इसी के साथ मैंने आप लोगों को कराया था, और इसके साथ ही साथ एडजेक्टिव और ये एडवर्ब। तो यहां पर ये जो चीजें हैं वो खत्म होने वाली हैं। अगली जो Video होगी उसके अंदर VERB आ जाएगा, तो जाकर इन सब चीजों को ग्रैब करिए, बहुत अच्छे से चीजें क्लियर करवाई गई हैं। चलिए, तो आज हम अपने जो आप लोगों को काम दिया था उन सेंटेंसेस को देखने वाले हैं। आप अपने सेंटेंसेस निकाल लीजिए ताकि आप लोगों को चीजें क्लियर हो जाएं। और इस Video के अंदर ही मैं आप लोगों को एडवर्ब और एडजेक्टिव के बीच में थोड़ी बहुत जो सिमिलैरिटीज है, मतलब कि एक वर्ड जो है वो एडवर्ब भी बन जाता है, एक वर्ड जो है वो एडजेक्टिव बन जाता है, कैसे फाइंड आउट करेंगे वो चीज भी आप लोगों को यहाँ पर करवाने वाला हूँ। पहले सेंटेंस के ऊपर आते हैं। पहला सेंटेंस है Indian soldiers fought very bravely, sorry sorry Indian soldier fought very bravely against the enemies. अब हमें सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत कहां से करनी है? हमें सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत करनी होती है VERB से। एक सेंटेंस में VERB क्या होती है जिसकी तीन फॉर्म हो, जितना मैंने आप लोगों को बेसिक बताया है उसी के बारे में बात करें, तीन फॉर्म हो और जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, तीन फॉर्म हो और जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे। क्लियर? तो यहां पर आप देखेंगे Indian soldiers fought very bravely against the enemies, तो यहां पर आप देखेंगे तो ये फाइट फोर्ट फोर्ट ये जो है वो VERB होगी, एक्शन हो रहा है, लड़ने का कर कौन रहा है, सोल्जर्स कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गए। एक्शन के डूअर को हम क्या कहते हैं, सब्जेक्ट कहते हैं। अगेंस्ट जो है वो यहाँ पर प्रेपोजिशन है, और मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं, तो एनिमीज क्या होंगे, प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट होंगे, Noun है, कॉमन है। क्लियर? सोल्जर्स भी Noun है, कॉमन है। अब ये इंडियन क्या कर रहा है यहाँ पे, ये जो वर्ड है वो किसको क्वालिफाई कर रहा है, ये क्वालिफाई कर रहा है सोल्जर्स को, और सोल्जर क्या है, Noun है। एक वर्ड जो Noun को क्वालिफाई कर दे या Noun के बारे में बता दे उसको क्या कहते हैं, एडजेक्टिव कहते हैं। और कौन सा एडजेक्टिव है, ये प्रॉपर एडजेक्टिव है, क्योंकि प्रॉपर Noun से बना प्रॉपर एडजेक्टिव। क्लियर है? अब ये ब्रेवली और वेरी देखो, जरा देखो, ये दो ही वर्ड रह गए, the article होता है ये मैं लिख नहीं रहा हूं, वेरी और ब्रेवली दो ही वर्ड रह गए इस सेंटेंस के अंदर जो हमें बताने की ये क्या है, इनके पार्ट्स ऑफ स्पीच के।
आप अगर यहां पर रिप्लाई लेके देखें, मैंने आपको कहा था कि जो एडवर्ब की जो टाइप होती है, एक time, place, manner, frequency, degree, मैंने आप लोगों को कराया था। आप अगर वर्ब से व्हेन का रिप्लाई या फिर वेयर का रिप्लाई या फिर हाउ का रिप्लाई या फिर how often या फिर how much, अगर इन वर्ड्स के रिप्लाई लें आप वर्ब से तो आप लोगों को क्या मिलता है, एडवर्ब मिलता है। अब यहां पर जरा देखें, इंडियन सोल्जर्स फॉट हाउ, कैसे लड़े, बहादुरी से। हाउ का रिप्लाई मिल रहा है, तो हाउ का जब रिप्लाई मिल रहा है तो वो क्या मिलेगा आपको, एडवर्ब ऑफ मैनर। ये ब्रेवली इस फोर्ट को क्वालिफाई कर रहा है, लड़े कैसे, बहादुरी से लड़े। तो ये इस ब्रेव, इस फोर्ट वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। एक वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई कर दे उसको कहते हैं हम एडवर्ब, और एडवर्ब में भी कौन सा, मैनर। क्लियर। अब ये वेरी किसको क्वालिफाई कर रहा है, इस फोर्ट को क्वालिफाई कर रहा है, इस ब्रेवली को क्वालिफाई कर रहा है। जरा सोचो, बहादुरी, बहुत बहादुरी से या बहुत लड़ाई, कैसे भाई, बहुत बहादुरी से। तो एक वर्ड जो एडवर्ब को खुद को क्वालिफाई कर दे उसको भी तो एडवर्ब कहते हैं, इंटेंसिटी बढ़ा रहा है, एडवर्ब ऑफ डिग्री। पहला सेंटेंस हो गया हमारे सामने। इसका मीनिंग क्या है, भारतीय सैनिक लड़े बहुत बहादुरी से दुश्मनों के खिलाफ। क्लियर हुआ। सेकंड सेंटेंस पे आते हैं, Amit solved the questions, Amit solved the questions very easily without any help. Clear. आओ जरा सेंटेंस को देखें। सेंटेंस की शुरुआत करेंगे हम ब्रेक करने की वर्ब से। सोल्ड, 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 ये बनी आपके सामने वर्ब। इसको किया किसने, अमित ने। तो अमित क्या बनेगा यहाँ पे, सब्जेक्ट, Noun है, प्रॉपर है। सोल्ड what question, questions बनेगा ऑब्जेक्ट, Noun है, कॉमन है। अब यहां पर आओ, विदाउट, विदाउट होती है प्रेपोजिशन और ये हेल्प हो गया प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। अब काफी सारे बच्चे सोचेंगे सर हमें तो नहीं पता, ये अगेंस्ट आपने बोला प्रेपोजिशन है, विदाउट आपने बोला प्रेपोजिशन है, हमें तो नहीं पता ना प्रेपोजिशन क्या होती है, हम कैसे पहचानेंगे। जरा देखो, आज आप लोगों को पता चल गया अगेंस्ट एक प्रेपोजिशन है, विदाउट एक प्रेपोजिशन है। क्या आने वाले सेंटेंसेस में जब भी आप ये अगेंस्ट और विदाउट देखोगे तो आप पहचान नहीं पाओगे कि प्रेपोजिशन है। कुछ सीखने ही तो आए हो ना, सीख लिया आज आपने कि अगेंस्ट और विदाउट प्रेपोजिशन होती है, आप लोगों को पता चल गया प्रेपोजिशन होती है। तो अब जब भी ये सेंटेंस में यूज होंगे आप लोगों को आसानी से पता चल जाएगा कि प्रेपोजिशन होती है। और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं, उसके ऑब्जेक्ट आते हैं, तो हेल्प बनेगा ऑब्जेक्ट। अब जरा आते हैं एनी के ऊपर। एनी क्या कर रहा है, एनी ये हेल्प के बारे में बता रहे हैं। विदाउट एनी हेल्प, किसी की हेल्प नहीं ली, किसी की भी हेल्प नहीं। ये जो एनी है वो इस वर्ड के बारे में बता रहा है, तो इस वर्ड के बारे में बता रहा है, तो ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना हुआ है, तो ये है क्या, Noun है। ये जो Noun है, और एक वर्ड जो Noun के बारे में बता दे वो क्या होता है, Adjective होता है। यहाँ पे क्लियर। अब आते हैं यहाँ पर, ये द आर्टिकल है, ये वेरी और इजीली बच गया। वेरी को तो मुझे लगता है कि बच्चा आसानी से कर लेगा, मैंने लगभग हर जगह वेरी वेरी लगा दिया, वेरी यहाँ पर, वेरी यहाँ पर और वेरी यहाँ पर। कोई ना, मुझे अलग ही लगाना चाहिए था, कोई बात नहीं।
आप समझ जाओ ये इजीली क्या कर रहे हैं, क्वेश्चंस कैसे सोल्व किए, मुश्किल से, आसानी से कैसे सोल्व किए, अरे बहुत मुश्किल, आसानी से, आसानी से, इजीली। तो ये वर्ड जो है वो इजीली, अच्छा सोल्व को, सोल्व को क्वालिफाई कर रहा, ना कि क्वेश्चंस को, मैंने गलती से क्वेश्चंस के ऊपर लगा दिया। ये जो इजीली जो है वो इस सोल्ड को क्वालिफाई कर रहा है। जब सोल्ड को क्वालिफाई कर रहा है, एक वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या बनेगा, एडवर्ब बनेगा। अब कितनी इजी से भैया, बहुत इजीली, वेरी। तो एक वर्ड जो खुद एडवर्ब को क्वालिफाई कर दे वो हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री। ये इजीली क्या बनेगा यहां पर, एडवर्ब ऑफ मैनर। यह है एडवर्ब ऑफ मैनर। क्लियर हुआ यहां? ओके, नेक्स्ट सेंटेंस पे चलते हैं। इसका मतलब हो गया ना अमित ने सोल्व किए बहुत आसानी से वो क्वेश्चंस बिना किसी हेल्प के। थर्ड सेंटेंस पे आते हैं, Mukesh talks very loudly and arrogantly. देखिए जनरली क्या होता है, किसी वर्ब के साथ, किसी वर्ड के साथ, किसी वर्ड के साथ एल वाई लग जाए तो वो एडवर्ब बना देता है जनरली। पत्थर की लकीर नहीं है क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे ना तो कॉस्टली आएगा, यहाँ नहीं है, शायद पिछले वाले सेंटेंस मैंने कराया था जब मैं एडजेक्टिव करवा रहा था तो वहां पर आया हुआ था। तो जरूरी नहीं कि हर वर्ड जिसके साथ एल वाई लगे तो वो एडवर्ब होता है, वो एडजेक्टिव भी हो सकता है, तो ध्यान रखना। बट मैंने कहा ज्यादातर एडवर्ब होते हैं। आओ जरा, Mukesh talks very loudly and arrogantly. Mukesh जो है कैसे बात करता, बड़े ही तेजी से और बड़े ही घमंडी तरीके से, क्योंकि एरोगेंटली जो होता है वो घमंडी तरीके से कह सकते हैं। तो टॉक्स यहां पर क्या होगी, वर्ब होगी। करता कौन है, करने वाला कौन है इसको, मुकेश है। मुकेश यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, Noun है, प्रॉपर है, क्लियर। अब जरा देखें एंड जो है वो Conjunction है। अब यहां पर जरा देखो लाउडली एंड एरोगेंटली कैसे बात करते हैं, तेज आवाज से, बहुत घमंडी तरीके से। उसका बात करने का तरीका क्या है, एरोगेंटली, लाउडली। ये आप देखेंगे तो ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहे हैं दोनों के दोनों वर्ड। तो ये दोनों के दोनों वर्ड क्या होंगे, ये दोनों के दोनों वर्ड होंगे एडवर्ब। ये हो गया एडवर्ब, क्लियर। अब जब ये एडवर्ब हो गया, जरा देखो जरा, ये वेरी क्या कर रहा है, वेरी इसको भी क्वालिफाई कर रहा है और इसको भी क्वालिफाई कर रहा है। देखिए एंड Conjunction का काम यही होता है कि जो दो वर्ड्स को जोड़ना और उनमें उनके बीच की जो दो कॉमन चीज है उसको भी एक में ही करके दे देना, ऐसे। तो ये वेरी लाउडली और वेरी एरोगेंटली भी है, लेकिन यहां से आप समझ जाएंगे कि वेरी जो है वो इसके लाउडली के साथ लगा हुआ है, साथ ही साथ इस एरोगेंटली के साथ भी लगा हुआ है, दो बार नहीं लगाते, क्लियर। तो ये वेरी जो है वो लाउडली को भी क्वालिफाई कर रहा है और एरोगेंटली एरोगेंटली को भी क्वालिफाई कर रहा है। तो एक ऐसा वर्ड जो एडवर्ब को क्वालिफाई कर दे, एडवर्ब। ये एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये भी एडवर्ब ऑफ मैनर है, ये एडवर्ब ऑफ डिग्री है। अब जरा यहाँ पे देखने वाली बात ये, सीखने वाली बात क्या है कि सर आपने ऊपर जो है वो दो एडवर्ब लगा रखी थी, ये री ये री, यहाँ पर भी दो एडवर्ब थी, ये री ये री। यहाँ पर आपने जब दो एडवर्ब लगाई तो यहाँ पर एंड Conjunction लगा दिया, ऐसा क्यों? देखो जनरली क्या होता है, जब सेम टाइप की एडवर्ब यूज होती है, जनरली बात करूं सामान्य तौर पे, ऐसा मत मानना कि होता ही होता है, हम तो लगा के ही आएंगे, वो वाली चीज नहीं है।
सामान्य तौर पे क्या होता है कि जब सेम टाइप की एडजेक्ट एडवर्ब या फिर एडजेक्टिव ही, क्योंकि मैंने एडजेक्टिव वाले कॉन्सेप्ट जो लेक्चर किया था तो वहां पर मैंने ये बात कही थी कि सेम टाइप की एडजेक्टिव या सेम टाइप की एडवर्ब अगर यूज हो तो उनको ऐड करने के लिए क्या होता है कि Conjunction आ जाता है। बस यहां से हमने ये चीज सीख ली, कुछ ना कुछ तो सीखेंगे ना हम यहाँ। आओ जरा, ये हो गया। फोर सेंटेंस पे चलते हैं। Ajay often comes here with that boy. Ajay जो है वो अक्सर आता है यहाँ पर उस लड़के के साथ। शुरुआत कहाँ से करेंगे? वर्ब से। कम्स हो गया मेन वर्ब या वर्ब। आने का काम कौन करता है, ये एक्शन कौन कर रहा है? अजय कर रहा है, तो सब्जेक्ट हो गया, Noun हो गया, प्रॉपर हो गया। कब आता है ये फ्रीक्वेंसी बता रहा है, कम्स, तो ये ऑफन क्या बनेगा यहाँ पे? एडवर्ब बनेगा। Clear? Adverb, adverb of frequency. Clear? Okay. अब here with that boy, with क्या होती है? प्रेपोजिशन होती है, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? उसके ऑब्जेक्ट आते हैं, तो बॉय बनेगा प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट। That क्या कर रहा है? इस बॉय के बारे में बता रहा है, that boy demonstrate कर रहा है, तो एडजेक्टिव बनेगा, क्योंकि ये Noun है ना कॉमन, जो एक Noun के बारे में बता दे वो एडजेक्टिव होता है, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। अब ये हियर क्या है, कहाँ आता है? हियर, तो इसको क्वालिफाई कर रहा है कम्स को, वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, तो एडवर्ब ऑफ प्लेस है ये, एडवर्ब ऑफ प्लेस होगी। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब आते हैं आगे। अब काफी सारी चीजें जो हैं, अब मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि सर आपने ये एडवर्ब जो है वो अभी वर्ब से पहले लिखी, यहाँ पर आपने एडवर्ब जो है वो वर्ब के बाद में लिखी, ये पंगा क्या चल रहा है सर? सर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपने तो एडवर्ब जो है वो ऑब्जेक्ट के बाद में लिख रखी है। सर ये कैसे कर रहे हो, हमें कैसे पता चलेगा कि एडवर्ब की पोजीशन क्या होती है? देखिए एडवर्ब की पोजीशन तो हम करेंगे, लेकिन उसको अभी ना करके डिटेल पे जब जाएंगे ना वहां करेंगे, क्योंकि ज्यादा पेचीदा हो जाएंगी चीजें, ज्यादा चीजें अगर आ जाएंगी दिमाग में तो उसको कैच नहीं कर पाएंगे, तो मैं उसको एक बार थोड़ा सा दूर रख रहा हूं। ये बात मैंने इसलिए बताई क्योंकि बच्चा सोचता है कि आ, हमें पता चलेगा नहीं चलेगा, तो मैं यहाँ क्लियर कर रहा हूं कि पता चलेगा, सारी चीजें पता चलेंगी, लेकिन ऐसा नहीं कि एकदम से ही कर देंगे सारी चीजों को। फिर भी थोड़ा बहुत जनरली अगर बताऊं कि जो एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी होती है, ये रही एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, वो जनरली वर्ब से पहले आ जाती है। <coughs> सॉरी, वो जनरली वर्ब से पहले आ जाती है। क्लियर? और एडवर्ब ऑफ मैनर होती है ना, ये रही adverb of manner, adverb of manner, और जो एडवर्ब ऑफ मैनर होती है वो वर्ब के बाद आती है, और वर्ब के बाद भी अगर वर्ब का कोई ऑब्जेक्ट रखा हो ना, जैसे ये रहा वर्ब का ऑब्जेक्ट रखा हो, तो वो ऑब्जेक्ट के बाद भी आ जाती है। क्लियर हुआ? तो थोड़ी बहुत पोजीशन आप यहां देख लिए कि एडवर्ब फ्रीक्वेंसी पहले आ जाती है, एडवर्ब मैनर वर्ब के बाद आ जाती है, अगर वर्ब के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हो तो ऑब्जेक्ट के बाद हम लगा देते हैं। ओके, तो ये हो गया चार सेंटेंस। लास्ट सेंटेंस को देख लेते हैं।
Somebody stole his car yesterday. आप जरा देखिए, स्टील, स्टोल, ये होगी वर्ब, ये होगी वर्ब, किया किसने? समबडी, तो ये हो गया सब्जेक्ट, Noun, Pronoun है, क्लियर हुआ, Pronoun हो गया यहाँ पे। अब Pronoun में भी Indefinite Pronoun है, हम करेंगे इस चीज को जब हमारा पहला लेक्चर Pronoun का ही होने वाला है, तो इसलिए मैंने नहीं कराया, इसलिए लिखा भी नहीं मैंने उसका टाइप। स्टोल what, stole भाई कार, तो कार हो गया ऑब्जेक्ट, Noun है, कॉमन है। अब किसकी भैया? His, his जो है वो इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो एडजेक्टिव हो गया, कौन सा? Possessive adjective. कब चुरा ली, टाइम बता रहा है, स्टोल स्टोल when, जब टाइम बता रहा है एक वर्ड जो टाइम बता दे तो वो क्या होता है? Adverb of time, adverb of time. समझ में आया? तो बस यही था हमारे सामने, क्लियर हो गया। आगे ये हो गया हमारे सामने जो मैंने आप लोगों को घर से करने के लिए दी थी प्रैक्टिस, जो मैंने आप लोगों को दी थी। अब एक प्रैक्टिस ऐसी करनी है कि आप लोगों को चीजों को थोड़ा और क्लियर कर लें कि एडवर्ब, एक वर्ड जो है वो एडवर्ब का भी काम कर देता है, एक वर्ड जो है वो एडजेक्टिव भी बन जाता है। सर वो कैसे करेंगे? ये मैंने ऑलरेडी एडजेक्टिव वर्सेस जो एडजेक्टिव और Pronoun का Pronoun का वो जो करवाया था आप लोगों को, कंपैरिजन करवाया था, वहां पर आप लोगों को ये चीजें बताई भी थी कि कैसे हम देखेंगे, एक सेंटेंस पढ़ेंगे, उसमें वर्किंग देखेंगे, वर्किंग के हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि वो वर्ड जो है वो उसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है। सेम टू सेम यहाँ होगा, बहुत अच्छे से करेंगे इन चीजों को। तो शुरुआत हम इस फोर सेंटेंस से करने वाले हैं, इस फोर सेंटेंस से देखेंगे। जरा फोर सेंटेंस में देखिए, Mohan worked very hard on this project. Verb की पहचान करेंगे, वर्ब क्या होता है यहाँ पे, जो एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, जिसकी तीन फॉर्म होती है, तो वर्क है, तो वर्क बनेगा यहाँ पे मेन वर्ब। किया किसने? मोहन ने किया, तो मोहन यहाँ पे सब्जेक्ट है। मोहन का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? Noun है और प्रॉपर है। क्लियर हो गया। अब ऑन क्या है? प्रेपोजिशन है, और प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये दिस क्या कर रहा है? इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट कर रहा है, तो एडजेक्टिव है। कौन सा एडजेक्टिव है? Demonstrative adjective. भाई काम कैसे किया उसने, कैसे काम किया? बहुत मेहनत से। हार्ड जो है वो इसको वर्क को क्वालिफाई कर रहा है बहुत मेहनत से, तो मेहनत जो है वो इस वर्क को क्वालिफाई कर रहा है, यानी एक वर्ड जो वर्ब, वर्ब को क्वालिफाई कर दे तो वो क्या होता है? एडवर्ब होता है। कितनी मेहनत? बहुत ज्यादा है मेहनत, तो ये हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री। क्लियर, ये हो गया एडवर्ब ऑफ डिग्री हो गया। अब जरा देखिए अगले सेंटेंस पे आते हैं, क्योंकि ये दोनों सेंटेंस में एक वर्ड जो है वो कॉमन आएगा यहाँ पे, आप लोगों को समझाना है। अगला इस सेंटेंस में देखिए तो ये आ, इसमें वर्ब देखेंगे तो वर्ब जो है ये जो है मस्ट, ये हेल्पिंग मोडाल्स होते हैं ये, ठीक है, करेंगे कैन, कुड, मे, माइट, ये सारे जो मोडाल्स होते हैं। और मोडाल्स के बाद हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म आती है, इस चीज को ध्यान रखना, मोडाल के बाद हमेशा वर्ब की बेस फॉर्म आती है। तो कंप्लीट होगी मेन वर्ब, ये कंप्लीट करने का काम किया किसने? यू ने, तो यू बनेगा सब्जेक्ट, Pronoun है, ध्यान रखना इस चीज को। Complete work, complete work, work यहाँ पे क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, Noun है, और यहाँ पर दिस जो है वो इसको क्वालिफाई करने वाला, क्वालिफाई कहें या फिर इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला एडजेक्टिव हो गया।
ओके, बाय क्या है? प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये हो गया ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशन का Noun है, प्रॉपर है। क्लियर। अब यहां पर आते हैं, आ, क्या हो गया, हाँ, इस वर्क के ऊपर यहां पर आप देखेंगे फोर्थ सेंटेंस में, फोर्थ सेंटेंस में ये वर्क जो है वो वर्ब बना हुआ है, लेकिन इस फिफ्थ सेंटेंस में ये वर्क जो है ये Noun बना हुआ है। तो आपने देखा एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम कर देता है। कैसे फाइंड आउट किया कि हमने यहाँ पे ये वर्ब है, ये आ, क्या कहते हैं वर्क जो है यहाँ पे Noun है, यहाँ पर वर्ब है। अगर देखिए, अगर आपने इसको वर्ब बनाया तो इससे पहले एडजेक्टिव लगा हुआ है तो इसकी गड़बड़ आ जाएगी, क्योंकि वह एडजेक्टिव तो किसी वर्ब को थोड़ा ना क्वालिफाई करेगा, तो दिक्कत ये आ गई। अगर आप इसको वर्ब बनाओगे तो इसको क्या कह रहे हैं कि इसके लिए अपना सब्जेक्ट चाहिए, तो सब्जेक्ट कहाँ से लाओगे? आप कहोगे कि सर इसको ही सब्जेक्ट बना दें, अरे इसको सब सब्जेक्ट बना देंगे कि दो दो वर्ब आ गई तो उनको जोड़ने के लिए Conjunction कहाँ से लाओगे? समझ रहे हो? अरे दो वर्ब होगी, दो एडजेक्टिव होगी, दो एडवर्ब होगी, तो उनको जोड़ने के लिए तो कुछ ना कुछ चीज चाहिए। वो चीज क्या होती है? वो Conjunction होती है। तो इन सारी चीजों से मैंने पता किया कि ये जो वर्क है वो तो बनेगा यहाँ पे Noun ही। क्लियर? तो एक वर्ड काफी सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम करता है। तो एक बार फिर से हमने इन दोनों सेंटेंसेस से सीख लिया। फिर से आते हैं इस थर्ड सेंटेंस के ऊपर आते हैं, इस थर्ड सेंटेंस के ऊपर देखते हैं। My grandfather reads a weekly magazine. तो रीड्स ये क्या हो गया यहाँ पे? वर्ब होगी, ये होगी वर्ब। रीड्स करने का काम करते हैं कौन है? ग्रैंडफादर। तो ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट हो गया, ये इसके ऊपर अधिकार जताने वाला एडजेक्टिव हो गया पोसेसिव। अब जरा देखें रीड्स वर्ड मैगजीन, मैगजीन क्या हो गया यहाँ पे? ऑब्जेक्ट हो गया, Noun हो गया, कॉमन हो गया। अब कौन सी मैगजीन आती है? मैगजीन कौन सी? वीकली, मंथली, डेली, कौन सी मैगजीन? ये जो वर्ड है वो इसको क्वालिफाई कर रहा है, ये Noun है, और एक ऐसा वर्ड जो Noun को क्वालिफाई कर दे तो वो क्या होगा? वो होगा एडवर्ब, एडजेक्टिव, सॉरी एडजेक्टिव, ये एडजेक्टिव है। सर यहां पर ये वीकली एडवर्ब लग रहा है हमको, टाइम बता रहा है। और देखिए ये इस Noun को क्वालिफाई कर रहा है। एक तरीके से तो आपने एक आर्टिकल के भी थ्रू देखिए ना, आर्टिकल से पहले लिखा होता तो भी मैं इसमें कह देता कि नहीं यार ये मैं मैगजीन को क्वालिफाई नहीं कर रहा, ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है। एक तरीके से तो आर्टिकल के बाद लिखा हुआ है तो ये Noun को क्वालिफाई कर रहा है। दूसरी चीज, अगर आपको इस रीड्स को क्वालिफाई करवाना, इस रीड को अगर क्वालिफाई करवाना होता तो इस वीकली को तो यहां पर लिख देते ना, ये फ्रीक्वेंसी बता दे रहा। देखिए my grandfather reads a magazine weekly, यानी हफ्ते में एक बार मैगजीन पढ़ते हैं। तो इसको समझो, अगर आप लोगों को इस वीकली को अगर बाद में लेके आते तो क्या होता, मैगजीन के बाद में लेके आते तो ये एडवर्ब बन जाता, लेकिन यहां पर ये एडजेक्टिव है। समझ में आया? अब आओ पहले सेंटेंस के ऊपर, the fast bowler from South Africa bowled really fast. Verb क्या है इसके अंदर? वर्ब है यहाँ पे बोल्ड, ये हो रही वर्ब। ये बॉलिंग करने का काम कर कौन रहा है भैया? ये बॉलर कर रहा है। तो ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, Noun है, कॉमन है। क्लियर? अब यहां पर ये फ्रॉम क्या है?
Preposition है, Preposition के बाद आते हैं Preposition के ऑब्जेक्ट साउथ अफ्रीका हो गया, Noun है, प्रॉपर Adjective है, किसी देश का नाम है। ये बॉलर कैसा है? बॉलर भैया बहुत तेज है, तेज बॉलर है, तो ये हो गया Adjective क्योंकि किसी Noun को क्वालिफाई कर रहा है तो Adjective हो गया। अब कैसे बॉलिंग की भाई उसने? फास्ट, तो ये फास्ट करना किसको क्वालिफाई कर रहा है? इस बॉलिंग को, बॉलिंग कर, करने को कर रहा है ये, तो ये एक VERB को क्वालिफाई कर रहा है, ये एक VERB को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या बनेगा? Adverb. कितनी रियली, कितनी फास्ट भाई? बहुत ज्यादा, रियली फास्ट। तो ये जो रियली जो है वो इस फास्ट को क्वालिफाई कर रहा है। और एक वर्ड जो वो Adverb को ही क्वालिफाई कर दे तो वो क्या होता है? वो भी खुद भी Adverb ही होता है, समझे? तो इस सेंटेंस में देखा कि यहां पर जो फास्ट दो, ये सेम वर्ड आया हुआ है, देखिए फास्ट फास्ट, कोई चेंज नहीं है स्पेलिंग के अंदर, तो एक word same to same repeat हो रहा है एक ही सेंटेंस में, लेकिन वो वर्किंग अलग अलग कर रहा है। एक बार वो Adjective बन रहा है और एक बार वो Adverb बन रहा है। How we find out it, कैसे हम पता करेंगे? पता करने का सिंपल सा तरीका है कि सेंटेंस को देखो कि उसमें वो वर्ड काम क्या कर रहा है। देखा हमने, ये एक Noun के पहले लगा हुआ है तो क्या बना यहाँ पे? ये Adjective बना। और यहां पर देखिए अगर ये आप इसको Adjective बोलेंगे तो कहेंगे कि भाई इसके बाद कोई Noun लेके आओ, Noun भी तो नहीं है। सर क्या Adjective Noun को क्वालिफाई करेगा तो क्या वो बाद में नहीं आ सकता? बेशक आ सकता है, लेकिन उसकी कंडीशन मैंने आप लोगों को बताई थी कि बी की फॉर्म, बी की फॉर्म क्या होगी? मेन VERB का काम कर देगी, तब आप Adjective लगा सकते हैं। कहीं पर भी बी की फॉर्म लगी हुई है? नहीं लगी हुई। अगर आप लोगों को नहीं पता है बी की फॉर्म मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं, यहां पर नहीं डिस्कस करने वाला हूं क्योंकि कॉन्सेप्ट जो है वो रिपीट हो रहा है बार बार। अगर उस चीज को मैं यहां पर बताता रहूंगा, वो चीजें मैंने आप लोगों को बता रखी हैं ऑलरेडी, मैंने आप लोगों को बताई है, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, बहुत बार मैंने आप लोगों को बताई है, तो वो फिर से यहां पर रिपीट करना देखो मुझे लगता है कि अच्छा नहीं है, मुझे सही नहीं लगता। अगर आप लोगों को पता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता है तो Video है, जाकर देखिए वहां पर। अगला सेंटेंस जो लास्ट सेंटेंस बचता है, okay, they hit him extremely hard with a hard bat. Hit hit hit, ये होगी मेन VERB। हिट करने का काम किसने किया? देने, ये हो गया सब्जेक्ट, Pronoun है, क्लियर। अब यहां पर आते हैं हिट हुम, ये हो गया ऑब्जेक्ट, Pronoun है। अब विद होती है Preposition, और Preposition के बाद आते हैं Preposition के ऑब्जेक्ट, ये बना Preposition का ऑब्जेक्ट। ये हार्ड क्या कर रहा है? सख्त बैट, हार्ड बैट, सख्त बैट, इस बैट को क्वालिफाई कर रहा है तो ये Adjective हो गया। यहां पर आइए जरा, यहां पर भी तो हार्ड है, लेकिन ये हार्ड किसको क्वालिफाई कर रहा है? ये हार्ड हिम को क्वालिफाई कर रहा है, ये हार्ड हिट को क्वालिफाई कर रहा है, ये हार्ड दे को क्वालिफाई कर रहा है। किसको क्वालिफाई कर रहा है? क्योंकि बाद में तो Preposition लगी हुई है, Preposition के ऑब्जेक्ट लगे हुए हैं, ये आर्टिकल है, इसका तो कोई लेना देना नहीं ना इससे। तो अब जरा देखें, ये हार्ड, हार्ड हिट किया या हार्ड हिम या हार्ड दे, कैसे हिट किया भैया? बहुत ज्यादा हिट किया, बहुत भयंकर मारा, बहुत हिम, बहुत वे, बहुत भयंकर मारा, हार्ड, बहुत बुरी तरीके से। तो ये हार्ड जो है वो इस हिट को क्वालिफाई कर रहा है। एक वर्ड जो VERB को क्वालिफाई करते वो क्या कहलाता है? वो Adverb कहलाता है। जरा देखो, यहां पर ये एडवर्ब, ये हार्ड आया हुआ है, यहां पर भी ये हार्ड आया हुआ है, लेकिन फर्क देखना, ये एडवर्ब है, ये एडजेक्टिव है, ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है और ये Noun को क्वालिफाई कर रहा है। अब यहां पर एक्सट्रीमली बचा हुआ है, एक्सट्रीमली इस हार्ड को क्वालिफाई कर रहा है, इसलिए बन गया ये एडवर्ब ऑफ डिग्री। क्लियर हुआ? तो ये तो थे आज की इस Video में जो मैंने आप लोगों को कराया कि एडवर्ब और एडजेक्टिव में थोड़ी बहुत हम देखेंगे कि एक वर्ड कैसे वो एडवर्ब बन जाता है, एडजेक्टिव बन जाता है, वो चीज़ें मैंने आप लोगों को करवा दी। साथ ही साथ जो पिछली Video मैंने आप लोगों को काम दिया था कि इन सेंटेंस को आपको ब्रेक करके आना है, वो भी मैंने आप लोगों को करवा दिया। तो अब आप देखेंगे तो अगर आप लोगों ने जितने भी लेक्चर मैंने आप लोगों को करवाए हैं एडवर्ब का, एडजेक्टिव का या कहें Noun का, तो ये जो चीजें मैंने आप लोगों को बेसिक करवा दी हैं, तो अब जब भी आप सेंटेंस में देखेंगे तो एटलीस्ट इन चीजों को आप पहचान पाएंगे।
स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी बेसिक लेक्चर 4 स्टार्ट कर रहे हैं जो वर्ब का है, और यहाँ पर मैंने पार्ट 1 रखा है क्योंकि जो ये वर्ब है इसका बेसिक भी मुझे लगता है कि ये 4 वीडियोस आएंगी उसमें जाकर ख़त्म होगा, क्योंकि काफ़ी बड़ा बेसिक हो जाता है। फिर इसकी डिटेल से जब हम जाएंगे तो वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाते हैं, क्योंकि वर्ब है ही ऐसा है कि जिसको जितना समझेंगे उतना ही कम लगता है। खैर पूरी कोशिश रहेगी आप लोगों को अच्छे से समझाने की बेसिक के अंदर, ताकि हम डिटेल पे जाएं तो वहाँ पर भी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएं। ओके, तो आज का हम अपना पहला लेक्चर या फिर कहें जो वर्ब का लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। अब तक जितनी भी मैंने आप लोगों को Video करवा दी है, जिसके अंदर मैंने जो भी आपको बेसिक कॉन्सेप्ट कराया है, जैसे कि Noun या फिर एडजेक्टिव या फिर कहूं मैं एडवर्ब, तो मैंने आप लोगों को वहां पर क्या करवाया था, जो भी अभी तक परिभाषा या फिर डेफिनेशन मैंने आप लोगों को वर्ब की दी, मैंने ये कहा कि वर्ब जो है हम उसको कैसे किसी सेंटेंस में जानेंगे कि एक तो ये कि तीन फॉर्म होती हैं और दूसरा कि ये एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं। अब तक तो मैंने यही बताया क्योंकि इतनी ही जरूरत थी बेसिक के। अब थोड़ा सा हमें जरूरत है ज्यादा जानने की, क्योंकि इतने से काम नहीं चलेगा ना, अभी थोड़ा सा और हम ज्यादा जानेंगे। तो आज की हम इस Video में वर्ब के कुछ टाइप हैं उसके बारे में देखेंगे, और अगली Video के अंदर भी वर्ब की कुछ और स्पेसिफिक टाइप हैं उनके बारे में जानेंगे, ताकि वर्ब को एक बार थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ जाए, ताकि सेंटेंस अच्छा बन पाए। क्लियर? ओके, ये सारा रफ कर दिया मैंने। यहां पर देखिए वर्ब ये एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिखी है। ये तीन काम करते हैं, डूइंग, बीइंग, हैपनिंग। वर्ब जो होता है वो तीन काम करता है। क्या? डूइंग। डूइंग का मतलब होता है करना, क्लियर? ओके। बीइंग का मतलब होता है होना, किसी चीज का होना, कोई चीज क्या है, कोई इंसान क्या है, जैसे राहुल इज ए टीचर, वो एक टीचर है, तो यहां पर हो गया कोई चीज है, होता है। हैपनिंग का मतलब होता है कोई काम अपने आप होना, अपने आप होना, अपने आप होना, क्लियर? तो ये तीन काम जो है वो वर्ब करता है, क्या? डूइंग, बीइंग और हैपनिंग। ओके, हम पहले डूइंग को देखेंगे। यहां पर आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट मुझे समझाना है, कॉन्सेप्ट का नाम है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव। ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को मुझे समझाना है, तब ये चीजें करवानी पड़ रही हैं यहाँ पे। ओके, डूइंग वर्ब पे आइए। डूइंग में देखिए, Ajay solved the question. Okay, इस सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत हम कहां से करेंगे? वर्ब से करेंगे। सोल्व, सोल्ड, सोल्ड, तीन फॉर्म है। एक्शन क्या हो रहा है? सोल्व करने का, हल करने का। तो ये हो गया आपके सामने वर्ब। इस एक्शन को कर कौन रहा है? अजय कर रहा है। तो ये क्या हो गया आपके सामने? सब्जेक्ट। एक बार फिर से मैं आप लोगों के सामने सब्जेक्ट बता देता हूं। सब्जेक्ट कौन होता है? सब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन का डूअर होता है, जो एक्शन का डूअर होता है उसे क्या कहेंगे? सब्जेक्ट कहेंगे। और ऑब्जेक्ट भी आप लोगों के फिर से सामने लिख देता हूं। ऑब्जेक्ट वो होता है, अरे कोई एक्शन को करने वाला हो गया डूअर, एक्शन को कोई रिसीव भी तो करेगा, ये होता है रिसीवर। ऑब्जेक्ट कौन होता है? रिसीवर होता है। और व्हाट या होम से रिप्लाई हमें एक्शन अपने वर्ब के ऑब्जेक्ट मिल ही जाते हैं। ये मैंने आप लोगों को बताया हुआ है टेम्परेरी तौर पे। खैर यहाँ पर फिर से चीजें रिवाइज होगी। आइए जरा क्वेश्चन के ऊपर। Ajay solved the questions, Ajay solved what, एक तो व्हाट रखेंगे तो क्वेश्चन इसका आंसर मिलेगा, तो ये हो गया इसका ऑब्जेक्ट। और दूसरी चीज हम देखें तो इस सोल्व करने का काम हुआ कि इसके ऊपर, इस क्वेश्चंस के ऊपर, तो ये क्या होंगे? इसका रिसीवर होंगे, इसलिए ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब बात करो English Grammar में क्वेश्चंस को क्या कहेंगे? Noun. Noun में भी क्या होते हैं? कॉमन। और सेम अजय को English Grammar में क्या कहेंगे? Noun. Noun में भी क्या? प्रॉपर। और दा है यहाँ पर आर्टिकल, वो मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि मैं आपको बताता आ रहा हूं कि ए एन दा ये तीन आर्टिकल होते हैं, इनके बारे में मैं अभी लिखूंगा नहीं, डिटेल से बारे में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर ज्यादा ना वो घिचपिच घिचपिच हो जाती है, इसलिए नहीं लिख रहा। क्लियर हो गया। अगले में आइए जरा, ही वेंट टू मुंबई, यहां पर हमने क्या देखा है? वर्ब क्या है? वेंट। वेंट होगी वर्ब। ये एक्शन कर कौन रहा है? ये एक्शन कर रहा है ही। ही क्या बनेगा? सब्जेक्ट। अब टू क्या है? Preposition. और Preposition के बाद क्या आते हैं? Preposition के ऑब्जेक्ट। भैया Preposition के बाद क्या आते हैं? Preposition के ऑब्जेक्ट। और Preposition के ऑब्जेक्ट कौन होते हैं? या तो Noun बनेगा, और Noun बना तो Noun का भाई Pronoun भी बनेगा। क्लियर। तो ये क्या होगी आपके सामने? Noun. Noun में भी क्या है? प्रॉपर किसी पर्टिकुलर शहर का नाम हो गया। ही क्या है? Pronoun. क्लियर यहाँ पर हो गया। ओके, क्या देखा हमने यहां पर? अब जरा यहां पर हमने देखा कि इस वाले सेंटेंस में तो वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिला, वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिला, लेकिन इस वाले सेंटेंस में वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला, अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला। क्लियर? यहाँ पे एक बार तो यहीं पर ही छोड़ते हैं, फिर वापस आएंगे इस सेंटेंस के ऊपर। यहां पर क्लियर हो गया। अब आते हैं बीइंग के ऊपर। देखिए जरा, अजय इज अ टीचर, इस सेंटेंस को मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं, फिर से करवाते हैं। ये क्या है? वर्ब है। ये क्या है? वर्ब है। मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, यहां पर लिखता हूं कि बी की फॉर्म, बी की फॉर्म कौन कौन सी है। जैसे मैंने आपको बताया हुआ है कि इज, एम, आर और खुद बी, खुद बी भी होती है। ये फर्स्ट फॉर्म होती है। सेकंड फॉर्म क्या होती है इसकी? वोज वर, वोज वर, और यहाँ पर इसके बाद थर्ड फॉर्म होती है इसकी बीन, और इसकी एक वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी होती है बीइंग। क्लियर है यहाँ पे? तो ये इकलौती ऐसी फॉर्म है English Grammar में जिसकी आठ फॉर्म चलती है। बी की फॉर्म कौन सी होती है? Is, am, are, was, were, been, being. Okay, और जब भी ये मेन वर्ब का काम कर दे, जब भी ये मेन वर्ब का काम कर दे, इसको क्या कहते हैं? लिंकिंग वर्ब, क्योंकि लिंक ही तो करती है। अभी देखिए इस सेंटेंस में करवाऊंगा, लिंकिंग वर्ब कहते हैं। और लिंकिंग वर्ब जब भी आएगी उस सेंटेंस में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। अरे ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा जरा देखिए यहाँ पर। अजय इज ए टीचर, इसमें वर्ब क्या होगी? ये होगी इज। सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये बी की फॉर्म हेल्पिंग वर्ब भी होती है और ये मेन वर्ब भी होती है? हम कैसे पहचानेंगे कि ये हेल्पिंग वर्ब है या मेन वर्ब? अरे बिल्कुल सिंपल सी बात है, अगर इसके बाद बी के बाद अगर कोई अलग से वर्ब आ रही हो, अलग से कोई वर्ब आ रही हो, तो हम उसको क्या कहेंगे? हेल्पिंग। यहाँ पर तब इसको हेल्पिंग वर्ब कह देंगे। अगर यहाँ पर कोई वर्ब आ ही नहीं रही, यही इकलौती वर्ब है, तो इसको क्या कहेंगे? यहाँ पर हम कहेंगे मेन वर्ब। क्लियर? देखिए बिना वर्ब के, बिना वर्ब के सेंटेंस नहीं बनता। अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। आज इस चीज को बहुत अच्छे से करवाऊंगा मैं, सब्जेक्ट और वर्ब वाली चीज इसी लेक्चर के अंदर। जरा आइए फिर से, इज क्या होगी यहाँ पर? वर्ब होगी। अब इसके बाद इसको तो अपना सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए तो अजय यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट है। अब यहाँ पर जरा देखिए इस सेंटेंस में अजय इज ए टीचर, क्या इसमें कोई एक्शन हुआ? मुझे बताइए यहाँ पर कोई एक्शन हुआ इस बीइंग में? बीइंग का तो मैंने आपको बताया कोई किसी का होना बताता है, कोई स्थिति बताता है, किसी की दशा, किसी की स्टेट बताई जाती है। जबकि यहाँ पर किसी की दशा या स्टेट बताई जाती है तो क्या उसमें कभी एक्शन होगा? ऑब्वियसली नहीं एक्शन होगा। तो यहाँ पर एक्शन होगा नहीं, और जब एक्शन नहीं होगा तो क्या वहां पर डूअर होगा? अरे यार एक्शन नहीं हो रहा तो उसका करने वाला कहां से आ जाएगा? सेम अगर एक्शन नहीं होगा तो क्या उस एक्शन को रिसीव करने वाला होगा? अरे कहां से होगा यार, क्या बात कर रहे हो सर, एक्शन ही नहीं हो रहा तो रिसीव करने वाला कहां से होगा? एग्जैक्ट मैं यही बता रहा हूं, अगर रिसीवर नहीं होगा तो भैया वहां पर ऑब्जेक्ट भी नहीं होगा। सेम बात जो अभी थोड़ी देर पहले बोली बोली ना मैंने, लिंकिंग वर्ब जब भी आती है तो वहां पर क्या होता है, वहां पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं होता है। देखिए जरा, एक्शन नहीं होगा तो रिसीवर नहीं होगा, रिसीवर नहीं होगा तो ऑब्जेक्ट नहीं होगा। जरा आओ यहाँ पर, ये मैं करवा चुका हूं Noun के फर्स्ट लेक्चर में ही, फिर से मैं आप लोगों को एक तरीके से डिटेल में करवा रहा हूं यहाँ पे। तो टीचर, टीचर क्या है? Noun है, कॉमन है, अजय यहाँ पर Noun है, प्रॉपर है, क्लियर। तो टीचर यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। अरे यार ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते, ऑब्जेक्ट क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि एक्शन नहीं हो रहा, एक्शन नहीं हो रहा तो रिसीवर नहीं होगा, रिसीवर नहीं होगा तो ऑब्जेक्ट नहीं होगा। क्लियर यहाँ पे तो क्या बनेगा? Subject complement.
अगर ज्यादा डिटेल से चाहिए कि सर बाकी चीजें भी तो बन सकती हैं, तो क्या करना होगा भाई साहब, Video देखो जाके, Noun वाली Video देखो, अच्छे से क्लियर करवाई हुई है। मुझे ये Verb करवाना है, अगर पीछे वाली चीजों में रह जाऊंगा तो Video खत्म ही नहीं होगी, समझो इस चीज को। ओके, यहाँ पर आगे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं मिला। आगे आओ जरा, कुणाल इज वेरी स्मार्ट, फिर से इज क्या है, मेन Verb है। यहाँ पर देखिए लिंकिंग Verb कहेंगे इसको, लिंकिंग Verb होगी। लिंकिंग Verb क्यों कहते हैं, क्योंकि ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को उसके सब्जेक्ट के साथ लिंक करते हैं, इसलिए इसका नाम लिंकिंग Verb पड़ता है। सेम यही होता है, लिंक करना ही लिंकिंग Verb कहलाया। ओके, अगले सेंटेंस पे आए हम, Kunal is, Kunal is very smart, is क्या होगी, मेन Verb होगी। इज यहाँ पर मेन Verb होगी और कुणाल यहाँ पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। सर अभी आपने यहाँ पर सब्जेक्ट लिखा, यहाँ पर भी सब्जेक्ट लिखा, यहाँ पर एक्शन नहीं हो रहा तो यहाँ पर डूअर भी नहीं होगा, तो ये सब्जेक्ट कैसे हुआ, यहाँ पे सब्जेक्ट की परिभाषा क्या होगी? अरे देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट की परिभाषा होगी सेंट्रल आइडिया, मेन आइडिया, जिसके बारे में बात हो रही हो। तो यहाँ पर बात किसके बारे में हो रही थी, अजय के बारे में, यहाँ पर कुणाल के बारे में, तो यहाँ पर ये जो है सब्जेक्ट बनेंगे। क्लियर, Noun है, प्रॉपर है। अब यहाँ पर आओ जरा, स्मार्ट क्या है, स्मार्ट क्या होगा यहाँ पे, अरे स्मार्ट कौन है, कुणाल है, तो कुणाल के बारे में बता रहा है, तो ये हो गया subject complement. Sir parts of speech बताओ जल्दी से इसका, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है इसका Adjective, क्लियर। और ये वेरी क्या कर रहा है, स्मार्ट को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या होगा, ये एक वर्ड जो Adjective को क्वालिफाई करते हैं उसको कहते हैं Adverb। Adverb में भी कौन सा, Adverb में भी कौन सा भैया, इंटेंसिटी बढ़ाने वाली डिग्री, इंटेंसिटी बढ़ाने वाली होगी ये डिग्री। ओके, यहाँ पर Adjective है, क्वालिटेटिव Adjective है ये, यहाँ पे लिख देता हूँ क्वालिटेटिव Adjective। अब इस दोनों सेंटेंसेस से हमने क्या सीखा, इन दोनों सेंटेंसेस से हमने क्या सीखा, एक बार जरा मैं इसका ये कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि क्या है, अरे कौन सा करें, ये कर लेते हैं। क्या है कि काफी घिचपिच घिचपिच हो रही है यहाँ पे। अब जरा देखो, इन दोनों सेंटेंस से हमने क्या सीखा, यहां पर इस सेंटेंस में क्या ऑब्जेक्ट आया, क्या ऑब्जेक्ट आया क्या यहां पर, जरा मुझे बताओ। नहीं भाई सर इसमें तो ऑब्जेक्ट आ ही नहीं सकता, तो बताओ क्या यहां पर ऑब्जेक्ट आया? नहीं, यहां पर भी ऑब्जेक्ट नहीं आया। क्यों, क्यों नहीं आया? क्योंकि यहां पर एक्शन ही नहीं हो रहा। तो क्या जाना कि बीइंग Verb में, बीइंग Verb के केस में, बीइंग Verb के केस में कभी भी, कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता है, कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता है। क्लियर? यहां पे एक चीज ये ध्यान रखना इस चीज को, यहां पर बीइंग Verb पे अभी आएंगे फिर से सारी चीजें एक बार मुझे करना है। कॉन्सेप्ट मैंने जैसे कहा कि ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का आप लोगों को कॉन्सेप्ट कराना है, ये सारी चीजें वहीं कर रही हैं, तो धैर्य रखें, शांति रखें, सारी चीजें क्लियर होंगी बहुत अच्छे से। ओके, आइए जरा हैपनिंग Verb से मिलते हैं। हैपनिंग Verb का मतलब होता है कोई काम अपने आप होना, कोई काम अपने आप होना। जरा देखिए, the sun rises in the east, सूरज जो है कहां से उगता है, पूर्व दिशा से उगता है। इस सेंटेंस को ब्रेक करेंगे, सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत हम करेंगे Verb से, तो राइज यहां पर होगी Verb,
क्लियर? इन क्या होगी? Preposition, और Preposition के बाद क्या आते हैं? Preposition के ऑब्जेक्ट, तो ईस्ट बनेगा Preposition का ऑब्जेक्ट, और ये दा क्या है? आर्टिकल है। यहां पर चीजें क्लियर होगी, ये हो गया। अब जरा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को ये बात बोली कि वर्ब आएगी, वर्ब के बाद सब्जेक्ट आएगा, और ये हंड्रेड परसेंट है। अब जरा यहां देखो, ये राइजेस वर्ब को क्या अपना कहीं सब्जेक्ट मिला? अभी तक नहीं मिला। तो क्या वर्ड बचा यहां पर? सन बचा। सन को क्या बनाना पड़ेगा यहाँ पे? सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। क्लियर यहाँ पे? तो ये सन क्या बनेगा? इस राइज वर्ब का सब्जेक्ट बनेगा। अब यहां पर एक चीज और रह जाती है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट। अब जरा देखो ऑब्जेक्ट इसमें क्यों नहीं आएगा। अब देखना बड़ी अच्छी चीज है, ऑब्जेक्ट इसमें क्यों नहीं आएगा, आपको एक विद लॉजिकल आंसर मिलेगा। अब यहां पर देखिए राइजेस वर्ब का काम क्या है? उगना। और ये उगने का काम हो किसके ऊपर है? अरे भैया ये उगने का काम इस सब्जेक्ट के ऊपर ही तो हो गया, इस सन के ऊपर ही हो गया, समझे जरा। अरे ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है एक्शन का रिसीवर। एक्शन का रिसीवर होना चाहिए ऑब्जेक्ट को। एक्शन को कोई रिसीव करे वही सब ऑब्जेक्ट कहलाएगा, लेकिन यहां पर तो एक्शन को रिसीव तो खुद सब्जेक्ट करके बैठा है। अरे एक्शन को तो रिसीव खुद सब्जेक्ट करके बैठा है, और जब सब्जेक्ट ने उस एक्शन को रिसीव कर लिया तो ऑब्जेक्ट कहां से आ जाएगा उस चीज के अंदर? तो हैपनिंग वर्ब में क्या होता है, जो सब्जेक्ट होता है वो क्या होता है, वो एक्शन का रिसीवर खुद होता है। सर अभी आपने बोला है ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, और अभी आप बोल रहे हो कि सब्जेक्ट एक्शन का रिसीवर होता है। देखिए बड़ी सिंपल सी चीज है, मैंने बोला कि सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आएगी, मतलब ये सब्जेक्ट और वर्ब तो आने कंपलसरी है, इनके बिना तो सेंटेंस बनेगा ही नहीं। और अभी इसको बहुत अच्छे से क्लियर कराऊंगा मैं। अब मेरे पास ना कोई चारा नहीं बचा यार, इस ये वर्ब आई, ये वर्ब आई, वर्ब को तो मुझे सब्जेक्ट देना पड़ेगा, सब्जेक्ट को वर्ब देना पड़ेगा, वर्ब को सब्जेक्ट देना पड़ेगा। तो यहाँ पर इकलौता सब्जेक्ट, इकलौता वर्ड क्या था? सन ही बचा हुआ था। तो सन बचा हुआ था, तो मुझे इसको क्या बनाना पड़ेगा, मुझे इसको सब्जेक्ट ही तो बनाना पड़ा। भले ही ये एक्शन का रिसीवर हो, मुझे सब्जेक्ट तो बनाना पड़ेगा, क्योंकि सब्जेक्ट देना कंपलसरी है इस वर्ब को। इतनी चीज आई समझ में? ओके, पहला सेंटेंस क्लियर होता है। सेकंड सेंटेंस पे आओ जरा। Rohan fell from the stairs, यहां पर आओ, ये क्या होगी? फेल, फेल होगी वर्ब, गिरना। कौन गिर गया भैया? रोहन गिर गया। तो यहाँ पर ये बनेगा सब्जेक्ट। फ्रॉम क्या होती है? Preposition, और Preposition के बाद क्या आते हैं? Preposition के ऑब्जेक्ट। तो स्टेयर्स क्या होंगे? Preposition के ऑब्जेक्ट होंगे। यहाँ पर क्या द आर्टिकल है, यहाँ पर भी द आर्टिकल है, यहाँ पे भी द आर्टिकल है, मैं लिख नहीं रहा हूँ। अब जरा देखो क्या यहाँ पर ऑब्जेक्ट आएगा? अरे ऑब्जेक्ट क्या होना था? एक्शन का रिसीवर होना था। अब जरा यहाँ पर देखो गिरने का काम हुआ किसके ऊपर? ये रिसीव किसने किया? ये रोहन ने किया, रोहन ने किया, तो रोहन क्या बनेगा? सब्जेक्ट बन गया। रोहन क्या, रोहन तो यहाँ पे सब्जेक्ट है, तो इस एक्शन को रिसीव करके बैठा है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं होगा। देखिए यहाँ पर आप इस एक्शन को, इस सेंटेंस को पढ़ते हैं, the sun rises in the east, इसमें देखिए एक्शन क्या था? एक्शन था कि इसमें सूरज जो उगता है, लेकिन ये काम अपने आप हो रहा है, कोई सूरज को उगाता नहीं है, या सूरज का खुद का मूड नहीं है कि भैया मैं आज मेरा मूड नहीं है, आज मैं उगूंगा नहीं उगूंगा, आज मैं पश्चिम दिशा कर लेता हूँ, आज मैं उत्तर दिशा कर लेता हूँ, ऐसा तो नहीं है ना।
ये काम अपने आप होने वाली चीजें होती हैं, ये तभी इनको हैपनिंग वर्ब कहा जाता है। यहाँ पर देखिए, Rohan fell from the stair, Rohan जो है वो गिर गया सीढ़ियों से। अब रोहन का मन किया क्या गिरने का, यार काफी दिन हो गए, एक डेढ़ साल हो गया मैं गिरा नहीं, तो एक काम करते हैं आज गिर ही जाते हैं, अपनी नजरों में गिर जाते हैं, नजरों में तो नहीं गिर रहे, कम से कम सीढ़ियों से गिर जाते हैं। तो यहाँ पर जो चीज है वो अपने आप हो रही है, ऐसा थोड़ा ना किसी के मूड में आएगा यार गिरते हैं आज गिर के देखते हैं, ऐसा नहीं होता ना। तो ये जो चीज है वो अपने आप हो रही है। रोहन का जो है गिरना वो अपने आप हुआ है, लेकिन ये एक्शन का रिसीवर तो रोहन हुआ, और रोहन का एक्शन रिसीवर हुआ, ये सब्जेक्ट बन के बैठा है, तो यहाँ पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, इस सेंटेंस में भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। क्लियर। अगले पे आओ जरा, ऑफ क्या है, Preposition है। Preposition के बाद क्या आते हैं, Preposition के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये रहा Preposition का ऑब्जेक्ट। फ्रॉम क्या है, फिर से Preposition है, Preposition क्या आते हैं, Preposition के ऑब्जेक्ट, तो हैंड्स क्या बनेंगे, Preposition का ऑब्जेक्ट। क्लियर। माई क्या है, इसके ऊपर अधिकार जताने वाला ये क्या है, पोसेसिव Adjective, पोसेसिव Adjective. अब यहां पर देखिए वर्ब क्या मिली, वर्ब थी स्लिप्ड, वर्ब थी स्लिप्ड। अब ये वर्ब आई क्या, इसको अपना सब्जेक्ट मिला नहीं मिला, तो सब्जेक्ट कौन बनाना पड़ेगा, एक ग्लास ही तो बनाना पड़ेगा। सब्जेक्ट कौन बनाना पड़ेगा, एक ग्लास बनाना पड़ेगा, तो ग्लास जो है वो सब्जेक्ट बन गया। अब जरा देखो यहाँ पर ये स्लिप जो है इस, इस सेंटेंस की हिंदी है कि एक दूध का गिलास जो है वो हाथ से फिसल गया, दूध का गिलास जो है वो हाथ से फिसल गया। ये फिसलने का काम हुआ किसके ऊपर, ये फिसलने का काम हुआ इस ग्लास के ऊपर। एक्शन का रिसीवर कौन हुआ भैया, ये सब्जेक्ट हुआ। क्लियर। तो ये वर्ड हुआ, ये सब्जेक्ट बन के बैठा। तो यहां पर जो हैपनिंग वर्ब होती है ना, हैपनिंग वर्ब, हैपनिंग वर्ब में जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन का रिसीवर खुद बन के बैठा हुआ होता है, तो कभी भी हैपनिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। समझ में आया? अब फिर से आते हैं इस सेंटेंस, इन दोनों को, जो इन तीनों को चीजों को मैंने कराया है, डूइंग को, बीइंग को, हैपनिंग को, जरा देखो डूइंग पे आते हैं। डूइंग में हमें ऑब्जेक्ट मिला, बेशक मिला, पहले वाले सेंटेंस में मिला। क्या अगले वाले सेंटेंस में हमें ऑब्जेक्ट मिला? नहीं मिला। तो हमने क्या जाना इस डूइंग में, हमने ये जाना कि भाई इसमें ऑब्जेक्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, हमने यही जाना ना। अब आओ जरा इस बीइंग वाले में, बीइंग वाले में दोनों सेंटेंस मैंने इसलिए दो दो लिखे हैं, यहां पर तीन लिखे हैं ताकि आप लोग समझ पाओ कि यहां पर जो है ऑब्जेक्ट नहीं आता। बीइंग वर्ब में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। ऑब्जेक्ट क्यों नहीं होगा? इसलिए यहां पर जो एक्शन होना था वो एक्शन तो होता ही नहीं है। यहां पर तो स्टेट बताई जाती है, किसी की स्थिति बताई जाती है। जब एक्शन नहीं होगा तो उसका रिसीवर नहीं होगा, तो इसलिए यहां पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। तो बीइंग वर्ब के केस में, बीइंग वर्ब के केस में ऑब्जेक्ट कभी नहीं होगा। लेकिन यहां पर जरा ध्यान देना, यहां पर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ डूइंग वर्ब के केस में। लेकिन बीइंग वर्ब के केस में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं होगा। अब आओ जरा हैपनिंग वर्ब वाले में। हैपनिंग के हमने तीन सेंटेंसेस देखे, तीनों सेंटेंसेस में क्या हमें कहीं ऑब्जेक्ट मिला? अरे ऑब्जेक्ट कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। अभी जैसे मैंने बोला ऑब्जेक्ट कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। यहां पर तो सब्जेक्ट खुद एक्शन को रिसीव करके बैठा है,
सब्जेक्ट खुद क्यों रिसीव करके बैठा है? क्योंकि इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए था और कोई वर्ड बच नहीं रहा था, इसलिए हमें सब्जेक्ट इसी को बनाना पड़ा। और जब यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो खुद एक्शन को रिसीव करके बैठा है तो ऑब्जेक्ट तो यहाँ पर आएगा ही नहीं। तो क्या हुआ, हैपनिंग वर्ब के केस में भी कभी भी कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। क्लियर यहाँ पे? अब ये बात समझ में आ गई। तो ये कॉन्सेप्ट जो था मुझे यहां पर करवाना है, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव। समझो जरा, जो वर्ब अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट रखे, जो वर्ब अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट रखे या फिर जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए उसको क्या कहते हैं हम? ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। जरा देखिए, ये रही सोल्ड। सोल्ड क्या है यहाँ पे? ट्रांजिटिव वर्ब है। ट्रांसफर हो जाता है ना एक्शन का। देखिए ट्रांसफर हमने सुना हुआ है, ट्रांसफॉर्मर हमने सुना हुआ है। ट्रांसफर क्या होता है कि किसी व्यक्ति का एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर हो जाना। सेम यही है, ट्रांजिटिव जो है इसका मतलब ये होता है कि एक्शन का ट्रांसफर हो जाना। देखिए एक्शन का ट्रांसफर हो रहा था, अजय ने किया काम हल करने का, हल किसके ऊपर हुआ? इस क्वेश्चन के ऊपर। तो यहां पर ये एक्शन का ट्रांसफर हो रहा था क्वेश्चन के ऊपर। तो ऑब्वियसली ये जो सोल्ड है यहां पर क्या कहलाएगी? Transitive verb. जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए वो क्या कहलाएगी? वो ट्रांजिटिव वर्ब कहलाएगी। क्लियर? और जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिले ही ना, जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिले ही ना वो क्या कहलाएगी? वो इंट्रांजिटिव कहलाएगी। या सिंपल भाषा में कहें, जहां पर एक्शन जो है, मतलब कि जो वर्ब अपना एक्शन ट्रांसफर ही ना कर पाए वो क्या होगी? वो इंट्रांजिटिव होगी। जरा यहां पर देखो, वेंट, वेंट यहां पे क्या है? इंट्रांजिटिव वर्ब। समझ में आया? तो यहां पर देखेंगे तो बीइंग में क्या होती है? हमेशा इंट्रांजिटिव वर्ब ही होंगी। हैपनिंग में क्या होंगी? हमेशा इंट्रांजिटिव वर्ब होंगी, इनको अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिलता। समझ में आया यहाँ पर? और बी डूइंग इकलौती एक ऐसी वर्ब होगी, इकलौती टाइप की ऐसी वर्ब होगी जिसमें ट्रांजिटिव भी हो सकती है और इंट्रांजिटिव भी हो सकती है, जहां एक्शन का ट्रांसफर हो भी सकता है और जहां एक्शन का ट्रांसफर नहीं भी हो सकता है। क्लियर? उम्मीद करता हूं कि ये जो कॉन्सेप्ट जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि थोड़ा सा ना हैवी हो रहा है। पहले जो हमने कराया था एडजेक्टिव का, एडवर्ब का, Noun का, वो तो बहुत ईजी था, बहुत बेसिक से मैंने चलाया था। अगर ये समझ नहीं आए फिर से Video देखिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ऐसा नहीं है कि इसका कोई चार्जेस लग रहा है या Video डिलीट हो रही है या तीन बार देख सकते हैं आप या चार बार देख सकते हैं। अरे अनलिमिटेड है, कितनी बार भी देखो, कभी भी देखो, फ्री है, कोई कॉस्ट नहीं है इस चीज़ का। तो समझो इस कॉन्सेप्ट को, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट आगे आने वाले टाइम में। ये देखिए, ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का मैंने क्यों करवाया है, देखिए ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का करवाने का मेन मोटिव मेरा ये है कि जैसे मैं Pronoun का फर्स्ट लेक्चर लूंगा तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे। देखो मैं क्या कर रहा हूं कि आप लोगों को रूल मुझे करवाने नहीं है, बिना रूल के मुझे English Grammar आप लोगों को करवानी है, और बिना रूल के करानी है तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझने जरूरी है।
जब मैं English Grammar का मतलब कि Pronoun का फर्स्ट लेक्चर लूंगा तो वहां क्या होगा कि ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट आएंगे कि मुझे इन चीजों का यूज करना पड़ेगा। देखिए रूल रट्टे नहीं करना है ना, तो कॉन्सेप्ट यही समझ लो यार। और बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है। वर्ब जिसको सब्जेक्ट मिल, जिसको अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए वो ट्रांजिटिव, और जिसको ना मिले वो इंट्रांजिटिव। ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। और क्या है, इस चीज को मैं करवाऊंगा जब मैं Pronoun के फर्स्ट लेक्चर में जाऊंगा तो वहां पर, या फिर जब हम डिटेल पे देखेंगे Pronoun को, ये देखा जाए तो वही फर्स्ट लेक्चर होगा, ये तो बेसिक चल रहा है। तो रूल रट्टों से दूर रहना है तो कॉन्सेप्ट पे पकड़ बनानी पड़ेगी। और ये कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को दिया है, लाइफ टाइम आप लोगों को ये अच्छे से याद हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि सर लाइफ टाइम हम तैयारी करते रहेंगे, नहीं, बात ये है कि आप लोग लाइफ टाइम में कभी भी आपको जरूरत पड़ेगी तो ऐसा नहीं है कि कभी वो रूल आपको देखने पड़ेंगे, ऐसा नहीं है। आपको ये कॉन्सेप्ट होगा ना, बस से एक बार आपको याद आ गया, अरे हाँ ट्रांजिटिव वो कहते हैं, फट नहीं ये चीज याद आने वाली है। और बहुत हेल्प करती है चीजों को लिखने में, राइटिंग में बहुत हेल्प करती है चीज, समझने में बहुत हेल्प करती है। बातें बहुत हो गई हैं, ये चीजें करवा दी मैंने आप लोगों को ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव। आइए जरा मुझे आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट और करवाना है। वो कॉन्सेप्ट क्या है, ये सब्जेक्ट और वर्ब वाला। मैं ये जो बार बार कहता आ रहा हूँ ना कि सेंटेंस में वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट आएगा, जब वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। देखिए ना आपने आपने जितने भी ये टाइप देखी है, डूइंग देखा, ये बीइंग देखा, हैपनिंग देखा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट आया भी और नहीं भी आया। बेसिक देखा जाए तो बीइंग में तो कहीं पर भी ऑब्जेक्ट नहीं मिला, हैपनिंग में भी कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं मिला। क्लियर? यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, लेकिन सब्जेक्ट वर्ब आएगी। इसको मुझे अच्छे से कराना है। तो एक काम करते हैं जरा, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, वापस रेड पे आ जाते हैं क्योंकि यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर में रख रखा है। मैं क्या करवा रहा हूँ आप लोगों को, मैं करवाने जा रहा हूँ अब टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। इसकी मुझे जरूरत पड़ने वाली है टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। जितनी भी चीजें करवा रहा हूँ ना उनकी सबकी जरूरत मुझे पड़ेगी, इसलिए जितनी भी चीजें आ रही हैं, ऐसे नहीं है कि फालतू की चीज लिख दी है ये, ये नहीं आएगा, सारी चीजें आएंगी। एक एक चीज मुझे करवानी है यहाँ पे, ओ, मतलब जितनी भी जरूरत है वो एक एक चीज करवा रखी है मुझे, मैंने क्या बोल रहा हूँ मैं। ओके चलिए पहले टाइप पे आ जाते हैं। देखिए पांच टाइप के सेंटेंसेस होते हैं अपने पास, आएंगे यहाँ पर। पांच टाइप में पहला है असर्टिव। असर्टिव का मतलब होता है कथन, कथन का मतलब होता है कहना। क्लियर? कहेंगे क्या, या तो हम कोई बात पॉजिटिव में बोलेंगे, अफर्मेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव, या कोई बात हम नेगेटिव में बोलेंगे यानी नोट लगा के बोलेंगे। जरा आइए पहले सेंटेंस को देखिए जरा। असर्टिव के दो टाइप होते हैं यहाँ पर, अफर्मेटिव और नेगेटिव। आइए पहले सेंटेंस को देखेंगे। मोहन प्लेज क्रिकेट, तो वर्ब क्या होगी, मोहन, वर्ब होगी प्लेज, तो यहाँ पर हो गया। अब ये काम कर कौन रहा है, ये मोहन कर रहा है, तो यहाँ पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। क्लियर? ये खेला क्या, खेला भैया क्रिकेट, क्रिकेट क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। यहाँ पर चीज क्लियर। Noun है, प्रॉपर है, क्रिकेट Noun है, प्रॉपर है। शायद मैंने पहले वाले सेंटेंसेस में नहीं कराया है, वो आप लोग खुद कर लीजिए, इतना तो आप लोगों को आ गया होगा। Noun प्रॉपर है, Noun कॉमन है, वो चीजें मैंने पिछले वाले सेंटेंस में शायद वो छोड़ दी हैं। ओके, अगले वाले सेंटेंस में आइए। Mohan does not play cricket. Mohan does not play cricket में ये प्ले क्या होगी यहाँ पर, वर्ब होगी। भैया इस वर्ब को नेगेटिव बनाना है मुझे। ओके, इस खेलने का काम कौन करेगा? ये भैया ये करेगा सर मोहन। मोहन बनेगा यहाँ पे सब्जेक्ट, Noun है, प्रॉपर है। क्या नहीं, क्या खेलेगा? खेलेगा नहीं, क्रिकेट नहीं खेलेगा, तो ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट बनेगा। Noun है, प्रॉपर है। दो वर्ड रह गए, डज और नोट। सर ये क्या है, जरा देखो जरा, ये नोट क्या कर रहा है, ये नोट क्या कर रहा है, नोट किस चीज को क्वालिफाई कर रहा है? ये क्वालिफाई कर रहा है इस वर्ड को, नहीं खेलने को, यानी इस प्ले को नेगेटिव ही तो कर रहा है, इस प्ले को नेगेटिव ही तो कर रहा है। और प्ले क्या है? वर्ब है। एक वर्ड जो एक वर्ब के बारे में बता दे, एक वर्ड जो एक वर्ब के बारे में बता दे, वो क्या होती है? वो होती है एडवर्ब, वो होती है एडवर्ब। एडवर्ब ऑफ नेगेशन है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन। ये क्या है? ये है हेल्पिंग वर्ब, ये है helping verb, does not, do not, ये होती है helping verb, do does, helping verb होती है। सर ये हेल्पिंग वर्ब होती है, हमें तो पता ही नहीं था। जरा आओ जरा मिला देता हूँ। डू की फॉर्म होती है, ये डू की फॉर्म होती है, ये होती है do, does, did, done और डूइंग, समझे? Do does did done, ये होती है फर्स्ट, ये होती है सेकंड, ये होती है थर्ड, ये बी की फॉर्म प्लस में आईएनजी। अब जरा देखो, ये मोहन सिंगुलर था तो इसलिए मैंने ईएस वाली चीज लगाई है। ये सिंगुलर वाला कॉन्सेप्ट मैं अभी आप लोगों को करवा देता हूं। देखो जरा, Noun में, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, Noun पे जाने से पहले मैं आप लोगों को हिंदी से चीज करवाता हूं, बड़े एकदम बढ़िया तरीके से। देखिए, वह जाता है, वह जाते हैं। अब मैं आपसे पूछूं कि इनमें से, इन दोनों वाक्य में से सही वाक्य कौन सा है, तो आप ये कहोगे कि सर सही तो ये है, गलत है ये वाला, क्योंकि वह जाता है ऐसा ही होता है कि अगर कर्ता, अगर कर्ता एक वचन है तो क्रिया क्या लगेगी, एक वचन ही तो लगेगी। लेकिन इस सेंटेंस को अगर मुझे ठीक करने को कहूं तो सर एक काम करिए ना, वह काट दीजिए, वे कर दीजिए। तो क्या समझे इसमें से? मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि हिंदी में जैसे एक वचन होता है और उसके साथ क्रिया भी एक वचन लगाई जाती है, अगर कर्ता एक बहुवचन होता है तो क्रिया भी बहुवचन लगाई जाती है। अगर हिंदी में ऐसा होता है तो भाई साहब इंग्लिश में भी तो ऐसा ही होता होगा, इंग्लिश में भी तो सिंगुलर प्लूरल चलती होंगी। तो आइए जरा उसी चीज से मिला रहा हूं मैं आप लोगों को। आओ Noun, Noun में सिंगुलर, सिंगुलर और प्लूरल होती है, Noun में सिंगुलर प्लूरल होती है। जैसे अगर मुझे कार सिंगुलर है, इसको मुझे प्लूरल करना होगा तो मैं क्या करूंगा, इसके साथ एस या ई एस लगा दूंगा, तो यानी आएगा कार्स, अरे आर भूल गया, कार्स। तो ये हो गया Noun का। Noun का हम कैसे करते हैं, Noun को अगर हमें प्लूरल बनाना हो, बॉय बॉयज गर्ल गर्ल्स, तो कार कार्स, एस या ई एस लगा देते हैं। सेम वर्ब में भी सिंगुलर प्लूरल चलता है। जैसे अरे हिंदी में क्रिया का एक वचन बहुवचन चल रहा है, वर्ब में भी तो वही चलेगा ना, वर्ब में भी, इंग्लिश में भी वर्ब में वैसे चलेगा, इसमें भी सिंगुलर और प्लूरल होता है, सिंगुलर और प्लूरल होता है। लेकिन इसमें ना उल्टा होता है, उल्टा इन द सेंस कि अगर मैं एक वर्ब ले रहा हूं, गो मैंने वर्ब ली, गो मैंने एक वर्ब ली, तो गो जो है वो प्लूरल होती है, और इसके साथ अगर एस या ई एस ऐड कर दो, इसके साथ एस या ई एस ऐड कर दो, गोज बनता है, तो वो सिंगुलर बनती है, समझे? अरे Noun को अगर तुम्हें प्लूरल बनाना है तो उसके साथ एस या ई एस ऐड करो, अगर वर्ब को तुम्हें प्लूरल बनाना है या मतलब सिंगुलर बनाना है तो उसके साथ एस या एस ऐड करो। ये है, जब वो पैदा होती है ना तो समझो वो जो पैदा होती है वो प्लूरल पैदा होती है, उसको हमें सिंगुलर बनाना पड़ता है। क्लियर हुआ यहाँ? तो ये चीज आ गई। तो आओ जरा, अब यहां पर ये डू डज हो गया, ये डू डज में ये डज क्या है, सिंगुलर है, तो इसलिए मोहन के अकॉर्डिंग डज लगाया मैंने, डू नहीं लगाया। एक तो ये चीज। दूसरी चीज, इसको हेल्पिंग वर्ब कहेंगे। सर हेल्पिंग वर्ब कह सकते हैं? अरे कर सकते हैं। डू जो है वो दो काम करती है, ये हेल्पिंग वर्ब भी करती है, ये मेन वर्ब भी बनती है। सर ये अगर हेल्पिंग वर्ब बनती है, मेन वर्ब बनती है, ये तो सेम बी की फॉर्म वाला काम कर रहा है। सर अभी आपने बोला ना बी की फॉर्म, ये रही बी की फॉर्म। सर आपने बोला बी की फॉर्म भी हेल्पिंग वर्ब भी बनती है, देखो हेल्पिंग वर्ब भी बनती है और ये मेन वर्ब भी बनती है। तो सर क्या ये डू की फॉर्म, ये डू की फॉर्म और ये बी की फॉर्म क्या सेम है क्या? सेम इन द सेंस कि सर ये जब मेन वर्ब बनती है तो इसको लिंकिंग वर्ब कहते हैं, तो क्या सर डू की फॉर्म जब मेन वर्ब बनेगी तो क्या हम इसे लिंकिंग वर्ब कहेंगे? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। देखिए बी की फॉर्म के पास ही वो पावर है कि जब ये मेन वर्ब बनेगी तो वो लिंकिंग वर्ब बन सकती है, डू के पास वो पावर नहीं है। डू जो है वो मेन वर्ब बनेगी लेकिन ये लिंकिंग वर्ब नहीं कहेंगे इसको, हेल्पिंग वर्ब भी बन सकती है ये, समझ में आया? तो इस चीज में कंफ्यूज नहीं होना है। बी की फॉर्म जब मेन वर्ब बनती है तो उसे लिंकिंग वर्ब कहेंगे, लेकिन डू की फॉर्म जब मेन वर्ब बने तो उसे लिंकिंग वर्ब नहीं कहेंगे। आई बात समझ में? तो ये डू जो है वो हेल्पिंग वर्ब कर रही है, नेगेटिव करना होता है ना हमें सेंटेंस को, नेगेटिव करना होता है तो इसलिए हम इसको डू डज की हेल्प से करते हैं सेंटेंस को नेगेटिव। क्लियर? अब यहाँ पर एक और चीज कॉमन वाली ध्यान रखने वाली हो रहा है आपके सामने, वो ये, सॉरी एक मिनट, हाँ आपको ध्यान रखने वाली क्या है कि जो डू के साथ प्ले, ऊपर वाले में जब आपने प्ले देखा उसके साथ क्या लगा हुआ था, उसके साथ एस लगा हुआ था, लेकिन जब यहां पर आए तो क्या यहां पर एस लगा हुआ है? नहीं लगा हुआ। क्यों नहीं लगा हुआ? क्योंकि यहां पर डू के साथ ही एस ही एस लग गया। तो एक बार वर्ब को सिंगुलर बनाएंगे, ऐसा नहीं है कि यहां पर ये सिंगुलर थी, यहां ऐसा नहीं है कि एक बार और फिर से एस या एस लगाते चलेंगे, ऐसा नहीं करेंगे हम। इस चीज को क्लियर क्लियर हुआ ये चीज कि एक ही बार एस ई एस ऐड करेंगे, हर बार थोड़ा है कि एस ई एस ऐड करते ही चलेंगे वहां पर। ओके, ये हो गया हमारे सामने। ये असर्टिव समझ में आया। असर्टिव कितना टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं, अफर्मेटिव और नेगेटिव। आओ जरा अगले सेंटेंस में, इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव का मतलब होता है क्वेश्चन पूछने वाले। यहाँ क्वेश्चन लगाना भूल गया मैं। क्वेश्चन पूछने वाले को कहते हैं। तो आर यू स्टडिंग इंग्लिश, क्या तुम इंग्लिश पढ़ रहे हो? तो ये हो गया अपने सामने। आर क्या होगी? हेल्पिंग वर्ब होगी।
स्टडिंग क्या होगी, मेन वर्ब होगी। इंग्लिश क्या होगी, ऑब्जेक्ट हो गया। और यू क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। यू क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। यहाँ पे समझ में आया यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या देखा, इस वर्ड में, इस सेंटेंस में आपको सब्जेक्ट मिला, ये मिला। ऊपर वाले में सब्जेक्ट मिला, अरे बेशक मिला, ये मिला, ये मिला हुआ। ओके, आगे आओ जरा। Imperative sentence most important part है सेंटेंसेस का ये, यही चीज मुझे करानी थी आप लोगों को। जरा देखो, इंपेरेटिव का मतलब होता है ये तीन काम करवाता है आपसे, ये तीन काम करने के काम आते हैं। इसमें सेंटेंस वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होते हैं, ध्यान रखना है। आपके सामने मैंने डेफिनेशन ऊपर ही लिखी है। ये तीन काम करता है, तीन काम जैसे ऑर्डर का, ऑर्डर में कमांड आ जाता है, एडवाइस किसी को एडवाइस देना, रिक्वेस्ट किसी के सामने प्रार्थना करना, तो ये होते हैं, ठीक है। तो ये तीन काम करता है। क्या काम करता है, ऑर्डर, एडवाइस, रिक्वेस्ट। और इसमें सेंटेंस जो है वो किससे शुरू होता है, वो वर्ब की बेस फॉर्म से शुरू होता है भैया। सर ये वर्ब की बेस फॉर्म क्या होती है? अरे वर्ब की बेस फॉर्म मैंने बता रखी है, फिर से बता देता हूँ कि ये मैं यार यहाँ पर फिर से बताने वाली बात आती है कि तो ये जो Video ना यार लेंथ ही बहुत हो जाएगी। अभी जैसे मैंने बहुत कॉन्सेप्ट जो है फिर से बताए हैं, तो बे, बेस फॉर्म वाला मैं बता चुका हूँ, तो जाकर पुरानी वाली Video देखो यार, वैसे भी उसके ऊपर व्यूज नहीं है, व्यूज बढ़ाओ यार जाकर, इतनी मेहनत हो रही है, बढ़िया बढ़िया कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, मुझे पता है ना बढ़िया कंटेंट है, क्योंकि बच्चों को ऑफलाइन पढ़ाता हूँ तो बच्चे कहते हैं, तो वहाँ पर मुझे फीडबैक मिलता है, यहाँ पर नहीं मिल रहा बट वहाँ मिलता है, मुझे पता है कंटेंट अच्छा है, बहुत मेहनत की हुई है इसके ऊपर, तो जाकर Video देखो, कुछ एक व्यूज बढ़ाओ वहाँ पे। आओ जरा समझो इस चीज़ को, इंपेरेटिव क्या होते हैं। इंपेरेटिव तीन काम करते हैं, ऑर्डर, एडवाइस और रिक्वेस्ट। अब जरा समझो, क्लोज द डोर, इसमें वर्ब क्या है, इसमें वर्ब है क्लोज, क्लोज what door कर दो, ये हो गया ऑब्जेक्ट, द आर्टिकल होता है। यहां पर देखो वर्क हार्ड, वर्क हार्ड में वर्ब क्या है, वर्क है। हार्ड क्या है, हार्ड इस वर्ब को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है, क्योंकि एक वर्ड जो है वो वर्ब को क्वालिफाई कर दे वो एडवर्ब कहलाता है। प्लीज हेल्प मी, हेल्प है यहाँ पे वर्ब, हेल्प है यहाँ पर, अरे यार एक मिनट एक मिनट, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। हम्म, हेल्प है यहाँ पे वर्ब, ये मी क्या है, इस वर्ब का ऑब्जेक्ट, ये प्लीज क्या है, ये है इंटरजेक्शन, इंटरजेक्शन, क्लियर। अब जरा इन सेंटेंसेस को जरा देखो। सर अभी आपने थोड़ी देर पहले बोली थी एक बात कि सब्जेक्ट आएगा और वर्ब आएगा, सब्जेक्ट आएगा और वर्ब आएगा, ये बात आप लोग कब से आप कब से बताते आ रहे हो। सर यहां पर आपने वर्ब लिखा, यहां पर आपने वर्ब लिखा, यहां पर आपने वर्ब लिखा, लेकिन कहीं पर भी इसका सब्जेक्ट नहीं लिखा, ऐसा क्यों? और ये सेंटेंस सही भी है। सर यहां पर सब्जेक्ट कहाँ है? यहां पर सब्जेक्ट है, मैं कह रहा हूं कि यहाँ सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट आएगा यहाँ पर, लेकिन वो सब्जेक्ट जो है वो हिडन है और सेंटेंस सही है, उसको नहीं बोलेंगे तब भी सही है। अब जरा समझो यहाँ पर सब्जेक्ट कौन है, यहाँ पर एक्चुअल में सब्जेक्ट कौन है। इस सेंटेंस को सुनो जरा, क्लोज द डोर। अब मैं अपने आप को यहां बनाता हूं, ये मैं खड़ा हूं, ठीक है, ये मेरे सामने डेस्क रखा है, पोडियम सा, अच्छा थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं ऐसे, ठीक है, पोडियम सा रखा हुआ है। यहाँ पर जो है छोटे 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 क्या वो बच्चे बैठे हुए हैं पढ़ने वाले, क्लियर। यहाँ पे ये बैठे हुए बच्चे, एक दो एक दो और बना देते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा माहौल बन जाएगा, हमारे पास भीड़ हो जाएगी। ओके, यहाँ माइक बना देते हैं, माइक तो ऐसे नहीं हो, कैसे बना लो, ठीक है, ये माइक बना दिया मैंने। ओके, तो बच्चे बैठे हुए हैं। अब बच्चों को सुन सुनो जरा मैं क्या कहा। अब <clears throat> मैंने एक बच्चे को कहा, मैंने इसको कहा क्लोज द डोर, मैंने इस बच्चे को कहा क्लोज द डोर. अब अगर एक बात जरा सोचो, यहां पर अगर कोई बच्चा ही ना होता तो मैं क्या सेंटेंस बोल देता क्लोज द डोर? सोचो जरा, अगर मेरे सामने कोई बच्चा ही ना बैठा होता, ये समझो ये बच्चे ही नहीं बैठे, तो मैं बोल देता क्लोज द डोर. सर कहोगे सर बावले हो गए हो, ऐसा कोई हो सकता है, आप अकेले ही क्लोज द डोर बोल रहे हो, समझ रहे हो? अरे ऑर्डर है, ऑर्डर तो मैं किसी को सामने वाले को ही दूंगा ना, मेरे सामने कोई बैठा होगा, क्लियर, मैं इसी को तो ऑर्डर दूंगा। अब ये जो है वो इस काम को सुनेगा क्लोज द डोर, और करेगा कौन? जो इस काम को सुनेगा, समझ रहे हो? जो इस काम को सुनेगा वो इस काम को करेगा भी, और इस काम को सुनने वाले को, देखिए तीन पर्सन होते हैं, पर्सन के ऊपर आता हूं, first person speaker, second person listener, second third person होता है टॉक अबाउट, जिनके बारे में बात हो रही हो। ये करेंगे जब हम uh, उसमें जाएंगे ना Pronoun में, वहां पर आएगा, फिर से चीज रिपीट होगी। अब सुनो जरा, तीन पर्सन होते हैं अपने पास, पहला पर्सन होता है स्पीकर, दूसरा होता है लिसनर, थर्ड होता है अपने पास टॉक अबाउट, जिसके बारे में बात हो रही हो। जरा आओ, लिसनर और स्पीकर, स्पीकर कौन? क्लोज द डोर, मैं बोल रहा हूं, आईवी, आईवी होते है स्पीकर। भैया इस काम को कह कौन रहा है? मैं कह रहा हूं, मैं हो गया स्पीकर यहां पर, क्लोज द डोर. अब इस काम को करेगा कौन? अरे इस काम को करेगा वो जो इस काम को सुनेगा। सुनने वाला कौन होता है? लिसनर। और लिसनर के लिए हम क्या लगाते हैं? यू. लिसनर के लिए लगाते हैं यू। तो यहां पर इसका सब्जेक्ट कौन है? वो यू है, यहां हिडन है सब्जेक्ट, क्लियर। अभी तभी तो यहां पर ही she it, अभी दिमाग में एक चीज आएगी आपके, यहां पर जो है इस क्लोज वर्ब का subject sir he she, he she it या आई या वी, ये सब क्यों नहीं हो सकते, या दिल्ली, ये सब इसका सर सब्जेक्ट क्यों नहीं हो सकते? मैं इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि भैया ये जो काम है क्लोज द डोर करने का काम जो है वो वो करेगा जो इस काम को सुनेगा, और सुनने वाले कौन होते हैं, यानी लिसनर कौन होते हैं, वो होता है यू.
और ये जो होते हैं ना, ये फर्स्ट पर्सन और थर्ड पर्सन होते हैं, ये स्पीकर या फिर टॉक अबाउट जिनके बारे में बात हो रही होती है, इसलिए यहाँ पर कभी भी और अब सब्जेक्ट नहीं बनेगा। यहाँ पर हमेशा सब्जेक्ट कौन होगा, या इंपेरेटिव में हमेशा सब्जेक्ट कौन होगा, वहां यू होगा। इंपेरेटिव में हमेशा सब्जेक्ट कौन होगा, क्योंकि यहाँ पर तो आप एडवाइस दोगे, यहाँ पर आप ऑर्डर दोगे, या फिर आप यहाँ पर रिक्वेस्ट करोगे। वो किससे करोगे, जो आपके सामने खड़ा होगा, वो आपकी बात सुन रहा होगा, वो लिसनर होगा। और लिसनर कौन होता है, वहां पर होता है लिसनर you. क्लियर? तो यहां पर यू जो है वो इसका सब्जेक्ट बनेगा। तो इन तीनों सेंटेंसेस में यू वर्क हार्ड, अरे भैया कौन सुनेगा, किसको कहोगे, जो आपके सामने होगा, यू वर्क हार्ड उसको बोलोगे। तो यहां पर ये किसको कहोगे, प्लीज हेल्प मी, जो आपके सामने होगा, यू प्लीज हेल्प मी, ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट। यहां पर और कोई क्यों सब्जेक्ट नहीं बन सकता, यहां पर ही क्यों नहीं बन सकता, यहां पर शी क्यों नहीं बन सकता, अरे ये इसलिए नहीं बन सकते, या फिर दे क्यों नहीं बन सकता, ये इसलिए नहीं बन सकते क्योंकि ये इस काम को सुनेंगे नहीं, ये इनके बारे में तो बात की जाती है। टॉक अबाउट, टॉक अबाउट का मतलब होता है थर्ड पर्सन होते हैं ये, जिनके बारे में बात होती है। बात होने वाली चीज तो यहाँ पर हो ही नहीं। मैं कह रहा हूं वर्क हार्ड, इस काम को सुनने वाला इस काम को करेगा, सुनने वाला कौन होता है, यू, यानी क्योंकि वो लिसनर होता है, सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन को कहते हैं हम लिसनर। क्लियर यहाँ पे? तो ये जो थी इंपेरेटिव सेंटेंस, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है इंपेरेटिव वाला, बहुत काम आने वाली चीज है ये। तो इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होते हैं, ये तीन काम करते हैं। क्या काम करते हैं, ऑर्डर बताने वाले, एडवाइस बताने वाले, रिक्वेस्ट बताने वाले। क्लियर? और इसमें सेंटेंस जो है वो वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होता है। ये जरा देखो, हेल्प वर्ब की बेस फॉर्म, वर्क वर्ब की बेस फॉर्म, क्लोज वर्ब की बेस फॉर्म। ये वर्ब की बेस फॉर्म से क्यों स्टार्ट होता है, इसका जवाब यहां पर मिल जाएगा। अरे देखो यू, अरे यहाँ क्या, अरे देखो यू आर होता है या you is होता है, जरा पहले तो मुझे ये बताओ जरा। अरे सर you is तो हमने कभी सुना ही नहीं, तो क्या होता है, यू आर होता है। समझ में आया? अब एक और चीज बताओ, यू हैव होता है या फिर you has होता है? यू हैव होता है या you has होता है? सर you has तो होता ही नहीं, यू हैव होता है। सर ये क्या हो रहा है? सर यू तो एक बंदा भी तो होता है जिसके सामने हम बोल रहे हैं। अरे मैं ये कह रहा हूँ ये एक के भी, एक के लिए भी लगाया जाता है और ये एक से ज़्यादा के लिए भी लगाया जाता है, यानी दो के लिए, तीन के लिए, कितने मर्जियों के लिए लगा लो। मेरे सामने अगर एक बच्चा बैठा है तो उसके लिए भी यू, और ये पांच बैठे हैं तो इनके लिए सबके लिए यू लगता है। समझ में आया? तो यू को हमेशा प्लूरल ही काउंट किया जाता है एक तरीके से। यू के साथ हमेशा वर्ब जो होती है वो प्लूरल आती है। और जैसा मैंने बताया, कहाँ गया भैया वो सेंटेंस, ये रहा। वर्ब जो होती है जब पैदा होती है वो कैसी पैदा होती है, वो प्लूरल पैदा होती है। तो यू गो होता है, यू गो होता है, क्योंकि यू जो है वो प्लूरल ही माना जाता है, वो सिंगुलर, वो एक एक इंसान के लिए भी आता है, वो बहुत इंसानों के लिए भी आता है, इसलिए इसको सिंगुलर प्लूरल में ही कंसिडर किया जाता है। और इसके साथ वर्ब जो होती है प्लूरल लगाई जाती है। और वर्ब प्लूरल लगाने का मतलब है जो वर्ब प्लूरल होती है वो वही होती है वर्ब की बेस फॉर्म, वही होती है वर्ब की बेस फॉर्म। इसलिए
यहाँ पर वर्ब की बेस फॉर्म, वर्ब की बेस फॉर्म के साथ ही स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पर देखो हेल्प, वर्ब की बेस फॉर्म, इसीलिए यू आया, you help, you helps नहीं होगा। इतनी चीज आई समझ में। तो ये हो गया हमारे सामने इंपेरेटिव सेंटेंस। आओ जरा, थोड़ा कॉन्सेप्ट बड़ा हो रहा है मुझे पता है, आ, मुझे लगता है कि इतना काफ़ी है। ये जो है ऑप्टेटिव सेंटेंस मैं बाद में करवा दूंगा, ऑप्टेटिव के बारे में भी हम करेंगे, इंपेरेटिव हो गया क्योंकि लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, Video को देखेंगे नहीं लोग तो मेरा ही नुकसान हो जाता है उसमें, बोरिंग बोरियत लगती है बच्चों को, लगते हैं कि सर इतना लेंथ ही मत कराओ। तो इस आज के लिए इतना ही रखते हैं। ये ऑप्टेटिव है, एक्सक्लेमेटरी है, और इसके बाद मैंने आप लोगों को ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव चीज़ें करवानी है, इसको भी कराएंगे, और कुछ ये और चीज़ें ये भी करवाने वाला हूँ मैं। तो और एक बार जल्दी से रिविजन कर लेते हैं कि हमने फर्स्ट पार्ट के अंदर किया क्या क्या था। हमने वर्ब के अंदर हमने ये देखा था कि एक्शन को रिप्रेजेंट करते हैं कि डूइंग होती है, एक बीइंग होता है, हैपनिंग होता है। डूइंग का मतलब होता है करना। मैं थोड़ा फास्ट इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं ऑलरेडी ये सब चीजें डिस्कस कर चुका हूं। तो बीइंग का मतलब होता है होना, यानी किसी का कुछ होना, स्टेट यानी ये दशा बताता है किसी की। क्लियर? ओके। हैपनिंग का मतलब होता है अपने आप, अपने अपने आप कोई काम हो जाना, अपने आप काम होना। क्लियर? जैसे बारिश होना, वो अपने आप हो रही है। अब उसके ऊपर हम ये नहीं जाएंगे कि ज़्यादा गर्मी होती है तो उससे भाप बनती है, भाप जाती है ऊपर जाती है, वो ठंडी होती है। हमें उस प्रोसेस में नहीं जाना है। हम लैंग ये एक ग्रामर है, लैंग्वेज है, उसको सीख रहे हैं, ना कि यहाँ पर हम कोई ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं। क्लियर? अपने आप काम होना। ओके, तो डूइंग का मैंने आप लोगों को बताया था, यहाँ पर यहाँ पर बताया था कि यहाँ ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आता भी है और नहीं भी आता है। सेम मैंने आप लोगों को बीइंग में बताया था कि बीइंग में कोई एक्शन ही नहीं होता, बीइंग में एक्शन नहीं होता, इसलिए यहाँ पर ऑब्जेक्ट कभी आएगा नहीं, क्योंकि ऑब्जेक्ट कौन होता है? ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है। अरे कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। अब एक्शन का रिसीवर होता है तो यहाँ पर एक्शन होता नहीं, क्योंकि इसमें एक स्टेट बताई जाती है। अजय इज ए टीचर, यहाँ पर टीचर है, अजय जो है वो टीचर है, तो इसमें किसी का कोई एक्शन नहीं हुआ, एक दशा बजाई जाती है, तो इसलिए यहाँ पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। क्लियर? यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। Okay, happening verb, happening verb में मैंने आप लोगों को बताया था इसमें काम अपने आप हो रहा है, इसमें अपने आप काम हो रहा है। देखिए राइजेस जो है, ये जो काम है वो सन के ऊपर हो रहा है, उगने का काम होगा किसके ऊपर? सन के ऊपर। फैल का काम है मतलब गिरना, इसका मतलब गिरना, गिरा कौन? रोहन। और स्लिप, स्लिप हो गया, क्या स्लिप हो गया? ग्लास। तो यहां पर आप देखेंगे ये जो सब्जेक्ट बना था वही एक्शन का रिसीवर हो गया, तो एक्शन का रिसीवर खुद सब्जेक्ट बन गया, तो ऑब्जेक्ट तो वहां पर आएगा ही नहीं। क्लियर? यहाँ पे तो इन दोनों केसेस में हमने देखा था ऑब्जेक्ट आता ही नहीं। फिर मैंने आप लोगों को ये सब्जेक्ट सब्जेक्ट प्लस वर्ब के बारे में बताया था कि भैया एक सेंटेंस के अंदर वर्ब हंड्रेड परसेंट आती है, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट तो आएगा ही आएगा। और ये मैंने आप लोगों को सेंटेंस के टाइप से समझाने की कोशिश की थी। देखिए अपने पास पांच टाइप के सेंटेंस होते हैं, पांच टाइप के सेंटेंस होते हैं। पहला होता है असर्टिव, असर्टिव का मतलब होता है कथन, कथन का मतलब होता है कहना। क्लियर? तो हम कैसे कहेंगे कोई चीज, तो हम अफर्मेटिव, अफर्मेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव, कोई बात हम अफर्मेटिव यानी पॉजिटिव वे में कहेंगे, जैसे Mohan plays cricket, Mohan play cricket,
क्रिकेट खेलता है, या नेगेटिव कहेंगे Mohan does not play cricket. Okay, तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को ये डज का कॉन्सेप्ट भी समझाया था, डज क्यों लगा, ये नोट भी बताया था, यहाँ पर एस लगा हुआ, यहाँ पर एस नहीं लगा, इसका कॉन्सेप्ट भी बताया था। क्लियर? ये सारी चीजें मैं डिस्कस कर चुका हूं, इसलिए यहाँ पर मैं ब्रीफली बात कर रहा हूं आपके सामने। इंटेरोगेटिव मैंने बताया था, इंटेरोगेटिव में क्या होता है, अरे फिर से मैंने क्वेश्चन मार्क नहीं लगाया। इंटेरोगेटिव में क्या होता है, आर यू स्टडिंग इंग्लिश, जिसमें क्वेश्चन पूछा जाए तो वो एक इंटेरोगेटिव होता है। और यहाँ पर भी क्या होता है, यहाँ पे भी सब्जेक्ट आता है, यहाँ पर भी सब्जेक्ट आता है, यहाँ पर भी सब्जेक्ट आता है, यहाँ ये वर्ब रही, यहाँ ये वर्ब रही, ये हेल्पिंग वर्ब है, यहाँ पर ये है मेन वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब है। क्लियर? तो यहाँ पर हमने दो सेंटेंस में देखा, यहाँ तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट और वर्ब मिलते हैं। फिर हमने तीसरे टाइप का हमने बात की थी इंपेरेटिव में। इंपेरेटिव में मैंने कहा था तीन टाइप के काम होते हैं इसके, ऑर्डर बताना, एडवाइस देना और रिक्वेस्ट करना। क्लियर यहाँ पे? और इसमें जो है ये वर्ब रही, वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होती है, वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होती है। ठीक है, सेंटेंस जो है यहाँ पर वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होता है। क्लियर? ओके, यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया जो सब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट कौन होता है, यहाँ पर सब्जेक्ट होता है यू। क्यों? इसका रीजन मैंने आप लोगों को दिया था, क्योंकि क्लोज द डोर ये कहने वाला मैं हूं, मैं किसी को ऑर्डर दूंगा, ये काम कौन करेगा जो इस काम को सुनेगा, और लिसनर जो होता है वो यू होता है। लिसनर जो होता है ये लिसनर है, और लिसनर जो होता है वो यू होता है। क्लियर? तीन पर्सन होते हैं ना हमारे सामने, तीन पर्सन होते हैं। ये सारी बातें मैं कर चुका हूं। तीन पर्सन होते हैं, तीन पर्सन में फर्स्ट पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन होता है, सेकंड पर्सन होता है, थर्ड पर्सन होता है। ये सारी बातें मैं कर चुका हूं। अब फर्स्ट पर्सन होता है स्पीकर, सेकंड पर्सन होता है लिसनर, थर्ड पर्सन होता है टॉक अबाउट, जिसके बारे में बात की जाती है। ओके, तो ये तीन हो चुके थे। मैंने कहा था ये ऑप्टेटिव वाला है, हम ये बाद में करेंगे क्योंकि फोर्टी वन मिनट की वीडियो हो चुकी थी, काफ़ी लेंथी वीडियो हो चुकी थी, तो मुझे लगा कि ये थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं, इसको अलग अलग वीडियो में आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो शुरू करते हैं अगली कहानी को, मतलब अगला कॉन्सेप्ट हम स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं, उसी चीज़ को आगे बढ़ा रहे हैं। तो ऑप्टेटिव, ऑप्टेटिव का मतलब होता है किसी के लिए कोई दुआ करना, दुआ करते हैं हम यहाँ पर। May you succeed in your effort, may you live long, हम ये कहते हैं कि तुम भैया अपनी जिंदगी में सक्सेस हासिल करो, तुम लंबे जियो। You are welcome, thank you, ये सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। ओके, थोड़ा ब्रेक कर लेते हैं अपना, थोड़ा क्या पूरे ब्रेक करना पड़ेगा। इन, इन क्या होती है? प्रीपोजिशन होती है, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। किसके एफर्ट भैया? तुम्हारे एफर्ट, तो ये इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो ये हो गया एडजेक्टिव। एडजेक्टिव में भी कौन सा? Possessive adjective. क्लियर? यहाँ पे सारी चीजें मैंने कर रखी हैं, अगर ये कोई पहली बार देख रहा है तो I have already cleared all these basic concept. अगर आप जाकर देखेंगे पीछे की वीडियोस में मैंने आप लोगों को Noun, Adjective, Adverb सारी चीजें करवा दी हैं। ये वर्ब का थोड़ा सा बेसिक में ही थोड़ा बड़ा है, बेसिक इसका काफी बड़ा है, डिटेल में भी हम इसको अच्छे से करने वाले हैं। तो ये अगर नहीं पता है तो जाकर वीडियो आप देख लीजिए, अलग से प्लेलिस्ट मैंने बना रखी है। ओके, यहाँ पर आइए, may you succeed in your effort, ये मे, माइट, मस्ट, ये क्या होते हैं? मोडाल्स होते हैं। क्लियर? और यह रही वर्ब की बेस फॉर्म, ये रहा यहाँ पे सब्जेक्ट। तो यहाँ पे देखा ये वर्ब आई, इसके लिए ये रहा सब्जेक्ट यहाँ पे। अब एक चीज यहाँ पर नोटिस करने वाली ये है कि यहाँ देखिए
ओके, यहाँ इंटेरोगेटिव में जब हेल्पिंग वर्ब पहले आई थी, हेल्पिंग वर्ब पहले आई थी तो ये क्वेश्चन बनाया था, लेकिन ऑप्टेटिव में ये हेल्पिंग वर्ब भी तो है, मॉडल हेल्प ही तो कर रहे हैं, मूड बता रहे हैं। यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब पहले आई हुई है, लेकिन फिर भी ये क्या नहीं बना, क्वेश्चन मार्क नहीं बना, यानी इंटेरोगेटिव नहीं बना, क्योंकि यहाँ पर आप एक देख लीजिए ना, यहाँ पर आप ऑप्टेटिव के तौर पे इस तरीके का स्ट्रक्चर जो है वो यूज करते हैं। आर जो है यहाँ पर मेन वर्ब है, you subject है, वेलकम सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, Noun है। ओके, सारी चीजें मैंने कर रखी हैं यहाँ पे। तो अब ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया, अब थैंक यू भी होता है, वो भी इसके अंदर आता है। तो यहाँ हमने क्या देखा, यहाँ पर भी सब्जेक्ट प्लस वर्ब का पेयर हमें मिलता है। अगले सेंटेंस में जो लास्ट स्ट्रक्चर है या लास्ट सेंटेंस है टाइप सेंटेंस का, वह एक्सक्लेमेटरी, विस्मय आदि बोधक जिसको कहते हैं ना, आश्चर्यजनक, व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर, अरे कितना सुंदर फूल है, तो वह hurray we won the match, ये वही चीज है। We वोन जो हो गया यहाँ पे वर्ब होगी, ये जो है सब्जेक्ट हो गया, वोन what match object हो गया, ये हो गया Noun कॉमन है, ठीक है, Pronoun है ये, फर्स्ट पर्सन में आते हैं, क्लियर। हुर्रे जो है वो इंटरजेक्शन है, इंटरजेक्शन है। ओके, यहाँ चीजें क्लियर होती हैं हमारे सामने। तो यहाँ हमने क्या देखा, इसमें भी इसमें भी सब्जेक्ट प्लस वर्ब आया, क्लियर। अब ये सारी चीजें मैं क्यों मैंने क्यों बताई, यहाँ से मैं स्टार्ट हुआ असर्टिव का, इंटेरोगेटिव का, इंपेरेटिव का, ऑप्टेटिव का, एक्सक्लेमेटरी का, या ये जो कॉन्सेप्ट जो बताने का मेरा मेन मोटिव ये था कि आपने पिछली वाली Video में देखा था तो मैंने happening verb, happening verb, being verb और डूइंग वर्ब ये चीजें कराई थी। तो यहाँ पर हैपनिंग वर्ब में बच्चा कंफ्यूज ही हो जाते हैं कि जैसे मैं कहता आ रहा हूं कि ऑब्जेक्ट कौन होता है, ऑब्जेक्ट तो होता है एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर होता है। तो यहाँ पर जो है हैपनिंग वर्ब में एक्शन का रिसीवर तो खुद सब्जेक्ट बन के बैठता है। अब बच्चा यही दिमाग लगाएगा सर यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो रिसीवर बना हुआ है तो हम उसे ऑब्जेक्ट क्यों नहीं कह सकते। रीजन ये है कि ऑब्जेक्ट आए ना आए कोई फर्क नहीं पड़ता, ऑब्जेक्ट आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता, लेकिन ये दो चीजें है ना, सब्जेक्ट और वर्ब, ये कंपलसरी है, इसका आना बहुत जरूरी है। तो ये कैसे पता किया, देखिए जितने भी सेंटेंस बनते हैं English Grammar के टाइप जितने भी, वो मैंने आपको लोगों को सामने यहाँ पे समझा दिए, जिससे ये चीज क्लियर है कि हर सेंटेंस के टाइप में सब्जेक्ट और वर्ब मिल रहे हैं यहाँ पे। ओके, फिर मैंने आप लोगों को एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और कराया था, ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव का। देखिए इंट्रांजिटिव और ट्रांजिटिव कराने का पीछे का मेन मोटिव, एक मिनट ये पेन को क्या हो रहा है, ओके, मेन मोटिव क्या था, मेन मोटिव ये था कि आप लोगों को अगर रूल रटने नहीं है, अगर रूल रटने नहीं है, उनको समझना है, लॉजिक चाहिए आप लोगों को, English Grammar को रटना नहीं है, आप लॉजिक चाहते हो इस चीज का। देखिए नाइन्टी परसेंट मैं आप लोगों को लॉजिक प्रोवाइड कराऊंगा। टेन परसेंट कुछ चीजें होती हैं कन्वेंशन, मतलब आपको माननी पड़ती हैं, वो माननी पड़ेंगी। जैसे पी को पी क्यों कहते हैं, वो तो मानना पड़ेगा ना भैया, वो मेरे पास इलाज नहीं है। तो ऐसी कुछ और चीजें हैं जो आपको माननी पड़ेंगी, लेकिन नाइन्टी परसेंट चीजों का आप लोगों को लॉजिक यहाँ पर मिलेगा। तो ये जो चीज मैंने कराई ना ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, मेरा मेन मोटिव इसको कराने का ये था कि जब मैं Pronoun के लेक्चर पे जाऊंगा ना, Pronoun में एक कॉन्सेप्ट आता है रिफ्लेक्सिव Pronoun. रिफ्लेक्सिव, अरे रिफ्लेक्सिव Pronoun, रिफ्लेक्सिव Pronoun में क्या होता है कि एक Verb आती है, उसके बाद कहेंगे कि यहां पर आप रिफ्लेक्सिव Pronoun, जैसे ही इंट्रोड्यूस हिमसेल्फ, तो क्यों हम हिमसेल्फ लगाएं, व्हाट इज द रीजन, क्या कारण है उसका। तो वो जो चीज है वो ये वाली कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कराएगी, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव। देखिए मैं उसमें जाना इसलिए नहीं चाह रहा हूं क्योंकि अभी पेचीदा हो जाएगा, तो एक तरीके से समझाया है कि किसको यूज कहाँ करेंगे, बहुत अच्छे से यूज करेंगे और इसको अभी समझाऊंगा मैं आप लोगों को। ट्रांजिटिव वर्सेस इंट्रांजिटिव Verb क्या होती है, यहाँ पर हम चीजों को देखेंगे। अब बच्चे के दिमाग में भी ये भी आता है कि सर हमें कैसे पता चलेगा ट्रांजिटिव कब होती है इंट्रांजिटिव, एक बार जरा इसको समझते हैं फिर उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्लियर। पहले सेंटेंस, पहला अपना काम क्या हो गया, पांच नहीं है ये छह सेंटेंस है यहाँ पे। पहले इन पांचों को यहाँ पर जितने भी स्लाइड के ऊपर है उनको ब्रेक कर लेते हैं। पहले सेंटेंस पे देखते हैं, Mohan plays cricket with his brother, with his brother. तो प्लेज जो है वो Verb होगी, प्लेज जो है वो Verb होगी। ये काम किया किसने, मोहन ने किया, तो मोहन यहाँ पे क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, Noun है, प्रॉपर है, क्लियर। प्लेज what, ये व्हाट से रिप्लाई जो है वो आपको टेम्पररी तौर पे क्या मिल जाता है, ऑब्जेक्ट मिल जाता है। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि ऑब्जेक्ट कौन होता है, फिर से थोड़ा बहुत रिवीजन हो जाएगी ना, रिसीवर, एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर कौन होता है, ऑब्जेक्ट होता है। तो देखिए खेलने का काम हुआ कि इसके ऊपर, इस क्रिकेट के ऊपर एक्शन को रिसीव कर रहे हैं ना ये, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट का, मतलब Verb का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। विद, विद क्या होते हैं, मैंने आप लोगों को थोड़ा बहुत यहां पर बताया भी हुआ है, in, on, at, for, from, with, without, ये ये जो चीजें होती हैं ये क्या होती हैं, ये होती हैं Preposition। ये क्या होती हैं, Preposition. और जब भी Preposition आएगी, जब भी Preposition आएगी उसके बाद उसका ऑब्जेक्ट आएगा ही आएगा, ये हंड्रेड परसेंट है। और ऑब्जेक्ट कौन बनता है, ऑब्जेक्ट या तो Noun बनेगा या फिर Noun का भाई Pronoun बनेगा। क्लियर यहाँ पे, तो ये वही चीज आती है। विद क्या है यहाँ पे, Preposition है, ये Preposition है, और Preposition के बाद उसका क्या चाहिए, Preposition का ऑब्जेक्ट, तो ब्रदर क्या बनेगा, Preposition का ऑब्जेक्ट Noun है, कॉमन है। क्लियर यहाँ पे किसका ब्रदर भैया, ये हिज जो है वो इसके ऊपर अधिकार जता रहा है, तो ये Adjective है। Adjective में भी कौन सा है, पोसेसिव, अरे पोसेसिव Adjective यानी अधिकार जताने वाला। क्लियर, इस सेंटेंस को किया। अगले सेंटेंस पे आओ जरा, Mohan played well in the last match. In क्या है, Preposition है, और Preposition के बाद क्या आते हैं, Preposition के ऑब्जेक्ट आते हैं, ये बना Preposition का ऑब्जेक्ट। लास्ट ये ऑर्डर बता रहा है, Adjective है, ये न्यूमरल है, न्यूमरल में भी कौन सा है, ऑर्डिनल, ऑर्डर बताने वाला। क्लियर, द आर्टिकल है। ओके, प्लेड, प्लेड यहाँ पे Verb है, ये काम किया किसने, मोहन ने, मोहन यहाँ पे सब्जेक्ट है। भाई अब बताओ खुद से एक बार क्वेश्चन करो, मोहन प्लेड वेल, क्या यहाँ पर ऑब्जेक्ट आया क्या? सर ये रहा ऑब्जेक्ट, वेल को ऑब्जेक्ट बना दो। अरे ये वेल तो ऑब्जेक्ट थोड़ा ना है, ये तो ये बता रहा है ना कि मोहन कैसा खेला, बुरा खेला अच्छा खेला, मोहन कैसा खेला। ये वेल जो है वो तो इस प्लेड को क्वालिफाई कर रहा है, ये वेल जो है इस प्लेड को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये बनेगा एडवर्ब, एडवर्ब ऑफ मैनर। ये वेल को मतलब प्लेड को क्वालिफाई कर रहा है तो एडवर्ब ऑफ मैनर बन गया। यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं आया, सर ये मैच है ना, उसने मैच खेला, अरे वो तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन के बैठा है ना भैया। देखो मैंने कहा था ना प्रीपोजिशन और प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का कोई लेना देना नहीं होता वर्ब से, उसको साइड में हटाओ ना। प्रीपोजिशन क्या काम करती है? प्रीपोजिशन सिर्फ और सिर्फ इंफॉर्मेशन ऐड करती है, सिर्फ सिंपल। अगर मैं यहाँ पर फुल स्टॉप लगा दूं, मोहन प्लेड वेल, भैया अच्छा खेला था, इट डजेंट मैटर कि भैया आप बताओ ना बताओ कहाँ खेला था, किसमें खेला था, ये आपको इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जो आप लगा रहे हो ना इन द लास्ट में, ये तो इंफॉर्मेशन ही तो ऐड कर रही है और कुछ तो नहीं कर रहा है यहाँ पे। तो प्रीपोजिशन के और प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट का कोई लेना देना नहीं होता वर्ब से। तो आपने देखा ये प्लेट जो है यहाँ पर इसको अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला, और ये सेंटेंस बिल्कुल सही है, ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। अभी सर सारे सेंटेंस जो है वो सही करवा रहा हूं मैं, कोई भी एरर नहीं आ रही यहाँ पे। अगला सेंटेंस आ जाओ, Akash stopped his bike near our shop. तो स्टॉप, स्टॉप्ड, स्टॉप्ड, ये क्या हो गया? वर्ब हो गया। आकाश ने किया रोकने का काम, तो आकाश बन गया सब्जेक्ट, Noun है, प्रॉपर है, Noun है, ये वाला भी प्रॉपर है, मैं लिखना भूल गया था, ये Noun है, कॉमन है, ध्यान रखना इस चीज का। स्टॉप्ड वर्ड बाइक, बाइक रोक दी, तो ये क्या बनेगा? ऑब्जेक्ट। एक्शन हुआ ना, एक्शन का रिसीवर कौन हुआ? बाइक हुआ। स्टॉप होने का काम किसके ऊपर हो रहा है? बाइक के ऊपर हो रहा है, तो ये Noun है, कॉमन है, किसकी बाइक? हिज बाइक, तो एडजेक्टिव है, पोसेसिव एडजेक्टिव है। Okay, a near our shop, देखिए नियर जो होती है ना, मैंने आप लोगों को करवाया भी हुआ है, नियर जो है वो एडजेक्टिव भी बनती है, एडवर्ब भी बनती है, और ये प्रीपोजिशन भी बनती है, तीनों काम करती है ये। कैसे पता करेंगे सर हमें कौन सा काम कर रही है? देखो इस केस में तो है ये प्रीपोजिशन, अगर आप प्रीपोजिशन नहीं मानोगे तो एडवर्ब तो आप इसको बिल्कुल नहीं मान सकते। एक बार होता है ना कि सर हम इसको प्रीपोजिशन नहीं मान रहे, प्रीपोजिशन नहीं मान रहे, हम इसको एडजेक्टिव मानेंगे, एडवर्ब नहीं मानोगे, उसका रीजन मैं देता हूँ। देखो एडवर्ब जो होती है वो वर्ब को क्वालिफाई करती है, वो एडजेक्टिव को क्वालिफाई करती है, या फिर वो आ, खुद को क्वालिफाई कर लेती है। यहाँ पर कहीं पर भी किसी चीज को क्वालिफाई करती हुई नहीं मिलेगी। एक तरीके से ये देखो, ये जो चीज है आप इसको एडजेक्टिव मानोगे, एडवर्ब तो मानोगे नहीं, चलो ठीक है एडजेक्टिव मान लिया। अगर आपने इसको एडजेक्टिव बना लिया तो ये किस चीज के लिए आ रही है, किस चीज के लिए आ रही है ये आपको देखना पड़ेगा। देखिए जरा, ये एडजेक्टिव है, ऑब्वियसली किसी ना किसी चीज को तो क्वालिफाई करेगी। अरे किया ना सर, नियर जो है वो बाइक नियर है, नजदीक है हमारे, तो वैसे कर लो इस चीज को। अरे वो वाला कॉन्सेप्ट ना मैं उस चीज में जाना नहीं चाह रहा, क्योंकि वो देखो यार फिर और ज्यादा पेचीदा हो जाता है वहां पे। अगर आप इसको एडजेक्टिव मानते हो तो ये जो शॉप है ये Noun है, ये जो शॉप है ये Noun है, आप इसको काम क्या प्रोवाइड करोगे? आप काम इन, इन द सेंस कि देखो Noun जो है वो पांच काम करती है। वो पांच काम क्या होते हैं? सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, Preposition ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ये पांच काम करती है। आप इस शॉप से करवाओगे क्या, यानी इन Noun से करवाओगे क्या? सब्जेक्ट बनाओगे, अरे ऑलरेडी आ चुका सब्जेक्ट। सर क्या एक सेंटेंस में दो सब्जेक्ट नहीं आ सकते? अरे बेशक आ सकते हैं, लगाओ ना एक और वर्ब इसके लिए। देखिए सब्जेक्ट लगाओगे तो उसके लिए उसका वर्ब का पेयर चाहिए ना हमको, तो ये नहीं है। ऑब्जेक्ट, अरे ऑब्जेक्ट आ चुका, आप इसका ऑब्जेक्ट कहाँ से लगाओगे? सर क्या दो ऑब्जेक्ट नहीं आ सकते? अरे बेशक लगाओ दो ऑब्जेक्ट, मैंने कब मना किया, लेकिन Conjunction चाहिए ना उसके लिए, तो ऑब्जेक्ट नहीं है। Preposition, Preposition तो है ही नहीं। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बी की फॉर्म के बाद आता है। Object complement, object complement object के साथ लिखा जाता है। क्लियर? यहाँ पे ऐसा समझो इसको। तो इन पांचों काम में से कोई काम नहीं किया तो इसका मतलब ये तो तोड़ा गलत ना, तो इसलिए यहाँ पर ये एडजेक्टिव नहीं है, ये है Preposition. तो ये Preposition है, इस शॉप को बनाओ, इस Preposition का ऑब्जेक्ट और इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव। क्लियर यहाँ पे? ओके, अगला सेंटेंस पे आओ जरा। अमित स्टॉप्ड आर शॉप, ये फिर से Preposition है, शॉप यहाँ पे फिर Preposition का ऑब्जेक्ट है, आर इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। स्टॉप्ड वर्ब है, ये काम किया किसने? अमित ने, तो ये क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। ये Noun है, प्रॉपर है, मैं भूल गया था यहाँ पे Noun प्रॉपर के बारे में। ओके, अब जरा इसमें देखो, क्या इसमें ऑब्जेक्ट आया क्या? अरे सर अमित ने अपने आप को रोका ना, तो अमित ने अपने आप को रोका कैसे? उसके ब्रेक लगे हुए थे क्या? उसने अपने आप को रोक लिया? अरे तुम रुक गए, तुम जा रहे थे, बस रुक गए, अमित स्टॉप्ड, अमित रुक गया। तो यहां पर एक्शन का ट्रांसफर तो हुआ ही नहीं ना। क्लियर? यहाँ पे तो यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं है, एक्शन का रिसीवर नहीं होगा यहाँ पे। ओके, ये वाला सेंटेंस वो देखो, कुणाल, कुणाल, अच्छा इसको बाद में करते हैं, ये वाली जो चीज है ना वो बाद में करते हैं, पहले इन चारों को सेंटेंस को समझो जरा। मुझे ना कॉन्सेप्ट आप लोगों को बताना है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव। देखिए ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव जो आप इस वर्ब को समझते हो ना, इस इस वर्ड को अगर समझते हो, अरे कहाँ गया, इस वर्ड को समझते हो, ट्रांस, ट्रांस का मतलब होता है मूव। इसका रूट, ये जो रूट वर्ड है इसका मीनिंग होता है मूव। मूव का मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे जाना, वो होता है ना ट्रांसफर हो जाना, मतलब ट्रांसफर कर देना, किसी किसी व्यक्ति का ट्रांसफर हो जाता है अपनी जिस पोस्ट पे किसी दूसरी पोस्ट पे ट्रांसफर हो जाता है, मतलब जगह से दूसरी जगह पे, तो वो होता है क्या, वो मूव हो जाता है वहां से। तो ट्रांजिटिव जो है वो वही चीज है। अगर यहां पर सपोज कि एक एक्शन है, वो एक्शन जो है अगर यहां पर ट्रांसफर हो रहा है, किसी चीज के ऊपर ट्रांसफर हो रहा है, तो इसको बोलेंगे ट्रांजिटिव। सिंपल बात। अगर यहां पर एक्शन का ट्रांजिटिव मतलब ये एक्शन जो है वो ट्रांसफर हो ही नहीं रहा, हो ही नहीं रहा, तो उसको बोलेंगे इंट्रांजिटिव। ये होता है इंट्रांजिटिव। क्लियर? अब यहां पर देखिए, मोहन प्लेज क्रिकेट, एक्शन का ट्रांसफर हुआ, अरे हुआ, ये रहा ऑब्जेक्ट आ गया, एक्शन का ट्रांसफर हुआ, ऑब्जेक्ट वहां पे बैठा हुआ था, तो ये होगी, ये जो वर्ब कहलाएगी वो वर्ब कहलाएगी ट्रांजिटिव वर्ब। ये होगी ट्रांजिटिव, क्योंकि इसने एक्शन का ट्रांसफर हो गया ना। लेकिन अगले वर्ब, अगले सेंटेंस में देखिए, प्लेड, प्लेड, क्या यहां पर एक्शन का ट्रांसफर हुआ? मोहन खेला था, अरे यहां पर तो ऑब्जेक्ट है ही नहीं, ऑब्जेक्ट है ही नहीं, तो इस वर्ब को कहेंगे हम इंट्रांजिटिव। सर एक मिनट, एक मिनट, ये प्ले है, ये प्लेड है, सर क्या प्रेजेंट फॉर्म या पास्ट फॉर्म आएगी तब वो प्रेजेंट फॉर्म ट्रांजिटिव कहलाएगी, पास्ट फॉर्म इंट्रांजिटिव कहलाएगी? कोई ऐसा फंडा है क्या? मैंने कहा बिल्कुल भी नहीं, ऐसा बिल्कुल कोई फंडा नहीं है। देखिए एक वर्ब।
एक वर्ब वो ट्रांजिटिव भी हो सकती है, वो इंट्रांजिटिव भी हो सकती है, मतलब एक्शन का ट्रांसफर कर भी सकती है और वो एक्शन का ट्रांसफर नहीं भी कर सकती है। सर एक मिनट एक मिनट, पजल कर रहे हो सर, समझ नहीं आया कि एक्शन का ट्रांसफर एक वर्ब कर भी सकती है और नहीं भी कर सकती। अरे देखो ना, ये दो सेंटेंस लिखे हैं ना मैंने, ये सारे जो चार सेंटेंस है उसी टाइप के मैंने लिखे। अरे कहाँ गया, कहाँ भाग गया, ये रहा। ओके, ये दो सेंटेंस मैंने इसी टाइप के तो लिखे हैं, Mohan plays cricket, Mohan played well. तो यहाँ पर देखोगे तो इन दोनों सेंटेंस में एक में तो हुआ और एक में नहीं हुआ। क्लियर? अरे ये भाग कहाँ जा रहा है बीच बीच में, ये रहा। एक में एक्शन का ट्रांसफर हुआ और एक में एक्शन का ट्रांसफर नहीं हुआ। तो यही तो मैं बता रहा हूं कि एक वर्ब जो है वो ट्रांजिटिव भी हो सकती है, वो इंट्रांजिटिव भी हो सकती है। हमें कैसे पता चलेगा सर, हमें बताओ ना, तरीका बताओ हमको। आपने तो बता दिया हो सकती है, लेकिन कोई तरीका तो होता होगा। तरीका लिख रहा हूं यहाँ पे, तरीका है ये, रीडिंग। जितना पढ़ोगे, जितनी रीडिंग करोगे, उससे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। <coughs> सॉरी, क्या है, बच्चे को ऐसे रटा दिया जाता है कि ट्रिक आएगी, अरे ट्रिक ले लेंगे, ये ट्रिक कर लेंगे, वो ट्रिक कर लेंगे, सारी चीजें हो जाएंगी। देखो ट्रिक से नहीं होता, शॉर्टकट कोई शॉर्टकट किसी भी सक्सेस का कोई रास्ता नहीं होता। सक्सेस लेनी है तो मेहनत करनी पड़ेगी, तो ट्रिक जो है वो कहीं काम नहीं आती है। हाँ, ये जो ट्रिक है वो कॉन्सेप्ट से निकली हुई होती है, जो पढ़ा रहे होते हैं उनका इतना हाथ जम चुका होता है उस चीज के ऊपर, वो ट्रिक कह देते हैं उस चीज को। लेकिन ये जो है आपको समझनी होगी, ये कॉन्सेप्ट समझना होगा, तब चीजें होंगी। अब एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अब यही सोचेंगे ना सर वर्ब तो बहुत सारी, हम कितनी वर्ब याद करेंगे, टेंशन ना लो। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी भी इंपॉर्टेंट वर्ब है वो मैं कराऊंगा, जितनी भी इंपॉर्टेंट वर्ब है वो मैं कराऊंगा, वो ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वाली वो मैं करवाऊंगा, उनको याद भी मैं करवाऊंगा। याद करवाने के लिए उनके लिए ऊपर मैंने एक स्टोरी याद कर रखी है भैया, स्टोरी लिख रखी है आप लोगों को करवाने के लिए कि ऐसे ऐसे स्टोरी लिखनी, स्टोरी बनाता हूं ताकि बच्चों को याद हो जाए। करना पड़ता है ना, बच्चे चाहते हैं कि आ, सामने खाना रखा हो और मुंह में भी भैया कोई हाथ तोड़ के वो मुंह में डाल दे, बस वही बात आती है। तो वही चीज़ मैं करूंगा, टेंशन ना लो इस चीज़ को, याद मैं करवाऊंगा। तो ये देखिए, एक आकाश स्टॉप्ड his bike, यहाँ पर यहाँ पर ये जो स्टॉप्ड है, यहाँ पर इसको वर्ब मिला, इसको सब्जेक्ट मिला, ओह सॉरी ऑब्जेक्ट मिला, ये ट्रांजिटिव है। स्टॉप्ड यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं मिला तो ये इंट्रांजिटिव है। क्लियर यहाँ पे। तो वर्ब जो है इसको समझा देता हूं मैं, इसको ऐसे समझो कि वर्ब जो है वो हंड्रेड परसेंट है, हंड्रेड परसेंट वर्ब है। तो हंड्रेड परसेंट वर्ब में से मानो सत्तर परसेंट मैं तोड़ रहा हूं, ट्वेंटी परसेंट और टेन परसेंट, ऐसे समझो टेन परसेंट। ये जो सत्तर परसेंट है ना वर्ब, वो ट्रांजिटिव और ये इंट्रांजिटिव लिख दिया मैंने, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों वे में काम कर सकती है। मतलब एक वर्ब जो वो ट्रांजिटिव भी बन सकती है और एक वर्ब जो वो इंट्रांजिटिव भी बन सकती है। जैसे प्ले हमने देखा, प्ले हमने देखा, ओके, 20% ऐसी वर्ब होती हैं जो ट्रांजिटिवली यूज होती हैं। ट्रांजिटिवली मतलब कि इनके बाद इनका ऑब्जेक्ट आना 100% कंपलसरी है यहाँ पे, और इसी के ऊपर एरर आ जाते हैं क्योंकि बच्चे को ये पता नहीं होती। इंट्रांजिटिव वर्ब वो होती हैं जिनके बाद कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता। टेन परसेंट, टेन परसेंट वर्ब होती हैं वो जो इंट्रांजिटिवली वर्क करती हैं, इन ट्रांजिटिवली वर्क करती हैं। एक मिनट, ये जो ना प्रॉब्लम कर रहा है मुझे ये बहुत ज्यादा। ओके ओके, अभी भी अटक रहा है, अभी भी अटक रहा है, अभी भी अटक रहा है। ठीक है, अब ठीक है, अब ठीक है। इंट्रांजिटिव ये जो होती हैं इंट्रांजिटिव होती हैं। टेन परसेंट वर्ब जो होती है वो इंट्रांजिटिव। अभी करवाऊंगा इस चीज को भी, इस चीज को भी हम करेंगे कौन कौन सी होती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको देख के समझाऊंगा। जैसे ये रहा fifth example, Kunal walks, walks जो होगी वर्ब होगी, कुणाल जब इसका करने वाला डूअर हो गया तो ये सब्जेक्ट हो गया, Noun है और ये प्रॉपर है। अब करना क्या है आपको, करना ये है इस वर्ब के बाद एक ऑब्जेक्ट आपको रख के देखना है। आप रख ही नहीं पाओगे, गारंटीड आप रख नहीं पाओगे। क्यों? क्योंकि ये भैया इसमें एक्शन का ट्रांसफर नहीं हुआ। कुणाल चला, ये जो है वो कहां चला वो आप प्रेपोजिशन लगा के जरूर बताओगे, लेकिन यहां पर एक्शन का ट्रांसफर किस चीज के ऊपर हुआ ये आप यहां पर लिख ही नहीं सकते। क्लियर यहाँ पे? तो आप कोशिश कर लेना कि ये जो वर्ब है क्या इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट लिखा जा सकता है, लिखा जाएगा तो कमेंट कर देना, हम उसको सी देखेंगे ना इन चीजों को। आओ जरा, मोहन स्लीप्स, मोहन स्लीप्स जो है यहां पर देखो, मोहन स्लीप ये रही वर्ब और ये रहा इसका सब्जेक्ट, ये रहा सब्जेक्ट। इसके बाद भी लिख के देख लो क्या इसके बाद क्या ऑब्जेक्ट आ जाएगा। Mohan sleep on the floor, Mohan sleep on the bed, Mohan sleep in the night, Mohan sleep in the morning. भाई रख ही नहीं पाओगे, रख ही नहीं पाओगे। तो ये जो वर्ब है वो हमेशा क्या रहेंगी, वो इंट्रांजिटिव रहेंगी, इंट्रांजिटिव वर्ब रहेंगी वो। क्लियर यहाँ पे? तो ये वर्ब भी यहाँ पे इंट्रांजिटिव रहेगी, इंट्रांजिटिवली वर्क करेंगे। तो ये जो वर्ब है वो हंड्रेड परसेंट इंट्रांजिटिव होती है, इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट आएगा ही नहीं। क्लियर? सर ये करवा क्यों रहे हो इंट्रांजिटिव इन, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वाला? देखिए मैंने कहा ना, अगर आपको कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी चाहिए ना तो ये आपको करना पड़ेगा, वरना रूल रट्टे तो हैं ही। <laughs> ठीक है, एट द एंड मैं करूंगा क्या, अगर आप लोगों को कॉन्सेप्ट समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, वो आपको प्रोबेबिलिटी बन जाती है कि यार आपको बहुत टाइम तक वो याद हो जाता है, और इतना अच्छे से हो जाता है कि आप डेली यूजेज में भी आप उस चीज को यूज करने लग जाते हो। आपके सामने कोई चीज आती है तो आप बता सकते हो। ऐसा नहीं है कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें वो सारी चीजें करनी होती हैं, क्या एग्जाम में काम आएगा उसके बाद तो हमें बोलना है, अरे वो लाइफ में भी काम आ जाती है चीजें, ज्ञान कभी भी व्यर्थ नहीं जाता। क्लियर? तो ये हो गया मोहन स्लीप्स, यहाँ पर ये इंट्रांजिटिव काम कर रही है। देखिए यहाँ पर मैंने कुछ एग्जाम्पल लिखे हैं आपके सामने, ट्रांजिटिव वर्ब कौन सी हो सकती है, इंट्रांजिटिव वर्ब कौन सी हो सकती है, ये हंड्रेड परसेंट वाली चीज है। इसके बाद आप जो है ऑब्जेक्ट रखना पड़ेगा, आप ये नहीं कह सकते ही बाय ही ही, अरे यार ये नीचे लिखता हूँ, ही
Bought, B O U G S T, he bought, he bought, इसको आप यहाँ पर फुल स्टॉप लगा के नहीं छोड़ सकते, ये सेंटेंस गलत है, आपको इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट लिखना पड़ेगा। ऐसे सेम टू सेम इंट्रोड्यूस है। अब क्या है, वो एग्जामिनर आपको यही वर्ब देगा, अब यही वर्ब देगा, उसके बाद वो ऑब्जेक्ट लिखेगा नहीं, ऑब्जेक्ट लिखेगा नहीं, वहीं वो गड़बड़ करवाएगा, वहां पर आप लोगों को ऑब्जेक्ट लिखना पड़ेगा। देखिए ही intro, he introduced, he introduced to him, he introduce to him. अब बच्चा क्या सोचेगा, अरे ये सेंटेंस सही है, अरे ये सेंटेंस बिल्कुल गलत है, ये इंट्रोड्यूस भैया, इंट्रोड्यूस जो है वो ट्रांजिटिव वर्ब है, यहाँ पर इसका ऑब्जेक्ट लिखो ना, इस टू को हटाओ, इंट्रोड्यूस हिम, उसने उसे इंट्रोड्यूस किया, क्लियर यहाँ पे। तो ये जो चीज होती है ट्रांजिटिव, इसके ऊपर एरर आ जाता है। अब बच्चा सोचेगा अरे ये तो बिल्कुल सही है, सेंटेंस बिल्कुल सही करके आ जाएगा, दिक्कत कहाँ आ गई, यहाँ दिक्कत आ गई ना, ये तो कहेगी ना मेरे लिए ऑब्जेक्ट लेके आओ ना। तो ये वाला वो कॉन्सेप्ट आता है ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव वाला। अभी ऐसा नहीं है कि यहाँ हो गया तो बाद में नहीं होगा, अरे बाद में भी होगा। यहाँ पर आप लोगों की बेसिक मैंने तैयार करवा दिया, आप लोगों को बता दिया ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव क्या होती है, और एक चीज मैंने आप लोगों को बता दी है कि सब्जेक्ट और वर्ब आएंगे ही आएंगे। अरे ये चीज बहुत काम आने वाली है, बहुत छोटी छोटी चीजें हैं ना, वो एक आ, ऐसा समझो एक सक्सेस को तैयार करती हैं, एक बिल्डिंग को तैयार करती हैं, ऐसे समझो छोटी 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 ईंटें मैं लगा रहा हूँ तो उससे बेस तैयार हो रहा है, बहुत बढ़िया बेस तैयार होगा वहां पर। ये देखिए इंट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव जैसे स्माइल, वॉक, स्लीप, ये जो होती हैं वो इंट्रांजिटिव होती हैं। यहाँ पर इनके बाद कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, ऑब्जेक्ट यहाँ पर कभी भी आएगा ही नहीं, क्लियर यहाँ पे। तो इंट्रांजिटिव वर्ब हो गई है। तो ये जो था आज का कॉन्सेप्ट था, ये वर्ब का बेसिक, वर्ब का बेसिक अभी चल रहा है। दो वीडियोस आई हैं, पार्ट टू हुए हैं, अभी तो पार्ट थ्री भी आएगा। वर्ब की जो पार्ट थ्री है वो करने वाले हैं। इससे पहले हम वर्ब की जो लेक्चर है वो वर्ब पार्ट वन और वर्ब पार्ट टू ये हम कर चुके हैं। बेसिकली हमने इसके अंदर किया क्या है, थोड़ा बहुत आपको ब्रीफ मैं यहीं दे देता हूं। देखिए आज का इंपॉर्टेंट लेक्चर है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, क्योंकि आज बहुत कॉन्सेप्ट है सीखने वाले जो आज तक हमने किया है वर्ब में ही नहीं बल्कि जो आज तक जितनी वीडियोस हमने देख ली उसके अंदर हमने क्या देखा है कि Noun, Noun क्या होता है, हम किसी सेंटेंस में Noun कैसे पहचानेंगे, इसकी वर्किंग क्या होती है, बेसिकली बेसिक बेसिक देखा है हमने। फिर हमने इसके बाद Adjective देखा है कि Adjective क्या होता है, इसकी वर्किंग हमने देखी है, कैसे हम जानेंगे कि किसी सेंटेंस के अंदर Adjective क्या है। फिर हमने Adverb को देखा है कि Adverb क्या करता है, इसकी वर्किंग क्या होती है, इसके टाइप क्या होते हैं, इवन तीनों के टाइप, तीनों की वर्किंग हमने बाकायदा सेंटेंस में एग्जाम्पल के थ्रू चीजों को समझा है। फिर हमने वर्ब के बारे में जाना, वर्ब के बारे में हमने अब तक क्या जाना है कि वर्ब तीन काम करती है, डूइंग का, बीइंग का
और हैपनिंग का, हैपनिंग का मतलब कोई काम अपने आप हो जाना, ये तीन काम करती है। फिर साथ ही साथ मैंने आप लोगों को वर्ब का एक टाइप और पढ़ाया था कि वर्ब जो होती है वो ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव भी होती है। क्लियर? देखिए वर्ब ना बहुत हम अलग-अलग तरीके से बांट सकते हैं। हम जैसे डूइंग, बीइंग, हैपनिंग में बांट दिया, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव में बांट दिया हमने वर्ब को। आज हम वर्ब को उसी तरीके से एक्टिव वर्ब और पैसिव वर्ब, इन तरीकों में हम इसको बांटने वाले हैं कि एक्टिव वर्ब क्या होती है, पैसिव वर्ब क्या होती है। अब यहां पर एक तरीके से समझो बेसिक का निचोड़ आने वाला है, बहुत उम्दा लेवल के कॉन्सेप्ट आएंगे यहां पर और एकदम बढ़िया लेवल के आ, क्या कहेंगे उनको, एरर को हम सोल्व करने वाले हैं। इससे एरर कैसे सोल्व होते हैं, अब तक तो मैंने कोई भी एरर सोल्व करवाया ही नहीं, आज करवाने वाला हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि इतना बेस मैंने आप लोगों का तैयार कर दिया है कि आप आसानी से जो एरर आने वाले हैं उनको कर पाएंगे ये लेक्चर समझने के बाद। ऐसा नहीं है कि अभी पहले ही एरर दे दूंगा, ये लेक्चर समझने के बाद। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। पहली यहां पर चीज लिखी हुई है, देखिए क्या है ये, थोड़ा सा ये ब्रीफ आइडिया मैं देता हूं कि आज हम करने में क्या वाले हैं। आज हम करने वाले हैं एक्टिव और पैसिव वर्ब का structure. Active voice passive voice आपने सुना होगा। हम ये नहीं सीखने वाले कि एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस को डिटेल में, वो वाली चीज नहीं है। वर्ब के तौर पे ये कैसे यूज होता है हम वो चीजें देखेंगे, ठीक है। इसका एक बाकायदा लेक्चर होगा बहुत बढ़िया, एक्टिव एक्टिव को पैसिव में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप वहां सिखाऊंगा। लेकिन यहाँ थोड़ा बहुत मुझे स्टेप की जरूरत पड़ेगी, वो चीजें भी मैं आप लोगों को यहाँ पर क्लियर करवा दूंगा। ओके, आओ जरा एक्टिव वॉइस में आज तक जितने हमने सेंटेंस किए हैं, आज मतलब कि जितना मैंने आप लोगों को वर्ब का बेसिक अब तक करवा दिया है, अब तक का जितना करवा दिया है, उसके अंदर मैंने जितने भी सेंटेंस यूज किए हैं वो सारे के सारे एक्टिव वॉइस में थे, सारे के सारे एक्टिव वॉइस में थे, कोई भी पैसिव में नहीं था। मैं बताऊंगा कि हम पैसिव में क्यों जाते हैं, क्या रीजन है मेरा पैसिव में जाने का, और क्या क्या स्टेप होते हैं पैसिव में जाने के, वो सारी चीजें हम डिस्कस करने वाले हैं। क्लियर? यहाँ पे एक बार इसको रफ कर देते हैं। ओके, देखो जरा, अब तक जितना मैंने आप लोगों को कराया वो एक्टिव वॉइस था, और मैंने आप लोगों को बार बार यह भी बताया है कि सब्जेक्ट कौन होता है। सब्जेक्ट होता है डूअर, सब्जेक्ट होता है डूअर। क्लियर? यहां पे ऑब्जेक्ट कौन होता है, ये एक्टिव की बात कर रहा हूं मैं। ऑब्जेक्ट कौन होता है, एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर। क्लियर? यहां पे ये एक्टिव के अंदर होता है, एक्टिव के अंदर ध्यान रखना। अभी पहचानना बताएंगे कि पैसिव को कैसे पहचानेंगे। पैसिव में क्या होता है, पैसिव में उल्टा होता है, पैसिव में उल्टा होता है। पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, इस चीज को ध्यान रखना, एक्शन का रिसीवर होता है। क्लियर? यहाँ पे जैसे मैंने लिखा भी हुआ है यहाँ पे, एक्टिव में, एक्टिव में, एक्टिव वॉइस के अंदर जो सब्जेक्ट होता है वो डूअर होता है, पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो रिसीवर होता है। थोड़ा मुझे ऐसे करना चाहिए था इनको, subject doer, subject receiver passive के अंदर, ये चीज ध्यान रखना। अब थोड़ा सा उल्टी करके बात, उल्टा करके बात बोलते हैं इस चीज को, समझो जरा। अगर मुझे, अगर मुझे सब्जेक्ट को, अगर मुझे सब्जेक्ट को डूअर बनाना है, अगर मुझे सब्जेक्ट को क्या बनाना है, डूअर बनाना है, तो मैं वॉइस कौन सी लगाऊंगा, एक्टिव, या कहूं मैं वर्ब कौन सी लगाऊंगा, एक्टिव।
अगर मुझे सब्जेक्ट को रिसीवर बनाना है तो मैं वर्ब कौन सी लगाऊंगा? पैसिव। क्लियर? वर्ब कौन सी लगाऊंगा? पैसिव। इस चीज को समझेंगे सर, हम कैसे जानेंगे कोई स्ट्रक्चर पैसिव में है या एक्टिव में, अभी उसके बारे में बात करेंगे। यहां देखिए, कोई भी सेंटेंस, कोई भी सेंटेंस एक्टिव में है या पैसिव में, इसकी पहचान कैसे होती है? ये देखिए, ये स्ट्रक्चर दे रखा है, ये स्ट्रक्चर दे रखा है। ये स्ट्रक्चर क्या कहता है? बी की फॉर्म प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये स्ट्रक्चर जब भी आप सेंटेंस में देखेंगे, जब भी आप सेंटेंस में देखेंगे वहां समझ जाना वो जो सेंटेंस है वो पैसिव में है। सर ये बी की फॉर्म कौन सी होती है? ये देखिए यहां पे लिखी है is, am, are, be, was, were, been, being. ये आठ फॉर्म जो होती हैं वो क्या करती हैं? बी की फॉर्म होती हैं। और जब भी इनके बाद क्या आ जाए, प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए, ये स्ट्रक्चर क्या बना देगा? ये पैसिव का स्ट्रक्चर बना देगा। पैसिव में स्ट्रक्चर का मतलब यहां पर जो सब्जेक्ट होगा, यहां पर जो सब्जेक्ट होगा उसके ऊपर एक्शन हो रहा होगा, वो एक्शन का रिसीवर होगा। इसका ध्यान रखना, वो एक्शन का रिसीवर होगा। क्यों ये बात बोल रहा हूं ना, इससे बहुत बढ़िया एरर मैं करवाने वाला हूं आपको, एकदम लॉजिक के साथ। इतनी चीज क्लियर हुई, फिर से देख लेते हैं इसको, एक बार रफ कर देते हैं सारा। देखिए एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है? डूअर होता है। पैसिव में सब्जेक्ट कौन होता है? रिसीवर होता है। इस चीज को ध्यान रखना है। पैसिव की पहचान क्या होती है? बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। सर बी की फॉर्म कौन सी होती है? ये देखिए बी की फॉर्म मैंने सारी लिख रखी है, आठ फॉर्म होती है बी की। क्लियर? आज तक जितना हमने देखा है इज, एम, आर के साथ हमने वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी वाले स्ट्रक्चर देखे हैं, लेकिन ये वाला एक स्ट्रक्चर जो होता है ना, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये जो बनाता है ये पैसिव बनाता है। ओके, इतनी चीज क्लियर होगी होगी। आओ जरा एक एग्जाम्पल के थ्रू समझो जरा। Amit broke the chair, Amit broke the chair. मैंने यहां पर अमित ही लिखना था, अजय गलती से लिख दिया मैंने, अमित यहां पे लिख लेना, ठीक है। अभी समझेंगे, एक, एक बार एक मिनट यहां पर करते हैं। अमित ब्रोक द चेयर, इस सेंटेंस को अगर मैं ब्रेक करने की बात करूं, इसका एक्सरे करेंगे, शुरुआत कैसे करते हैं? वर्ब से। ये रही वर्ब। फिर से सर वर्ब कैसे पहचानेंगे? वर्ब कैसे पहचानेंगे जिसकी तीन फॉर्म होती है? अब तो मुझे लगता है कि मैंने आप लोगों का बेसिक इतना करवा दिया, आप वो पहचान सकते हैं। या फिर ऐसे समझो जिसकी तीन फॉर्म होती है और जो एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे, भैया एक्शन को रिप्रेजेंट कर दे। क्लियर? यहाँ पे अमित ब्रोक द चेयर, इसमें वर्ब क्या है? देखिए ब्रोक, कैसे जाना? ब्रेक, ब्रोक, ब्रोकन, तीन फॉर्म होगी यहाँ पे। एक्शन क्या हो रहा है? तोड़ने का। क्लियर? यहाँ पे एक्शन क्या हो रहा है? तोड़ने का। किया किसने? अमित ने किया। किया किसने? अमित ने। तो ये बनेगा सब्जेक्ट, और ये क्या है? Noun. Noun में भी क्या है? प्रॉपर। क्लियर? यहां पे सर ये एक्टिव में है या पैसिव में? ये एक्टिव के अंदर है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है। यहां पर देखिए जरा, ये तो वर्ब की सेकंड फॉर्म है। सर मुझे नहीं पता ये वर्ब की सेकंड फॉर्म कैसे लगती है, उसको भूल जाओ तुम। अभी जितना कह रहा हूं ना उतना ध्यान रखो। मैं कह रहा हूं ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है ना यहाँ पे, ये वाला स्ट्रक्चर नहीं है, तो ये एक्टिव के अंदर है।
एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है? डूअर होता है। ये इस एक्शन का डूअर ये रहा सब अमित। क्लियर? यहाँ पे अमित ने तोड़ा, क्या तोड़ा अमित ने? चेयर तोड़ा। अमित ने क्या तोड़ा तोड़ा भैया? चेयर तोड़ा, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा, ये रिसीवर होगा ना एक्शन का, Noun है, कॉमन है। क्लियर? यहाँ पे the article होते हैं। इतनी चीज क्लियर होगी। ओके, अब इस सेंटेंस को, इस सेंटेंस को हम क्या बनाएंगे? हम पैसिव बनाएंगे। देखिए जितना हमने देखा हुआ है या सीखा हुआ है पैसिव एक्टिव के बारे में, मुझे लगता है कि बच्चों ने सुना हुआ जरूर होता है, और एक ये बात जरूर सुनी होती है कि एक्टिव के अंदर ये होता है ना, एक्टिव के अंदर ये, एक्टिव के अंदर ये होता है, इसको जब पैसिव में लेके जाना हो, इसके जब पैसिव में लेके जाना हो तो क्या करो भैया, जो एक्टिव में ऑब्जेक्ट होता है उसको पैसिव में सब्जेक्ट बना दो, और एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है उसको पैसिव में ऑब्जेक्ट बना दो, और यहां पर वो वर्ब लिख दो, ये वाला स्ट्रक्चर लिख दो। क्लियर? यहाँ पे ये बात हमने देखी हुई है। आज हम इसको बड़ी डिटेल से करने वाले हैं कि ये ऑब्जेक्ट नहीं होता यहां पर भैया, यहां अगर ऑब्जेक्ट लिख देंगे तो गड़बड़ क्या आ जाएगी। देखो जरा यहाँ पे एक बार यहां आते हैं, ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब होगी, ये ऑब्जेक्ट हो गया, इतनी चीज क्लियर। इसको मुझे एक्टिव से पैसिव में लेके जाना है, ये एक्टिव है, यहां लिखता हूं मैं, ये एक्टिव है, इसको मुझे किस में लेके जाना है? पैसिव में लेके जाना है, ये पैसिव है। अभी समझाऊंगा मैं ये कैसे आए हुए, आप बस सुनते चलो। इसको मुझे पैसिव में लेके जाना है। दो दो कंडीशन आपको ध्यान रखनी है, दो कंडीशन ध्यान क्या रखनी है, एक्टिव से, एक्टिव से पैसिव में जाते समय, एक्टिव से पैसिव में जाते समय आपको दो चीजें को ध्यान रखना है। पहली टेंस, पहली टेंस, टेंस चेंज नहीं होना चाहिए। सर मुझे टेंस के बारे में पता नहीं, अभी जितना बताऊंगा उतना ध्यान रखना। टेंस तो मैंने करवाया नहीं ना, तो मैं बहुत नॉर्मल से बाकायदा मैं बताऊंगा कि टेंस कौन सा है यहाँ पे, ठीक है। टेंस चेंज नहीं होने चाहिए, टेंस सेम रहना चाहिए। क्लियर यहाँ पे। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, मीनिंग चेंज नहीं होना चाहिए, मीनिंग भी वही सेम होना चाहिए। क्लियर हुआ? एक्टिव से पैसिव जाते समय ये दो चीजें बहुत ध्यान रखनी है, टेंस सेम होना चाहिए, मीनिंग सेम होना चाहिए। जरा देखो यहाँ पे अमित ब्रोक द चेयर, ये टेंस कौन से में है? ये है V2 लगा हुआ है, तो ये पास्ट सिंपल के अंदर है, पास्ट सिंपल के अंदर है। टेंशन मत लो कि सर मुझे नहीं पता पास्ट सिंपल का, मैं कह रहा हूं ना पास्ट सिंपल है, अभी मान लो पास्ट सिंपल है, मैं करवा दूंगा आप लोगों को जब हम टेंस पे जाएंगे, क्योंकि मुझे इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है ना यहाँ पे टेंस की, इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए मैं वो सारी डिटेलिंग मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ। ये चीजें मैं करवाऊंगा, बाकायदा रीजन दूंगा, पास्ट क्यों कहते हैं, फ्यूचर क्यों कहते हैं, हेल्पिंग वर्ब क्यों आती है, क्या चीजें होती है, बाकायदा बहुत बढ़िया सुंदर से आप लोगों को वो समझाऊंगा। अभी ये समझ लो ये V2 है और ये यहां पर है पास्ट सिंपल, पास्ट सिंपल हो गया, ठीक है, मेरी बात समझ में आ गई। अब टेंस क्या है हमारे सामने, पास्ट सिंपल। मीनिंग क्या है जरा देखो, Amit broke the chair, Amit ने चेयर तोड़ी थी, अमित ने चेयर तोड़ी थी, ओके, ये एक्टिव है। अब इसको पैसिव में लेके जाएंगे। पैसिव का रूल क्या है जो हमने पढ़ा हुआ है भैया, जो ऑब्जेक्ट होता है एक्टिव के अंदर, जो ऑब्जेक्ट होता है एक्टिव के अंदर उसको क्या बना दे, एक मिनट जरा मैं इसका कलर चेंज कर लें थोड़ा सा, एकदम सुंदर सुंदर फीलिंग आ जाएगी हमको भी। अरे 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 क्या कर रहे हो, हो जाओ हो जाओ, अरे यार एक मिनट एक मिनट, ये थोड़ा सा ना pointer pointer colour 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 का है इसका, अरे ये रहा ये रहा, <laughs> थोड़ा सा टाइम लग जाता है, ऐसे मेरे पास कोई शॉर्टकट की नहीं है वरना मैं उससे कर लेता। ओके आओ जरा, क्योंकि क्या है ना रेड रेड हो रहा है यहाँ पे, थोड़ा उसके ऊपर मैं मार्क करूंगा तो प्रॉब्लम हो रही है। तो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो यहाँ देखिए जरा ये ऑब्जेक्ट है, इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्टिव के अंदर सब्जेक्ट बना देंगे। तो देखिए जरा ये ऑब्जेक्ट है, ये पूरा पूरा ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट उठा के मैंने क्या रख लिया, यहाँ पे रख लिया, ये यहाँ पे पैसिव बनेगा, पैसिव में क्या जाएगा, ये सब्जेक्ट बन जाएगा। क्लियर यहाँ पे। अब जरा अमित, अमित हमने क्या देखते हैं, सब्जेक्ट होता है, सब्जेक्ट को उठा के पैसिव में ऑब्जेक्ट बना दो। तो रुक जाओ भैया, ये अमित को उठा के मैंने ये बना दिया यहाँ पे ऑब्जेक्ट। क्लियर। एक बार ये अमित ही समझ लो इसको, क्योंकि मेरे से गड़बड़ होगी, मैंने अमित एक जगह अमित लिख दिया, यहाँ अजय लिख दिया मैंने, तो मेरी मिस्टेक है, मेरी मिस्टेक है, ऐसा नहीं है कि सर ये कोई सेंटेंस तो है, वही सेंटेंस है, सेम टू सेम वही मिस्टेक है, बस नाम की गलती होगी मुझसे। ओके, ये अमित लिख लिया हमने यहाँ पे, इसको भी भूल जाओ एक बार, ठीक है, इसको भी भूल जाओ, ठीक है, ये दो चीजें भूल गई। अब जरा आओ, the chair was broken, Amit, ये ठीक है, हमने यहाँ पर क्या कर लिया, सब्जेक्ट था उसको क्या बना लिया यहाँ पे, ऑब्जेक्ट बना लिया यहाँ पे। समझ में आ गई, इतनी चीज क्लियर हुई। स्ट्रक्चर पे आओ जरा, यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या करना है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म रखनी है। पहले तो देखो यहाँ पे वर्ब, वर्ब कौन सी है, ये रही वर्ब ब्रोक, इसकी थर्ड फॉर्म क्या होती है, ब्रोकन, ये लगा दी हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म। इतनी चीज क्लियर होगी वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब हमारे पास रिक्वायरमेंट क्या रहेगी, इस बी की फॉर्म का रिक्वायरमेंट रहेगी। बी की फॉर्म हमें यहां पर रखनी है, बी की फॉर्म ऐसी रखनी है, जरा ध्यान रखना। देखो ये जो ब्रोकन है ना वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये टेंस डिसाइड नहीं करती है, ये टेंस डिसाइड नहीं करती है, इतना ध्यान रखना। ये टेंस डिसाइड नहीं करती तो लेकिन we to तो टेंस डिसाइड कर देती है, लेकिन वर्ब की थर्ड फॉर्म क्यों डिसाइड नहीं करती, क्योंकि रीजन ये होता है, ये पास्ट सिंपल, पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों के अंदर we three we three आ रही होती है। उसके साथ हम हैज हैव लगाते हैं, उसके साथ हम हैज हैव लगाते हैं, उसके साथ हम हैड लगाते हैं, तो इससे ये पता चलता है ना ये परफेक्ट होता है, ठीक है। अभी यही होता है ना सर, हमें नहीं पता सर ये क्या करवा रहे हो, थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन हो रही है, तो ये इसलिए मैं इसको रफ कर देता हूँ। क्लियर। अभी ये चीजें मत जाओ, ये समझो ये we three जो है ये टेंस नहीं बताती है। क्लियर, यहाँ पे टेंस नहीं बताती है, इसका जिक्र हम या फिर डिटेल से बहुत अच्छे से करेंगे। ये we three आ गई यहाँ पे, ओके। अब सर we three तो हमने लिख दी, वर्ब की थर्ड फॉर्म ने लिख दी। बी की फॉर्म, बी की फॉर्म वो रखनी है जो ये टेंस था ना वो टेंस बना दे, सेम टेंस था किसमें, पास्ट सिंपल में, तो we three की भी यहां पर भी ऐसी फॉर्म रखनी है हमें जहां पर पास्ट सिंपल ही बना दे। जरा यहां पर देखो जरा, क्या हम इज एम आर रख सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं रख सकते, बिल्कुल भी नहीं रख सकते, क्योंकि ये फर्स्ट फॉर्म होती है और फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट को बताती है, तो ये तो आ नहीं सकता। आओ जरा बीन रख दें, बीन तो भैया थर्ड फॉर्म होती है, बीन थर्ड फॉर्म होती है, ये भी नहीं आ सकता। अरे बीइंग वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी की हमें क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ पे, तो बच्चा ये।
ये होती है सेकंड फॉर्म, और सेकंड फॉर्म क्या बताती है? पास्ट बताती है, यानी ये पास्ट है, ये पास्ट है। अब यहाँ पर इतनी तो समझ मुझे लगता है कि बच्चे को होगी, वो जो है वो सिंगुलर के साथ और वर जो है वो प्लूरल के साथ आता है। चेयर क्या है? सिंगुलर है, तो इसके साथ क्या लगाऊंगा? वोज लगाऊंगा। क्लियर हुआ? यहाँ पे स्टेप ध्यान रखना है। सब्जेक्ट को हमने रखा इसके, सॉरी ऑब्जेक्ट को हमने रखा सब्जेक्ट की जगह। वर्ब क्या बना दी हमने? We three. Tense क्या था? सिंपल था, पास्ट सिंपल, उसकी जगह हमने रख दिया वोज। क्लियर? और ये देखो जरा, अब आओ जरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अमित को हमने यहां रख दिया एज ए ऑब्जेक्ट, जो हमने पढ़ा है, जो हमने पढ़ा है। ये बाय क्यों लगाते हैं अभी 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 क्लियर कराऊंगा, ये बाय क्यों लगाते हैं, क्या रीजन है बाय लगाने का। देखिए जरा, ये Noun है, प्रॉपर है, सेम वही चीजें तो है। ये Noun है, यहाँ पर ये चेयर, चेयर Noun है, कॉमन है, क्लियर, ये वही सेम टू सेम चीजें तो है। अब देखिए, the chair was broken Amit. अब अगर अमित को आपने ऑब्जेक्ट बना दिया, देखिए प्रॉब्लम क्या आती है, प्रॉब्लम क्या आती है, अगर आपने अमित को ऑब्जेक्ट बना दिया तो इससे प्रॉब्लम क्या आती है, मैं आपके सामने रख रहा हूं। देखिए जरा, ऑब्जेक्ट क्या काम करता है, ये सॉरी Noun क्या काम करता है। Noun जो है देखिए, सब्जेक्ट बनने का, ऑब्जेक्ट बनने का, प्रीपोजिशन ऑब्जेक्ट बनने का, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का और ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनने का, ये पांच काम करते हैं। ये चीजें मैं पढ़ा चुका हूं, पहले वाली Video देखिए, तब आप लोगों को पता चलेगा कि काम क्या करता है। फिर भी देखिए, अब जो Noun होता है वो पांच काम करता है सब्जेक्ट बनने का। एक एक करके डिस्कस करेंगे इस चीज को। क्या ये सब्जेक्ट बन सकता है अमित? देखिए, अगर अमित को आपने ऑब्जेक्ट बनाया तो प्रॉब्लम देखना क्या आएगी। अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट बनाया तो मैंने अभी यहां लिखा था ना, सॉरी मैंने रफ कर दिया, मैं यहां लिखता हूं। देखिए ऑब्जेक्ट कौन होता है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने जब क्लास ये स्टार्ट की थी तो मैंने आपको बताया था ऑब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन का रिसीवर होता है। अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट रखा, अगर आपने इसको ऑब्जेक्ट रखा तो ये तो एक्शन इसके ऊपर हो जाएगा भैया, ये इसके ऊपर हो जाएगा एक्शन। अमित, ये इस चेयर ने इस अमित को तोड़ दिया, मतलब ये बन जाएगा, गलत मतलब बन जाएगा। मतलब मतलब मुझे बनाना क्या है, ये जो एक्शन है मुझे इसके ऊपर करवाना है, इसके ऊपर एक्शन करवाना है। अब ऑब्जेक्ट रखोगे तो ऑब्जेक्ट की तो परिभाषा यही है ना कि मैं ऑब्जेक्ट बनूंगा तो मुझे क्या बनाओ, क्या कहते हैं, एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा। एक्शन का रिसीवर इसके अंदर, पैसिव के अंदर तो सब्जेक्ट होता है। इतनी चीज क्लियर। अब जरा देखिए, पांच काम करते हैं Noun सब्जेक्ट बनने का। क्या हम इसको सब्जेक्ट बना पाएंगे? बिल्कुल भी नहीं बना पाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी सब्जेक्ट आ चुका है। सर क्या एक ही सेंटेंस में एक ही सब्जेक्ट आएगा? ऐसा नहीं है। आप एक काम करिए ना, सब्जेक्ट और वर्ब का पेयर लगा दीजिए, तब एक बार और सब्जेक्ट लिख दीजिए। क्लियर? यहां पर कहां है पेयर, तो ये सब्जेक्ट नहीं हो सकता। ऑब्जेक्ट, अभी मैंने क्या कहा, अगर आप इसको ऑब्जेक्ट बनाते हो, अगर आप इसको ऑब्जेक्ट बनाते हो तो प्रॉब्लम ये आती है, ये एक्शन का रिसीवर बनने की कोशिश करेगा, इस ब्रोकन का रिसीवर बनेगा और क्या बनेगा, अमित को तोड़ा गया। भैया अमित ने चेयर तोड़ी है, ना कि अमित को तोड़ा गया है, तो ये ऑब्जेक्ट भी नहीं बनेगा। Preposition का ऑब्जेक्ट, इसको छोड़ते हैं एक बार। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, अरे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तब बनता है जब ये बी की फॉर्म, बी की फॉर्म यानी ये जो आठ फॉर्म होती है, जब ये मेन वर्ब का काम कर देती हैं तब आता है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी नहीं है। ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, अरे भैया पहले ऑब्जेक्ट तो लेके आओ ना, तभी ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनेगा। ऑब्जेक्ट आया नहीं, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहां से लगा देंगे? तो ये चार काम तो कर ही नहीं रहा, बचा एक। देखिए यही रीजन होता है कि यही रीजन होता है इसके पहले ये बाय प्रेपोजिशन लगाई जाती है, ये बाय प्रेपोजिशन लगाई जाती है, यही रीजन होता है क्योंकि ये बाय जो होती है ये होती है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद आते हैं उसके ऑब्जेक्ट, ये बनाएंगे हम प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्लियर? यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट बनाने से दिक्कत क्या है आपके सामने चीजें मैंने बता दी, इसलिए यहाँ पे बाय प्रीपोजिशन लिखनी पड़ती है। और मैंने आप लोगों को बार बार यह बात बोली है कि प्रीपोजिशन आएगी और प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट आएगा, और इनका और इनका किसी भी वर्ब से कोई भी लेना देना नहीं होता, ये जस्ट इंफॉर्मेशन ऐड करने के काम आती है। क्लियर? इस सेंटेंस का मीनिंग क्या हुआ? चेयर को तोड़ा गया अमित के द्वारा, यानी ये जो तोड़े जाने का काम था मुझे इस चेयर के ऊपर कराना था, एक्शन का रिसीवर बनाना था, तो यहां पर मैंने लिख दिया, यहां पे ये वाले स्ट्रक्चर को यूज कर लिया। इसमें सब्जेक्ट कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। क्लियर? इतनी सारी चीजें उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। मैंने अपना बेस्ट देने की कोशिश की है यहाँ पे, फिर भी अगर नहीं आया तो कमेंट है भैया, कमेंट सेक्शन ओपन रहता है, तो जाकर कमेंट करो, बताओ कि क्या चीजें समझ नहीं आई थी सर, दोबारा से बताओ, या फिर वीडियो तो भाई आप अनलिमिटेड बार मतलब बैक करके देख सकते हो, जितनी बार देख सकते हो, कोई भी इसके ऊपर चार्जेस नहीं है, कोई व्यूज काउंट नहीं हो रहे, बल्कि मेरे तो बढ़ ही रहे हैं। क्लियर? यहाँ पे तो शेयर कर देना, साथ ही साथ मैंने प्रमोशन भी कर दी। ओके, आओ भाई यहां पर आओ, मोहन प्लेज क्रिकेट, इसका मुझे पैसिव बनाना है। अभी क्या करना है आपको, ये Mohan broken it, Rahul वो सॉल्विंग द क्वेश्चन. अभी आप करना क्या है, अरे यार गड़बड़ होगी, यहाँ पर मोहन हैड या हैज कर देता हूं, मोहन हैज, हैज कर लो यहाँ पे, मोहन हैज ब्रोकन इट, गलती से देखिए मेरे, मेरी ही गड़बड़ होगी यहाँ पे, मोहन हैज ब्रोकन इट है यहाँ पे। क्लियर? यहाँ पे तो एक काम करना है, वीडियो पॉज करनी है। देखिए जो कह रहा हूं ना वो करना पड़ेगा, वरना ये जो चीजें आप टाइम इन्वेस्ट कर रहे हो ना, भले कहते हैं ना कि सर मेरे पैसे नहीं लग रहे, पैसे नहीं लग रहे तो मैं फ्री देख रहा हूं तो फ्री में मेरा कुछ नहीं जा रहा, जा रहा है भाई, आपका टाइम जा रहा है, प्रीशियस टाइम जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आप अगर अपना टाइम दे रहे हो तो जो मैं कह रहा हूं, अगर आपको ये चीजें सीखनी है तो जो कह रहा हूं वो करना पड़ेगा। वीडियो पॉज करिए, तीन ही सेंटेंस है, तीनों का आप पैसिव बनाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि एक्टिव में लिखे हैं, इनको पैसिव बनाइए। क्लियर? तो आप एक काम करिए, वीडियो को पॉज करिए। ओके, चलिए, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये वीडियो पोस्ट की होगी और आपने बनाने की कोशिश की होगी। अगर नहीं बनाने की कोशिश की है ना, फिर तो यार देखो मैं भाषण नहीं देना चाहता, मैं लेक्चर नहीं देना चाहता। आई थिंक आप इतने मैच्योर हो चुके हैं, आप अगर ये वीडियो देख रहे हैं, आप कॉम्पिटिटिव की तैयारी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि आप लोगों को जिम्मेदारी का एहसास है कि कितना मैच्योरिटी लेवल आप में आ चुका है। आप ये चीज समझ पाओ कि आपका टाइम खराब हो जाएगा। ओके, मैं भाषण नहीं दूंगा इसके ऊपर। आपने किया बहुत अच्छी बात, आप सीख के जाएंगे, नहीं किया तो आप ही जिम्मेदार हो उस चीज के। आओ जरा, मोहन प्लेज क्रिकेट, अगर मुझे इसको पैसिव बनाना है तो पहले तो इसको मैं ब्रेक कर लेता हूँ। मोहन क्या है यहाँ पे, एक मिनट, वर्ब से आते हैं। वर्ब क्या है यहाँ पे, प्लेज है, ये वर्ब होगी। मोहन क्या है यहाँ पे, सब्जेक्ट है। प्ले what cricket, ये ऑब्जेक्ट है। Noun है, फिर से बता देता हूँ, प्रॉपर है, Noun है, प्रॉपर है, क्लियर। इसको मुझे पैसिव में लेके जाना है, यहाँ पर मैं इसको पैसिव में लेके जा रहा हूँ, ध्यान रखना। अब मैं पैसिव बना रहा हूँ, इसका पैसिव बना रहा हूँ तो क्रिकेट को क्या लिख दूं, सब्जेक्ट बना दूं यहाँ पे, ठीक है। क्रिकेट को मैं अभी बताऊंगा मैं सर ये क्यों कर रहे हैं, एक्टिव से पैसिव जाने का रीजन भी बताऊंगा मैं, अभी रीजन पे भी आते हैं, क्लियर। क्रिकेट को मैंने क्या लिख दिया यहाँ पे, सब्जेक्ट लिख दिया। मोहन को क्या लिखेंगे, मोहन को लिखेंगे बाय Preposition का ऑब्जेक्ट। क्यों लिखेंगे, रीजन है ना, क्योंकि हमें ऑब्जेक्ट Preposition का बनाना है। अगर Preposition का ऑब्जेक्ट नहीं बनाया तो ये वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। यही बार बार कह रहा था मैं, Preposition आते हैं, Preposition के ऑब्जेक्ट आते हैं, उसका वर्ब से कोई लेना देना नहीं होता, यही रीजन होता है वो। यहां पर बहुत काम आती है वो चीजें, क्लियर। अब क्या करना है भाई, जो वर्ब है प्ले है उसकी थर्ड फॉर्म लिखनी है। क्या लिख देंगे यहाँ पे, प्लेड, प्ले प्लेड प्लेड, ये वर्ब की होगी थर्ड फॉर्म। अब सेंटेंस क्या होगा, ये सेंटेंस क्रिकेट प्लेड, यहाँ पे तो ऐसा हो जाएगा ना, क्रिकेट खेलता है, क्योंकि यहाँ पे तो एक्टिव बना हुआ है, तो हमें ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है, यहाँ पे बी की फॉर्म और रखनी पड़ेगी ताकि ये स्ट्रक्चर ऐसा बने कि ये जो काम है वो उसके ऊपर हो जाए, यानी इस एक्शन का रिसीवर ये सब्जेक्ट बन जाए। यहाँ पे कितनी चीज क्लियर होगी, ये Preposition है, ये Preposition का ऑब्जेक्ट है, ओके। यहां पर हमें ऐसा स्ट्रक्चर रखना है कि ये सेम टू सेम, एक तो बी की फॉर्म रखनी है और स्ट्रक्चर भी ऐसा बनाना है कि जो ये बना था किसमें, Tense में, ये है प्रेजेंट, प्रेजेंट सिंपल में, वो प्रेजेंट सिंपल ही रहे, Tense भी चेंज ना हो, मीनिंग भी चेंज ना हो, ध्यान रखो जरा। अब कौन सा लगाएं जरा देखो, प्लेज, ये क्या है, वर्ब की बेस फॉर्म, वर्ब की बेस फॉर्म क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है यानी सिंपल है, प्रेजेंट सिंपल है। प्रेजेंट सिंपल में जरा देखो जरा, प्रेजेंट सिंपल में क्या मैं वॉज वर लगा सकता हूं? अरे सर पागल हो गए हो क्या, ये तो पास्ट में आता है, ये नहीं आ सकता। बीइंग थर्ड फॉर्म होती है, नहीं आ सकता। बीइंग आईएनजी क्यों ऐड करेंगे हम, तो ये बच्चा भैया इज एम आर बी। अब जरा एक एक करके, आई के साथ एम आता है, आर प्लूरल के साथ आता है, बी अभी मैं डिस्कस नहीं करूंगा, ठीक है, एक बार इसको भूल जाओ। तो बच्चा क्या इज, तो यहां पर क्या आएगा, cricket is played by Mohan. Clear हुआ, स्टेप बाय स्टेप चीजों को सिखाया है मैंने। अब यहां पर इसका मीनिंग क्या हुआ, इसका मीनिंग क्या, मोहन क्रिकेट खेलता है, इसका मीनिंग क्या होगा, क्रिकेट मोहन के द्वारा खेला जाता है। सर हम कर क्यों रहे हैं ये चीजें कि मतलब एक्टिव से पैसिव जाने का रीजन ही क्या है कि आप तो कह रहे हो कि एक्टिव के अंदर और पैसिव के अंदर मीनिंग तो सेम ही रहता है, मीनिंग सेम रहता है, ठीक है, इसके अंदर Tense सेम रहता है, तो रीजन क्या है, क्या रीजन है इसके अंदर, हम ये माथापच्ची कर ही क्यों रहे हैं, हम ये सीख ही क्यों रहे हैं, जब सारी चीजें हो रही थी, इससे काम चल रहा था, तो ये फालतू का लफड़ा कर ही क्यों रहे हैं हम। ओके जरा समझो इस चीज को, देखो इसी सेंटेंस को समझा देता हूं। Mohan cricket, Mohan plays cricket, Mohan cricket खेलते हैं। अब क्या है, इसको समझना, सिनेरियो दे रहा हूं आप लोगों को। आपके मोहल्ले में, आपके मोहल्ले में मोहन रहता है, मोहन रहता है और वो क्रिकेट खेलते हैं, ठीक है, आपके मोहल्ले में ऐसा है। अब थोड़ा सा सिनेरियो एकदम ऐसे समझो कि मैंने पहले ही बता दिया, ये थोड़ा मजा किरकिरा कर दिया ऐसे समझो, ठीक है। एक बंदा है आपके सामने, अब मैंने पहले बता दिया, वो मुझे नहीं बताना था, बाय मिस्टेक मैंने गलती से वो बोल दिया, क्लियर, वो भूल जाओ, ऐसा समझो। मैं एक सिनेरियो दोबारा से नया सिनेरियो तैयार करते हैं कि समझो आपके मोहल्ले में एक बंदा है, ठीक है, यहाँ पे लिख दिया मैंने बंदा, ये बड़ा बंदा, वो क्रिकेट खेलता है, वो क्या खेलता है, वो क्रिकेट खेलता है, क्लियर। यहाँ पे अब आपको पता है भाई साहब वो क्रिकेट खेलता है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, कौन खेलता है, मोहन खेलता है, यानी वो बंदा खेलता है, आपके लिए इंपॉर्टेंट वो बंदा है। देखिए आप फोकस एक इंसान के ऊपर करते हैं, यार देखिए यार मोहन क्रिकेट खेलता है, यार मोहन समझो यार मोहन को एकदम डफर इंसान था, उससे तो बैट पकड़ा ही नहीं जाता था, ऐसा समझो मोहन तो इतना डफर था उसको पता ही नहीं होता था क्रिकेट, लेकिन आज मोहन क्रिकेट खेलता है। तो क्रिकेट तो आप जानते हो क्रिकेट क्या है, लेकिन आप उस बंदे से हैरान हो कि यार मोहन खेल रहा है, यार कैसे मोहन खेल रहा है यार, उसको तो बैट पकड़ना नहीं आता। तो आपके लिए मेन आइडिया फोकस किसके ऊपर जाएगा, उस बंदे के ऊपर जाएगा, उस सब्जेक्ट के ऊपर जाएगा। ध्यान रखना, सब्जेक्ट फोकस लाता है, सब्जेक्ट के ऊपर आपका मेन आइडिया, सेंट्रल आइडिया जिसके बारे में बात की जा रही है वो चीज होती है। यहां पर आप देखेंगे ना तो इंपॉर्टेंट है, ये सब्जेक्ट है, इसके बारे में बात हो रही है, मोहन क्रिकेट खेलता है, इंपॉर्टेंट ये नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है, मोहन क्रिकेट खेलता है। क्लियर, यहाँ पे ये चीज समझ में आई। अब क्या होता है, मोहन के बारे में आप जानते हो कि यार मोहन तो खेलता रहता है, मोहन तो खेलता रहता है, लेकिन आपके मोहल्ले में क्रिकेट कोई नहीं खेलता। लेकिन अब इंपॉर्टेंट किस पे आ जाएगी, इस क्रिकेट के ऊपर। यार क्या खेलता है यार मोहन, क्रिकेट खेलता है यार, वो क्रिकेट खेलता है। तो आपकी फोकस, आपका मेन आइडिया, आपका सेंट्रल आइडिया वो क्रिकेट बन जाएगा, लेकिन उसको आपको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा, तभी वो मेन आइडिया और फोकस आइडिया में आ पाएगा। क्लियर? यहां पर ऑब्जेक्ट बना हुआ था, इसको सब्जेक्ट बनाना है मुझे, इसको सेंट्रल आइडिया में लेके जाना है, इसके बारे में बात करनी है, इसको हाईलाइट करना है, किसको, इस ऑब्जेक्ट को, इस ऑब्जेक्ट को ये हाईलाइट करना है, मेन आइडिया बनाना है, सेंट्रल आइडिया बनाना है, फोकस डालना है, तो इसको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। और अगर इसको सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा तो ये हेल्प करता है पैसिव। समझ में आया? एक्टिव में हम जो देख रहे हैं उसके अंदर तो देखिए, एक्टिव में जो डूअर होता है उसके ऊपर फोकस हो रहा होता है, उसके ऊपर फोकस हो रहा होता है कि भैया ये करने वाला है, लेकिन ऑब्जेक्ट इसके ऊपर होता है कि हमें इस ऑब्जेक्ट के ऊपर भी तो फोकस करवाना होता है ना यार, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस करवाना है, इस ऑब्जेक्ट के ऊपर फोकस कराना है, तो ये हेल्प करता है हमारा पैसिव स्ट्रक्चर। क्लियर हुआ? ओके, अगर हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो भाई एक काम करेंगे, आपके सामने वीडियो रखी हुई है, आप पीछे जाके फिर से देख सकते हैं। क्या जैसे मैंने कहा ना, अनलिमिटेड व्यूज है, मेरे व्यूज बढ़ जाएंगे, कुछ सब्सक्राइबर भी बढ़ जाएंगे <laughs> तो अपना भी कुछ काम चल जाएगा, अपनी भी मोटिवेशन हो जाएगी, ऐसा समझ लो। क्लियर? यहाँ पे इतनी चीजें क्लियर होती हैं। ओके, अगली कहानी पे आते हैं हम। अगली कहानी क्या है, देखिए मैं कोशिश करूंगा कि एक ही, एक ही वीडियो के अंदर आप लोगों का ये कॉन्सेप्ट क्लियर करा दूं, क्योंकि मैं इसके ऊपर ज्यादा लेंथी नहीं जाना चाहता। मैं कोशिश कर रहा था कि चार वीडियोस जो हैं वो इसके अंदर बनेंगे, लेकिन मैं तीन वीडियोस के अंदर आपको करा देता हूं।
आओ जरा, क्योंकि ले, लय बन जाती है ना, वो प्रोसेस टूट जाता है, वो प्रोसेस नहीं टूटने देना चाहता। इसके ऊपर आते हैं, मोहन हैज ब्रोकन, ब्रोकन है यहाँ पे ध्यान, हैज है यहाँ पे ध्यान रखना, Mohan has broken it, verb क्या है, ये रही ब्रोकन, ये रही वर्ब, हैज क्या है यहाँ पे, यहाँ लिख रहा हूं हेल्पिंग वर्ब, तो ये क्या है, मेन वर्ब है, ये मेन वर्ब है, क्लियर। मोहन क्या है, मोहन है यहाँ पे सब्जेक्ट, Noun है, प्रॉपर है। मोहन ब्रोकन what, क्या तोड़ा उसने, इट तोड़ा, ये Pronoun है, ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा यहाँ पे, क्लियर। यहाँ पे अब इसका मुझे क्या बनाना है, अब मुझे बनाना है इसका पैसिव, अब मुझे इसका पैसिव बनाना है। जो पहला स्टेप क्या है, पहला स्टेप ये है, जो ऑब्जेक्ट था, जो ऑब्जेक्ट था उसको क्या बना देंगे, उसको सब्जेक्ट बना देंगे, इट, ये बन गया आपके सामने सब्जेक्ट, ये बन गया आपके सामने सब्जेक्ट। और जो एक्टिव में सब्जेक्ट था, जो एक्टिव में सब्जेक्ट था उसको क्या बना देंगे, उसको बना देंगे बाय प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, बाय मोहन, ये रहा प्रेपोजिशन और ये प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, क्लियर। यहाँ पे ये चीज होगी। और जो वर्ब थी, क्या करना है अपने को, वर्ब का हमने क्या करना है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये वाला स्ट्रक्चर लेके आना है, तो वर्ब की थर्ड फॉर्म रखेंगे यहाँ पे। वर्ब की थर्ड फॉर्म जरा देखो यहाँ पे वर्ब क्या है, ब्रोकन, यही वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो यही रख देंगे, सेम टू सेम ब्रोकन, यही रख देंगे हम ब्रोकन, ओके। यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। अब क्या रखें, स्ट्रक्चर क्या था इसके अंदर, टेंस क्या था, टेंस था ये present, present perfect, present perfect, present perfect की पहचान ये देखिए, ये रहा हैज है, हैज है। अभी एक चीज मैं बता देता हूं, देखिए हैज, हैव और हैड, हैज हैव हैड, जब भी ये सेंटेंस में आएंगे एज ए हेल्पिंग वर्ब, तो इनके बाद क्या आती है, हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ये ध्यान रखना है इसका, ठीक है। इसको कर लेंगे, अभी बता रहा हूं ना मैं, ये है कि यार देखो एक Video में मैं इतनी सारी चीजें नहीं दे सकता क्योंकि कंफ्यूजन हो जाती है ना, ये भी बताओ वो भी बताओ चीजें, तो वो कंफ्यूजन हो जाती है। मैंने एक आप लोगों के लिए बेस तैयार कर रखे हैं, स्टेप बाय स्टेप मुझे क्या चलना है, कैसे करना है, वो चीजें कर रखी है। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ करवा दिया तो करवाऊंगा नहीं, अरे बकायदा करवाऊंगा इन चीजों का। अभी ये बताया ना कि हैज हैव के बाद क्या आता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है जब ये हेल्पिंग वर्ब होती है, मेन वर्ब भी बनती है ये, उसके बारे में डिस्कस करेंगे कि मेन वर्ब होती है तो ये क्या होता है। आई थिंक मैंने ये चीजें करवा दी हैं कि मेन वर्ब क्या होती है, तो फिर भी अगर नहीं करवाई तो मैं करवाऊंगा, फिर से रिपीट होगा, ऐसा नहीं है। तो हैज हैव हैड आएंगे, जब भी ये हेल्पिंग वर्ब बनेंगे तो क्या बनेंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म इनके बाद आनी ही आनी है, क्लियर। अब यहां पर देखो, it has broken, Mohan has broken it, तो यहां पर भी मुझे प्रेजेंट परफेक्ट चना है, तो यहां पर मैंने बनाया हैज लिख दिया क्योंकि मुझे प्रेजेंट परफेक्ट चाहिए ना। इट है, इट के साथ हैज आता है, सिंगुलर है, इसके साथ सिंगुलर चाहिए मुझे यहाँ पे, ओके। अब आओ जरा, it has broken it, it has broken by Mohan, अगर मैं ये रख दूं, ये तो हेल्पिंग वर्ब होगी, ये मेन वर्ब होगी यहाँ पे, अगर मैं ये रख दूं तो मुझे एक चीज बताओ जरा, क्या ये स्ट्रक्चर, क्या ये सेंटेंस पैसिव में चला गया क्या? सर पैसिव की पहचान तो आपने बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म बता रखी है, तो यहां पर कहां है बी की फॉर्म? हैज तो हेल्पिंग वर्ब होती है, ये बी की फॉर्म तो होती है नहीं, तो कहां है बी की फॉर्म? बी की फॉर्म तो यहां लगानी पड़ेगी ना। अब यहां पर ना मुझे लगता है कि थोड़ा सा मुझे कलर चेंज करना पड़ेगा क्योंकि राइट कर लेते हैं। यहाँ पर हमें बी की फॉर्म रखनी पड़ेगी। बी की फॉर्म कौन सी रखेंगे, जरा आओ। बी की फॉर्म हमारे सामने क्या देखी थी, is am are be, was were been being, कौन सी रखें? क्या कभी हैज के साथ, क्या कभी हैज के साथ इज एम आर लगते हुए देखा है? इज एम आर लगते हुए देखा? अरे नहीं देखा, तो इज एम आर का तो सवाल ही नहीं उठता। क्या हैज के साथ आप वॉज वर लगा सकते? अरे सर पागल हो गए हो क्या, इतना तो हमको पता ही है, ये तो आएंगे भी नहीं, तो ये नहीं होगा। और जिनको नहीं पता है तो don't worry, घबराना नहीं है, मैं बैठा हूं करवाने के लिए, ठीक है। इतना समझ लो, हैज के साथ इज एम आर तो आएंगे नहीं, वॉज वर आएंगे नहीं, हैज के साथ आएगा ये बैठा बीन, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म होता है, ये इसको सेटिस्फाई करने के लिए आएगा, क्योंकि मुझे बी की फॉर्म तो यहाँ रखनी ही रखनी है, और ऐसी बी की फॉर्म रखनी है कि देखो ना तो इसका मीनिंग चेंज होना चाहिए और ये वाला स्ट्रक्चर भी बना दे, ये ध्यान रखना है। तो यहां पर मेरे पास एक ही शब्द बचता है, इस हैज के साथ तो मुझे बीन रखना पड़ेगा, क्योंकि ये कहेगा कि मेरे लिए वर्ब की थर्ड फॉर्म लेके आओ। अगर आप कहोगे सर वर्ब की थर्ड फॉर्म तो ये रही, मैंने कहा अगर आप इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म इसके लिए मान रहे हो तो ये जो है ये तो एक्टिव का एक्टिव में रह गया, पैसिव में तो नहीं गया ना, रीजन यही होता है। तो यहाँ पर बीन मुझे लगानी पड़ेगी, ये भी हेल्पिंग वो भी होती है, हेल्प करने के लिए आ रही है, इसको जो होता है इसको सेटिस्फाई कर देती है। ये कह रहे हैं ना कि हैज हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आए, तो ये लो भैया हमने हैज हैव के बाद इसकी वर्ब की थर्ड फॉर्म बना दी, और ये जो थी ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव वाला हमने स्ट्रक्चर बना दिया, बीन हमने रख दिया, बी की फॉर्म ऐसे रखनी थी ताकि हम जो है ये देखिए बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म उसको पैसिव बना सकें, और इसके लिए ये वाला स्ट्रक्चर देखिए जरा, हैज हैव के बाद हमने वर्ब की थर्ड फॉर्म रख दी। देखिए कितना बढ़िया काम कर दिया इस बीन ने, दोनों चीजों को सेटिस्फाई कर दिया, हैज को भी सेटिस्फाई कर दिया, इस ब्रोकन के लिए बी का काम करके इसने पैसिव को भी सेटिस्फाई कर दिया। क्लियर यहाँ पे ये चीजें थी यहाँ, I hope so ये सेंटेंस क्लियर हुआ होगा। आओ जरा लास्ट सेंटेंस बचता है, Rahul was solving the question, Rahul was solving the question यहां करते हैं, राहुल वॉज सॉल्विंग, सॉल्विंग क्या होगी, हेल्पिंग वर्ब होगी, ओह सॉरी मेन वर्ब होगी, वॉज हेल्पिंग वर्ब होगी। ये सॉल्विंग का काम कर कौन रहा है, राहुल कर रहा है, तो ये क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा, Noun है, प्रॉपर है। सॉल्विंग what, solving question, ये क्या बनेंगे, ऑब्जेक्ट बनेंगे, Noun है, कॉमन है। क्लियर यहाँ पे, यहाँ पर फिर से ये Pronoun है, ध्यान रखना है, ये Noun है, प्रॉपर है, ये वही है चीज जो मैंने वो लिख चुका ना, वही का वही सेम टू सेम, ध्यान रखना है इस चीज को। ये भी Noun है, प्रॉपर है, क्योंकि खेल एक पर्टिकुलर खेल का नाम हो गया। अब जरा ये सेंटेंस समझ में आया, अब इसको मुझे पैसिव में लेके जाना है, जरा पैसिव में लेके जाएंगे जो ऑब्जेक्ट होता है उसको क्या लिख दें, अरे जगह ही नहीं बची, कहाँ लिखें, चलिए यहीं लिखने की, एक मिनट एक मिनट मैं रफ कर रहा हूँ, आपने लिख लिया होगा उम्मीद करते हैं। अच्छा तो मैं ये रफ कर दे रहा हूँ यहाँ पे, ओके, क्योंकि मुझे यहाँ पे लिखना है, ये हटा दे रहा हूँ मैं, ये सारा हटा दे रहा हूँ, ये तो ये सेंटेंस रहने दे रहा हूँ, ये भी हटा दे क्या, हाँ चलिए चलिए ओके। आओ जरा, राहुल वो सॉल्विंग द क्वेश्चन, इसमें जो ऑब्जेक्ट है उसको क्या बना दे, उसको सब्जेक्ट बना दे, द क्वेश्चन.
द क्वेश्चन. और जो यहाँ पर सब्जेक्ट था उसको क्या बना दें, बाय प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना दें। बाय क्या होगी, प्रेपोजिशन, ये सब्जेक्ट, ये द क्वेश्चन क्या बनेंगे, सब्जेक्ट बनेंगे। ये बाय प्रेपोजिशन लगा दी, बाय प्रेपोजिशन लगा दी। इसके बाद राहुल इसका ऑब्जेक्ट रख देंगे, राहुल क्या बनेगा, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनेगा। Noun है, प्रॉपर है, Noun है, कॉमन है। क्लियर यहाँ पे? ओके, जो VERB है उसको क्या बना दे, VERB की थर्ड फॉर्म बना देते हैं। सोल, सोल्ड, सोल्ड, VERB की थर्ड फॉर्म ये बना दी, ये VERB की थर्ड फॉर्म है। ओके, अब ये स्ट्रक्चर यानी ये टेंस किसमें था, ये था पास्ट। देखिए पास्ट है, इसके साथ आईएनजी लगा हुआ है तो पास्ट कॉन्टिन्यूअस, पास्ट कॉन्टिन्यूअस, तो इसमें भी पास्ट कॉन्टिन्यूअस जाना चाहिए, ध्यान रखना पास्ट कॉन्टिन्यूअस जाना चाहिए। द क्वेश्चन पास्ट में तो पास्ट में चला जाएगा वोज। तो देखिए अब बच्चा यही करेगा, सर ये रही बी की फॉर्म, ये रही VERB की थर्ड फॉर्म, सर ये बंद हो गया, सर ये पैसिव में तो बन गया। मैंने कहा बिल्कुल बिल्कुल बन गया पैसिव में, लेकिन यहां पर क्या था, पास्ट कॉन्टिन्यूअस था, ये पास्ट कॉन्टिन्यूअस नहीं है, ये पास्ट सिंपल है। कैसे किया सर, देखो जरा, अगर आप इसको एक्टिव में लेके जाते हो, इसको एक्टिव में लेके जाते हो तो ये एक्टिव पता है क्या है इसका, एक्टिव है Rahul, Rahul sold the questions, Rahul sold the question, ये है, इसका बना हुआ है, द क्वेश्चन वो सोल्ड बाय राहुल, इसका बना हुआ है, इसका नहीं बना हुआ। अगर आप इस पैसिव को एक्टिव बनाते हो तो एक्चुअल में एक्टिव ये निकल के आता है, लेकिन हम बना किसका रहे थे, हम तो इसका बना रहे थे, राहुल वो सॉल्विंग द क्वेश्चन, ये बना रहे थे। तो अब क्या करें, कुछ तो गड़बड़ होगी ना, गड़बड़ क्या होगी, ये आईएनजी, देखो मीनिंग जाना नहीं चाहिए, मीनिंग नहीं जाना चाहिए, आईएनजी तो आईएनजी चाहिए हमें यहाँ पे। अब आईएनजी के लिए देखो जरा, आईएनजी के लिए क्या करें यहाँ पर, मुझे लगता है ये पहचान जाएगा बच्चा, बीइंग लगाएंगे यहाँ, क्लियर यहाँ पे, तो यहाँ क्या लगेगा, being, the question was being sold by Rahul. Clear हुआ यहाँ पे, उम्मीद करता हूं ये चीज आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ओके, ये अपना क्लियर होता है। अब यहां पर मैंने आप लोगों का एरर दे रखे हैं, अब एरर आ रहे हैं, इसके बाद तो बहुत बढ़िया एरर कराऊंगा, ये तो बिल्कुल बेसिक है, ऐसा समझो बिल्कुल बेसिक है ये। अभी इसके बाद तो एकदम बढ़िया लेवल का, ये समझाने के बाद ये तो एक तरीके से तैयार कर रहा हूं क्योंकि मुझे इसके ऊपर लेके जाना है, ये इसके ऊपर लेके जाना है, तो ये तैयार कर रहा हूं। तो जरा देखो एरर क्या करेंगे, अरे कहां गया ये रहा, this gift sent by Anil, गड़बड़ क्या है जरा देखो, गिफ्ट होगी सब्जेक्ट, दिस इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेट करने वाला एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव बोलते हैं, सेंट मेन VERB होगी, बाय प्रीपोजिशन होती है, प्रीपोजिशन के बाद प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये सेंट VERB ये एक्टिव में है पैसिव में, भैया ये सर सेंटेंस जो है, ये स्ट्रक्चर जो है वो एक्टिव में लगा हुआ है, तो एक्टिव में ये सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है, ध्यान रखना है, एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। तो ये सेंट VERB का काम करेगा कौन, ये गिफ्ट करेगा। तो इसका सेंटेंस मतलब हुआ ये गिफ्ट भेजा, ये गिफ्ट भेजा, यानी गिफ्ट किसी को भेज सकते हैं। सोचो जरा, गिफ्ट किसी को भेज सकते हैं, यानी भेजने का काम गिफ्ट करेगा, गिफ्ट किसी को भेजा, गिफ्ट किसी चीज को भेज देगा या गिफ्ट को भेजा जाएगा, ऑब्वियसली गिफ्ट को भेजा जाएगा। यानी ये जो सेंट होने का काम इस गिफ्ट के ऊपर होना था, अरे गिफ्ट को भेजा जाएगा। तो ये काम इसके ऊपर होना था। तो स्ट्रक्चर मुझे कैसे चला है, मुझे ये जो सब्जेक्ट है मुझे डूअर चाहिए था, रिसीवर चाहिए था, डूअर थोड़ा ना चाहिए था, तो रिसीवर चाहिए था। तो यहां पर मुझे स्ट्रक्चर क्या लगाना था, पैसिव लगाना था, लगा क्या हुआ, एक्टिव लगा हुआ। तो क्या करेंगे, this gift, this gift was sent by Anil, this gift was sent by Anil. Sir was ही क्यों लगाया, वॉज क्यों लगाया, इज भी तो लगा सकते हैं ना, this gift is sent by, बिल्कुल लगा सकते हैं। अरे इज छोड़ो, हैज भी लगा सकते हो, हैज भी लगा सकते हो, this gift has sent by Anil, ये भी लगा सकते हो। सर ये क्यों नहीं लगाया, जरा देखो यार, इस चीज को समझाता हूं मैं। यहां पर आप ये वर्ब देखेंगे, अगर आपने इसको समझने की कोशिश की हो तो ये वर्ब तो आप एक तरीके से we to लोगे। एक बार अभी आपने एक्टिव के तौर पे आप इसको देखो तो ये सेंट जो है वो वर्ब की we to, verb की सेकंड फॉर्म मान जाएगी। अब ये जो लिखने वाला था वो उसको क्या लिखना था, ये स्ट्रक्चर जो था वो उसको ये इस गलती से ये पता चल रहा है कि वो इंसान इसको पास्ट में ले जा रहा था, पास्ट की बात थी उसकी। ये सेंट जो है यही बताएगी, वर्ब की सेकंड फॉर्म बता रही है। देखिए हमें एरर कैसे करना है, देखिए इज भी सही है, हैज भी सही है, बिल्कुल सही है, कोई गड़बड़ नहीं है, लेकिन इस वर्ब को हमें पहली नजर में ऐसे ही देखना है कि यहां पर अगर सेंड लिखा होता ना, अगर सेंड लिखा होता तब हम इसको is send करते, लेकिन ये सेंट वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी हुई है तो इसलिए हम इसको वॉज सेंट करेंगे। इस वर्ब से ही हम पता करेंगे कि we to की कहने की कोशिश कर रहा था या we three की कहने की कोशिश कर रहा था। इतनी चीज क्लियर। देखिए कोई इंसान एरर जो दे रहा है यहाँ पे वो we three तो सीधा लिख के देगा नहीं, <laughs> इतना समझना, वो we three यहाँ पे लिखेगा नहीं, यहाँ पर वो है वो we to लिखी थी उसने, गड़बड़ यही होगी वो पास्ट बताने की कोशिश कर रहा है, आपको कोई ना कोई हिंट दे के छोड़ेगा, ये हिंट ही तो है, ये पास्ट बता रहा था, ये पास्ट बता रहा था, इसलिए यहाँ पर वॉज सेंट इसको पास्ट में ही देना पड़ा। अगर वो इसको प्रेजेंट में करता तो यहाँ पे सेंड लिखा होता, S C N D send लिखा होता, तब ये बच्चा समझ आता ये बात तो प्रेजेंट की हो रही है, प्रेजेंट की हो रही है तो इसको is sent करता वो। क्लियर यहाँ पे ये हिंट मिलेंगे आप लोगों को, टेंशन ना लो, जैसे ये हिंट मिल गया। ओके आगे आओ जरा अगले सेंटेंस में, समझ में आया ना गड़बड़ क्या है। अगला सेंटेंस में देखो, Sumit was sent this gift, Sumit was sent this gift, Sumit हो गया यहाँ पे, एक मिनट, दिस हो गया, क्या बनेगा यहाँ पे, एडजेक्टिव, डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव, ये होगी हेल्पिंग, ये होगी मेन वर्ब, ये होगी मेन वर्ब, ये होगी हेल्पिंग वर्ब। यहाँ पर जरा देखिए, ये बी की फॉर्म, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म आई, ये काम किसके पूरा, क्योंकि पैसिव का स्ट्रक्चर है, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पैसिव का स्ट्रक्चर है, और पैसिव में सब्जेक्ट कौन होता है, एक्शन का रिसीवर होता है। तो ये सेंट होने का काम अमित को हो गया, सुमित को हो गया, यानी सुमित को भेज दिया, सुमित को भेजा गया, मतलब सुमित को पैक किया गया और सुमित को गिफ्ट के पास भेज दिया गया। ऐसा था क्या? ऐसा तो नहीं ना, सुमित ने भेजा है गिफ्ट को भैया, इसको डूअर बनाना पड़ेगा हमको, इसको डूअर बनाना पड़ेगा, इसको डूअर बनाना पड़ेगा, तो ये जो हैज है वोज है इसको काटना पड़ेगा, और ये सेंट जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं, यहाँ पर वर्ब की थर्ड सेकंड फॉर्म कहलाएगी, और यहाँ पर ये गिफ्ट जो है इस वर्ब का रिसीवर बन जाएगा। क्लियर यहाँ पे? तो ये गड़बड़ थी।
हो गया। अगला स्ट्रक्चर देख लेते हैं, अगला सेंटेंस देख लेते हैं जो एरर है इसके अंदर। That letter, that letter has delivered by the postman. That letter, देखिए जरा, ये होगी मेन वर्ब, ये होगी हेल्पिंग वर्ब, ये होगी लेटर सब्जेक्ट, that इसके ऊपर इशारा करने वाला adjective, demonstrative adjective, by preposition, और ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट the article होता है। इतनी चीज क्लियर यहाँ पे। अब जरा देखो ये ये जो स्ट्रक्चर है वो किसमें, एक्टिव में या पैसिव में? सर ये एक्टिव के अंदर है, और एक्टिव में सब्जेक्ट होता कौन है? एक्टिव में सब्जेक्ट होता है सब्जेक्ट, ओ, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो होता है एक्शन का डूअर। क्लियर, एक्शन को करने वाला। अब यहां देखो लेटर ने डिलीवर कर लिया किसी को क्या, या लेटर को, लेटर को डिलीवर किया गया। देखो जरा, लेटर डिलीवर करेगा किसी चीज को या लेटर को डिलीवर किया जाएगा? अरे सर लेटर को डिलीवर किया जाएगा, तो यानी ये जो एक्शन है, ये जो एक्शन है वो इसके ऊपर होना चाहिए नहीं होना चाहिए? अरे ये जो एक्शन है मुझे इस सब्जेक्ट को इसका रिसीवर बनाना है नहीं बनाना? सर बनाना पड़ेगा, क्योंकि तभी इसके ऊपर एक्शन होगा ना। तो अगर मुझे इस सब्जेक्ट को रिसीवर बनाना है इस एक्शन का, तो मुझे वॉइस कैसी लगानी पड़ेगी? मुझे वॉइस लगानी पड़ेगी सर पैसिव की। तो यहां पर क्या लगाना पड़ेगा? हैज बीन। यहां क्या लगाना पड़ेगा? हैज बीन, हैज बीन लगाना पड़ेगा। The letter, that letter has been delivered by the postman. Clear यहां पे? ओके, यहां पर आइए जरा अगले सेंटेंस पे चलिए। अगला सेंटेंस है romantic song is singing by, romantic song is singing by mister Gupta. Romantic, romantic जो इस सॉन्ग को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया। क्लियर, यहाँ पे सॉन्ग यहाँ पे सब्जेक्ट हो गया, इज यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब होगी, सिंगिंग यहाँ पे मेन वर्ब होगी, बाय प्रीपोजिशन होगी, मिस्टर गुप्ता इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। क्लियर यहाँ पे? ओके, अब जरा देखो, एक रोमांटिक सॉन्ग किसी चीज को गा सकता है। <laughs> अरे एक्टिव में रखा हुआ ना, एक्टिव में, क्योंकि यहाँ पे बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म तो है नहीं। देखो बी की फॉर्म तो है लेकिन वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है। ध्यान रखना, मैं कह रहा हूं कि बी की अकेली फॉर्म से नहीं बनेगा, अकेली वर्ब की थर्ड फॉर्म से पैसिव नहीं बनेगा, इन दोनों के जमा होने से या सम होने से पैसिव बनेगा। एक से काम नहीं चलेगा, दोनों का होना बहुत जरूरी है। तो यहां पर एक है लेकिन ये एक्टिव में है, पैसिव में नहीं है, ध्यान रखना। तो ये is singing, यानी इसका मतलब हुआ रोमांटिक सॉन्ग गा रहा है भैया। एक, एक गाना कैसे कोई चीज, गाना कैसे कोई अपने आप को गा सकता है? गाने को तो गाया जाएगा ना, सिंपल सी बात है। तो यानी सिंगिंग होने का काम इस गाने के ऊपर होगा, थोड़ा ना सॉन्ग कोई गाना गा लेगा, ऐसे तो पॉसिबल तो नहीं है ना। तो ऐसी चीज पॉसिबल नहीं है। सिंगिंग होने का काम मैंने जो लगता है ज्यादा ही गिचपिच गिचपिच कर दिया। तो ये सिंगिंग होने का काम जो है वो इस सॉन्ग के ऊपर होना है। तो यानी इस सॉन्ग को इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा, इस सॉन्ग को इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा। तो क्या कर रहे हैं भैया, इसको पैसिव में लेके जाएंगे। पैसिव में ही तो होता है ना सब्जेक्ट, पैसिव में जो होता है वो सब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, एक्शन का रिसीवर होता है। देखिए जरा यहां पर क्या लिखेंगे फिर हम, is singing है यहाँ पे। मैं एक बार ये ये सारा एक बार रफ कर देता हूं मैं।
ये सारा मैंने रफ कर दिया, क्लियर, ओके। तो ये इज सिंगिंग है तो इसको क्या करेंगे, is being sung, is being sung by mister Gupta, ये करना था हमने। ये थे एरर। उम्मीद करता हूं ये जो सारी चीजें आप लोगों को करवाई हैं मैंने, वो आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। ओके, अब हमें करना है ये वाले स्ट्रक्चर, इस वाले स्ट्रक्चर को करते हैं। कोशिश करूंगा इस वाले स्ट्रक्चर को आपको टाइम में अच्छे से, ज़्यादा लेंथी ना करूं, फिर वही Video बोरिंग वाली बात आ जाती है कि सर ये ज़्यादा लेंथी हो रही है, इतना इतना कौन पढ़े। या मैं एक काम करता हूँ, बहुत है आज के लिए इतना ही रखते हैं, क्योंकि यार मुझे बच्चे का पता है ना, बच्चा कितनी देर पढ़ पाता है, तो बस इतना ही रख लेते हैं। अगले जो इस Video के बाद अगले ही दिन Video आने वाली है, अगले ही दिन में जब भी ये रिलीज होगी उसके अगले दिन ही Video आप लोगों को मिल जाएगी। ये बहुत बढ़िया है। एक तो आप करूं करिए, मैं आपको घर के लिए दे देता हूं, ये आप घर पे करके देखिए, इनके अंदर एरर है, बहुत बढ़िया एरर है, बहुत कुछ सीखेंगे आप इनके अंदर। अरे Tense का स्ट्रक्चर सीखेंगे आप इसके अंदर, मोडाल का स्ट्रक्चर सीखेंगे आप इसके अंदर, मतलब कंडीशनल का कंडीशन, मतलब बहुत सारी चीजें सीखने वाले हैं इसके अंदर। तो आपको करना क्या है, ये सेंटेंस ब्रेक करने हैं, एक एक का पार्ट्स ऑफ स्पीच लिखना है। आप कोशिश करिए इसके अंदर, मेरा तो काम करना है, मैं करवाने में करवा दूंगा, लेकिन एक लास्ट आपको कोशिश करनी पड़ेगी ये है क्या, इनके अंदर एरर है, आप कोशिश करिए कि एरर क्या है इसके अंदर।
और आज हम अपनी वर्ब का जो फोर्थ पार्ट है वो स्टार्ट कर लेते हैं। मैंने कोशिश की थी कि आपके वर्ब के थर्ड के अंदर ही, वर्ब के जो पार्ट थ्री मैं करवा रहा था पिछली Video में, कि उसके अंदर ही वो Video कंप्लीट करा दूं, क्योंकि वो ऑलरेडी Video ज़्यादा लेंथी हो गई थी, forty three, I think forty three minutes की चली गई थी। तो इसलिए मैंने इस Video, उस Video को वहीं रोक दिया और आप लोगों को घर के लिए मैंने कुछ सेंटेंसेस दिए थे कि आप लोगों को ये सेंटेंसेस करने, तो आज वही सेंटेंसेस मुझे करवाने। और इसके बाद जो वर्ब होगी, वर्ब की छोटी मोटी चीजें और बच जाएंगी, वो और बतानी है। और साथ ही साथ अपना बेसिक का शायद दो Video और आएंगी बेसिक के ऊपर, बेसिक के ऊपर दो Video और आएंगी, और उसी के अंदर हम क्या कर लेंगे अपना Conjunction की भी, बेसिक में Conjunction क्या होता है, इंटरजेक्शन और थोड़ा बहुत Preposition और थोड़ी बहुत हम इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। दो Video आएंगे। फिर हम इसके बाद अपने डिटेल के लेक्चर Pronoun, Pronoun को हम फिर डिटेल से करने वाले हैं, इसको स्टार्ट करेंगे, यानी अपना ये पहला लेक्चर होने वाला है। ओके, ये चीज क्लियर हुई। ओके, एक बार जल्दी से क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि हमने जो पार्ट थ्री थी, ये जो पार्ट फोर है, हमने पार्ट थ्री में क्या किया था। मैंने आप लोगों को एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस का बताया था, उसके स्ट्रक्चर के बारे में बताया था, बी की फॉर्म के बारे में बताया था, और हम उसको कन्वर्ट कैसे करेंगे, एक्टिव से पैसिव क्यों लेके जाएंगे, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी। फिर यहाँ हमने एग्जाम्पल देखे थे, इन तीनों को मैंने आप लोगों को करवाया था।
फिर यहाँ पर इनमें कुछ एरर थे, ये एरर भी मैंने आप लोगों को साथ डिस्कस किए थे। ओके, यहाँ पर हमने पिछली Video रोक दी थी, या फिर कहीं मैंने रोक दी थी, आपने क्या मैंने रोक दी थी। आज हम इन तीनों सेंटेंसेस को करने वाले हैं। बहुत बढ़िया सेंटेंस है, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, इसलिए मेरा मन किया क्योंकि यार इनको टाइम देना जरूरी है, और टाइम देना जरूरी है इसलिए मुझे लगा कि अलग से एक Video बना लेते हैं। तभी बीच में मैंने डिसाइड किया कि अलग से Video बना के आप लोगों के साथ अच्छे से डिस्कस करूंगा इन सेंटेंसेस को। करते हैं स्टार्ट अपना पहला जो सेंटेंस है। ओके, सेंटेंस में जाने से पहले एक छोटी सी चीज मुझे डिस्कस जो करनी है वो ये कि अगर मैं आपसे पूछूं कि इस पहले वाले सेंटेंस में इसमें कितने सेंटेंस हैं, फिर से सुनो क्वेश्चन मैंने क्या पूछा, मैंने पूछा कि ये जो फर्स्ट क्वेश्चन जो यहां पर लिखा हुआ है इसके अंदर कितने जो हैं वो सेंटेंस हैं, कितने सेंटेंस हैं। अब बच्चा काउंट करेगा, मुझे पता है बच्चा कैसे काउंट करेगा। बच्चा काउंट करेगा ये जो कोमा लगा हुआ है ये एक सेंटेंस हो गया सर, और ये जो कोमे के बाद आ गया दूसरा, ये हो गया दूसरा सेंटेंस हो गया सर। ऐसा नहीं है, जहां फुल स्टॉप लग जाए या जहां टर्मिनेटर, इसको टर्मिनेटर कहते हैं, टर्मिनेट कर देता है चीजों को English Grammar में, यानी सेंटेंस को खत्म कर देता है। अब जहां ये वाली चीज लग जाए समझ लेना वहां पर एक सेंटेंस ही बनता है। इस पूरे इस फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर एक ही सेंटेंस है। अब इसके अंदर क्लोज दो हैं। अब जरा देखो क्लोज क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है it is a part of a sentence which has its own subject and verb. ये सेंटेंस का ही पार्ट होता है जिसका खुद का अपना एक सब्जेक्ट होता है, खुद का अपने एक वर्ब होता है। क्लियर हुआ? ऐसे समझो एक सेंटेंस में जो क्लोज होता है वो एक अपना सब्जेक्ट रखेगा और एक अपने लिए एक वर्ब रखेगा, ये क्लोज कहलाएगा। अब मैं नहीं जाऊंगा प्रिंसिपल क्लोज या सबऑर्डिनेट क्लोज, उसके बारे में अभी बाद में डिस्कस करेंगे। पहले ऐसे समझो कि क्लोज होते हैं, क्लोज के अंदर खुद का एक सब्जेक्ट होगा, खुद का अपने एक वर्ब होगा, that's it, उसी को क्लोज कहेंगे। अब मैं सारा रफ कर रहा हूं। ओके, अब जरा आते हैं पहले सेंटेंस में। अब पहले सेंटेंस को ब्रेक करेंगे। ब्रेक करने की शुरुआत हम करेंगे वर्ब से। अप्लाइड, ये क्या होती है? Main verb. अब हैड, हैड क्या है? Helping verb. अब अप्लाई करने का काम किया किसने? ये ड्राइवर ने किया। ये ड्राइवर ने किया तो ये बनेगा सब्जेक्ट। क्लियर? एक बार मैंने जो आपके लिए तो ये सेंटेंस पढ़ा ही नहीं, एक बार जल्दी से सेंटेंस पढ़ देते हैं। If the driver had applied brake in time the accident could have averted. Averted का मतलब है टालना, अवर्टेड का मतलब है टालना। अब आते हैं यहाँ पर, अप्लाई होगी यहाँ पे वर्ब, हैड होगी हेल्पिंग वर्ब, और इस अप्लाई करने को करेगा कौन? ड्राइवर करेगा। क्लियर? If यहाँ पर कंजंक्शन है, इफ यहाँ पर कंजंक्शन है, क्यों कंजंक्शन है जरा देखो। मैंने आप लोगों को जैसे बात कहा है कि दो वर्ब को, दो वर्ब को जोड़ना है, दो वर्ब को अगर जोड़ना है तो ये जोड़ने के लिए क्या चाहिए? चाहिए होती है इनके लिए कंजंक्शन। क्लियर? ऐसे ही दो सेंटेंस को जोड़ना है या दो क्लोज को जोड़ना है
तो क्या चाहिए? Conjunction. तो यहाँ पर ये जो Conjunction है वो दो क्लोज को जोड़ने के लिए आई हुई है। दो क्लोज कौन से? ये लगा हुआ है ना, ये कोमा के बाद दूसरा क्लोज स्टार्ट हो रहा है यहाँ पे, तो दो क्लोज को जोड़ने के लिए आई हुई है यहाँ पे Conjunction. इन क्या है? Preposition. और टाइम क्या है? इस Preposition का ऑब्जेक्ट Noun है ना। क्या है, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बताया हुआ है कि Preposition आएगी और Preposition के बाद उसके क्या आएंगे? ऑब्जेक्ट। और ऑब्जेक्ट कौन बनते हैं? या तो Noun बनेगा या, या फिर Noun का भाई Pronoun बनेगा। क्लियर हुआ यहाँ पे? अब आओ जरा फिर से इस सेंटेंस के ऊपर। If the driver had applied, the article हो गया यहाँ पे, if the driver had applied brakes, क्या लगा देता ड्राइवर भैया, क्या अप्लाई कर देता? ब्रेक लगा देता। तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट, क्योंकि इस एक्शन का रिसीवर बनेगा ना। अप्लाई करने का काम किया ड्राइवर ने, करेगा किसके ऊपर? ब्रेक के ऊपर। तो ब्रेक बनेगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट, ये बनेगा Noun. क्लियर यहाँ पे? अब दूसरे क्लोज पे तो बाद में चलेंगे, जरा पहले क्लोज को समझो बहुत अच्छे से। If the driver had applied brake in time, अब यहां पर अप्लाई करने का काम कर रहा है ड्राइवर, और लगा क्या रहा है भैया, अप्लाई किसके ऊपर कर रहा है? ब्रेक के ऊपर। अब जरा खुद सोचो, हमें इस सेंटेंस या इस क्लोज के अंदर पैसिव वर्ब चाहिए थी या फिर एक्टिव वर्ब चाहिए थी? फिर से सुनो, हमें इस क्लोज के अंदर, फर्स्ट क्लोज के अंदर एक्टिव वर्ब चाहिए थी या फिर पैसिव वर्ब चाहिए थी? देखो पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है, पैसिव में जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, उसके ऊपर एक्शन होता है यहाँ पर। और एक्टिव में, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो कौन होता है? वो एक्शन का डूअर होता है। अब एक्शन हो रहा है यहाँ पे अप्लाई करने का, अप्लाई करेगा कौन भैया? सब ये ड्राइवर करेगा ऑब्वियसली। क्लियर? अब ड्राइवर को इस एक्शन का करता हुआ बनाना है, मतलब ये डूअर बनाना है, और डूअर बनाना है तो यहाँ पर वर्ब कौन सी लगानी है? यहाँ पर वर्ब लगानी है हमने एक्टिव वर्ब, यानी एक्टिव वॉइस चीज हमें चाहिए। क्लियर है यहाँ पे? अब जरा बताओ क्या यहाँ पर एक्टिव वर्ब लगी हुई है या फिर पैसिव वर्ब लगी हुई है? सर ये पैसिव नहीं है, क्योंकि पैसिव की जो पहचान आपने बता रखी है, पैसिव की तो पहचान ये है सर, ये होती है वर्ब की पैसिव की पहचान, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। सर यहाँ पे तो कहीं पर भी बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं है, तो ये सेंटेंस भी बिल्कुल सही है यहाँ पे। If the driver had applied brake in time, यानी ये क्लोज बहुत सही है कि अगर ड्राइवर जो है अप्लाइड कर देता, अप्लाई कर देता, क्या अप्लाई कर देता? ब्रेक कर देता। कब? इन टाइम। इन टाइम का मतलब होता है टाइम रहते हुए, तो एक्सीडेंट could have averted, तो एक्सीडेंट को टाला जा सकता था। क्लियर? ये वाला सेंटेंस है यहाँ पे। अब पहला क्लोज तो बिल्कुल सही, क्योंकि करता करता चाहिए था हमें, डूअर चाहिए था, लगा हुआ है, रिसीवर भी है यहाँ पे, बिल्कुल सही। अब आओ जरा अगले क्लोज के ऊपर, यहाँ पर वर्ब क्या है? यहाँ पर वर्ब अवर्टेड मेन वर्ब है। हैव क्या है यहाँ पे? हेल्पिंग वर्ब है। कुड क्या है यहाँ पे? ये भी हेल्पिंग वर्ब है। अब जरा देखो, ये वर्ब आई, इसको अपना सब्जेक्ट चाहिए, क्योंकि मैंने कहा ना अगर वर्ब आएगी, अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट तो हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। और इसका सब्जेक्ट कौन बनेगा? The article और एक्सीडेंट। ये एक्सीडेंट ही तो बनेगा, ये बनेगा सब्जेक्ट, ये बनेगा सब्जेक्ट।
इतनी चीज क्लियर। अब जरा क्वेश्चन सुनना, अब मुझे बताओ यहां पर ये सब, ये वर्ब यानी ये जो क्लोज है, ये वाला जो क्लोज है, इसके अंदर वर्ब कौन सी लगी हुई है? वर्ब इन द सेंस क्या एक्टिव वॉइस लगी हुई है या फिर पैसिव वॉइस लगी हुई है? सर इसके अंदर कहीं पर भी बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म वाला स्ट्रक्चर तो है नहीं, तो इसके अंदर एक्टिव वर्ब लगी हुई है यानी एक्टिव वॉइस लगी हुई है। और एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट कौन होता है? एक्टिव वॉइस में सब्जेक्ट होता है डूअर। तो आओ जरा, एक्सीडेंट यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट है, वर्ब कैसे लगी हुई है? एक्टिव लगी हुई है यानी एक्टिव वॉइस लगी हुई है, तो यानी एक्सीडेंट क्या बनेगा यहाँ पर? डूअर बनेगा। अब जरा आओ इसका मीनिंग निकालते हैं। देखो जरा, एक्टिव लगी हुई थी, एक्टिव के अकॉर्डिंग तो सब्जेक्ट क्या करता है? डूअर होता है। अब इससे, इस सेंटेंस का मतलब यह है, अगर ड्राइवर टाइम रहते अप्लाई कर देता, क्या अप्लाई कर देता? ब्रेक अप्लाई कर देता, तो एक्सीडेंट, सुनना जरा, the accident could have averted, तो एक्सीडेंट खुद अपने आप को टाल देता। अरे भैया एक्सीडेंट खुद अपने आप को कैसे टाला, टाल सकता है? एक्सीडेंट को तो टाला जाएगा। एक्सीडेंट भला किसी चीज का एक्शन डूअर कैसे हो सकता है? इसको तो टाला जाएगा, यानी मुझे इस अवर्ट का एक्शन इसके ऊपर कराना है, समझ रहे हो? एक्सीडेंट थोड़ा ना किसी चीज को टालेगा, एक्सीडेंट को टाला जाएगा, एक्सीडेंट को टाला जाएगा, यानी इस वर्ब का एक्शन मुझे इस सब्जेक्ट के ऊपर कराना है। अगर मुझे वर्ब का रिसीवर सब्जेक्ट बनाना है, अगर मुझे वर्ब का रिसीवर सब्जेक्ट बनाना है, तो मुझे वर्ब कैसी यानी वॉइस कैसी लगानी पड़ेगी? वॉइस लगानी पड़ेगी पैसिव वॉइस, तभी तो एक्शन का रिसीवर सब्जेक्ट बनेगा। समझ में आया यहाँ पे? तो यहाँ पर क्या आना था? हैव के बाद यहाँ पर आना था बीन। क्लियर? अब बीन क्यों लगा सर? आओ जरा बीन के ऊपर और डिस्कस करते हैं, बाकी के साथ क्या रिश्तेदारी थी। हैव है, हैव, हैज और हैड, इनकी ना एक कंडीशन है। इनकी क्या कंडीशन है? ये देखो, ये हेल्पिंग वर्ब भी बनती है और मेन वर्ब भी बनती है। जब ये मेन वर्ब बनेगी तब वहां पर डिस्कस कर लूंगा, लेकिन अभी फिलहाल हेल्पिंग वर्ब के पर्सपेक्टिव से बात कर रहा हूं। जब ये हेल्पिंग वर्ब होती है तो ये कहते हैं कि हमारे बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। क्लियर? वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए। अब जरा यहां पर देखो, वर्ब की थर्ड फॉर्म यहां पर कौन सी होती है? ऐसी वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी, मतलब यहां पर यहां पर हमें एक ऐसी वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। हैव के बाद हमें अगर इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म मानेंगे, ऑब्वियसली वर्ब की थर्ड फॉर्म तो है ही यहाँ पर, ठीक है, हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी हुई है, लेकिन ये एक्टिव में गया हुआ है, पैसिव बनाना है, पैसिव बनाना है तो यहाँ पे हमें बी की फॉर्म चाहिए। बी की फॉर्म भी ऐसी फॉर्म चाहिए यहाँ पर जो इसको सेटिस्फाई कर दे, इस हैव को सेटिस्फाई कर दे, क्योंकि इसके लिए तो चाहिए हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब हैव के बाद हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म चाहिए। अब थर्ड फॉर्म चाहिए तो देखो इज एम आर बी, मुझे नहीं लगता कोई बच्चा ये कहे कि ये सर आ सकते हैं, हैव, हैज, हैड, हैव के बाद ये चीजें आती हैं इज एम आर, तो ये तो आती नहीं, ये बात कट गया। हैज हैव हैड के बाद कभी वर नहीं आता, ये बात गई। बीइंग नहीं आएगा, तो ये बचा बीन। देखो ये होती है फर्स्ट फॉर्म, ये होती है सेकंड फॉर्म, ये होती है क्या थर्ड फॉर्म। क्लियर यहाँ पे?
ये होगी थर्ड फॉर्म, तो बीन ही जाएगा यहाँ पर, हैज हैव के बाद यहाँ पर बीन लगाना कंपलसरी होगा। यहाँ पर ये सेंटेंस की बात कर रहा हूँ, क्यों लगाना होगा, ये कोई और वर्ब क्यों नहीं लगा सकते? कोई और वर्ब लगा दी तो उसका मीनिंग चेंज हो जाएगा, यानी सेंटेंस का मीनिंग ही चेंज हो जाएगा। हमें एक ऐसी वर्ब चाहिए जो मीनिंग मीनिंग चेंज ना करे, इस एक्शन का रिसीवर इस सब सब्जेक्ट को बना दे। अब मीनिंग भी सेम रखना है, इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म भी देनी है, तो ये बीन ही होती है। बीन जो एक तरीके से समझो खाली होती है, ये सेटिस्फाई करती है, खाली मतलब इसमें कुछ नहीं होता, ये सेटिस्फाई करने के लिए आती है, स्ट्रक्चर पूरा करने के लिए आती है, और वही आया है। क्लियर यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या आना था, if the driver had applied brake in time the accident could have been averted. Accident को टाला जा सकता था, यानी इस टालने का एक्शन अब किसके ऊपर हो गया, इस एक्सीडेंट के ऊपर हो गया। आया समझ में? जरा आओ अगले सेंटेंस के ऊपर। अगर ये वाला सेंटेंस नहीं आया ना समझ में तो don't worry, कोई बात नहीं है, अगला आएगा। देखो जरा, The child might have saved if the if the doctor had taken proper care. अब आओ इस सेंटेंस को करते हैं। अब इस सेंटेंस को करना है तो इफ से कर लेते हैं एक बार। इफ जो है वो Conjunction है, क्योंकि ऑब्वियसली इसके अंदर दो वर्ब और सब्जेक्ट के पेयर आए हुए हैं। देखो यहाँ पर ये रहा सब्जेक्ट और ये रही वर्ब का पेयर, यहाँ पर ये रहा सब्जेक्ट और ये रहा वर्ब का पेयर, ठीक है, यानी ये पूरा पूरा वर्ब का पेयर हो गया। सेम यहीं पर है Conjunction. अब यहाँ पर वर्ब क्या है, इस इस क्लोज की बात कर रहा हूँ, इफ के बाद वाले की। यहाँ पर वर्ब है टेकन, ये होगी मेन वर्ब, क्लियर। ये हैड हो गया helping verb. Taken what, taken proper care, care बनाने के हम ये पूरा का पूरा हम बना लेते हैं ऑब्जेक्ट, ये बना लिया हमने ऑब्जेक्ट। भैया टेकन क्या रखता, क्या रख लेता भैया, अच्छे से ध्यान रखता। कौन रखता, कौन रखने वाला था, रखने वाला था डॉक्टर। अब डॉक्टर क्या बनेगा, इस एक्शन को करने वाला होगा, तो यहां पर ये सब्जेक्ट बनेगा, the article है। अब जरा सोचकर बताओ, इस क्लोज के अंदर हमें वॉइस कैसे लगानी थी, एक्टिव या पैसिव? अगर हमें यहां पर एक्टिव लगाया है तो इस एक्शन का डूअर होगा, डॉक्टर जो है वो इस एक्शन को करेगा, डॉक्टर जो है वो टेकन, यानी टेकन क्या मतलब अच्छे से ध्यान रखेगा। तो यहां पर जो है डॉक्टर को ध्यान रखता हुआ हमें बनाना है, यानी इस एक्शन का डूअर बनाना है, और हमें यहाँ पर डूअर बनाना है तो वर्ब कैसी लगानी पड़ेगी, एक्टिव लगानी पड़ेगी। तो वर्ब लगी कैसी हुई है सर, एक्टिव ही लगी हुई है, सही सही है। तो यानी इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, मीनिंग भी सही निकाल रहा है कि डॉक्टर अगर अच्छे से ध्यान रखता तो क्या होता, मतलब अभी मैं आगे नहीं जाऊंगा क्योंकि उसमें ही राज सारा खुल जाएगा। The doctor, if the doctor had taken what, taken proper care, clear. यहाँ पे एक्शन का रिसीवर भी बन गया यहाँ पर। अब आओ इसके ऊपर, अब इसमें वर्ब क्या है, सेव्ड है, यहाँ पर सेव्ड होगी मेन वर्ब। इसके बाद ये हैव क्या है, ये है हेल्पिंग वर्ब। माइट क्या है, ये है हेल्पिंग वर्ब, क्लियर। अब चाइल्ड देखो जरा, अब इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट मिला नहीं मिला, तो ये चाइल्ड क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। मैंने कहा ना वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट तो हंड्रेड परसेंट आएगा, तो ये सब्जेक्ट बना इस वर्ब का, इस वर्ब का सेव्ड का सब्जेक्ट बना। अब मुझे बताओ जरा देखकर,
ये जो क्लोज है वो एक्टिव में या फिर पैसिव में? सर कहीं पर भी पैसिव वाला स्ट्रक्चर तो है ही नहीं, यानी बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म वाला स्ट्रक्चर तो है नहीं, तो ये जो है ये एक्टिव में लगा हुआ है। अगर एक्टिव में लगा हुआ है तो इस सेव वर्ब का काम, इस सेव को मतलब ये जो एक्शन है ये सेव करने का एक्शन कौन करेगा, ये चाइल्ड करेगा, यानी इस एक्शन को करने वाला कौन होगा, डूअर बनेगा यहाँ पर, क्योंकि एक्टिव में लगा हुआ है। अब जरा डूअर था तो इस सेंटेंस को जब हमने पढ़कर देखा, the child might have saved if the doctor had taken proper care, कहीं ना कहीं इस सेंटेंस का मीनिंग ये था कि बच्चे को बचाया जा सकता था अगर डॉक्टर अच्छे से ध्यान रखता तो, तो बच्चे को बचाया जा सकता था। अरे बच्चे को बचाया जा सकता था या बच्चा बचाता किसी को, समझो जरा। अगर आपने इसको एक्टिव में रखा, माइट हैव सेव्ड, अगर आपने इसको एक्टिव में रखा तो यहां पर ये जो चाइल्ड है वो इस एक्शन का डूअर हो जाएगा। हमें डूअर थोड़ा चाहिए, हमें क्या चाहिए, रिसीवर चाहिए। सर क्या डूअर बना नहीं सकते? अरे बेशक बना सकते हैं, लेकिन पूरा सेंटेंस पढ़ के देखो ना। सेंटेंस में रिक्वायरमेंट ये है कि इस सेव वर्ब का हमें इसके ऊपर एक्शन करवाना है, यानी इस सब्जेक्ट को इस एक्शन का रिसीवर बनाना है, ना कि डूअर बनाना है। अगर मुझे इस एक्शन का रिसीवर इस सब्जेक्ट को बनाना है तो मुझे वॉइस कैसी लगानी पड़ेगी, मुझे वॉइस लगानी पड़ेगी पैसिव। अब अगर मुझे पैसिव लगानी पड़ेगी तो मुझे बी की फॉर्म चाहिए, यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म तो ये रही, बी की फॉर्म हमें यहाँ लगानी पड़ेगी क्योंकि इस हैव को चाहिए ना भाई साहब, हमें तो वर्ब की थर्ड फॉर्म दो ना, तो यहाँ पर हमें बी की फॉर्म फिर से बीन लगानी पड़ेगी। क्लियर, यहाँ पे बीन लगानी पड़ेगी ताकि ये सेंटेंस अपना मीनिंग सही कन्वे कर सके। अब यहाँ पर देखो, अब यहाँ पर जो है इस सेव्ड सेव्ड वर्ब का जो रिसीवर है वो ये सब्जेक्ट बन जाएगा। सेंटेंस बना the child might have been saved, बच्चे को बचाया जा सकता था, इफ अगर डॉक्टर उसका ध्यान रखता अच्छे से। अब जरा देखो सर, आपने ये इफ वाली तो पहले से यहां पर शुरुआत में लिख दिया, यहां पर आपने बाद में बीच में लिख दिया, ये क्या चक्कर है, हमें कैसे पता चलेगा कि कब कहां रखना है? देखो कहीं पर भी रख लो। इफ अगर आप इस इफ वाले स्ट्रक्चर को उठा के पहले लेके आते हो, यहां पर भी लेके आते हो, जैसे if the doctor had taken proper care, तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, दोनों ही तरीके से लिख सकते हो आप, इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। क्लियर। अब आओ जरा, Rohan jumped the traffic light and fined by the policeman. अब यहां पर देखो जंप, ये जो होगी जंप होगी, यहाँ पे जंप ये होगी मेन वर्ब। क्लियर, जंप कौन करेगा, रोहन करेगा, तो ये क्या हो गया सब्जेक्ट, एक्शन का डूअर चाहिए हमको, ठीक है। जंप्ड what traffic light, भैया ट्रैफिक लाइट जो है यहाँ पर ये Noun बनेगा, कंपाउंड Noun कहते हैं। एंड जो होती है वो Conjunction होती है, बाय जो है वो Preposition है, और Preposition के बाद क्या आते हैं, Preposition के ऑब्जेक्ट आते हैं। इतनी चीज क्लियर होगी यहाँ पे, the article है। अब आओ जरा, ये फाइंड रह गया, फाइंड का मतलब होता है जुर्माना लगाना। अब ये भी एक वर्ब ही है, ये भी एक वर्ब ही है। अब इस वर्ब के लिए हमें ऐसा तो है नहीं कि सब्जेक्ट नहीं होगा, सब्जेक्ट भी होगा यहाँ पे, तो सब्जेक्ट कौन बनेगा जरा देखो। आ, Rahul, Rahul is, Rahul is dancing, एक सेंटेंस ये, राहुल, यही सेम राहुल है, Rahul is singing, Rahul is singing. अब जरा देखो, अरे एक ही करता धरता है इन दोनों एक्शन का, एक ही करता धरता है इन दोनों एक्शन का, भैया नाचने वाला भी राहुल, गाने वाला भी राहुल, तो हम ऐसे नहीं लिख सकते, ऐसे नहीं लिख सकते Rahul, Rahul is, Rahul is dancing, Rahul is dancing and singing, Rahul is dancing and singing. भैया राहुल जो है वो नाच भी रहा है और गा भी रहा है, तो यहां पर इस सिंगिंग वर्ब का सब्जेक्ट कौन बनेगा, ये राहुल बनेगा। इस डांसिंग वर्ब का सब्जेक्ट कौन बनेगा, ये राहुल ही बनेगा। क्लियर? यहाँ पे सेम यही है। देखो ये फाइन और ये जंप करना, जंप का मतलब ये नहीं है कि ट्रैफिक लाइट थी उसके ऊपर जंप करके चला गया, नहीं, उसको क्रॉस करके चला गया, यानी वो रुका नहीं वहां पे ट्रैफिक लाइट में। तो यहां पर ये जंप करने का काम और इस फाइन होने का काम, इसका कर्ता धर्ता कौन है, इसके लिए सब्जेक्ट क्या बनेगा, ये राहुल ही बनेगा, इसलिए मैंने जो है अलग सब्जेक्ट नहीं लिखा है। देखो जब एक ही वर्ब के, मतलब दो वर्ब का एक ही सब्जेक्ट हो तो उनको एंड कंजंक्शन से जोड़कर उनके लिए एक कॉमन सब्जेक्ट रख दो, यही तो करती है ना कंजंक्शन। भैया दो वर्ब को जोड़ दिया, दोनों के एक्शन को जोड़, दोनों के एक्शन को जोड़ दिया हमने यहाँ पर एंड कंजंक्शन से। अब जरा देखो यहां पर एंड से पहले का देखेंगे, Rohan jumped what, Rohan jump, traffic light jump करने का काम कौन करेगा, रोहन करेगा। हमें ये स्ट्रक्चर किसमें चाहिए था, एक्टिव में चाहिए था, क्योंकि डूअर चाहिए ना इस जंप को, मतलब इस जंप करने का डूअर चाहिए, तो रोहन, रोहन इसका डूअर बनेगा और उसके लिए डूअर के लिए हमें किसकी मदद लेनी पड़ेगी, इस एक्टिव वॉइस की लेनी पड़ेगी। तो क्या इसमें एक्टिव वॉइस लगी हुई है? बेशक एक्टिव वॉइस लगी हुई है, कहीं पर भी बी की फॉर्म नहीं है। ओके, ये बिल्कुल सही। एंड कंजंक्शन के बाद आ जाओ जरा, ये फाइंड लगा हुआ है, इस फाइन को मतलब अब यहां पर देखो जरा, ये एक्टिव में लगा हुआ है क्योंकि इससे पहले कोई बी की फॉर्म नहीं है। अब मुझे बताओ ये फाइन करने, फाइन लगाने का काम करेगा कौन, रोहन करेगा। देखो इस सेंटेंस का मीनिंग हुआ रोहन जो है वो जंप करके चला गया ट्रैफिक लाइट को, ट्रैफिक लाइट को तो उसने जंप किया ही किया, साथ ही साथ भाई उसने फाइन भी लगा दिया। अरे ये क्या कर रहे हो सर, फाइन तो उसके ऊपर लगाया जाएगा ना, और आप लिख भी रहे हो बाय द पुलिसमैन, पुलिसमैन के द्वारा, तो यही तो मैं कह रहा हूं। देखो रोहन ने जंप करने का काम किया, डूअर सही था, बिल्कुल सही था, लेकिन यहां पर फाइन लगाने का काम रोहन नहीं करेगा, फाइन उसके ऊपर लगाया जाएगा, यानी यहां पर मुझे इसको इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा, और यहां पर मुझे इस एक्शन का रिसीवर बनाना पड़ेगा, तो यहां पर मुझे वोज लिखना पड़ेगा, क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म चल रही थी ना, जंप्ड फाइंड, तो वोज लिखना पड़ेगा यहां पर, और ये फाइंड जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, तो यहां पर ये बनेगा बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखो जरा, Rohan jumped the traffic light and was fined by policeman. Clear हुआ? तो ये थे स्ट्रक्चर आज के जो Active Passive के जैसे करने थे। अब इसके अलावा चीजें हमें सीखनी है, इसकी चीजें हमें सीखनी क्या है, यहां पर देखो इन दोनों सेंटेंस में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एक तो देखो इसमें इसमें सेंटेंस, इस सेंटेंस में टेंस कौन सा यूज हुआ है। अब टेंस बच्चे बताने की कोशिश करेंगे, सर टेंस जो है इसमें हैड अप्लाइड लिखा हुआ है तो ये पास्ट परफेक्ट है। जरा देखो जरा, ये पास्ट परफेक्ट है, देखो बच्चा यही करेगा ना, पास्ट परफेक्ट है। अब जरा एक चीज देखना, अगर आप इसको पास्ट परफेक्ट मान रहे हो, क्योंकि हैड हैड अप्लाइड अप्लाइड लिखा हुआ है, हैड अप्लाइड लिखा हुआ है, आपने इसको क्या माना, पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट माना। देखो पास्ट परफेक्ट मानने का मतलब है, देखो ये एक टाइमलाइन बनाता हूं, ये प्रेजेंट हो गया, ये प्रेजेंट हो गया, इससे पहला क्या हो गया, पास्ट हो गया, इसके बाद वाला क्या कहलाएगा, फ्यूचर कहलाएगा, ठीक है, ये फ्यूचर हो गया, अरे क्या कर रहा हूं मैं, ये फ्यूचर हो गया। अब पास्ट के पास्ट में भी एक एक्शन होता है, उसको कहते हैं पास्ट ऑफ पास्ट, क्लियर यहाँ पे। अब जरा देखो, अब मैं कहूं कि मैंने जो है यहाँ पर मैं वर्तमान में खड़ा हूं दस बजे, ठीक है, दस बजे, सुबह के दस बजे मैं वर्तमान में की बात कर रहा हूं। मैंने कहा मैं जब नौ बजे था तब मेरे भाई, मतलब कि आ, एक बात कहूंगा कि जब मैं नौ बजे घर पहुंचा था, जब मैं नौ बजे घर पहुंचा था तो मेरे भाई ने आठ बजे तक अपना काम खत्म कर लिया था। ये नौ बजे है, ये आठ बजे, यानी नौ के भी पास्ट के पास्ट में बात कर रहा हूं मैं, ये प्रेजेंट में खड़ा होकर बात बोल रहा हूं कि जब मैं नौ बजे घर गया था, जब मैं नौ बजे घर गया था, मेरा भाई काम खत्म कर चुका था। कब काम खत्म कर चुका था वो, मतलब पास्ट के पास्ट में खत्म कर चुका था। तो इसके लिए तो we to लगती है, लेकिन इसके लिए क्या लगता है, पास्ट परफेक्ट लगता है, पास्ट परफेक्ट लगता है। देखिए इसको फिर से करवाऊंगा जब मैं टेंस पे जाऊंगा, इसके लिए पास्ट परफेक्ट लगता है। अब जब पास्ट परफेक्ट लगता है तो ऑब्वियसली ये जो एक्शन है ये तो हो गया होगा, ये जो एक्शन है ये तो हो गया होगा, क्लियर। यहाँ पे अगर आपने यहाँ पर बोला हैड अप्लाइड, हैड अप्लाइड ये नहीं तो यह पास्ट के पास्ट में हुआ है, पास्ट के पास्ट में हुआ है तो यानी ये तो एक्शन हो चुका है, ये तो एक्शन डन हो चुका है। अब जरा देखो, अगर ये एक्शन हो चुका है, if the driver had applied, अब अगर ये एक्शन हो चुका है, ड्राइवर ने इस एक्शन को लगा दिया, अगर आपने इसको पास्ट परफेक्ट बोला है, पास्ट परफेक्ट का मतलब ये पास्ट के पास्ट में भी हो चुका है, अगर ये एक्शन हो चुका है तो ये बात की बात क्यों बोल रहे हो, समझ रहे हो? इफ द ड्राइवर, अगर ड्राइवर ने अप्लाई कर दिए थे ब्रेक में तो ये एक्सीडेंट क्यों हो गया? इस सेंटेंस का मीनिंग तो ये है ना कि अगर ड्राइवर टाइम रहते अप्लाइड कर देता तो एक्सीडेंट को टाला जा सकता था। यानी इसका एक दूसरा मीनिंग ये निकला कि एक्सीडेंट टला नहीं, एक्सीडेंट हो गया। अगर उसने अप्लाई कर ही दिए होते, अगर उसने अप्लाई कर ही दिए होते ब्रेक, तो ये बात वाली बात बोली क्यों नहीं? अगर आप इसको पास्ट परफेक्ट बोलोगे तो यानी ये यहाँ पर ये हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये पास्ट नहीं है, ये कुछ और है। ये मैं आपको डाउट दे रहा हूं मैं यहाँ पे, समझ रहे हो? इस चीज को क्लियर करूंगा मैं आने वाले टाइम में। अब दूसरी चीज यहाँ पर लगा हुआ है, देखो ये हेल्पिंग वर्ब लगी, ये हेल्पिंग वर्ब लगी, यहाँ पे बीन एक और, देखो एक सेंटेंस में तीन तीन हेल्पिंग वर्ब आ सकती है। मुझे एक सेंटेंस, एक चीज और समझानी है, एक चीज क्या समझानी है जरा देखो, मोडाल्स, मोडाल्स प्लस में हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म, ये एक स्ट्रक्चर होता है, ये एक स्ट्रक्चर होता है, हिंदी में हम इसको कहते हैं काश, काश मैंने ये काम कर लिया होता,
काश मैं वहां चला गया होता, काश मैंने तैयारी कर ली होती। अब जरा देखना, आप बोल रहे हो काश मैंने तैयारी कर ली होती, तो आपका मीनिंग क्या निकल रहा है यहाँ पे, आपने तैयारी नहीं की। आप कह रहे हो काश मैं वहां चला गया होता, इसका मीनिंग क्या है, आप वहां नहीं गए। तो ये मोडाल हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म ये करते क्या है, ये आपकी इमेजिनेशन, आप इमेजिनेशन कर रहे हो किसी ऐसी घटना को जो अब आप उसको अपोजिट मीनिंग चाहते हो, यानी अपोजिट, अपोजिट मीनिंग कन्वे करने के लिए यूज किया जाता है। अपोजिट मीनिंग अपने पास्ट में ऐसी चीज कर दी, आप चाहते हो कि उसमें कोई फेरबदल हो जाए, इसलिए आप इसका यूज करते हो। तो जरा देखो यहाँ पे ये कह रहा है ना could have averted, could have averted यानी कुड हैव बीन अवर्टेड, यानी ये पास्ट की एक घटना को अपोजिट मीनिंग कन्वे करवाने की कोशिश कर रहा है कि काश ये एक्सीडेंट टाला जाता, लेकिन ये एक्सीडेंट हो गया। ध्यान आया समझ में, समझ मतलब ध्यान क्या समझ में आया ये सारी चीजें। तो ये था आपके सामने एक्टिव पैसिव का एक बेहतरीन एग्जाम्पल, जिसमें हम एक्टिव पैसिव के थ्रू कैसे चीजों को सोल्व करेंगे। अरे देखिए बहुत काम आएगी ये चीज, एक्टिव पैसिव को कैसे यूज करते हैं बहुत काम आने वाली है। क्लियर, सेम टू सेम यहाँ पर भी might have saved, might have been saved, ये मोडाल का स्ट्रक्चर लगा हुआ है। हैड टेकन, ये कोई वर्ब नहीं, ऐसा नहीं कहते हैं कि ये पास्ट है, पास्ट परफेक्ट, इसको ये नहीं कहेंगे, इसको भी करवाऊंगा मैं, लेकिन जब टेंस पे जाएंगे तब वहां पे कराएंगे। तब तक के लिए समझो मैंने इसमें आप लोगों को एक डाउट दे दिया है। क्लियर हुआ? तो ये आज के तीन सेंटेंसेस थे जो मैंने छोड़ दिए थे, मैंने करवाए नहीं थे, आज मैं कंप्लीट करवा रहा हूँ। अब इसके अलावा देखो वर्ब की दो और लेक्चर आएंगे, वर्ब के दो लेक्चर और आएंगे, बेसिक के ही होंगे। उसमें वर्ब के अलावा Conjunction, Interjection, Preposition के बारे में मैं डिस्कस करूंगा वहां पे थोड़ा बहुत। फिर इसके बाद हम Pronoun पे चलेंगे, जो Pronoun का फर्स्ट लेक्चर होने वाला है। अब तक तो बेसिक ही करवाया है मैंने। अब बेसिक करवाने के पीछे मकसद ये था, अगर आप लोगों ने अच्छे से ये सारी चीजें की, अभी देखिए बेसिक और रहता है, जब Pronoun पे करेंगे वहां कर लेंगे। अब बेसिक करवाने के पीछे मकसद ये रहता है कि अब जब भी मैं Pronoun पे जाऊंगा तो अब आप मुझसे छोटी-छोटी चीजें नहीं पूछेंगे, आप परेशान नहीं होंगे कि सर ये Noun क्या है, यहाँ पर Noun कौन है, यहाँ पे Verb क्या है, सर ये चीज समझ नहीं आ रही, दूसरी चीज क्या है। तो ये सारी चीजें मैं पहले ही बता देता हूँ। ये जो ब्रेक करने का जो सिस्टम है वो यही तो है कि आप लोगों को पता चलता रहे कि यहाँ पे सब्जेक्ट है, Noun है, Pronoun है, सारी चीजें। तो ये सारी चीजें मैं पहले इसलिए करवा देता हूँ ताकि हम डिटेल पे जाएं तो हमें कोई परेशानी ना हो वहां पे।
और आज हम अपनी बेसिक के लास्ट वीडियो हम करने वाले हैं, या फिर बेसिक का लास्ट लेक्चर हम कंप्लीट करने वाले हैं। फिर इसके बाद हम Pronoun को स्टार्ट कर देंगे विद डिटेल, डिटेल के साथ हम Pronoun को करने वाले हैं। और आज हम देख लेते हैं कि इस बेसिक के लास्ट लेक्चर में हम क्या-क्या देखने वाले हैं। देखो Conjunction हमें देखना है, Preposition हमें देखना है, Interjection हमें देखना है, और थोड़ा बहुत बेसिक रह गया था Verb का, वो भी हम देखने वाले हैं। देखो Verb में मैंने जितना आप लोगों को करा दिया है, Verb में मैंने आप लोगों को इसके टाइप बताए। टाइप में मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया कि ये डूइंग होता है, ये बीइंग होने का काम करता है, ये हैपनिंग होने का काम करता है, यानी ये तीन काम करता है, अ, Verb। फिर मैंने आप लोगों को इसके दो टाइप और बताए थे। मैंने आप लोगों को बताया था ये एक्टिव, एक्टिव के तरीके से बिहेव करती है Verb, ये कि पैसिव के तरीके से बिहेव करती है वर्ब। एक्टिव में सब्जेक्ट कौन होता है, डूअर होता है। पैसिव में सब्जेक्ट कौन होता है, रिसीवर होता है। और इसके ऊपर एक डिटेल लेक्चर मैंने लिया है, वहां पर एरर भी मैंने Active Passive के ऊपर आप लोगों को करवाए हैं कि भी कैसे यूज किया जाता है, कैसे इसका मीनिंग निकाला जाता है। ये सारी चीजें हम पिछली वीडियोज में देख चुके हैं। अगर आपने वो वाली वीडियोज नहीं देखी हैं तो जाकर वो देख लीजिए, ताकि आप लोगों को ये लेक्चर अच्छे से समझ आ जाए। और इस बेसिक लेक्चर के बाद हम डिटेल पे चले जाएंगे, डिटेल से करने चलेंगे इस Pronoun को। क्लियर हुआ? ओके, तो आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल ही जो मतलब बिल्कुल क्या जो हमने पिछली Video में देखा था, काफ़ी टाइम हो गया उस Video को डाले हुए, टाइम नहीं मिला, टाइम मिलते ही इसको मुझे लगा कि कंप्लीट कराना चाहिए तो आज कंप्लीट करा रहा हूँ। तो जो हमने लास्ट Video के अंदर देखा था कि मैंने आप लोगों को एक टर्म करवाई थी, ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव, ये वाली टर्म मैंने आप लोगों टर्म करवाई थी। साथ ही बात आप लोगों को मैंने करवाया था कि डूइंग, डूइंग, बीइंग, हैपनिंग, ये वाली चीज मैंने आप लोगों को कराई थी। साथ ही साथ मैंने आप लोगों को Active, Passive, ये वाली टर्म मैंने आप लोगों को वर्ब की करवाई थी पिछली Video में, या उससे पिछली Video में जब से हमने वर्ब का बेसिक देखना स्टार्ट किया है वहां पर। ओके, आज की इस Video में आप लोगों को क्या करना है, या फिर जो इस स्लाइड में आप लोगों को मैंने आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन लिखे हैं, आपको करना क्या है, Video पॉज करनी है और Video पॉज करनी है और ये पांचों सेंटेंस के आप लोगों को पैसिव बनाने हैं। फिर से आप लोगों को क्या बनाने हैं, पैसिव बनाने हैं। पैसिव कैसे बनते हैं, बी की फॉर्म प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म वाला जो स्ट्रक्चर यूज किया जाता है वो इन चार पॉइंट पांचों में आप लोगों को लगा के देखना है और इनके पैसिव बनाने हैं। इससे आप लोगों को मैं कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर करवाना चाहता हूं, तो एक बार आप Video पॉज करिए और बनाने की कोशिश करिए। ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने जैसा मैंने कहा है वो किया होगा। अगर किया होगा तो देखिए आप लोगों को ये Video देखने का फायदा मिलेगा, आपका टाइम इन्वेस्ट होगा वो सही जगह हो रहा है। अगर आप लोगों ने नहीं किया है तो देखो यार कोई फायदा नहीं है, भले ही Video अभी छोड़ो बाद में छोड़ो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एट द एंड आप कुछ सीख के नहीं जाओगे। क्योंकि अगर आपने अपने हाथ से अपने दिमाग से चीजें नहीं की हैं तो कोई फायदा नहीं है कुछ भी करने का। क्लियर? अब मुझे इस सेंटेंस, इन पांचों सेंटेंस में समझाना क्या था, अगर जिन्होंने ट्राई किया होगा वो तो अच्छे से समझ रहे होंगे कि सर आपने पैसिव बनाने को कहा और पैसिव बनाने में ना तो इसका पैसिव बना, ना इसका पैसिव बना, ना इसका पैसिव बना, ना इसका पैसिव बना, और पैसिव बना तो बना सिर्फ इस रीटा सैंग रोमांटिक सॉन्ग, इसका पैसिव बना था। ए सॉन्ग, ए सॉन्ग सैंग है, थर्ड फॉर्म है, a song was, a song was a romantic song, सच्ची पूरा आना था, ए रोमांटिक सॉन्ग आना था, यहाँ पे रोमांटिक आएगा, यहाँ लिख लेते हैं क्योंकि हम एक साथ ही उठाएंगे एक सारी चीजें, ये नहीं है कि अलग अलग उठा के लेके चले जाएंगे। Romantic song was sung by रीटा। ओके, तो ये इसका पैसिव बनना था, बाकियों का पैसिव क्यों नहीं बना, एक बार जरा आओ आप लोगों को इससे क्या क्लियरिटी मुझे करवानी है। देखो जरा पहले सेंटेंस को हम देखते हैं, Mohan sings very sweetly, Mohan sings very sweetly, इसमें वर्ब होगी हमारे सामने सिंग्स, कर कौन रहा है ये, मोहन कर रहा है, तो ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट। अब मोहन ने क्या गाया ये तो आंसर नहीं है, लेकिन मोहन ने कैसा गाया ये जरूर आंसर, मोहन ने मीठा गाया, ये स्वीटली इस सिंग्स को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये बनेगा एडवर्ब ऑफ मैनर। और ये वेरी स्वीटली बहुत ही अच्छा गाया, तो ये वेरी स्वीटली को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब ऑफ डिग्री। अब यहां पर आप देखेंगे तो जो यहां पर ये सब ये वर्ब होगी, ये सब्जेक्ट हो गया, सॉन्ग इस वर्ब का ऑब्जेक्ट हो गया, रोमांटिक इस सॉन्ग को क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव हो गया। तो आपने देखा है ये जो एक्टिव वाला सेंटेंस था, जब मैंने इसको पैसिव बनाया तो ऑब्जेक्ट जो क्या बन गया वहां पे, सब्जेक्ट बन गया, ये हेल्पिंग वर्ब होगी, ये मेन वर्ब होगी, ये प्रीपोजिशन हो गया, ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। तो आपने क्या देखा, जो ऑब्जेक्ट था वो क्या बन गया, सब्जेक्ट बन गया। क्लियर? यानी एक्टिव से पैसिव जाते समय, एक्टिव से एक्टिव से पैसिव जाते समय आप लोगों को क्या देखना था कि भैया जो एक्टिव में, एक्टिव में क्या है, ऑब्जेक्ट है, एक्टिव में जो ऑब्जेक्ट है वो पैसिव में जाके क्या बनेगा, सब्जेक्ट बनेगा। ये चीज तो आपको पता ही होगा कि किसी भी सेंटेंस के अंदर वर्ब आनी जरूरी है और वर्ब के लिए उसका सब्जेक्ट आना तो 100% लाजमी ही लाजमी है। ये बाकायदा मैंने आप लोगों को लेक्चर में, मतलब एक पूरी वीडियो के अंदर ये चीज समझाई है कि भाई इस वर्ब क्यों आएगी, उसका सब्जेक्ट क्यों आएगा, सेंटेंस के जितने भी टाइप करवाए थे मैंने आप लोगों को ये चीज करवाई थी। सेम बात मैं ये कह रहा हूं कि यहां पर देखो, यहां पर वर्ब आई, उसका सब्जेक्ट आया, क्लियर। अब इसका पैसिव मुझे लेके जाना था, इसका मुझे पैसिव लेके जाना था, तो पैसिव में तो मुझे क्या चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए। और सब्जेक्ट कौन होता है, जो एक्टिव में ऑब्जेक्ट होता है। लेकिन ये तो सेंटेंस एक्टिव में है, लेकिन इसका क्या है, ऑब्जेक्ट तो है ही नहीं, तो पैसिव में सब्जेक्ट कहां से बनेगा। तो इससे हमने जाना कि ये मोहन सिंग्स वेरी स्वीटली, इसका पैसिव बन नहीं पाएगा। क्लियर। अगला देखो जरा, गोज होगी मेन वर्ब, राम जो हो गया इसका सब्जेक्ट हो गया, टू प्रीपोजिशन हो गया, दिल्ली इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया। क्लियर। इसका क्या पैसिव बनेगा, यहां पर इस गोज वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला, अगर इसको अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला तो पैसिव में सब्जेक्ट क्या मिलेगा भैया, सब्जेक्ट नहीं बनेगा, सब्जेक्ट नहीं बनेगा तो क्या होगा, इसका पैसिव नहीं बन पाएगा। क्लियर। अगला सेंटेंस देखो, Mohan fell from the stair, from preposition है, स्टेयर्स इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, फेल यहां पर है वर्ब और ये फेल यहां पर मोहन जो बनेगा इस फेल वर्ब का सब्जेक्ट बनेगा। मोहन गिर गया, यहां पर ये एक्शन इसके ऊपर हो गया, ये एक्शन इसके ऊपर हो गया। जब सब्जेक्ट ने ही उसका एक्शन अपने ऊपर ले लिया, वर्ब का एक्शन अपने ऊपर करवा लिया, तो ऑब्जेक्ट कहां से आया, क्योंकि ऑब्जेक्ट होते कौन है, देखो ऑब्जेक्ट होते हैं, ऑब्जेक्ट होते हैं एक्शन का रिसीवर, एक्शन का रिसीवर होते हैं ऑब्जेक्ट। अगर यहां पर ऑब्जेक्ट मतलब कि सब्जेक्ट ने ही एक्शन को रिसीव कर लिया तो ऑब्जेक्ट कहां से आएगा, तो इसका भी इसलिए पैसिव नहीं बनेगा, या फिर कहूं इसमें ऑब्जेक्ट नहीं आया इसलिए इसका पैसिव नहीं बन पाया। अगले में देखो, Vishal is a teacher, is होगी मेन वर्ब,
विशाल इसका सब्जेक्ट हो गया, टीचर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हो गया, Noun है। क्लियर? ये सारी चीजें मैंने कराई हैं। सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कैसे कहते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है लेकिन इसके अंदर ऑब्जेक्ट नहीं आया, ऑब्जेक्ट नहीं आया तो इसका भी पैसिव नहीं है। देखो काफी सारे बच्चों ने, या मे भी हो सकता है कि कुछ बच्चों ने थोड़ा बहुत पढ़ रखा हो Active Passive के अंदर, इन इन कुछ सेंटेंसेस में, पांचों सेंटेंस में कुछ सेंटेंस का, जिन मतलब ये चार जो मैंने ऊपर वाले लिखवाए हैं इनके अंदर क्या है, कुछ सेंटेंसेस का पैसिव बन जाता है। इसलिए आ, वो ये मत सोचना कि पैसिव नहीं बना रहा हूं तो बनेगा ही नहीं। अभी मैं बता नहीं रहा हूं, अभी मैं नॉलेज कम ही रख रहा हूं, क्योंकि रीजन ये है कि आ, वो वक्त नहीं है बताने का। अगर वो चीजें अभी बता दी तो बच्चा पजल हो जाएगा। मुझे कुछ कॉन्सेप्ट समझाने हैं, उसको पैसिव बनाने के लिए कुछ चीजें मुझे वहां तक लेके जानी है, तो इसलिए एक बार ये मान लो इन चारों का पैसिव नहीं बनेगा। अब इन चारों में आपने क्या देखा, ये वाली वर्ब जो कौन सी है, ये डूइंग वर्ब है, ये डूइंग वर्ब है। ये वाली वर्ब कौन सी है, ये भी डूइंग वर्ब है, यानी इसमें एक्शन हो रहा है, मतलब कि इसमें एक्शन कर रहे हैं। क्या कौन कर रहा है, ये मोहन कर रहा है। ये वाली वर्ब कैसी है, ये हैपनिंग वर्ब है, ये काम अपने आप हो रहा है। ये वाली वर्ब कैसी है, ये वाली वर्ब बीइंग है, ये वाली वर्ब बीइंग है। और ये वाली वर्ब कैसी है, ये वाली वर्ब डूइंग है। तो इन सेंटेंसेस से हमने क्या सीखा, सिर्फ और सिर्फ डूइंग वर्ब का ही पैसिव बन पाया, और डूइंग वर्ब में भी किसका, जिसका ऑब्जेक्ट आया। क्लियर? देखो यहां पर ये डूइंग वर्ब है, रीता ने रीटा ने गाना गाया, रीटा ने गाना गाया, एक रोमांटिक गाना गाया, तो यहां पर इस गाना गाने का एक्शन इस सॉन्ग के ऊपर हुआ। तो यहां पर जब एक्शन का ट्रांसफर हुआ, एक्शन का ट्रांसफर हुआ तो उसे ऑब्जेक्ट मिला, तब जाके उसका पैसिव बन पाया। ऊपर भी ये देखोगे ये वर्ब जो है ये उसके अंदर डूइंग ये तो है, लेकिन इसके अंदर ऑब्जेक्ट नहीं रखा है। अभी आ रहा हूं, ये ऑब्जेक्ट का रखने का पंगा, ये एक्टिव मतलब कि ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव कोई सार अभी आऊंगा इसके तो ऊपर मैं। मैं कहना क्या चाह रहा हूं कि सिर्फ और सिर्फ डूइंग वर्ब का ही डूइंग वर्ब का ही पैसिव पॉसिबल है, और डूइंग वर्ब में भी पैसिव उसका पॉसिबल है जिसमें ऑब्जेक्ट आएगा। बिना ऑब्जेक्ट के डूइंग वर्ब का पैसिव नहीं हो सकता, ना ही बीइंग का हो सकता है और ना ही हैपनिंग का पैसिव बन सकता है। अभी सोच लो कि मैं हाफ इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, पूरी इंफॉर्मेशन मैं जब Active Passive पे जाऊंगा तब आप लोगों को वहां पर प्रोवाइड करा दूंगा। रीजन ये है हाफ देने का क्योंकि आप लोग उतने परिपक्व या उतने मैच्योर नहीं हुए हैं कि मेरी बातें अभी आप समझ पाओ। क्लियर हुआ? तो रीजन मेरा यही है, अभी सारी चीजें मैं आपके सामने खोल नहीं रहा हूं, बता नहीं रहा हूं। क्लियर हुआ? ये वाली चीजें मुझे क्या समझानी थी कि भैया सिर्फ और सिर्फ डूइंग वर्ब का ही पैसिव बन सकता है, और डूइंग में भी किसका, जिसका ऑब्जेक्ट आ रहा हो, बीइंग और हैपनिंग वर्ब का पैसिव नहीं बन सकता। ये तो हुई पिछले पिछले वर्ब की कुछ बेसिक बातों के बारे में थोड़ी और चर्चा। अब थोड़ा सा और इसके बारे में हम डिस्कवर करते हैं। ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव की बात करनी है। देखो ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव मैं क्यों करवा रहा हूं उसका रीजन दे देता हूं। अब ना मैं इसके बाद आप लोगों को Pronoun करवाने वाला हूं, समझ आओ, Pronoun करवाने वाला हूं। Pronoun में एक कॉन्सेप्ट आएगा Reflexive, reflexive pronoun. Clear, reflexive pronoun. अब क्या है, मैंने जितनी बुक्स पढ़ी हैं या फिर टीचर से जितनी बात की है, वो क्या कहेंगे कि भैया फलां फलाना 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 मतलब वर्ब के साथ ये वाले रिफ्लेक्सिव Pronoun आते ही आते हैं। मतलब वो इतनी सारी वर्ब लिखवा देंगे, उतनी, उन वर्ब के बाद ये बोलेंगे इनके बाद आपको रिफ्लेक्सिव Pronoun लगाना जरूरी है। अभी आपको नहीं पता है रिफ्लेक्सिव Pronoun क्या होता है, don't worry, मैंने अभी तक करवाया नहीं है, तो आप लोगों को टेंशन लेने की बात नहीं, मैं बस बता रहा हूं, इसको सुनते चलो। क्या कहेंगे या बुक्स में क्या मिलेगा कि भैया इतनी सारी वर्ब वो लगवा देंगे और वर्ब के बाद बोलेंगे इनके बाद रिफ्लेक्सिव Pronoun आना जरूरी है। अब क्यों आना जरूरी है, उसका रीजन ये है कि भैया वो ट्रांजिटिव वर्ब होती हैं, इनट्रांजिटिव वर्ब होती हैं, इसलिए वहां पर कभी ऑब्जेक्ट आता है और कभी ऑब्जेक्ट नहीं आता है। क्लियर। अब पिछली जो Video थी उसके अंदर मैंने आप लोगों को करवाया था कि ट्रांजिटिव वर्ब किसको कहते हैं और इनट्रांजिटिव वर्ब किसको कहते हैं, ये मैंने आप लोगों को पिछली Video के अंदर भी आ, पिछली Video के अंदर भी मैंने आप लोगों को कराया था। ट्रांजिटिव मतलब ट्रांस का मतलब होता है मूव, मूव होना, यानी एक्शन का एक जगह से दूसरी जगह पे मूव हो जाना, ट्रांसफर होता है ना वहां पर, एक एक्शन का दूसरे एक्शन का या एक, एक जगह से दूसरी जगह मूव होना, वो क्या होता है, ट्रांस होता है। क्लियर। तो इसके साथ ट्रांजिटिव लगा है, यहाँ पर एक्शन का ट्रांसफर हो रहा है। अगर एक्शन का ट्रांसफर एक जगह से लेकर दूसरी जगह पर हो जाए, यानी कि उसको ऑब्जेक्ट मिल जाए, तो उसको हम क्या कहेंगे, ट्रांजिटिव वर्ब कहेंगे। और इनट्रांजिटिव क्या कहेंगे, इसका एक्शन का ट्रांसफर ना हो, इस एक्शन का ट्रांसफर ना हो तो वो वहां पर ऑब्जेक्ट नहीं होगा, यानी कहें जिसके जिस वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं होता उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम इनट्रांजिटिव वर्ब कहेंगे। क्लियर। दूसरी भाषा में समझाता हूं, या इसी को मैं फिर से सिंपल करके समझाता हूं। जिस वर्ब को, जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए, जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए उसको क्या कहेंगे, ट्रांजिटिव वर्ब कहेंगे। और जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट ना मिले उसको क्या कहेंगे, उसको कहेंगे इंट्रांजिटिव वर्ब। क्लियर हुआ, इतनी चीज क्लियर है। ओके, यहां पर फिर से आते हैं, मैं इसको सारा को रफ कर रहा हूं। ओके, यहां पर देखिए mister Gupta introduced to the VC. अब ये वाला जो कॉन्सेप्ट है मैं फिर से लेके आऊंगा Pronoun के अंदर। अब यहां पर वर्ब को देखते हैं, ये होगी वर्ब, ये इंट्रोड्यूस करने का काम किया किसको, ये मिस्टर गुप्ता ने किया, तो ये बनेगा सब्जेक्ट Noun है। क्लियर, प्रॉपर है। अब यहां पर जो चीज मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं ये कहने वाला हूं, ये टू Preposition है और ये Preposition का ऑब्जेक्ट है, वीसी द आर्टिकल है। ओके, मैं ये बताने वाला हूं कि इंट्रोड्यूस जो वर्ब है, इंट्रो इंट्रोड्यूस इंट्रोड्यूस जो वर्ब है वो एक ऐसी वर्ब है कि वो अपने बाद ऑब्जेक्ट मांगेगी ही मांगेगी। क्यों मांगेगी? क्योंकि ये एक ट्रांजिटिव वर्ब है। सर आपको कैसे पता ये इंट्रांजिटिव वर्ब है? कोई तरीका आपने कैसे जाना कि ये इंट्रोड्यूस ट्रांजिटिव वर्ब है? हमें कैसे पता चलेगा कि कोई वर्ब ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है? एक तो सवाल ये, देखो आप किसी भी वर्ब को अगर ये जानना है कि वो ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है, तो उसका सबसे बड़ा मतलब आपकी हेल्प करेगी वो रीडिंग। जितनी रीडिंग करोगे, जितनी बुक्स, जितनी नॉवेल्स, जितना न्यूज़पेपर पढ़ोगे या जो भी आपकी मर्जी हो वो आपको पढ़ना होगा इन इंग्लिश। ऐसा नहीं कि हिंदी में पढ़ने बैठ जाओगे, इंग्लिश में पढ़नी होगी। जब आप इंग्लिश में अपनी रीडिंग इन्हेंस करोगे तो आपको पता चलेगा कि भाई जब जो ये ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती हैं, ये कैसे पहचानी जाती हैं, कौन-कौन सी वर्ब ट्रांजिटिव होती हैं। देखिए थोड़ा सा एक ब्रॉड आइडिया मैं दूं, थोड़ा सा एक ब्रॉड आइडिया मैं दूं। देखिए ट्रांजिटिव वर्ब, अगर कुल वर्ब 100 है तो उसमें जो ट्रांजिटिव वर्ब है वो आप लोगों को मिलेगी, या फिर कहें इंट्रांजिटिव वर्ब, और दोनों का मिक्सचर, यानी कि मिक्स, मिक्स यहाँ पे लिख देता हूं। मानो कि सत्तर वर्ब परसेंट, सत्तर परसेंट वर्ब जो है वो आपको मिक्स मिलेंगी। मिक्स इन द सेंस कि एक ही वर्ब ट्रांजिटिव भी बनेगी और वही वर्ब इंट्रांजिटिव भी बनेगी। जैसे, जैसे मैं कहता हूं टीच, टीच जो वर्ब है वो ट्रांजिटिवली भी काम कर देती है, इंट्रांजिटिवली भी काम कर देती है। इसको आप ऑब्जेक्ट दे भी दो तब भी चल जाएगा, इसको ऑब्जेक्ट ना दो तब भी चल जाएगा। वो सत्तर परसेंट ऐसी वर्ब है। इंट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव मान लो टेन परसेंट है कि भैया ये अपने बाद कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं लेंगे, और ट्वेंटी परसेंट जो वर्ब है वो ट्रांजिटिव है, वो कहेंगे हमारे बाद तो ऑब्जेक्ट लगाओ ही लगाओ, ये रीजन है। और आपको जो एग्जामिनर है वो इसमें फंसाने की कोशिश करेगा कि आप लोगों को ट्रांजिटिव वर्ब पता नहीं होंगी और आप जो वहां पर एरर कराओ क्यों। अब यही बात आती है कि सर इतनी सारी वर्ब है हमें कैसे पता चलेगा। तो रीडिंग के पर्पज एक तो रीडिंग हो गया, दूसरी चीज कि जितनी इंपॉर्टेंट वर्ब है उसको मैं करवाने वाला हूं, एक स्टोरी बना रखी है, उस स्टोरी के थ्रू आप लोगों के आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से वो सारी वर्ब्स आपकी नोटबुक में होंगी, आपको अच्छे से याद होंगी, वो मेरा काम है करवाना। लेकिन उससे ज्यादा आप लोगों को याद करना है तो रीडिंग का सहारा लेना पड़ेगा। कुछ चीजें मैं मेरी लिमिट तक है वो चीजें मैं करवा सकता हूं कि याद करवाना है कुछ वर्ब्स को एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, वो मैं करवा दूंगा स्टोरी के पर्प-, स्टोरी के बिहाफ से या स्टोरी के थ्रू आप लोगों को वो चीजें याद हो करवा दूंगा मैं। क्लियर? इतनी चीजें समझ में आ गई। तो मैं क्या कह रहा हूं, ये इंट्रोड्यूस जो है वो ये कहता है कि मैं अपने बाद ऑब्जेक्ट लूंगा क्योंकि मैं ट्रांजिटिव वर्ब हूं और मेरे पास ऑब्जेक्ट जो है वो हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। इसका तो ये बात बोलना है। अब ये बात बोलना है तो इंट्रोड्यूस आया, इंट्रोड्यूस आया तो अब आपके सामने रीजन ये है कि भाई रीजन या तो एक टू हटा दो इस वीसी को, इसका ऑब्जेक्ट पकड़ा दो, सर ऐसा भी तो कर सकते हैं। दूसरा ये है कि भैया उसने इंट्रोड्यूस किया है ये टू द वीसी, यानी एक तरीके से देखा जाए उसने इंट्रोड्यूस किया है वीसी के सामने, भाई किसी को तो किया होगा। अब किसी को किया है तो या तो एक काम करो, यहां पर आप लगा दो मिस्टर गुप्ता ने खुद को, हिमसेल्फ, हिमसेल्फ कह दो, मिस्टर गुप्ता ने खुद को इंट्रोड्यूस कर दिया, मिस्टर गुप्ता ने खुद को इंट्रोड्यूस कर दिया वीसी के सामने। क्लियर?
तो ये वीसी के सामने इंट्रोड्यूस कर दिया, ये हिमसेल्फ जो है यही है रिफ्लेक्सिव Pronoun. करवाऊंगा मैं सब चीजों को, अभी तक मैंने करवाया नहीं है। तो मैं ये आप लोगों को ये बता इसलिए रहा हूं कि देखो ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, इंट्रांजिटिव वर्ब क्या होती है, इसके ऊपर एरर कैसे आते हैं, वो चीजें चीजें सीख रहे हो। अगला रहा he explained about the theory, about होगी Preposition, थ्योरी होगी इस Preposition का ऑब्जेक्ट, the article हो गया, एक्सप्लेन्ड मेन वर्ब हो गया, ये सब्जेक्ट हो गया। सेम कॉन्सेप्ट यही है, सेम कॉन्सेप्ट यही है। यहां पर क्या है, एक्सप्लेन्ड, uh, इसके बाद क्या आना है, इसके बाद आना है ऑब्जेक्ट uh, आना है, इसके बाद क्या आना है, ऑब्जेक्ट आना है। अब आपके सामने ऑब्जेक्ट मैं रखता हूं, या तो कह दो ही एक्सप्लेन्ड हिमसेल्फ, <laughs> ये देखो वो खुद को कैसे एक्सप्लेन कर सकता है, और अबाउट the theory, theory के बारे में, तो इससे ये पता चला है, देखो ऊपर वाले में तो टू Preposition हटानी क्योंकि हिमसेल्फ लगाने से सेंटेंस का मीनिंग बन रहा है, लेकिन यहां पर देखो जरा, ही एक्सप्लेन्ड हिमसेल्फ कर दूं क्या, he explained himself about the theory, यार ये कैसे पॉसिबल हो सकता है थ्योरी के बारे में, ये चीजें कैसे होंगी भाई? ये चीज ऐसे करो ना, ही एक्सप्लेन्ड, ही एक्सप्लेन्ड, ये अबाउट हटाओ यहां से और इस एक्सप्लेन्ड को ऑब्जेक्ट बना दो, मतलब कि एक्सप्लेन्ड का ऑब्जेक्ट बना दो इस थ्योरी को, तो ये Preposition का ऑब्जेक्ट ना बन के इस वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाएगा। क्लियर? ये सारी चीजें करेंगे धीरे धीरे कि कहां से हमें Preposition हटानी है, कहां हमें रिफ्लेक्सिव Pronoun लगाना है। ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव बता रहा हूं क्या होती है। देखो ट्रांजिटिव वर्ब वो होती है जिनको अपना ऑब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट चाहिए होता है, वो वाली वर्ब है, ये वो वाली चीज करवा रहा हूं मैं। क्लियर हुआ? अगला सेंटेंस आओ। अब कुछ वर्ब ऐसी होती हैं, मैंने पिछली क्लास में बताया था या फिर कहीं पिछली लास्ट लेक्चर में ये बताया था कि कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जो अपने बाद अपना ऑब्जेक्ट नहीं लेंगे, वो उनके बाद कभी ऑब्जेक्ट आएगा ही नहीं। जैसे वॉक हो गया, रन हो गया, गो हो गया, ये वर्ब ऐसी हैं जो अपने बाद अप, कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं लेंगी, ये हंड्रेड परसेंट इंट्रांजिटिव होती हैं, ये उन टेन परसेंट में से आती हैं। क्लियर? तो अब यहां पर देखो, she went home at ten, eight हो गया Preposition, पीएम फाइव पीएम हो गया इसका Preposition का ऑब्जेक्ट। क्लियर हुआ? अब वेंट होगी मेन वर्ब और ये शी हो गया सब्जेक्ट। अब यहां पर देखोगे सर ये होम, सर ये होम तो Noun होता है, Noun होता है तो ये इसका ऑब्जेक्ट आ गया ना, इसका ऑब्जेक्ट आ गया। मैंने कहा नहीं, इसका ऑब्जेक्ट नहीं है ये, ये वेंट जो है ये वर्ब है, लेकिन होम इसका ऑब्जेक्ट नहीं है। रीजन ये है क्योंकि ये भैया इंट्रांजिटिव वर्ब है, ये वॉक जो है वो इंट्रांजिटिव वर्ब है, तो इसके बाद इसका ऑब्जेक्ट तुम लिख ही नहीं पाओगे, तो ये होम बनेगा क्या? अरे होम इस वेंट को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब ऑफ प्लेस बन जाएगा। अगर मैं ये लिखता he went there, he went here, तो वही वो here there जो होती है वो एडवर्ब होती है। एडवर्ब का जो बेसिक कराया था मैंने आप लोगों को करवाया था, here there क्या होते हैं, एडवर्ब होते हैं। तो ये होम जो है यहाँ पर एडवर्ब ऑफ प्लेस है। आपको करना क्या है, <coughs> सॉरी, आपको करना क्या है, होम ये जो वर्ड है आपको एक बढ़िया सी डिक्शनरी, ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी, कैम्ब्रिज की डिक्शनरी या फिर लॉन्गमैन की डिक्शनरी, इन तीनों डिक्शनरी में से कोई एक डिक्शनरी आपको अपने फोन में रखनी है और ये होम वर्ड वहां सर्च करना है और आपको देखना है ये होम वर्ड इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या क्या बनते हैं।
Parts of in the sense, क्या ये Noun है, ये Pronoun है, Adjective है, Adverb है, Conjunction है, Preposition है, Interjection है, क्या है ये? तो ये आप जब आप देखोगे तो वहां आपको मिलेगा कि होम जो है वो Noun भी है, वो Adverb भी है। तो वहां पर आप लोगों को बकायदा ये मेंशन किया होगा कि होम कितने कितने पार्ट्स ऑफ स्पीच का काम करता है, और बकायदा सेंटेंस भी दिए होंगे इसका यूज करते हुए। तो यहां पर ये होम जो है वो Adverb है, ये Noun नहीं है। Adverb क्यों है? Adverb इसलिए है क्योंकि ये वेंट जो है ये अपने बाद ऑब्जेक्ट लेती ही नहीं है, इसका ऑब्जेक्ट आ ही नहीं सकता इसके बाद। तो यहां पर होम को हम ऑब्जेक्ट नहीं, इसको एडवर्ब ऑफ प्लेस बनाएंगे, इस वेंट वर्ब को इससे क्वालिफाई करवा देंगे। क्लियर? तो ये एडवर्ब ऑफ प्लेस बन गई। ये सारी चीजें मैंने थोड़ी बहुत इसलिए रखी हैं ताकि आप लोगों को ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। ऐसा नहीं है कि आज करवा दिया बाद में नहीं कराऊंगा, बहुत सारी चीजें बाद में भी रिपीट होती रहेंगी, या फिर जब भी जैसे आप देख रहे हो तो ये आज भी आए रहे हैं, वर्ब आ रहा है, सब्जेक्ट आ रहा है, Preposition आ रहा है, Preposition का ऑब्जेक्ट आ रहा है। <coughs> सॉरी, क्या हो रहा है? क्लियर? ओके, ये सेंटेंस हो गया। अगले सेंटेंस पे आओ। वॉक, वॉक हो गया मेन वर्ब, रीना इस सब्जेक्ट हो गया, विद Preposition है, अमित इस Preposition का ऑब्जेक्ट है। फिर से मैंने कहा ये वॉक जो होती है वो हंड्रेड परसेंट क्या होती है, आ, क्या कहें इसको, इंट्रांजिटिव होती है, इंट्रांजिटिव होती है, इंट्रांजिटिव होती है। तो यहाँ पर इसके बाद ऑब्जेक्ट, ये होम जो है वो ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा, ये ऑब्जेक्ट नहीं बनेगा तो ये क्या बनेगा, एडवर्ब बनेगा, इसको क्वालिफाई करने वाला। तो यहाँ पर क्या आएगा, adverb of, adverb of place, ये एडवर्ब ऑफ प्लेस आएगा, कहलाएंगे। क्लियर? अब एक चीज है कि आप जब आप क्या करेंगे, ये इस होम के बारे में आप सर्च करेंगे, या फिर एक काम करिए आप इस वॉक के बारे में सर्च करिए, इस वेंट के बारे में सर्च करेंगे, या फिर इस वॉक के बारे में जब सर्च करेंगे तो आप लोगों को ना वहां पर वॉक के बाद कुछ वॉक दिल्ली, रन दिल्ली, जैसे मैंने कहा रन, रन एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, और जब आप करेंगे तो इसके बाद शायद आपको कुछ Noun लिखा भी मिल जाए दिल्ली। सर ये तो नहीं हो सकता ना, आपने होम तो चलो बना दिया, दिल्ली तो आप एडवर्ब नहीं बना सकते। मैंने कहा बिल्कुल सही। तो लेकिन जरा देखना रन का मतलब वहां पर मीनिंग क्या होएगा, मीनिंग भी चेंज हो जाता है। आप लोगों को ऐसा नहीं है कि मैंने बोल दिया कि भाई आप जाके वर्ड देखें, सिर्फ और सिर्फ वर्ड देखा उसका मीनिंग नहीं देखा। आपको मीनिंग भी चेक करना है कि उसका मीनिंग क्या बन रहा है। अगर उसने उसके बाद ऑब्जेक्ट रखा है तो वहां पर उसका मीनिंग क्या बना है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि मीनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। एक सेंटेंस का मीनिंग तो कन्वे करवाना ही पड़ेगा। तो वहां पर रन जो है वो दौड़ना नहीं है, रन जो है वो दिल्ली को चलाने से मतलब आ जाएगा। जैसे मैं कहूं ही रन्स दिल्ली, वो दिल्ली चलाता है, तो यहां पर जो है वो रन जो है वो इस दिल्ली को चलाने का काम आ रहा है, दौड़ने का काम नहीं करा रहा है, ठीक है ना। इस चीज को समझो। वहां इसका मीनिंग मतलब दिल्ली को चलाने का मतलब है वो वहां पर कानून व्यवस्था को उसने सही चारों रूप से चला रहा है, वहां पर लोगों को सुविधाएं वो प्रोवाइड करा रहा है। तो ये सारी चीजें आ जाती हैं रन पे। रन का मतलब दौड़ना नहीं है, दौड़ने का सेंस वहां बदल जाता है। तो देखना है कि आप जब ये रन सर्च कर रहे हैं, ये वॉक सर्च कर रहे हैं डिक्शनरी के अंदर, तो यहां पर उसका मीनिंग क्या आ रहा है, तो मीनिंग भी बड़ा ध्यान रखना है आपको। क्लियर हुआ? आओ जरा यहाँ पे आ, ओके, ये विल हो गया helping verb, visit main verb, I subject, I will visit. Visit कहाँ करेंगे, होम करेंगे भैया, होम यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनेगा। अब देखो यहाँ पर ऑब्जेक्ट बनेगा। सून, सून जो है वो इस विजिट को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब बनेगा, टाइम बता रहा है। यूअर इसको ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव बनेगा। सर ये यहाँ पर होम एडजेक्टिव मतलब कि एडवर्ब कैसे नहीं बना, रीजन है ना, इसके पहले यूअर आ गया और यूअर आएगा तो उसके बाद ऑब्वियसली ये होम जो है वो Noun बनेगा, क्योंकि एडजेक्टिव जो है वो Noun को ही क्वालिफाई करने के लिए आते हैं। तो इन सब वर्ड से हम ये देख लेते हैं कि ये जो यूअर है, दा इससे आर्टिकल पहले लगा होता आई, तो यहाँ पर क्या कहते हैं हम, ये Noun होता। समझ में आ रही है? तो इन सब चीजों से हम थोड़ा बहुत लगा लेते हैं कि होम यहाँ पर Noun बनेगा। अब यहाँ पर ये Noun है, क्लियर, क्योंकि Noun के पहले एडजेक्टिव लगता है, इस यूअर से हमने पता कर लिया। ओके, ये तो हो गया इंट्रांजिटिव ट्रांजिटिव का थोड़ा बहुत, और इससे पहले मैंने आप लोगों को पैसिव एक्टिव का करवा दिया। अब थोड़ा बहुत मुझे <laughs> वर्ब का और ये बस लास्ट है, वर्ब के बाद इसके बाद हम Conjunction करेंगे, Preposition करेंगे और इंटरजेक्शन करेंगे और हमारा बेसिक यहीं पर फिनिश करते हैं। अब पिछली क्लास में या पिछली Video में मैंने आप लोगों को कराया था कि डूइंग वर्ब होती है, डूइंग वर्ब होती है और एक बीइंग वर्ब होती है, बीइंग वर्ब होती है और एक हैपनिंग वर्ब होती है। ये तीन वर्ब मैंने आप लोगों को करवाई थी। डूइंग का मतलब होता है करना, कोई एक्शन करता है। बीइंग का मतलब होता है किसी का कुछ होना, यानी अवस्था बताना, अवस्था, अवस्था बताना। और हैपनिंग का मतलब होता है अपने आप, अपने, अपने आप कोई काम होना, अपने आप कोई काम होना। क्लियर? तो देखो डूइंग और ये हैपनिंग, ये दो चीज मुझे करवानी है। बीइंग को एक बार मैं हटा रहा हूँ, क्लियर, बीइंग को मैं हटा रहा हूँ। एक काम करते हैं, हटाने के लिए इसको मैं रफ ही कर देता हूँ, ओके, ताकि आप लोगों को टेंशन ना हो। तो डूइंग मुझे कराना है और हैपनिंग मुझे कराना है और यही चीज मैं करने वाला हूँ यहाँ पर। ओके, आओ जरा एक बार थोड़ा सा और रिवीजन कर लेते हैं। डूइंग, जैसे मैं कहता हूँ सिंग, सिंग उसने गाना गाया, तो यहाँ पर एक्शन हुआ गाना गाने का, किसने गाया भैया, कोई राम श्याम था उसने गाना गा दिया। हैपनिंग, हैपनिंग में कोई काम हो जाता है, जैसे the sun rises in the east, sun जो है वो पूर्व दिशा से उगता है, तो उगने का काम अपने आप हो रहा है, कोई कर नहीं रहा, तो यहाँ पर ये हैपनिंग में आ जाता है। क्लियर, सेम इस चीज कॉन्सेप्ट को अपना रहे हैं। यहाँ पर देखेंगे Amit broke your favourite chair. अगर मैं इसको सेंटेंस को ब्रेक करूं तो ब्रेक करने का मतलब हो गया ये मेन वर्ब होगी, ये ब्रोक करने का काम किया किसने, अमित ने, ये सब्जेक्ट हो गया, Noun है, प्रॉपर है। ब्रोक what क्या तोड़ दिया भैया, चेयर तोड़ दी, ये बनेगा ऑब्जेक्ट। चेयर कैसी थी, फेवरेट थी, तो एडजेक्टिव हो गया। किसकी चेयर, तुम्हारी चेयर, इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया। क्लियर हुआ यहाँ पे। ओके, अगला यहाँ पर आओ, your favourite chair, इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, तुम्हारी चेयर तोड़ दी थी, किसने तोड़ दी थी भाई, अमित ने तोड़ दी थी, तुम्हारी फेवरेट चेयर तोड़ दी थी। अब यहाँ पर आओ जरा, a your favourite chair was broken by, by हो गया Preposition, अमित हो गया इस Preposition का ऑब्जेक्ट, इसका एक्टिव का पैसिव बनाया हुआ है मैंने यहाँ पे, वॉज हो गया हेल्पिंग वर्ब, ये होगी मेन वर्ब। क्लियर, चेयर जो है वो इस वर्ब का सब्जेक्ट हो गया। क्लियर, फेवरेट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव, your भी इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया। ओके, दोनों पे एडजेक्टिव एडजेक्टिव लिख रहा हूँ। इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है? इस सेंटेंस का मीनिंग है कि तुम्हारी पसंदीदा कुर्सी तोड़ी गई अमित के द्वारा। ओके, इस सेंटेंस में आओ जरा, मुझे ये सेंटेंस और ये सेंटेंस करवाना है, क्लियर। तो favourite, your favourite chair same वही है, ये चेयर सब्जेक्ट है, नहीं एक मिनट यहाँ से आते हैं, ब्रोक, ब्रोक होगी मेन वर्ब, इसको अपना सब्जेक्ट चाहिए तो चेयर बनेगा क्योंकि फेवरेट इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है, यूअर इसको क्वालिफाई करने वाला एक और एडजेक्टिव है, पोसेसिव एडजेक्टिव। कब टूट, टूट गई वही, कब टूट गई? यस्टरडे, तो ये एडवर्ब ऑफ टाइम है, क्लियर, इस ब्रोक को क्वालिफाई कर रहे हैं। अब जरा इसकी हिंदी और इसकी हिंदी में क्या फर्क है, जरा कितना फर्क है, बहुत ज्यादा फर्क है भाई। जरा देखो, अमित ने कुर्सी तोड़ दी, तुम्हारी फेवरेट कुर्सी तोड़ दी, और एक इस सेंटेंस का मीनिंग है तुम्हारी कुर्सी टूट गई अपने आप। देखो यहाँ पर ये ब्रोक लगी हुई थी वर्ब की सेकंड फॉर्म, ये ब्रोक लगी हुई यहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म, एक डूइंग का काम कर रही है और एक हैपनिंग का काम कर रही है। देख रहे हो, एक वर्ब, एक वर्ब वो दोनों काम कर सकती है, वो डूइंग का भी बंद कर सकती है और हैपनिंग का भी कर सकती है। मैं क्यों बता रहा हूं? मैं इसलिए बता रहा हूं कि आप जो है ये सेंटेंस देखोगे, आज नहीं तो कभी ना कभी ये सेंटेंस देखोगे ऐसा कुछ। और मैं क्या कह रहा हूं कि एक्टिव में, एक्टिव में, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है, एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो कौन होता है? डूअर होता है। एक्टिव में जो सब्जेक्ट होता है वो कौन होता है? वो डूअर होता है। और यहाँ पर ये सेंटेंस किसमें लिखा हुआ है सर? ये एक्टिव में लिखा हुआ है, ऊपर वाला किसमें लिखा हुआ है? एक्टिव में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर ये ब्रोक करने का काम किया किसने? अमित ने किया। तो अमित ने कुर्सी तोड़ी, क्लियर, अमित ने अमित ने तोड़ा। यहाँ पर ये किस सेंटेंस में लिखा हुआ है? ये एक्टिव में लिखा हुआ है, एक्टिव में लिखा हुआ है। तो यहाँ पर आप ये सोचोगे भैया एक्टिव में सर ने बताया था सब्जेक्ट डूअर होता है, तो ये चेयर जो है वो इसका डूअर है। मैंने कहा नहीं भाई, ये इसका डूअर नहीं हो सकती, ये चेयर किसी चीज को तोड़ थोड़ ना सकती है, चेयर तो अपने आप टूट गई, यहाँ पर बात ही हो रही है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये समझना है, ऐसे कुछ सेंटेंस आ जाए तो आपको समझना है कि यहाँ पर ये जो ब्रोक है वो हैपनिंग वर्ब के तरीके से बिहेव कर रही है, टूट गई, इसका मतलब टूट जाना, अपने आप टूट जाना हो, अपने आप कुछ हो जाना, तो ये चीज होना है, ठीक है। ये सेंटेंस का मीनिंग, ये मतलब ये जितने सेंटेंस है कराने का मकसद ये है कि एक वर्ब जो है वो डूइंग का भी काम कर सकती है, वो हैपनिंग का भी काम कर सकती है। सेम जैसे कि मैंने कहा एक टीच वर्ब है वो ट्रांजिटिव भी हो सकती है, वो इंट्रांजिटिव भी हो सकती है, क्लियर। अब ये सारी चीजें मुझे कराने इसलिए पड़ रही हैं कि देखो आप लोगों को रूल, रूल रटने नहीं है, रूल रटने नहीं है, तो ये थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट तो आप लोगों को सीखना पड़ेगा ना। अब आप लोगों को नहीं जानना है इस वर्ब के बाद ये आएगा या फिर इस वर्ब के बाद फलाना दिखाना, ये सब चीजें आएंगी, और अगर वो चीजें याद नहीं करनी है तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को करना पड़ेगा, बेसिक तो आपको जानना पड़ेगा ना। इसलिए मैं transitive, intransitive, happening, doing, being, इन सब चीजों का बड़ा यूज करता हूँ ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आए और आप लोग अच्छे से चीजों को समझ पाए। और ये जो इतना भी कराने का पीछे मकसद है, रट्टाफिकेशन नहीं है, लॉन्ग लास्टिक आप लोगों के साथ चीज चलेगी। है ऐसा नहीं है कि आपने एग्जाम दिया और एग्जाम तक चले गए, भैया आपके लाइफ में कहीं ना कहीं ये काम आ जाएगी। आप इंग्लिश को पढ़ोगे, लिखोगे, समझोगे तो वहां पर ये चीजें बहुत काम आने वाली हैं।
ज्ञान कभी भी खराब नहीं जाता है, समझ में आया? ओके, फोर्थ सेंटेंस पे आओ जरा। और इस सेंटेंस का क्या मतलब हुआ, ये सेंटेंस पैसिव में लिखा हुआ है, इसका ही मैंने बनाया हुआ है कि भाई तुम्हारी फेवरेट कुर्सी को तोड़ा गया, यहाँ पर एक्शन जो है वो इसके ऊपर हो रहा है। वैसे देखा जाए तो ब्रोक जो है वो इस चेयर के ऊपर ही हुआ है, ये टूटने का काम हुआ कि इसमें इस चेयर के ऊपर हुआ है। दोनों ही सेंटेंस में देखो ये पैसिव में है, देखिए कितनी बढ़िया चीज है, अरे कहाँ गया, ये पैसिव में है, पैसिव में यहाँ पर जो सब्जेक्ट है वो रिसीवर है, रिसीवर है, ये एक्टिव में है, एक्टिव में यहाँ पे सब्जेक्ट कौन है, वो रिसीवर है, लेकिन ये वर्ब हैपनिंग है और यहाँ पर ये वर्ब डूइंग है, फर्क है यहाँ पे, बड़ी ही मस्त इंग्लिश है। ओके आओ अगला देखो जरा, Mohit is stopping the ball, is होगी हेल्पिंग वर्ब, मोहित जो है वो स्टॉप कर रहा है, क्या कर रहा है बॉल को, ये होगी मेन वर्ब, कौन कर रहा है स्टॉप का, मोहित कर रहा है, ये सब्जेक्ट हो गया। स्टॉप कर क्या रहा है, बॉल कर रहा है, ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब इसका पैसिव क्या बनेगा, the ball is being stopped by Amit, by preposition होगी, अमित इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो गया, is helping verb होगी, बीइंग हेल्पिंग वर्ब होगी, स्टॉप्ड मेन वर्ब होगी, स्टॉप किसका स्टॉप किया गया, बॉल को, तो ये ये सब्जेक्ट हो गया। इसी का मैंने पैसिव बनाया है, उस फोर्थ का ही पैसिव बनाया है। आगे आओ जरा, इस इन दोनों का सेंटेंस का मीनिंग क्या है, इस सेंटेंस का मीनिंग है मोहित जो है वो बॉल रोक रहा है और यहाँ पर बॉल को रोका गया किसके द्वारा, मोहित के द्वारा। इस सेंटेंस का मीनिंग देखो, the ball stopped at a distance of 100 kilometre, ये होगी मेन वर्ब, ये एट प्रीपोजिशन है, डिस्टेंस इज प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ओ प्रीपोजिशन है, मीटर इज प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, 100 इसको क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब ऑफ Adjective है, न्यूमरल Adjective बोलेंगे, ए आर्टिकल है, स्टॉप वर्ब का सब्जेक्ट बनेगा बॉल और द आर्टिकल है, क्लियर, यहाँ पे द आर्टिकल है। ओके यहाँ पर समझो जरा, यहाँ पर मोहित इस एक्शन को कर रहा है, स्टॉप को कर रहा है, इसका डूअर है यहाँ पे, लेकिन ये स्टॉप यहाँ पर भी, यहाँ देखेंगे तो ये दोनों एक्टिव में है, ये दोनों एक्टिव में लिखे गए, ये भी एक्टिव में है और ये भी एक्टिव में है, लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट, इसमें सब्जेक्ट एक्शन को कर रहा है, लेकिन यहाँ पर सब्जेक्ट के ऊपर एक्शन हो रहा है, भले ही दोनों सेंटेंस एक्टिव में लिखे गए हैं। कैसे किया ये, ये डूइंग है और ये हैपनिंग है, हैपनिंग है, समझ में आया, यहाँ पर एक्शन अपने आप हो रहा है। द बॉल स्टॉप, बॉल अपने आप रुक गई 100 मीटर के डिस्टेंस पर, मतलब 100 मीटर ही चली थी और अपने आप होता है ना कि यार बॉल जब उसको एक हिट किया जाता है, हिट करने के बाद वो अपने आप रुक जाती है। अब फिजिक्स में मत जाना, उसके ऊपर घर्षण लगा, ये सब हुआ, उसकी इतनी मतलब स्पीड कम होती चली गई, ऐसा मत करना भैया। हम फिजिक्स केमिस्ट्री ऐसा कुछ नहीं पढ़ रहे हैं, मैथमेटिक्स नहीं पढ़ रहे हैं, बिल्कुल सिंपल सी एक भाषा पढ़ रहे हैं, उसको समझने की कोशिश कर रहे हैं कि जो स्टॉप है यहाँ पर हैपनिंग वर्ब के तरीके से बिहेव कर रही है और लेकिन यहाँ पर ये स्टॉप है वो एक डूइंग वर्ब के तरीके से बिहेव कर रही है, इसलिए मोहित इसका डूअर है, लेकिन बॉल के ऊपर यहाँ पर एक्शन हो रहा है, इसका रिसीवर बन रही है। क्लियर, Active Passive का ये समझ आना। तो ये हो गया आपके सामने हैपनिंग डूइंग का, इसको बहुत अच्छे से करने वाले हैं जैसे जैसे आगे आएंगे। ये चीज़ों को मैंने ये सारी चीज़ें क्यों करवाई हैं, ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव, ये Active Passive, ये एक तरीके से आपकी रिवीजन है, आप लोगों को पता चल जाए, इनहेंस हो जाए आपकी नॉलेज। ओके, इन सब चीज़ों को जरा और देख लीजिए। ये जो कुछ वर्ब होती हैं जो हैपनिंग वे वर्ब की तरीके से भी बिहेव कर देती हैं, एर्गेटिव वर्ब कहते हैं इनको, और जो डूइंग वर्ब की भी होती हैं, जैसे बिगिन, किसी चीज़ का शुरू करना हो, किसी चीज़ को शुरू कर भी सकते हैं आप, आपने अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दी, या फिर बारिश शुरू हो गई, क्लियर हुआ, ब्रेक, ब्रेक यानी टूटना और एक होता है तोड़ना, आपने किसी चीज को तोड़ दिया या फिर कोई चीज टूट गई। चेंज, वेदर का चेंज होना वो काम अपने आप होता है या फिर आपने किसी चीज को चेंज कर दिया। तो आप देख रहे हो ये डूइंग भी हो रही है और ये हैपनिंग भी हो रही है। क्रैक, क्रैक यानी टूट जाना और आपने किसी चीज को क्रैक कर दिया। मूव, धरती अपनी जगह मूव कर रही है और आपने किसी चीज को मूव कर दिया, तो ये काम हैपनिंग भी हो रहा है, डूइंग भी हो रहा है। ओपन, कोई चीज अपने आप ओपन हो गई, जैसे हवा में विंडो ओपन हो गई और एक चीज आपने भी ओपन कर दी, आपने कोई डोर ओपन कर दिया। स्टॉप, कोई चीज आपने रोक दी या फिर कोई चीज जो है वो अपने आप रुक गई। मेल्ट, पिघलना, कोई चीज अपने आप पिघल गई, जैसे आइसक्रीम पिघल जाती है और कोई चीज आपने पिघला दी, मेल्टिंग कर दी, आपने मेल्ट कर दिया। ड्राई, ड्राई यानी सूखना, कोई चीज अपने आप सूख जाती है, जो कोई चीज हम धूप में रखते हैं तो वो सूख जाती है, या फिर कोई चीज आपने खुद सुखा दी, ड्रायर से आप अपने बाल सुखा लेते हो, तो ये वाली चीज। तो ये जितनी वर्ब हैं वो हैपनिंग भी है, वो हैपनिंग भी है और वो डूइंग भी है, तो दोनों के मीनिंग है। जरा आप लोगों को ये ये सारी चीजें करवाने का यही मकसद है कि वर्ब जो है वो हैपनिंग भी बन सकती है और डूइंग भी बन सकती है, सेम वर्ब। क्लियर? आप यहाँ पर आप इस एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं और ऐसी बहुत सारी हैं, जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप लोगों को वो चीज़ें करवा दूंगा। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सारी चीज़ें आपकी नोटबुक में होंगी। तो ये हो गया अपने सामने सारी चीज़ें। वर्ब का बेसिक था, वो वर्ब का बेसिक मैं कंप्लीट करवा चुका हूँ। वर्ब का बेसिक बेसिक कंप्लीट होने में लगभग मुझे चार वीडियो लग गई हैं। क्लियर? तो अब हम वर्ब के बेसिक के बाद हम कंजंक्शन पे आ जाते हैं। और भी रह गया वैसे बेसिक, डाई ट्रांजिटिव वर्ब रह गया, वो इसलिए नहीं करा रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि यार उसकी बाद में नीड पड़ेगी, अभी तो जरूरत है नहीं, तो उसको तब करवा लेंगे। Okay, gerund, present participle, past participle, ये भी बेसिक रह गया, इसको हम Pronoun के लेक्चर में कर लेंगे। अब आओ जरा यहाँ पे कंजंक्शन किसको कहते हैं। कंजंक्शन क्या होता है? It joins two words, phrase and clause. Clauses मैं करवा चुका हूँ, फ्रेजेस को मैं बाद में कराऊंगा। और दो वर्ड्स, दो वर्ड्स कुछ भी हो सकते हैं, वो Noun Pronoun हो सकते हैं, दो Noun हो सकते हैं, दो Pronoun हो सकते हैं, या Noun या Pronoun दोनों भी हो सकते हैं। दो वर्ब हो सकती हैं, दो एडजेक्टिव हो सकते हैं, दो एडवर्ब हो सकती हैं, और ये सारी चीज़ें मैंने करवाई हैं। दो एडजेक्टिव, दो एडवर्ब, ये सारी चीज़ें मैंने करवाई हैं। दो क्लोज भी, दो क्लोज भी मैंने करवाए हैं आप लोगों को। तो आप देखोगे तो मैंने ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी करवा चुका हूँ। तो अब आज आप लोगों को बताना है कि conjunction, subordinate conjunction, ordinate conjunction, ये वाली कंजंक्शन होती हैं, इनका मीनिंग भी अलग अलग होता है। जैसे एंड, एंड, एंड का मतलब होता है और, इफ का मतलब होता है अगर, बट का मतलब होता है किंतु, लेकिन, ये सारी चीज़ें अपोजिट मीनिंग बताती हैं। तो यहाँ पर जो कंजंक्शन है उनका मीनिंग भी हम डिस्कस करेंगे जब कंजंक्शन पे जाएंगे। यहाँ पर बस ये बता रहा हूँ कि कंजंक्शन अलग अलग टाइप की होती है, उनका अलग अलग फंक्शन होता है। अब ये एंड जो है ये क्या था, राम एंड श्याम, इन दोनों सब्जेक्ट को जोड़ने के लिए यहाँ पे कंजंक्शन आई हुई है। यह हेल्पिंग वर्ब है, वॉचिंग मेन वर्ब है, क्या देख रहे हैं भैया, मूवी देख रहे हैं, ये ऑब्जेक्ट हो गया, ये आर्टिकल हो गया, ये दोनों के दोनों सब्जेक्ट हो गए। क्लियर? इन दो सब्जेक्ट को जोड़ने के लिए मैंने कंजंक्शन लगा दी। यहाँ पर देखो जरा, is helping verb है, ये मेन वर्ब है, डांसिंग मेन वर्ब है, मुकेश इज सब्जेक्ट है, मुकेश ही गा रहा है, मुकेश ही नाच रहा है, तो दोनों ही काम वो कर रहा है, इसलिए दोनों काम को मैंने कंजंक्शन से जोड़ दिया। ये सेंटेंस ऐसे था, Mukesh is singing and he is dancing. भैया दो ही काम वो एक ही बंदा कर रहा है, तो एक काम करो ना, इतना लंबा लिखने की जरूरत क्या थी, कंजंक्शन से दोनों एक्शन को जोड़ दिया और वही जोड़ दिया हमने।
अगला देख लो, if you come late, if होगी यहाँ पर Conjunction, you हो गया सब्जेक्ट, कम होगी मेन वर्ब, लेट इस वर्ब को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब, आई हो गया फिर से सब्जेक्ट नंबर दो, विल होगी हेल्पिंग वर्ब, इन्फॉर्म होगी मेन वर्ब नंबर दो, inform whom your parents, parents बनेगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट, किसके पेरेंट्स, your parents, तो एडजेक्टिव हो गया, पोसेसिव एडजेक्टिव हो गया। क्लियर। तो यहाँ पर देखिए कि ये एक क्लॉज आया हुआ और ये एक क्लॉज आया, ये शर्त बताने वाली Conjunction होती है, कंडीशन बताने वाली कंडीशन है कि अगर तुम लेट आए तो मैं तुम्हारे माता पिता को इन्फॉर्म कर दूंगा, तो ये कंडीशन बताने वाली होगी। कोई जोड़ने वाली होती है, कोई शर्त बताने वाली होती है, शर्त बता रही है ना यहाँ पे। यहाँ पर देखो जरा, ये अपोजिट मीनिंग कन्वे करवाने वाली होती है। यहाँ पर देखो रन होगी मेन वर्ब, रन कौन दौड़ रहा है, ये थीफ जोड़ रहा है, यहाँ पर हो गया सब्जेक्ट, कैसा दौड़ रहा है भैया, फास्ट दौड़ रहा है, इस रन को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब हो गया, वेरी इसको फास्ट को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब हो गया, ये एडजेक्ट दोनों ही एडवर्ब हो गए। क्लियर, एडवर्ब एडवर्ब को क्वालिफाई करता है ना, बट Conjunction है यहाँ पे। कोट, कोट होगी मेन वर्ब, कोट किसको भैया, हिम ऑब्जेक्ट हो गया, किसने पकड़ लिया, पुलिसमैन ने पकड़ लिया, ये बनेगा सब्जेक्ट, the article होता है। तो देखो जरा इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है, the thief ran very fast, thief दौड़ा बहुत तेज किंतु पुलिस ने उसे पकड़ लिया। तो मीनिंग कोशिश की बहुत ज्यादा लेकिन बावजूद उसके वो फेल हो गया, ऐसा मीनिंग कन्वे कराना है, विपरीत मीनिंग कन्वे कराना है, तो बट Conjunction का यूज हो जाता है यहाँ पे, समझ में आया। तो ये Conjunction भी हम करेंगे जब Conjunction पे चलेंगे। यहाँ पर थोड़ा बेसिक बता रहा हूँ, डिटेल से तो बताने बैठा हूँ नहीं, और हम Conjunction तो इतनी बार कर चुके हैं, इतनी बार हम कर चुके हैं कि Conjunction अभी थोड़ा बहुत हमें समझने के लिए आसानी हो जाती है यहाँ पे। क्लियर, आ जाओ जरा। Preposition, Preposition यानी प्री का मतलब होता है पहले और पोजिशन का मतलब होता है स्थान, यानी पहले स्थान। किसके पहले स्थान आएगा भैया, अपने ऑब्जेक्ट के पहले के स्थान पे आएगा। इसका ऑब्जेक्ट कौन होता है, और इसका ऑब्जेक्ट आएगा Noun या फिर Pronoun. Noun कौन होते हैं भैया, जो पांच काम करते हैं, सब्जेक्ट बनना, ऑब्जेक्ट बनना, Preposition का ऑब्जेक्ट बनना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। Pronoun क्या होते हैं, जो Noun की जगह पे आते हैं। I have already discussed in noun video, noun की जो Video थी उनकी भी उस Video मैंने थोड़ा बहुत Pronoun के बारे में डिस्कस किया था। ओके, ये क्या है, इसकी मीनिंग पढ़ लेते हैं। शायद मैं थोड़ा बहुत तेज बोल रहा हूँ, हैबिचुअल हूँ मैं इस तेज बोलने का, क्या करें, तो स्लो कर लेना Video को। और मुझे ये तेज बोलने का रीज़न ये है कि यार मैं पांचवीं, इसके बाद मतलब ये फिफ्थ Video है, मैं सिक्स्थ Video नहीं चाहता हूँ यार, मैं सिक्स्थ Video करवाऊंगा तो उसके अंदर मैं Pronoun करवाना चाहता हूँ, that's why my speed is very fast. तो यही रीज़न है कि मैं तेज बोल रहा हूँ। ओके, तो इसके ऊपर थोड़ा सा देख लेना है, स्पीड कम कर लेना, आपके पास ऑप्शन है स्पीड कम करने का। आओ जरा सेंटेंस इसको समझते हैं Preposition के बाद। देखो ये तो किताबी डेफिनेशन है, it relates a noun और pronoun with other words of a sentence, कि भैया ये रिलेट कराते हैं एक Noun को एक Pronoun को बाकी के वर्ड्स के साथ, सेंटेंस के सेंटेंस के बाकी के वर्ड्स के साथ ये रिलेट करवा देते हैं। लोकल भाषा में, हमारी आम भाषा में, लेमन लैंग्वेज में बोलूं, it is use to add new add few information in a sentence. इसका Preposition का यूज किया जाता है एक नई इंफॉर्मेशन ऐड करने के, और कोई काम नहीं होता इसका। जरा आओ जरा सेंटेंस से समझते हैं। वेंट होगी मेन वर्ब, वेंट होगी मेन वर्ब, ये वेंट गया कौन, मोहन गया, मोहन हो गया सब्जेक्ट। अब जरा देखो टू Preposition आ गई, Preposition के बाद उसका ऑब्जेक्ट दे दिया, तो ये इंफॉर्मेशन ऐड नहीं कर दी, वो कहाँ गया, टेंपल गया। अब यहाँ पर फिर Preposition लगाई, Preposition के बाद उसका ऑब्जेक्ट दे दिया, Preposition का ऑब्जेक्ट भैया किसके साथ गया, अपनी माता जी के साथ गया, पोसेसिव एडजेक्टिव है यहाँ पे। तो फिर एक और इन्फॉर्मेशन दे दी, अपनी माता के साथ गया, कब गया था, फिर Preposition लगाई, Preposition के बाद उसका ऑब्जेक्ट दे दिया, ऑन संडे, संडे गया था। तो आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन ऐड करनी है तो Preposition लगाइए, Preposition का ऑब्जेक्ट रख दीजिए, Preposition लगाइए, Preposition का ऑब्जेक्ट रख दीजिए, वो इन्फॉर्मेशन ही तो ऐड होती चलेगी, वरना सेंटेंस तो यहाँ पर भी खत्म हो जाता वेंट के बाद। वेंट के बाद अगर यहाँ पे फुल स्टॉप लगाते तो सेंटेंस गलत होना था, सेंटेंस सही था, मोहन वेंट, मोहन गया, कोई जरूरी थोड़ा ना कहाँ गया, किसके साथ गया, कब गया, उससे कोई लेना देना नहीं हमको। लेकिन ये जितने भी आए हैं वेंट के बाद, ये आप लोगों को बता क्या रहे हैं, ये बता ये रहे हैं कि भैया इन्फॉर्मेशन ही दे रहे हैं, कहाँ गया, किसके साथ गया, कब गया, इन्फॉर्मेशन ही तो दी इसने। आगो अगला देख लेते हैं, आर यहाँ पर क्या हो गया, आर यहाँ पे मेन वर्ब हो गया, कॉन्फिडेंट, कॉन्फिडेंट है यहाँ पे एडजेक्टिव, कॉन्फिडेंस होता है, कॉन्फिडेंस होता है Noun, कॉन्फिडेंट होता है एडजेक्टिव, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। They are confident, इसको क्वालिफाई कर रहा है तो ये हो गया सब्जेक्ट यहाँ पे। क्लियर। ऑफ देखो, दे आर कॉन्फिडेंट, वो विश्वसनीय है, किसमें विश्वसनीय है भाई, वो सक्सेस, ये Preposition है अपनी सक्सेस में, ये Preposition का ऑब्जेक्ट है, देयर उनके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव है। इन फिर से Preposition है, एग्जाम, एग्जाम के ऊपर, एग्जाम इसका Preposition का ऑब्जेक्ट बन गया। क्लियर। तो आप जरा देखो वे कॉन्फिडेंस है किसमें भैया, अपनी सक्सेस में, किससे, किसमें सक्सेस होगी, उनके एग्जाम में। तो ये इन्फॉर्मेशन ही तो ऐड कर दी। तो Preposition क्या काम करती है, Preposition का, का आ, काम जो होता है वो इन्फॉर्मेशन ऐड करने का काम आता है। इन होगी, एट होगी, टू होगी, फोर होगी, फ्रॉम होगी, बिटवीन होगी, ये जो चीज़ें हैं, बिटवीन होगी, अगेंस्ट होगी, ये चीज़ें हमें देख चुके हैं, अगेंस्ट हो गया या फिर फार ऑन हो गया, इन टू हो गया, ये बेसिक इन्फो, बेसिक Pronoun, अरे यार क्या बोल रहा हूँ, बेसिक Preposition है, आप लोगों को ये लिख लेनी है। अब जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो जितनी जितनी Preposition आएंगी वो आप लोगों को बताता चलूंगा। ओके, लास्ट है ये, but not least, <laughs> interjection, it is it is use to express emotion. Interjection क्या काम आते हैं, इमोशन के काम आते हैं। आप खुश हैं, आप उदास हैं, आप दुखी हैं, उदास और दुखी दोनों ही सेम हो गए, आप रो रहे हैं, जैसे भी आपकी फीलिंग्स को बताने के लिए, आपके इमोशंस को बताने के लिए आते हैं। सेंटेंस में देख लो, वोन होगी मेन वर्ब, वोन कौन किया, वी किए तो सब्जेक्ट हो गया। वोन व्हाट, क्या जीत गए भाई हम, मैच जीत गए, तो ये बन गया ऑब्जेक्ट, the article हो गया, वी वोन द मैच, हम मैच जीत गए। तो आपकी यहाँ पर क्या बता रहा है, मूड क्या है, इमोशन क्या है, खुशी का इमोशन क्या है आपके, खुशी के, हुर्रे हुर्रे, ये जो है यही है इंटरजेक्शन, यही है इंटरजेक्शन। क्लियर हुआ। अगला सेंटेंस देखो जरा, his father died alas, alas मतलब ओ यार बहुत दुख हुआ, तो ये वाली वो चीज होती है ना, ये होगी इंटरजेक्शन। इंटरजेक्शन, ये डाइड मेन वर्ब है, कौन मर गए भाई, पिता मर गए इनके, तो ये हो गया सब्जेक्ट किसके, हिज, इसके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव। ये कब मरे, यस्टरडे, इस डाइड को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब ऑफ टाइम है। तो ये वाली जो चीज़ है, ये एडवर्ब, ये हुर्रे, अलास, ओ, ये सारी चीज़ें क्या है, इंटरजेक्शन है। प्लीज, ये वाली इंटरजेक्शन होगी। तो आप लोगों को मैंने क्या क्या करवा दिया है, मतलब सारा ही बेसिक कंप्लीट करवा दिया। जितने भी Noun अपने, मतलब Noun क्या, जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच थे, पार्ट्स ऑफ स्पीच थे, उनके सब के हमने बेसिक देख लिया है। और अब इसके बाद हम Pronoun का, Pronoun का डिटेल से लेक्चर करने वाले हैं। बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के सामने वहाँ आएंगी। जितना मैंने बेसिक कंप्लीट कराया है आपका बहुत वो मदद करने वाला है इस Pronoun को समझने के लिए। एटलीस्ट आप लोग जब सेंटेंस पढ़ेंगे तो उस सेंटेंस में आप जान पाएंगे यहाँ पे Adjective है, ये Adverb है, ये Verb है, ये Noun है, ये Pronoun, वो चीज़ आप लोग वहाँ पे जान पाएंगे। तो मेरा मकसद तो पहले तो यही था कि एट the end आप लोगों को इतना तो पता चले, जब मैं डिटेल पे जाऊं, एक सेंटेंस लिखा हो कि उसके अंदर Pronoun क्या है, उसके अंदर Adjective क्या है, उसके अंदर Verb क्या है, इतना पता हो। भाई इसीलिए मैंने आप लोगों को सबसे पहले बेसिक करवाया। I hope so आप लोगों को ये पूरी बेसिक पांच वीडियोस तो Verb की होगी, और भी होगी, बहुत सारी Verb वीडियोस मैंने करवा दी हैं। तो ये जितनी भी वीडियोस आप लोगों को पसंद आई हैं, समझ में आई हैं, तो क्या करेंगे, एक छोटा सा काम है, लाइक करने का Video को, सब्सक्राइब करने का चैनल को, और इस Video से रिलेटेड आपको क्या चाहिए, पीडीएफ चाहिए तो भाई आप लोग इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में, मतलब कि इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिलेगा, लिंक होगा टेलीग्राम का, टेलीग्राम का वो लिंक होगा, वो लिंक होगा फेसबुक का, तो दोनों का लिंक मिलेगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। इसके आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सारे पीडीएफ आप लोगों को वहाँ मिल रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ सपोर्ट मी, मुझे भी सपोर्ट करिए अगर मैं आप लोगों के लिए कुछ कर रहा हूँ तो। Thank you for watching this video, मिलते हैं अगली Video में।